हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं सब लोग बहुत बढ़िया रहोगे। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका मेंटोर CA Jasmeet Singh. कोई भी वीडियो जब इस चैनल पर आ रहा था तो उस वीडियो के कमेंट सेक्शन पर एक ही डिमांड थी बच्चों की, सर वन शॉट दे दीजिए, सर रिविजनरी वीडियोस दे दीजिए। तो लो बच्चों, फाइनली रिवीजन की घड़ी आ गई है और आपके सामने पेशे खिदमत है बिल्कुल ताज़ा ताज़ा रिकॉर्ड किया हुआ फुल्ली अमेंडेड आपके पास टैक्सेशन का रिविजनरी वीडियो। हमारे पास टैक्सेशन के अंदर तीन पार्ट्स के अंदर आपके पास वीडियोस आएंगी। दो पार्ट्स में आपका इनकम tax कवर होगा और एक पार्ट में आपका जीएसटी कवर होगा। तो सर आपके पास इनकम tax का जो पहला पार्ट है वो आज आपके सामने आ गया है। इसके अंदर लगभग लगभग मैं कहूंगा कि हमने 60% ऑफ the income tax इसी वीडियो में कवर कर दिया है। तो मेक श्योर कि आप ये पूरा वीडियो अच्छे से देख रहे हैं और हर एक टॉपिक को अच्छे से रिवाइज कर रहे हैं। एक छोटा सा डिस्क्लेमर देना चाहूंगा कि हमारा ये वीडियो किसी भी तरीके से आपकी जो रेगुलर स्टडीज है उसका सप्लीमेंट्री नहीं है। अगर आपने पहले अपने पास इनकम tax पढ़ रखा है, एक बार खुद से रिवाइज कर रखा है, तो आपको हर एक चीज समझ में आएगी। जहां कहीं पर भी जरूरत थी वहां पर मैंने अलॉन्ग विद एग्जाम्पल प्रोविजन को एक्सप्लेन किया है, कहीं पर भी भगाने की कोशिश नहीं करी, अपनी तरफ से आराम से हर एक चीज आपको समझाने की कोशिश करी है, सो that कि आपके लिए ये वीडियो बेस्ट पॉसिबल वे में काम आ सके, राइट। तो इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हमारे पास टोटल पांच टॉपिक्स कवर हो रहे हैं। इसके अंदर हमारे पास Residencial Status आपका कवर हो रहा है। Residencial Status के साथ साथ हेड्स ऑफ इनकम के जो चार हेड्स हैं वो हमने यहां पर कवर कर लिए हैं, जो कि आपके पास मेन है salaries, house property, pgbp and आपके पास कैपिटल गेन। अब जो लेफ्ट ओवर पोर्शन है इनकम tax का वो आपको सेकंड वीडियो में दे दिया जाएगा। तब तक आप इसको अच्छे से कंप्लीट करें। जो प्रैक्टिस सेशन आपके लिए लाइव लिए जा रहे हैं, जिनकी रिकॉर्डिंग्स हमारे इसी चैनल पर अवेलेबल है, मेक श्योर वो प्रैक्टिस सेशंस आप कर रहे हैं। वो प्रैक्टिस सेशन करके आपको एक नेक्स्ट लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस आएगा, प्लस आपको एक फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस होगा कि एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चंस निकल कर आते हैं, राइट। तो चलिए without wasting any of your time start करते हैं हमारा revision. All the very best to each and every one of you. चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं अब हमारा अगला चैप्टर जिसका नाम है Residencial Status. Residencial Status और सिटीजनशिप ये दोनों अलग-अलग कॉन्सेप्ट होते हैं, ये बात आपको अच्छे से पता है। ऐसा पॉसिबल है कि कोई भी पर्सन इंडिया का सिटीजन हो लेकिन उसका Residencial Status नॉन रेसिडेंट निकल कर आ जाए।
यह भी पॉसिबल है कि कोई पर्सन इंडिया का सिटीजन ना हो लेकिन फिर भी उसका Residencial Status रेसिडेंट निकल कर आ जाए। आपका जो ये Residencial Status होता है ये हम ईयरली बेसिस पे डिटरमाइन करते हैं। इट इज ऑल्सो पॉसिबल कि कोई पर्सन इस साल रेसिडेंट है और वही पर्सन अगले साल क्या हो जाएगा, नॉन रेसिडेंट हो जाएगा। ऐसी पॉसिबिलिटी भी निकल कर आती है। ऐसा नहीं है कि एक बार आप रेसिडेंट बन गए तो आप हमेशा रेसिडेंट ही रहोगे, एक बार आप नॉन रेसिडेंट बन गए तो आप हमेशा नॉन रेसिडेंट ही रहोगे, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। हम हर प्रीवियस ईयर में आपका Residencial Status डिटरमाइन करते हैं। सर Residencial Status क्यों निकालते हैं? राजा बेटा आपके पास दो तरीके की इनकम होती है, एक इंडियन इनकम, एक फॉरेन इनकम। आपके हाथ में कौन सी इनकम टैक्सेबल है ये आपके Residencial Status पे डिपेंड करता है। अगर आप ऑर्डिनरली रेसिडेंट हो तो आप इंडियन इनकम पे भी tax दोगे, फॉरेन इनकम पे भी tax दोगे, और अगर आप नॉन रेसिडेंट हो तो आप केवल इंडियन इनकम पे tax दोगे। आपका जो tax है वो भी आपके Residencial Status के हिसाब से चेंज हो जाता है। जैसे रेसिडेंट इंडिविजुअल को रिबेट मिलती है 87A वाली, नॉन रेसिडेंट को नहीं मिलती है। तो कभी भी आप किसी पर्सन की tax लाइबिलिटी निकालने जाओगे तो सबसे पहला काम आपका क्या होगा, उसका Residencial Status निकालना। Sir Residencial Status income tax के अंदर कहां दे रखा है? सेक्शन नंबर 6 में दे रखा है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके पास जो निकल कर आता है वो निकल कर आता है Residencial status of individual. Individual का Residencial Status सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आपका जो इंडिविजुअल है या तो वो रेसिडेंट होगा या तो वो नॉन रेसिडेंट होगा, ये डिपेंड करेगा कि सर आपका जो इंडिविजुअल है वो दो बेसिक कंडीशन में से कोई भी एक बेसिक कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं। अगर आपका रेसिडेंट इंडिविजुअल दोनों बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करता, हम उसको नॉन रेसिडेंट डिक्लेयर कर देते हैं। लेकिन दो बेसिक कंडीशन में से कोई भी एक बेसिक कंडीशन वो सेटिस्फाई करता है तो हम उसको रेसिडेंट डिक्लेयर करते हैं। एक बारी इंडिविजुअल आपका रेसिडेंट बन गया तो फर्दर हम उससे दो एडिशनल कंडीशन पूछते हैं। दोनों एडिशनल कंडीशन अगर वो सेटिस्फाई कर देता है तो वो ऑर्डिनरली रेसिडेंट बनता है, और अगर एक भी एडिशनल कंडीशन वो सेटिस्फाई नहीं करता तो हम उसको नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट डिक्लेयर कर देते हैं। तो आइए जल्दी से देखते हैं कि हमारे पास बेसिक कंडीशंस कौन-कौन सी हैं। सर इंडिविजुअल को हम रेसिडेंट तब मानेंगे जब वो दो बेसिक कंडीशन में से कोई भी एक बेसिक कंडीशन को सेटिस्फाई कर दे। पहला बेसिक कंडीशन है रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में आपका जो स्टे होना चाहिए इंडिया में वो मोर देन और इक्वल्स टू 182 डेज होना चाहिए।
रिलेवेंट प्रीवियस ईयर वो प्रीवियस ईयर जिस ईयर का Residencial Status निकाल रहे हो। तो अगर आप 23-24 का Residencial Status निकाल रहे हो तो 23-24 आपका रिलेवेंट प्रीवियस ईयर है। और अगर आपका इंडिविजुअल 23-24 में 182 डेज या उससे ज्यादा इंडिया में है तो वो बेसिक कंडीशन की पहली कंडीशन को सेटिस्फाई कर देता है, हम उसको रेसिडेंट डिक्लेयर करेंगे और एडिशनल कंडीशंस को चेक करेंगे। लेकिन अगर ये पहली कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करता तो हम इससे दूसरी कंडीशन पूछेंगे। दूसरी कंडीशन कहती है कि आपका जो स्टे होना चाहिए इंडिया में वो 60 डेज या उससे ज्यादा होना चाहिए रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में, और आपका स्टे 365 डेज या उससे ज्यादा होना चाहिए लास्ट 4 इयर्स में, रिलेवेंट प्रीवियस ईयर के पहले 4 साल में 365 डेज। तो आपके पास जो सेकंड कंडीशन है उसके अंदर दो पार्ट है। रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में मिनिमम आपका स्टे 60 डेज का होना चाहिए और रिलेवेंट प्रीवियस ईयर से 4 साल पहले आपका स्टे इंडिया में मिनिमम 365 डेज होना चाहिए। यानी कि अगर आपका 23-24 प्रीवियस ईयर है तो 23-24 में आपका मिनिमम स्टे 60 डेज का होना चाहिए मिनिमम, और 23-24 से पहले के जो 4 साल हैं, 23-24 से पहले के 4 साल 22-23, 21-22, 20-21 और 19-20, पिछले 4 साल में आपका जो स्टे होना चाहिए वो 365 डेज या उससे ज्यादा का होना चाहिए। अगर आप सेकंड कंडीशन को सेटिस्फाई कर देते हो तो बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, अब एडिशनल कंडीशन चेक होगी। लेकिन अगर आपने सेकंड कंडीशन भी सेटिस्फाई नहीं करी तो बाबू उस केस में हम आपको क्या डिक्लेयर करेंगे, नॉन रेसिडेंट। सेकंड कंडीशन में दो पार्ट है, दोनों पार्ट सेटिस्फाई होने चाहिए। सेकंड कंडीशन में दो पार्ट है, दोनों पार्ट सेटिस्फाई होने चाहिए। रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में 60 डेज होना चाहिए और पिछले 4 साल में 365 डेज। ये दोनों कंडीशन आपको सेटिस्फाई करनी है। सेकंड पार्ट में दो कंडीशन है, ये दोनों आपको सेटिस्फाई करके चलनी है, ठीक है जी। अब सर समझना मेरी बात को, ये जो 182 डेज है, ये जो 60 डेज है, ये जो 365 डेज है, क्या ये कंटिन्यूअस होने चाहिए? मतलब लगातार आपको 182 डेज, 60 डेज या 365 डेज रहना है? The answer is no. जरूरी नहीं है कि आपका जो पीरियड ऑफ स्टे होना चाहिए वो कंटिन्यूअस होना चाहिए, ये जरूरी नहीं है। ब्रेक कर करके भी आप इसको पूरा कर सकते हो। इसके बाद लॉ मेकर कहता है कि जिस दिन आप इंडिया से गए और जिस दिन आप इंडिया आए, day of departure as well as day of arrival, day of departure as well as day of arrival, इन दोनों को अपन कंसीडर करते हैं for stay in India. Day of departure और डे ऑफ अराइवल, इन दोनों को अपन कंसीडर करके चलते हैं कि बाबू ये आपके पास स्टे इन इंडिया है।
अब अगर आपने दोनों बेसिक कंडीशन में से, अगर आपने दोनों बेसिक कंडीशन में से कोई भी एक बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई करी तो रेसिडेंट, दोनों सेटिस्फाई नहीं करी तो आप क्या बन गए? नॉन रेसिडेंट। अब एडिशनल कंडीशन की अगर हम बात करें तो एडिशनल कंडीशन हमारे पास क्या निकल कर आती है? सर एडिशनल कंडीशन कहती है कि आपको पिछले सात साल में इंडिया में 730 डेज या उससे ज्यादा होना चाहिए। रिलेवेंट प्रीवियस ईयर से पहले के सात साल, रिलेवेंट प्रीवियस ईयर अगर आपका तेईस चौबीस है, रिलेवेंट प्रीवियस ईयर अगर आपका तेईस चौबीस है तो रिलेवेंट प्रीवियस ईयर से पहले के सात साल, रिलेवेंट प्रीवियस ईयर से पहले के सात साल का मतलब हो गया बाईस तेईस, इक्कीस बाईस, बीस इक्कीस, उन्नीस बीस, अठारह उन्नीस, सत्रह अठारह, सोलह सत्रह, एक दो तीन चार पांच छह सात। पिछले सात साल में आपका स्टे कितना होना चाहिए? पिछले सात साल में आपका स्टे 730 डेज या उससे ज्यादा होना चाहिए मिनिमम। और पिछले दस साल में किसी भी दो प्रीवियस ईयर में आपको क्या होना है? रेसिडेंट होना है। पिछले दस साल में रिलेवेंट प्रीवियस ईयर से पहले के दस साल में, रिलेवेंट प्रीवियस ईयर आपका तेईस चौबीस है, तेईस चौबीस से पहले के जो दस साल है, तेईस चौबीस से पहले के जो दस साल है, इन दस सालों में किसी भी दो प्रीवियस ईयर में आपको रेसिडेंट बनना है। और रेसिडेंट कैसे बनते हैं? जब हम बेसिक कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं। तो पिछले दस सालों में अगर आपने किसी भी दो साल में बेसिक कंडीशन को सेटिस्फाई किया होगा तो आप रेसिडेंट बने होगे, यानी कि आपने एडिशनल कंडीशन की ये वाली कंडीशन को पूरा कर दिया। और पिछले सात साल में अगर आप 730 डेज या उससे ज्यादा इंडिया में हैं तो आपने सेकंड कंडीशन को भी पूरा कर दिया। जब ये दोनों कंडीशंस आप पूरी करते हो तो हम असेसी को ऑर्डिनरली रेसिडेंट बोलते हैं। जब आप ये दोनों कंडीशंस को सेटिस्फाई करते हो तो हम असेसी को ऑर्डिनरली रेसिडेंट बोलते हैं। और इन दोनों में से कोई भी एक कंडीशन अगर सेटिस्फाई नहीं हुई, if any one or both additional condition are not satisfied, इसमें से कोई एक या फिर दोनों एडिशनल कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई तो फिर हम असेसी को क्या डिक्लेयर कर देंगे? Non resident. If any one or both additional conditions are not satisfied तो असेसी को अपन क्या बोल देंगे? सर असेसी को अपन बोल देंगे नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट। क्या बोल देंगे बेटा? Not ordinarily resident. Resident तो है लेकिन कैसा रेसिडेंट है? नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट है। ओके सर, अब इसके बाद हमारे पास कुछ एक्सेप्शंस निकल कर आते हैं। इसके बाद हमारे पास कुछ एक्सेप्शंस निकल कर आते हैं। इन एक्सेप्शंस में हमारे पास केवल पहला बेसिक कंडीशन अवेलेबल है, यानी कि हमें 182 डेज वाली कंडीशन को चेक करना है, सेकंड कंडीशन अवेलेबल नहीं है। दो एक्सेप्शंस हैं, दो एक्सेप्शंस हैं जहां पर हम केवल 182 डेज वाली कंडीशन को चेक करेंगे। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी, अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी यस, तो वो रेसिडेंट बन जाएगा। फिर हम एडिशनल कंडीशन को चेक करेंगे, अगर वो सेटिस्फाई हो जाएगी तो डिसाइड कर लेंगे वो आरओआर है कि आरएनओआर है। लेकिन अगर ये सेटिस्फाई नहीं हुई तो हम डायरेक्टली इसको क्या बोल देंगे, नॉन रेसिडेंट। मतलब अब जो दो पॉइंट्स हम पढ़ने जा रहे हैं इसमें केवल पहला बेसिक कंडीशन अवेलेबल है। बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई हो गई तो एडिशनल कंडीशन को चेक करेंगे और डिसाइड करेंगे कि ऑर्डिनरली हो कि नॉट ऑर्डिनरली हो। लेकिन अगर पहली ही कंडीशन आपने सेटिस्फाई नहीं करी तो आपको सीधे क्या बोल देंगे, नॉन रेसिडेंट। ये दोनों पॉइंट्स किसके ऊपर एप्लीकेबल होते हैं, इंडियन सिटीजन के ऊपर। अगर कोई इंडियन सिटीजन इंडिया छोड़कर जा रहा है for the purpose of employment, for the purpose of employment, हो सकता है उसकी इंडिया के बाहर जॉब लग गई हो, हो सकता है उसने इंडिया के बाहर अपना बिजनेस या फिर प्रोफेशन सेटअप कर लिया हो। तो अगर आप परमानेंटली इंडिया के बाहर जा रहे हो एम्प्लॉयमेंट पर्पस के लिए, यानी कि जॉब के लिए, या फिर बिजनेस आपने इंडिया के बाहर सेटअप कर लिया है, तो उस केस में आपके पास केवल 182 डेज का कंडीशन आएगा। अगर आप एक इंडियन सिटीजन हो और लीव कर रहे हो as a crew member of a Indian ship, आप किसी इंडियन शिप में क्रू मेंबर हो, हो सकता है आप शिप में कैप्टन हो, हो सकता है आप शिप में इंजीनियर हो, हो सकता है आप शिप में कुक हो, राइट। तो अगर आप इंडियन शिप में क्रू मेंबर हो और आप शिप के साथ इंडिया के बाहर जा रहे हो, तो उस केस में भी आपके पास 182 डेज की कंडीशन ही एप्लीकेबल होगी, आप दूसरी कंडीशन एप्लीकेबल नहीं करोगे। इन दो केसेस के अंदर, इन दो केसेस के अंदर अगर आप ध्यान से देखो तो ये दोनों केसेस कौन से हैं, इंडिया के बाहर जाने के। ये दोनों केसेस किसके हैं, इंडिया के बाहर जाने के। ये दोनों केसेस किस पे लगते हैं, इंडियन सिटीजन पे। तो अगर कोई इंडियन सिटीजन इंडिया के बाहर जा रहा है या तो एम्प्लॉयमेंट के लिए या तो crew member of Indian ship के लिए, तो हम वहां पे केवल 182 डेज का कंडीशन चेक करते हैं। अब जब आप एज अ क्रू मेंबर, जब आप as a crew member of a Indian ship India के बाहर जाते हैं, जब as a crew member of a Indian ship आप इंडिया के बाहर जाते हैं, तो जो शिप का कैप्टन होता है वो आपको एक कॉन्टिन्यूअस डिस्चार्ज सर्टिफिकेट देता है।
वो आपको एक कॉन्टिन्यूअस डिस्चार्ज सर्टिफिकेट देता है। इस कॉन्टिन्यूअस डिस्चार्ज सर्टिफिकेट में दो डेट्स होती हैं, एक ज्वाइनिंग की डेट होती है, एक साइनिंग ऑफ की डेट होती है। मतलब आपकी जर्नी कब ज्वाइन हुई और कब आपकी जर्नी साइन ऑफ हुई, मतलब कब आपकी जर्नी कमेंस हुई, कब आपकी जर्नी टर्मिनेट हुई। तो लॉ मेकर कहता है कि सर आपको जो कॉन्टिन्यूअस डिस्चार्ज सर्टिफिकेट में डेट ऑफ ज्वाइनिंग दिया हुआ है और कॉन्टिन्यूअस डिस्चार्ज सर्टिफिकेट में जो डेट ऑफ साइनिंग ऑफ दिया हुआ है, ये दोनों डेट्स को अपन मान के चलेंगे कि आप इंडिया के बाहर हो। इन दोनों डेट्स को अपन मान के चलेंगे कि आप इंडिया के बाहर हो, कंसीडर्ड एज आउटसाइड इंडिया। तो डेट ऑफ ज्वाइनिंग और date of signing off as per continuous discharge certificate उसे कंसीडर किया जाएगा कि आप इंडिया के बाहर हो। इसके बाद एक और स्पेशल कैटेगरी वाला केस आता है, एक और स्पेशल कैटेगरी वाला केस होता है, अगर कोई पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन या फिर कोई इंडियन सिटीजन इंडिया विजिट कर रहा है, अगर कोई पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन या फिर कोई इंडियन सिटीजन अगर आपके पास इंडिया में विजिट कर रहा है, इंडिया आ रहा है, तो उस केस में आप चेक करो क्या आपका रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में स्टे 182 डेज या उससे ज्यादा है। यानी कि आप चेक करो कि आपका पहला बेसिक कंडीशन क्या सेटिस्फाई हो रहा है। अगर आपका पहला बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है तो आप असेसी को रेसिडेंट डिक्लेयर करो। फिर आप एडिशनल कंडीशंस को चेक करो, अगर आपकी एडिशनल कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तो आप उसे ऑर्डिनरली रेसिडेंट डिक्लेयर करो, या फिर अगर नहीं सेटिस्फाई हो रही है तो आप उसे नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट करो। यानी कि अगर पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन या फिर इंडियन सिटीजन अगर पहला बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई कर देते हैं तो वो एक नॉर्मल रूट में चले जाते हैं। पहला बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई हुआ, रेसिडेंट बन गए, एडिशनल कंडीशन चेक करी, सेटिस्फाई हो गई, ऑर्डिनरली, सेटिस्फाई नहीं हुई, नॉट ऑर्डिनरली। लेकिन अगर person of Indian origin, Indian citizen जिन्होंने इंडिया में विजिट किया है और वो रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में 182 डेज इंडिया में प्रेजेंट नहीं है, वो 182 डेज इंडिया में प्रेजेंट नहीं है, तो ऐसे केस में आपको तीन कंडीशंस है जो सेटिस्फाई करनी होती है। अगर आप ये तीन कंडीशंस को सेटिस्फाई कर देते हो तो आप क्या कहलाओगे, आर एन ओ आर। और अगर इन तीन कंडीशंस में से एक भी कंडीशन आपने सेटिस्फाई नहीं करी तो आप क्या कहलाओगे, एन आर।
तीन कंडीशंस क्या हैं? आपका रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में स्टे 120 डेज या उससे ज्यादा होना चाहिए, पिछले चार साल में आपका स्टे 365 डेज या उससे ज्यादा होना चाहिए, और आपकी Indian income including foreign business income जिसका कंट्रोल इंडिया में है, इंक्लूडिंग फॉरेन प्रोफेशनल इनकम जिसका सेटअप इंडिया में है, ये आपके पास एक्सीड करनी चाहिए, ये आपके पास एक्सीड करनी चाहिए पंद्रह लाख को, पंद्रह लाख से ज्यादा होनी चाहिए। अगर आपने ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई कर दी, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन और इंडियन सिटीजन विजिटिंग इंडिया अगर 182 डेज रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में नहीं है तो वहां पर उनके पास नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट बनने का चांस है अगर तीन कंडीशन सेटिस्फाई हो। रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में 120 डेज, पिछले चार साल में 365 डेज, इंडियन इनकम एक्सीड कर रही है 15 लाख को। अगर ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं तो नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट, और अगर एक भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है तो नॉन रेसिडेंट। यहां पर एडिशनल कंडीशन चेक नहीं होती, सीधे आर एन ओ आर बनता है, सीधे आर एन ओ आर बनता है। अब आप पूछेंगे sir person of Indian origin कौन होता है? बेटा असेसी खुद या असेसी के पेरेंट्स या असेसी के ग्रैंड पेरेंट्स, इन तीनों में से अगर किसी का भी जन्म अनडिवाइडेड इंडिया में हुआ है तो उसको हम पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन बोलते हैं। असेसी खुद, असेसी के पेरेंट्स या फिर असेसी के ग्रैंड पेरेंट्स, इन तीनों में से अगर किसी का भी जन्म अनडिवाइडेड इंडिया में हुआ है, मतलब कि इंडिया के पार्टीशन से पहले, मतलब आज के पाकिस्तान में, आज के बांग्लादेश में, आज के इंडिया में अगर उनका जन्म हुआ है तो उसे अपन क्या बोल देते हैं? Person of Indian origin. इसके बाद आपके पास एक बहुत ही खूबसूरत कॉन्सेप्ट निकल कर आता है इंडिविजुअल के Residencial Status में, इसको हम बोलते हैं डीम्ड रेसिडेंट। डीम्ड रेसिडेंट के अंदर आपका number of days stay in India, number of days stay in India matter नहीं करता। आप इंडिया कितने दिन के लिए आए हो इससे फर्क नहीं पड़ता है, इससे फर्क आपके पास नहीं पड़ता है। अगर आप डीम्ड रेसिडेंट बन रहे हो तो आपका Residencial Status डायरेक्टली आरएनओआर होगा, आपका Residencial Status डायरेक्टली आरएनओआर होगा। कहता है कि इंडिविजुअल को हम एनओआर बनाएंगे अगर all of the following conditions are satisfied, सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएं। आपका जो इंडिविजुअल है वो इंडियन सिटीजन है। डीम्ड रेसिडेंट का कॉन्सेप्ट किस पे लगता है? इंडियन सिटीजन पे। तो अगर एक इंडिविजुअल इंडियन सिटीजन है और उसकी total income excluding the income from foreign sources but including foreign business income और फॉरेन प्रोफेशन इनकम पंद्रह लाख रुपए से ज्यादा की है, 15 लाख रुपए से ज्यादा की है और यह व्यक्ति दुनिया के किसी भी कोने में tax पे नहीं कर रहा due to his domicile, residence और सिमिलर नेचर। तो अगर एक इंडियन सिटीजन जिसकी Indian income including foreign business income जिसका कंट्रोल इंडिया में है, इंक्लूडिंग फॉरेन प्रोफेशनल इनकम जो सेटअप इंडिया में है, अगर ये 15 लाख से ज्यादा है और ये दुनिया के किसी भी कोने में tax नहीं दे रहा तो इसको इंडिया में डीम्ड रेसिडेंट बना दिया जाएगा। तो अगर आप एक इंडियन सिटीजन हो, अगर आपकी Indian income including foreign business income जिसका कंट्रोल इंडिया में है, फॉरेन की प्रोफेशनल इनकम जहां पे सेटअप आपका प्रोफेशन इंडिया में है, ये एक्सीड करती है 15 लाख को और आप दुनिया में कहीं पर भी tax नहीं दे रहे, और आप दुनिया में कहीं पर भी tax नहीं दे रहे, अगर ये तीन कंडीशंस पूरी हो जाएं तो आपका number of days stay in India matter नहीं करता, आपका number of days stay in India matter नहीं करता। यहां पर आप डीम्ड रेसिडेंट बनोगे और डीम्ड रेसिडेंट हमेशा क्या होता है, एनओआर होता है। डीम्ड रेसिडेंट हमेशा क्या होता है, एनओआर होता है। चलिए अब बात करते हैं Residencial Status ऑफ एचयूएफ। एचयूएफ के केस में हम लोग चेक करते हैं कि एचयूएफ का कंट्रोल एंड मैनेजमेंट कहां है। अगर एचयूएफ का कंट्रोल एंड मैनेजमेंट होली या फिर पार्टली इंडिया में है तो एचयूएफ रेसिडेंट है, और अगर कंट्रोल एंड मैनेजमेंट पूरी तरीके से इंडिया के बाहर है तो एचयूएफ आपकी नॉन रेसिडेंट है। एक बार आपकी एचयूएफ रेसिडेंट बन गई तो वो फर्दर ऑर्डिनरली रेसिडेंट होगी कि नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट होगी, ये कर्ता पे डिपेंड करेगा। अगर कर्ता दोनों एडिशनल कंडीशन सेटिस्फाई कर दे, पिछले 7 साल में इंडिया में 730 दिन और पिछले 10 साल में किसी भी 2 साल अगर कर्ता रेसिडेंट है, कर्ता अगर एडिशनल कंडीशन सेटिस्फाई कर दे, कर्ता पिछले 7 साल में इंडिया में 730 डेज है, कर्ता पिछले 10 साल में से किसी भी 2 साल में आपके पास इंडिया में रेसिडेंट है, तो उसकी एचयूएफ क्या बन जाएगी, ऑर्डिनरली रेसिडेंट। लेकिन अगर कर्ता एडिशनल कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करता तो उसकी एचयूएफ क्या बन जाएगी, एनओआर। तो कर्ता will be the deciding factor कि ऑर्डिनरली रेसिडेंट है एचयूएफ की नॉट ऑर्डिनरली है। लेकिन एचयूएफ रेसिडेंट है कि नॉन रेसिडेंट है ये उसके कंट्रोल एंड मैनेजमेंट पे डिपेंड करता है। तो कंट्रोल एंड मैनेजमेंट अगर होली पार्टली इंडिया में है तो एचयूएफ रेसिडेंट है, अदरवाइज नॉन रेसिडेंट है।
इसके बाद अगर हम पार्टनरशिप फर्म की बात करें, बीओआई की बात करें, एओपी की बात करें, तो बाबू इस केस में भी कंट्रोल एंड मैनेजमेंट देखा जाता है। अगर कंट्रोल एंड मैनेजमेंट होली और पार्टली इंडिया में है तो रेसिडेंट है, अदरवाइज नॉन रेसिडेंट है। अगर हम कंपनी की बात करते हैं तो कंपनी के केस में अगर इंडियन कंपनी है तो वो हमेशा रेसिडेंट होती है, लेकिन अगर फॉरेन कंपनी है और उसका POEM, place of effective management, place of effective management अगर इंडिया में है तो रेसिडेंट है, और place of effective management outside India है, प्लेस ऑफ इफेक्टिव मैनेजमेंट अगर आउटसाइड इंडिया है तो वहां पर आपकी जो फॉरेन कंपनी है वो क्या हो जाती है, नॉन रेसिडेंट हो जाती है। अब आपके पास आता है सेक्शन नंबर फाइव, वो बात करता है scope of total income and tax incidence की। स्कोप ऑफ टोटल इनकम मतलब कि आपकी इनकम में कौन कौन सी इनकम इंक्लूड करी जाएगी, इंडियन इनकम की फॉरेन इनकम। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि इंडियन इनकम और फॉरेन इनकम होती क्या है। किसी भी इनकम को इंडियन इनकम या फॉरेन इनकम में डिक्लेयर करने से पहले, किसी भी इनकम को इंडियन इनकम और फॉरेन इनकम डिक्लेयर करने से पहले हमें यह चेक करना पड़ता है कि वो इनकम एक्रू अराइज कहां हुई है और वो इनकम रिसीव कहां हुई है। रिसीव का मतलब फर्स्ट रिसीट, पहली बार वो इनकम कहां मिली है। तो अगर एक्रू अराइज और रिसीव इन दोनों में से कोई भी एक चीज इंडिया में है तो वो आपके लिए इंडियन इनकम है, और जब एक्रू अराइज और रिसीव दोनों इंडिया के बाहर है तो वो आपके लिए फॉरेन इनकम है। तो एक्रू अराइज अगर इंडिया में हुआ है, रिसीव इंडिया में हुआ है, Indian income. Accrue arise India में हुआ है, रिसीव भले आउटसाइड इंडिया हुआ है, Indian income. Accrue arise India के बाहर हुआ है लेकिन रिसीव इंडिया में हुआ है, इंडियन इनकम। सर आपका एक्रू अराइज भी इंडिया के बाहर हुआ है, रिसीव भी इंडिया के बाहर हुआ है, तो ये आपके लिए फॉरेन इनकम। अच्छा, कई बार क्वेश्चन में आपको गिवन रहता है कि सर रेमिटेंस आई है, रेमिटेड टू इंडिया। कई बार क्वेश्चन में लिखा रहता है income is remitted to India, या फिर लिखा रहता है सबसीक्वेंट ट्रांसफर टू इंडिया। अगर आपको दिया हुआ है रेमिटेड टू इंडिया या फिर सबसीक्वेंट ट्रांसफर टू इंडिया, ये आपकी फर्स्ट रिसीट नहीं है, इसे आप रिसीट नहीं मानोगे, ये सेकंड रिसीट है। यहां पर जो हम रिसीव की बात करते हैं वो फर्स्ट रिसीट की बात करते हैं कि इनकम पहली बार आपको कहां पर रिसीव हुआ है। अब सर हमको यह पता लग गया कौन सी इनकम इंडियन इनकम है, कौन सी इनकम फॉरेन इनकम है। अगर एक्रू अराइज और रिसीव इन दोनों में से कोई भी एक चीज अगर इंडिया में है तो वो इंडियन इनकम है, और जब दोनों चीजें आपकी इंडिया के बाहर है तो वो आपके पास फॉरेन इनकम है। अब सर ध्यान से समझने वाली बात है, अगर आप आरओआर हो, आप एनओआर हो, आप एनआर हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपने इंडियन इनकम कमाई है तो इंडियन इनकम पे हर कोई tax देता है।
अगर आपने फॉरेन इनकम कमाई है और आप आरओआर हो तो आपको फॉरेन इनकम पे tax देना पड़ेगा। आपने फॉरेन इनकम कमाई है लेकिन आप एनआर हो तो एनआर को फॉरेन इनकम पे कोई भी tax पे करने की जरूरत नहीं है। आरओआर सभी फॉरेन इनकम पे tax देता है, एनआर किसी भी फॉरेन इनकम पे tax नहीं देता। एनओआर जनरली किसी भी फॉरेन इनकम पे tax नहीं देता, जनरली एनओआर किसी भी फॉरेन इनकम पे tax नहीं देता, लेकिन दो तरीके की फॉरेन इनकम ऐसी है जो एनओआर के हाथ में टैक्सेबल होती है। दो तरीके की फॉरेन इनकम ऐसी है जो एनओआर के हाथ में टैक्सेबल होती है। एक फॉरेन बिजनेस इनकम जिसका कंट्रोल इंडिया में है, एक फॉरेन की प्रोफेशनल इनकम जहां पर प्रोफेशन सेटअप इंडिया में है। तो अगर आपके पास फॉरेन बिजनेस इनकम है जिसका कंट्रोल इंडिया में है, या फिर फॉरेन की प्रोफेशनल इनकम है जहां पे प्रोफेशन आपका सेटअप इंडिया में है, वहां पर ये वाली इनकम्स आपकी क्या हो जाएंगी, टैक्सेबल हो जाएंगी एज अ एनओआर। एनओआर के हाथ में केवल दो फॉरेन इनकम टैक्सेबल होती है। एनओआर के हाथ में केवल दो फॉरेन इनकम टैक्सेबल होती है, एक फॉरेन बिजनेस इनकम, एक foreign professional income. Foreign business income का कंट्रोल इंडिया में होना जरूरी है, फॉरेन प्रोफेशनल इनकम का इंडिया में सेटअप होना जरूरी है। अगर बिजनेस का कंट्रोल इंडिया में है तो वो वाली फॉरेन इनकम एनओआर के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगी। अगर प्रोफेशन सेटअप इंडिया में है तो वो वाली फॉरेन इनकम एनओआर के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगी। इन दो फॉरेन इनकम के अलावा और कोई फॉरेन इनकम कभी भी एनओआर के हाथ में टैक्सेबल नहीं होती है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे पास सेक्शन नंबर 9 की। सेक्शन नंबर 9 बात करता है income deemed to accrue arise in India. Deemed to accrue arise in India का मतलब क्या हुआ कि यह माना जाएगा कि इनकम आपने कहां पर अर्न करी है, इंडिया में अर्न करी है। यानी कि सेक्शन 9 में जो भी इनकम लिखी है वो आपके पास ऑलवेज इंडियन इनकम होंगी, क्योंकि अगर एक्रू अराइज इंडिया में हो गया तो ये ऑलवेज इंडियन इनकम होगी, और अगर ये इंडियन इनकम होगी तो ये ऑलवेज टैक्सेबल होगी। आपका Residencial Status कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता, ये हमेशा टैक्सेबल होगी। पहला पॉइंट निकल कर आता है कि भाई असेसी ने कोई भी इनकम अर्न करी है इंडिया के बाहर, असेसी ने कोई भी इनकम अर्न करी है, असेसी को कोई भी इनकम एक्रू अराइज हो रही है एनी प्लेस आउटसाइड इंडिया, उसे डीम किया जाएगा कि ये एक्रू अराइज इन इंडिया है अगर उस इनकम का बिजनेस कनेक्शन इंडिया के साथ है। बिजनेस कनेक्शन इंडिया के साथ कैसे बनता है? अगर कोई नॉन रेसिडेंट इंडिया में अपना एजेंट रखता है और वो एजेंट का काम क्या रहता है सर, वो एजेंट का काम रहता है कि वो उस नॉन रेसिडेंट के बिहाफ पे कॉन्ट्रैक्ट्स में एंटर करता है, वो उस नॉन रेसिडेंट के बिहाफ पे स्टॉक मेंटेन करता है, वो उस नॉन रेसिडेंट के बिहाफ पे गुड्स को परचेज करता है, तो business connection in India establish हो जाता है। सर आपने जो इनकम कमाई है वो ऐसी प्रॉपर्टी से है, ऐसी असेट से है जिसका सोर्स ऑफ इनकम इंडिया में है।
तो लेट से आपके पास, लेट से आपके पास कोई हाउस प्रॉपर्टी है, वो इंडिया में है, लेकिन उसका रेंट आपको कहां पर मिलता है? इंडिया के बाहर मिलता है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये आपके पास इंडियन इनकम है। आपने किसी इंडियन कंपनी के शेयर्स, किसी इंडियन कंपनी के शेयर्स आपने इंडिया के बाहर बेचे, किसी इंडिया कंपनी के शेयर्स आपने इंडिया के बाहर बेचे, तो बाबू आपने भले शेयर्स इंडिया के बाहर बेचे, आपकी जो असेट है, आपकी जो प्रॉपर्टी है, वो कहां पर है? इंडिया में है। मतलब इनकम कनेक्शन इंडिया के साथ बन रहा है, तो ये deemed to accrue arise in India हो जाएगी। आपने जो असेट बेची है वो असेट आपके पास इंडिया में सिचुएटेड है। अगर आपने इंडिया का हाउस बेच दिया, आप यूएसए में बैठे थे, आपने अपने पड़ोसी जॉन को अपने इंडिया का घर ट्रांसफर कर दिया, आपने उसके पास एक एग्रीमेंट कर दिया, या फिर कोई भी रीजन, आपने अगर इंडिया की असेट बेची है, अगर आपने इंडिया की असेट बेची है, कहीं पर भी बेची हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, it is always deemed to accrue arise in India. अब कब ऐसा होगा कि आपका बिजनेस कनेक्शन इन इंडिया नहीं माना जाएगा? कब ऐसा होगा कि आपका बिजनेस कनेक्शन इन इंडिया नहीं माना जाएगा? Not considered as business connection in India, not considered as business connection in India. ऐसा कब होगा कि हम इसे बिजनेस कनेक्शन इन इंडिया नहीं मानेंगे? मतलब इस केस में आपके पास सेक्शन 9 एप्लीकेबल नहीं होगा, इस केस में आपका सेक्शन 9 एप्लीकेबल नहीं होगा। अगर आपने इंडिया में परचेस किया है एक्सपोर्ट करने के लिए, सेक्शन 9 एप्लीकेबल नहीं होगा। अगर आप इंडिया में न्यूज कलेक्शन का काम करते हो, आपके पास सेक्शन 9 एप्लीकेबल नहीं होगा। अगर कोई फॉरेन सिटीजन इंडिया में आके फिल्म की शूटिंग कर रहा है तो वहां पर भी आपका सेक्शन 9 एप्लीकेबल नहीं होगा। इसके बाद अगर आपने सर्विसेज इंडिया में रेंडर करी है, सर्विसेज आपने इंडिया में रेंडर करी है और उसके लिए आपको सैलरी दी जा रही है, तो सैलरी दुनिया के किसी भी कोने में दी जाए वो एक्रू अराइज इन इंडिया मानी जाएगी। फॉर एग्जाम्पल मिस्टर एक्स ने अपने एम्प्लॉयर ए लिमिटेड को 26 साल की सर्विसेज दी और उसके बाद वो रिटायर हो गए और जाकर लंदन में सेटल हो गए। मिस्टर एक्स ने ए लिमिटेड को 26 साल सर्विसेज दी, 26 साल सर्विस देने के बाद वो रिटायर हो गए और जाके लंदन में सेटल हो गए। ए लिमिटेड क्या करता है, इनको पेंशन देता है इनके लंदन के बैंक अकाउंट में। ए लिमिटेड इनको पेंशन दे रहा है इनके, इनके लंदन के बैंक अकाउंट में। तो ये पेंशन जो आपको दी जा रही है वो for the services rendered in India है। तो ये पेंशन भले आपको लंदन बैंक अकाउंट में मिल रही है, ये deemed to accrue arise in India ही मानी जाएगी।
इसके बाद आता है कि अगर कोई Indian citizen government of India को सर्विसेज प्रोवाइड करता है इंडिया के बाहर, अगर कोई Indian citizen government of India को सर्विसेज प्रोवाइड करता है इंडिया के बाहर, तो जो सैलरी गवर्नमेंट देती है इस इंडियन सिटीजन को वो डीम करी जाती है as accrue arise in India. For example, आप ऑस्ट्रेलिया की एम्बेसी में एज अ एम्बेसडर भेजे गए हो by the government of India, आपको, आप इंडियन सिटीजन हो, आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया में जो इंडियन एम्बेसी है वहां पर आपको डिप्यूट कर दिया है, वहां पर भेज दिया है, आपको कहा है कि ऑस्ट्रेलिया में जो इंडियन एम्बेसी है आप संभालोगे, आप उसको हेड करोगे। तो आपको जो सैलरी मिलेगी वो कहां से मिलेगी? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मिलेगी। आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को सर्विसेज कहां पर रेंडर कर रहे हो? इंडिया के बाहर। तो लॉ मेकर कहता है कि अगर कोई Indian citizen government of India को इंडिया के बाहर सर्विसेज दे रहा है तो वहां पर इसको deem to accrue arise in India ही माना जाएगा। अब यहां पर एक सेक्शन 10(7 की एप्लीकेशन आती है। सेक्शन 10(7 कहता है कि गवर्नमेंट इंडियन सिटीजन को इंडिया के बाहर जो अलाउंसेस और पर्क देती है इनको अपन क्या कर देंगे? एग्जेम्प्ट कर देंगे। तो अलाउंसेस और पर्क जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अलाउ करे हैं इंडियन सिटीजन को for the services rendered outside India, इसे क्या कर दिया गया है? एग्जेम्प्ट कर दिया गया है। यानी कि केवल जो बेसिक सैलरी होगी वही टैक्सेबल होगी, जो अलाउंसेस और पर्क मिलेंगे वो टैक्सेबल नहीं होंगे। मतलब अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया किसी इंडियन सिटीजन को for services render outside India, for services render outside India salary दे रही है तो सैलरी आपकी टैक्सेबल होगी। अलाउंसेस और पर्क दे रही है तो अलाउंसेस और पर्क आपके पास क्या रहेंगे? एग्जेम्प्ट रहेंगे। अलाउंसेस और पर्क आपके पास एग्जेम्प्ट रहेंगे, लेकिन जो बेसिक सैलरी होगी वो टैक्सेबल होगी। अगला पॉइंट निकल कर आता है इंटरेस्ट ऑन लोन। अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किसी से लोन लिया है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंटरेस्ट का पेमेंट कर रही है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अगर किसी से लोन लिया है और वो आपके पास क्या कर रही है, लोन का पेमेंट कर रही है, इंटरेस्ट का पेमेंट कर रही है, तो वो इंटरेस्ट रिसिपिएंट के हाथ में always deem to accrue arise in India होगा। अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इंटरेस्ट का पेमेंट करा है तो रिसिपिएंट के हाथ में वो हमेशा आपके पास इंडियन इनकम होगा, रिसिपिएंट के हाथ में वो हमेशा टैक्सेबल होगा। अगर लोन किसी रेसिडेंट ने लिया है, लोन किसी रेसिडेंट ने लिया है और उस लोन को यूटिलाइज किया है इंडिया में किसी भी सोर्स ऑफ इनकम को अर्न करने के लिए, अगर एक रेसिडेंट ने लोन उठाया है और लोन के पैसे को यूज किया है इंडिया में for earning any source of income, तो रेसिडेंट जब इंटरेस्ट की पेमेंट करेगा तो वो रिसिपिएंट के हाथ में इंडियन इनकम होगी। लेकिन अगर रेसिडेंट ने पैसा इंडिया के बाहर यूज किया, एक रेसिडेंट ने लोन उठाया, लोन के पैसे को ऑस्ट्रेलिया में इन्वेस्ट किया और वहां से इंटरेस्ट का पेमेंट कर रहा है इंडिया के बाहर, तो वो इंडियन इनकम नहीं होगी। जब आपके लोन के पैसे को यूज करा जाएगा इंडिया में, तभी वो आपके पास इंटरेस्ट का पेमेंट इंडियन इनकम होगा। अगर इंटरेस्ट का पेमेंट कर रहा है एक नॉन रेसिडेंट, तो वो इंटरेस्ट इंडियन इनकम माना जाएगा। अगर नॉन रेसिडेंट ने लोन के पैसे को यूज किया है इंडिया के अंदर फॉर अर्निंग बिजनेस और प्रोफेशन इनकम, फॉर बिजनेस और प्रोफेशन इनकम, नॉन रेसिडेंट ने अगर लोन के पैसे को इंडिया में यूज किया है बिजनेस और प्रोफेशन के लिए, तब तो जो इंटरेस्ट का पेमेंट होगा वो रिसिपिएंट के हाथ में इंडियन इनकम बनेगा। लेकिन अगर बिजनेस और प्रोफेशन के अलावा किसी और में इन्वेस्टमेंट कर दी, मान लो नॉन रेसिडेंट ने लोन उठाया और लोन से हाउस प्रॉपर्टी खरीदा, हाउस प्रॉपर्टी खरीदा और इंटरेस्ट का पेमेंट किया, तो ये income accrue arise in India नहीं मानी जाएगी। यहां पे deem to accrue arise in India नहीं लगेगा। लेकिन नॉन रेसिडेंट ने अगर लोन उठाया और इसे इंडिया में यूटिलाइज किया है बिजनेस और प्रोफेशन के लिए, तभी ये आपके पास क्या माना जाएगा, इंडियन इनकम। इसके बाद आता है रॉयल्टी और fees for technical service. Royalty किसके लिए दी जाती है? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के लिए, आईपीआर के लिए। और टेक्निकल फीस किसके लिए दी जाती है? टेक्निकल कंसल्टेंसीज के लिए। तो अगर रॉयल्टी का पेमेंट, टेक्निकल फीस का पेमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किया है, तो रिसिपिएंट के हाथ में ये deem to accrue arise in India है। अगर रॉयल्टी का पेमेंट, टेक्निकल फीस का पेमेंट अगर रेसिडेंट ने किया है या फिर किसी नॉन रेसिडेंट ने किया है, तो उस केस में ये deem to accrue arise in India होगा। अगर हमने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट या फिर टेक्निकल सर्विसेज को यूज किया है इंडिया के अंदर for earning any source of income. तो रेसिडेंट और नॉन रेसिडेंट ने अगर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को या फिर टेक्निकल सर्विसेज को इंडिया में यूज किया है for earning any source of income, तो रॉयल्टी का जो पेमेंट होगा, टेक्निकल फीस का जो पेमेंट होगा, वो रिसिपिएंट के हाथ में आपके पास क्या बन जाएगा, डीम्ड इनकम। और इसी के साथ हम लोगों ने सेक्शन नंबर 9 भी कंप्लीट कर लिया है, राइट। इसमें एक छोटा सा सेक्शन आता है, सेक्शन नंबर आपके पास 7, deemed to received in India. उसके अंदर जो सारे पॉइंट्स लिखे हैं ना, वो सैलरी वाले ही पॉइंट है, तो आपको अलग से वो सेक्शन पढ़ने की जरूरत नहीं है।
उसका आपको अलग से लोड लेने की जरूरत नहीं है, जितना मैंने कराया दैट इज इनफ। और इसी के साथ हमारा जो Residencial Status वाला चैप्टर है राजा बेटा, ये भी हो गया है आपके पास पूरी तरीके से कंप्लीट, राइट। तो चलो अब बढ़ते हैं आगे। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारा अगला चैप्टर जिसका नाम है income under the head salaries. हमारे पास फर्स्ट हेड ऑफ इनकम है income under the head salaries. इस चैप्टर को स्टार्ट करें उससे पहले हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स निकल कर आते हैं रिलेटिंग टू सैलरी। सबसे पहला पॉइंट आता है कि बाबू आपको जो भी रिम्यूनरेशन मिल रहा है वो रिम्यूनरेशन आपका सैलरी हेड में तभी कवर होगा जब आपका एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप एग्जिस्ट करेगा। एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप कैसा होता है बाबू? ये मास्टर सर्वेंट का रिलेशनशिप होता है। इसमें मास्टर जो रहता है वो सर्वेंट को इंस्ट्रक्शंस देता है कि आपको क्या काम करना है, कैसे काम करना है, कब काम करना है, और उस काम को करने के लिए जो टूल्स रहते हैं, जो इक्विपमेंट्स रहते हैं, जो रिसोर्सेज रहते हैं, वो भी आपका एम्प्लॉयर ही प्रोवाइड करके चलता है एम्प्लॉय को। तो जब मास्टर सर्वेंट का रिलेशनशिप होगा तभी एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप होगा और तभी रिम्यूनरेशन को सैलरी बोला जाएगा। इसके बाद सर लॉ मेकर कहता है कि फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट में और पार्ट टाइम एम्प्लॉयमेंट में कोई फर्क नहीं होता। अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है तो चाहे आप फुल टाइम जॉब करो और सैलरी रिसीव करो, वो भी सैलरी हेड में आएगी। आप पार्ट टाइम जॉब करो और सैलरी रिसीव करो, वो भी आपके पास सैलरी हेड में आएगी। मतलब एट अ टाइम अगर मैं दो जगह पर काम कर रहा हूं, सुबह मैं ए लिमिटेड में काम करता हूं और शाम को मैं बी लिमिटेड में काम करता हूं, ए लिमिटेड से जो रिम्यूनरेशन मिलता है, बी लिमिटेड से जो रिम्यूनरेशन मिलता है, वो सैलरी हेड में कवर हो जाएगा, प्रोवाइडेड मेरा एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप एस्टेब्लिश हो जाए ए लिमिटेड के साथ और बी लिमिटेड के साथ। इसके बाद अगला पॉइंट आता है foregoing of salary. Foregoing of salary का मतलब क्या होता है? वेवर ऑफ सैलरी। आपने सैलरी वेव ऑफ कर दी तो लॉ मेकर कहता है कि अगर आप सैलरी वेव ऑफ कर देते हो, सैलरी फॉरगो कर देते हो, तो वो सैलरी आपकी टैक्सेबल रहेगी। मैंने 12 महीने की सर्विसेज रेंडर करी, लेकिन मैंने 11 महीने की सैलरी रिसीव करी और एक महीने की सैलरी मैंने वेव ऑफ कर दी। मैंने अपने एम्प्लॉयर से कहा कि आप ये सैलरी कहीं पर डोनेट कर दो, तो लॉ मेकर कहता है कि अगर आप सैलरी फॉरगो करते हो तो ये एप्लीकेशन ऑफ इनकम है, ये एप्लीकेशन ऑफ इनकम है, ये खर्चा करना है। हम आपके पास पूरे 12 महीने की सैलरी पे ही आपके पास tax लेकर चलेंगे। इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है सरेंडर ऑफ सैलरी। अगर आप सैलरी को सरेंडर कर देते हो, अगर आप सैलरी को सरेंडर कर देते हो अपने पास सेंट्रल गवर्नमेंट को, अगर आपने सैलरी को सरेंडर कर दिया है सेंट्रल गवर्नमेंट को under voluntarily surrender of salaries act, Under voluntarily surrender of salaries act, तो उस केस में आपने जो सैलरी सेंट्रल गवर्नमेंट को सरेंडर कर दी है वो आपकी टैक्सेबल नहीं होगी, उसे एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा। सैलरी फोरगो करते हो वो टैक्सेबल होती है, सैलरी सरेंडर करते हो वो आपकी एग्जेम्प्ट हो जाती है। इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है सैलरी पेड टैक्स फ्री। बेटा टैक्स फ्री सैलरी एक ऐसा स्ट्रक्चर है, टैक्स फ्री सैलरी एक ऐसा स्ट्रक्चर है जहां पर एम्प्लॉयर क्या करता है, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को सैलरी देता है। एम्प्लॉयर क्या करता है सर, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को सैलरी देता है, और एम्प्लॉयर क्या करता है, ऑन बिहाफ ऑफ एम्प्लॉय जो tax है वो पे करता है टू गवर्नमेंट। जो इनकम tax है वो पे करता है employer to government on behalf of employee, on behalf of employee. तो जैसे मान लो एम्प्लॉय को सैलरी 10 लाख रुपए की दी गई, इस 10 लाख रुपए पे जो tax बनता है वो एम्प्लॉय को देना चाहिए। इस 10 लाख की सैलरी पे जो tax बनता है वो एम्प्लॉय को देना चाहिए, लेकिन एम्प्लॉयर ने आपका सैलरी का स्ट्रक्चर इस तरीके से फिक्स किया है कि एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को 10 लाख रुपए देगा, इस 10 लाख पे जो tax बनता है वो एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के बिहाफ पे गवर्नमेंट को देगा। तो अगर आप 10 लाख पे tax निकालोगे ओल्ड रिजीम के हिसाब से तो 1,17,000 रुपए का tax आता है। लॉ मेकर कहता है कि सर एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय के बिहाफ पे जो tax पे करा है हम इसे पर्क मान लेंगे। ये 1,17,000 रुपए को क्या मान लिया जाएगा, पर्क मान लिया जाएगा, और ये आपकी सैलरी में ऐड कर दिया जाएगा। यानी कि आपकी salary for income tax purpose केवल 10 लाख रुपए नहीं होगी, आपकी salary for income tax purpose 11,17,000 हो जाएगी। This 10 lakh plus this 1,17,000। This in other word means that the employer bear the burden of the tax on the salary of the employee. Employer bear करता है burden of the tax on the salary of employee. In such a case, income from salary in the hands of employee will consist of salary income and also the tax on his salary paid by the employer. क्योंकि employee की obligation अगर employer met करता है तो उसे अपन पर्क मान के चलते हैं। इसके बाद अगला टॉपिक निकल कर आता है बेटा place of accrual of salary. Place of accrual of salary का मतलब कि जहां पर आपने सर्विसेज रेंडर करी है वहीं पर आपकी सैलरी एक्रू अराइज मानी जाएगी। इस बात का एक एक्सेप्शन था जो हम लोगों ने Residencial Status वाले चैप्टर में सेक्शन 9 के अंदर पढ़ा था कि अगर कोई इंडियन सिटीजन है और वो आउटसाइड इंडिया सर्विसेज देता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, तो यहां पर deemed to accrue arise India में माना जाता है।
इसके अलावा इसके अलावा और कोई भी केस हो, आपने जहां पर सर्विसेज रेंडर करी होंगी that place will be considered as कि भाई आपकी सैलरी यहां पर एक्रू अराइज हुई है। फॉर एग्जांपल अगर आपने लंदन में सर्विसेज दी हैं तो आपकी सैलरी एक्रू अराइज लंदन में होगी। अगर आपने इंडिया में मुंबई में सर्विसेज दी हैं तो आपकी सैलरी एक्रू अराइज कहां पर होगी, मुंबई में होगी। इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है basis of charge, section number 15। बिल्कुल आसान सा सेक्शन है, ये आपसे कहता है कि आपकी जो सैलरी है वो या तो ड्यू बेसिस पे टैक्सेबल होगी या तो रिसीट बेसिस पे टैक्सेबल होगी, या तो ड्यू बेसिस पे टैक्सेबल होगी या तो रिसीट बेसिस पे टैक्सेबल होगी। दोनों में जो भी आपके पास क्या रहेगा अर्लियर। तो अगर आपने 12 महीने की सर्विस दी, अगर आपने 12 महीने की सर्विस दी और आपको 10 महीने की ही सैलरी रिसीव हुई, तो यहां पर आपकी टैक्सेबल सैलरी जो होगी वो 12 महीने की होगी। अगर आपने 12 महीने की सर्विस दी लेकिन आपको 14 महीने की सैलरी रिसीव हुई जिसमें 2 महीने की एडवांस सैलरी थी, जिसमें 2 महीने की एडवांस सैलरी थी, तो आपकी 14 महीने की सैलरी जो होगी वो टैक्सेबल होगी। तो ड्यू और रिसीट which ever is earlier. अब समझो मेरी बात को, अगर आपकी कोई सैलरी ड्यू बेसिस पे टैक्सेबल हो गई है, अगर आपकी सैलरी ड्यू बेसिस पे टैक्सेबल कर दी गई है, तो कल जब आपकी ये सैलरी रिसीव होगी तो ये दोबारा टैक्सेबल नहीं होगी। अगर किसी सैलरी को ड्यू बेसिस पे टैक्सेबल कर दिया गया है तो जब आपको ये रिसीव होगी दोबारा तो ये टैक्सेबल नहीं होगी। फॉर एग्जांपल प्रीवियस ईयर 23-24 में आपने 12 महीने की सर्विस दी, लेकिन आपको सैलरी जो रिसीव हुई वो अप्रैल से लेकर जनवरी की ही रिसीव हुई, आपको फेब और मार्च की सैलरी रिसीव नहीं हुई, तो आपने सर्विसेज 12 महीने की दी है, तो प्रीवियस ईयर 23-24 में आपकी जो टैक्सेबल सैलरी है वो पूरे 12 महीने की है, पूरे 12 महीने की सैलरी टैक्सेबल है। अब प्रीवियस ईयर 24-25 में क्या हुआ, प्रीवियस ईयर 24-25 में भी आपने 12 महीने की सर्विस दी और आपको 24-25 में जो सैलरी रिसीव हुई है वो 14 महीने की हुई है। आपको अप्रैल 24 से मार्च 24, मार्च 25 की सैलरी तो मिली ही है, मतलब जो 24-25 में आपने काम किया है वो 24-25 की सैलरी तो आपको मिली ही है, इसके साथ पिछले साल की फेब और मार्च की सैलरी भी मिल गई है, आपको फेब और मार्च की सैलरी भी मिल गई है। तो अगले साल, अगले साल 24-25 में आपको 14 महीने की सैलरी मिली, 12 महीने इसी साल के और 2 महीने पिछले साल के। अब लॉजिकल क्या है सर, 24-25 में जो सैलरी टैक्सेबल होगी, 24-25 में जो सैलरी टैक्सेबल होगी वो 12 महीने की ही होगी, अप्रैल 24 से मई 25 वाली।
फरवरी 24 और मार्च 24 वाली सैलरी ऑलरेडी ड्यू बेसिस पे टैक्सेबल करी जा चुकी है 23-24 में, वो दोबारा से टैक्सेबल नहीं होगी। तो कोई सैलरी अगर ड्यू बेसिस पे टैक्सेबल हो चुकी है तो सब्सिक्वेंटली जब वो रिसीव होगी तो वो दोबारा टैक्सेबल नहीं होगी। सिमिलरली अगर कोई सैलरी रिसीट बेसिस पे टैक्सेबल हो गई है तो कल को जब वो दोबारा से ड्यू होगी तो वो दोबारा से टैक्सेबल नहीं होगी। सिमिलरली अगर आपको बेटा एरियर्स ऑफ सैलरी मिलती है, मतलब आपको सैलरी का इंक्रीमेंट मिलता है विद रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट, सैलरी में इंक्रीमेंट मिलता है विद रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट, तो ऐसे केस के अंदर जिस ईयर में आपको एरियर रिसीव होगा, जिस भी ईयर में आपको एरियर रिसीव होगा उसी ईयर में आपका ये जो एरियर रहेगा बेटा वो आपका चार्जेबल टू tax रहेगा। जिस भी ईयर में आपको ये एरियर रिसीव होगा बेटा उस ईयर में आपके पास ये चार्जेबल टू tax कर दिया जाएगा। इसके बाद आपका लॉ मेकर क्या कहता है बेटा, इसके बाद आपका लॉ मेकर बात करता है अलाउंसेस की। इससे पहले हम अलाउंसेस पे चले, हम एक बार देख लेते हैं कि सर सैलरी का स्ट्रक्चर कैसा होता है। इससे पहले कि हम अलाउंसेस पे चले, हम सैलरी का स्ट्रक्चर देख लेते हैं। भाई सर आपके पास सैलरी में क्या-क्या आता है? Computation of income under the head salary. Sir salary में आपके पास बेसिक सैलरी आती है, सर सैलरी में आपके पास कमीशन आता है। कमीशन दो तरीके से मिलता है, एक एब्सोल्यूट अमाउंट वाला मिलता है, एक परसेंटेज ऑफ टर्नओवर वाला मिलता है। इसके अलावा आपको बोनस वगैरह मिलता है, ये भी आपके पास क्या होता है, सैलरी का पार्ट होता है। इसके अलावा आपको अलाउंसेस मिलते हैं, ये भी आपकी सैलरी का पार्ट होता है। I don't think so कि मुझे इस वक्त आपको अलाउंसेस का मीनिंग बताने की जरूरत है। अलाउंसेस क्या है? अलाउंसेस आपके पास एक फिक्स्ड मॉनेटरी पेमेंट है जो स्पेसिफिक खर्चों के लिए आपको दिया जाता है। ऑफिशियल खर्चे भी हो सकते हैं, पर्सनल नेचर के भी खर्चे हो सकते हैं, उनके लिए आपको अलाउंसेस मिलते हैं। अलाउंसेस के अलावा आपको परक्यूजिट्स मिलते हैं, बेनिफिट्स मिलते हैं। आपके एम्प्लॉयर ने आपको रहने के लिए घर दिया हो सकता है, मोटर गाड़ी दे सक-, दे सकता है, घर पे नौकर चाकर दे सकता है, तो पर्क्स आपके पास निकल कर आ जाते हैं। इसके अलावा आपके पास रिटायरमेंट बेनिफिट्स आ सकते हैं, जैसे आपके पास ग्रेचुटी हो गया, आपके पास पेंशन हो गया, प्रोविडेंट फंड हो गया, लीव इनकैशमेंट हो गया। जब आप इन सारी चीजों को प्लस कर देते हो, इसके अलावा एक और चीज आती है profit in lieu of salary. जब आप इन सारी चीजों को प्लस कर देते हो तो आपके पास क्या निकल कर आती है, आपके पास ग्रॉस सैलरी निकल कर आती है। और फिर ग्रॉस सैलरी में से आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन दिया जाता है, ग्रॉस सैलरी में से आपको एंटरटेनमेंट अलाउंस का डिडक्शन दिया जाता है, इसमें से आपको प्रोफेशनल tax पेड का डिडक्शन दिया जाता है और जो रिजल्ट आता है उस रिजल्ट को आप बोलते हो income under the head salary. इस रिजल्ट को आप क्या बोलते हो? Income under the head salary. अब एक बात याद रखना कि ये जो स्टैंडर्ड डिडक्शन है ये आपको ओल्ड रिजीम में भी मिलती है और न्यू रिजीम में भी मिलती है, लेकिन जो एंटरटेनमेंट अलाउंस की डिडक्शन है और प्रोफेशनल tax पेड की डिडक्शन है ये आपको केवल ओल्ड रिजीम में मिलती है सर, ये आपको न्यू रिजीम के अंदर ऑफर नहीं करी जाती है। तो आपकी सैलरी का ये पोर्शन निकल कर आता है। हम बातें करने जा रहे हैं बेटा अलाउंसेस की। तो अलाउंसेस आपके पास एक आते हैं fully taxable allowances. Fully taxable allowances मतलब वो अलाउंसेस जिनमें कोई भी एग्जेम्पशन नहीं मिलता। ये अलाउंसेस आपके फुल्ली टैक्सेबल हैं अंडर बोथ रिजीम। दोनों रिजीम के अंदर आपके पास ये फुल्ली टैक्सेबल रहने वाले हैं। दोनों रिजीम के अंदर ये फुल्ली टैक्सेबल रहने वाले हैं। इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो मैं हाईलाइट कर देता हूं। सर अगर आपको सर्वेंट अलाउंस मिल रहा है ये फुल्ली टैक्सेबल होता है। आपको डियरनेस अलाउंस मिल रहा है फुल्ली टैक्सेबल होता है। आपको एंटरटेनमेंट अलाउंस मिल रहा है फुल्ली टैक्सेबल होता है। आपको टेलीफोन अलाउंस मिल रहा है फुल्ली टैक्सेबल होता है। आपको सिटी कंपनसेटरी अलाउंस मिल रहा है फुल्ली टैक्सेबल होता है। फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस मिल रहा है फुल्ली टैक्सेबल होता है। आपका एम्प्लॉयर आपको खाने पीने के लिए meal allowance, lunch allowance, tiffin allowance दे रहा है, फुल्ली टैक्सेबल होता है। High cost of living allowance दे रहा है, आपको ऐसे शहर में रखा गया है जहां पे कॉस्ट ऑफ लिविंग जो है वो महंगी है, तो उसको मीट आउट करने के लिए अगर आपको अलाउंस दिया जा रहा है तो आपके पास ये जो रहेगा फुल्ली टैक्सेबल आ जाएगा। ओवर टाइम अलाउंस दिया जा रहा है, ये फुल्ली टैक्सेबल होगा। ये जितने भी अलाउंसेस मैंने हाईलाइट करे हैं ये इंपॉर्टेंट है, इनको रट लेना। इसके अलावा ओवरसीज अलाउंस मिलता है वो फुल्ली टैक्सेबल होता है। शादी करने के लिए अगर कोई अलाउंस मिलता है वो टैक्सेबल होता है। पर्सनल रिसर्च करने के लिए अगर कोई प्रोजेक्ट अलाउंस मिलता है, फॉर एग्जांपल आप पीएचडी वगैरह कर रहे हो तो आपको रिसर्च वगैरह करनी रहती होगी, तो अगर आपको उस रिसर्च के लिए अलाउंस दिया जा रहा है तो बाबू वो आपके पास फुल्ली टैक्सेबल हो गया। नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंस दे रहा है ताकि आप ऑफिस से घर जाने के बाद अपने एंड पर कोई काम ना करें, इंडिपेंडेंट कैपेसिटी में कोई काम ना करें, आप केवल एम्प्लॉयर के लिए काम करें, इसके लिए आपको नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंस दिया जाता है, ये भी आपका फुल्ली टैक्सेबल होता है। अगर आपका एम्प्लॉयर आपको रूरल एरिया में जॉब दे रहा है तो हो सकता है वो रूरल एरिया में रहने के लिए आपको एनकरेज करने के लिए आपको इंसेंटिव दे दे रूरल अलाउंस के नाम का, तो वो भी आपका फुल्ली टैक्सेबल होता है। हॉलीडे होम अलाउंस दिया जाएगा, फुल्ली टैक्सेबल होता है। मेनली जो मैंने हाईलाइट करे हैं इनको आप अच्छे से कर लेना। इसके बाद आता है फुल्ली एग्जेम्प्टेड अलाउंसेस। ये जो फुल्ली एग्जेम्प्टेड अलाउंसेस हैं it is only under the old regime, this is only under old regime.
This is only under old regime. Old regime के अंदर, ओल्ड रिजीम के अंदर आपके पास एग्जेम्प्टेड अलाउंस आएंगे, यानी कि न्यू रिजीम के अंदर ये अलाउंसेस फुल्ली टैक्सेबल होंगे। न्यू रिजीम के अंदर ये अलाउंसेस आपके टैक्सेबल होंगे। ठीक है, कौन से अलाउंसेस हैं सर? सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस को जो अलाउंसेस मिलते हैं वो आपके पास फुल्ली एग्जेम्प्ट होते हैं। अगर आप यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉय हो और यूएनओ के एम्प्लॉय को अगर कोई सैलरी मिलती है, कोई अलाउंस मिलता है, कोई पर्क मिलता है, ये तीनों चीजें क्या हो जाती हैं? एग्जेम्प्ट हो जाती हैं। यानी कि यूएनओ के एम्प्लॉयज को जो रिम्यूनरेशन मिलता है वो इंडिया में कभी भी टैक्सेबल नहीं होता। इसके बाद ये अगला पॉइंट ऑलरेडी हमने Residencial Status में पढ़ रखा है कि सर अगर आप एक इंडियन सिटीजन हो और आप इंडिया के बाहर सर्विसेज दे रहे हो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपको इंडिया के बाहर जो अलाउंसेस देती है, इंडिया के बाहर जो पर्क देती है, ये आपके एग्जेम्प्ट रहते हैं टेन सेवन में। मैंने ये तीनों जो आपको एग्जेम्पशंस बताई हैं, this is only under the old regime. New regime के अंदर ये आपके पास फुल्ली टैक्सेबल कर दी जाती है। अब अगला पॉइंट निकल कर आता है आपके पास ऑफिशियल अलाउंसेस। अगला पॉइंट आपके पास निकल कर आता है ऑफिशियल अलाउंसेस। ऑफिशियल अलाउंसेस मतलब वो अलाउंसेस जो आपको दिए जाते हैं ऑफिशियल खर्चा करने के लिए, वो अलाउंसेस जो आपको दिए जाते हैं ऑफिशियल खर्चा करने के लिए, यहां पर आपको एग्जेम्पशन मिलती है। यहां पर आपको एग्जेम्पशन मिलती है। लॉ मेकर कहता है कि सर जितना अमाउंट आपको रिसीव हुआ है अलाउंस का या जितना आपने स्पेंड करा है ऑफिशियल पर्पस के लिए, जितना आपने ऑफिशियल पर्पस के लिए स्पेंड करा है, इन दोनों में जो भी आपका लोअर है उसे हम क्या कर देंगे, एग्जेम्प्ट कर देंगे। फॉर एग्जाम्पल आपके एम्प्लॉयर ने आपको ट्रैवलिंग अलाउंस दिया, फॉर एग्जाम्पल आपके एम्प्लॉयर ने आपको ट्रैवलिंग अलाउंस दिया पंद्रह हजार रुपए का और आपने इसमें से स्पेंड किया, सपोज कर लेते हैं दस हजार रुपए, सपोज कर लेते हैं दस हजार रुपए, तो यहां पर क्या होगा सर, यहां पर आपके पांच हजार रुपए टैक्सेबल हो जाएंगे। आपको पंद्रह हजार रुपए का अलाउंस मिला है, आपने दस हजार रुपए खर्च करे हैं, पंद्रह और दस दोनों में जो लोअर है वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा, पंद्रह में से दस एग्जेम्प्ट हो गए, पांच हजार टैक्सेबल हो गए। अगर आपने इसमें से सोलह हजार रुपए खर्च करे, आपको मिले पंद्रह हजार लेकिन आपने सोलह हजार खर्च करे, तो इस केस में कुछ भी टैक्सेबल नहीं होगा, क्योंकि सर सोलह खर्च करे हैं और पंद्रह मिले हैं, पंद्रह और सोलह विच एवर इज लोअर, पंद्रह आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा, पंद्रह में से पंद्रह चले गए, कुछ भी यहां पर टैक्सेबल नहीं होगा। सर यहां पर टोटल कितने अलाउंसेस आते हैं? टोटल यहां पर बेटा आठ अलाउंसेस निकल कर आते हैं। ऑफिशियल अलाउंसेस के अंदर आपके पास टोटल आठ अलाउंसेस निकल कर आते हैं। इनका हमने एक शॉर्ट फॉर्म बनाया है, हट, R A D T C, hut R A D T C. H का मतलब आपका हेल्पर अलाउंस, एच का मतलब आपका हेल्पर अलाउंस, आपका एम्प्लॉयर आपको हेल्पर रखने के लिए, असिस्टेंट रखने के लिए, आपका वर्कलोड थोड़ा सा कम करने के लिए आपको बोल सकता है आप असिस्टेंट रख लो या फिर सेक्रेटरी हायर कर लो, तो उसके लिए आपका एम्प्लॉयर आपको हेल्पर अलाउंस दे सकता है। इसके बाद यू आता है आपके पास यूनिफॉर्म अलाउंस। यूनिफॉर्म अलाउंस क्या होता है कि सर ऑब्वियस है, जैसे आप अगर पुलिस में हो तो आपकी यूनिफॉर्म होती है, आप नेवी में हो यूनिफॉर्म होती है, आर्मी में हो यूनिफॉर्म होती है, हॉस्पिटल में नर्स हो, डॉक्टर हो, आपकी यूनिफॉर्म होती है, राइट। तो यूनिफॉर्म को मेंटेन करने के लिए जो अलाउंस दिया जाता है दैट इज यूनिफॉर्म अलाउंस। इसके बाद टी का मतलब है यहां पे ट्रांसफर अलाउंस। अगर आपका एम्प्लॉयर आपको एक जॉब लोकेशन से दूसरी जॉब लोकेशन पे ट्रांसफर कर रहा है तो उसके लिए आपका एम्प्लॉयर आपको ट्रांसफर अलाउंस दे सकता है। तो जितना अलाउंस आप खर्च करोगे या जितना अलाउंस आपको रिसीव हुआ है, दोनों में जो भी कम है वो आपका एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद आर का मतलब है रिसर्च एंड डेवलपमेंट अलाउंस। अगर ऑफिशियल कोई रिसर्च है और उसके लिए आपको पैसा दिया जा रहा है तो जितना पैसा आपने ऑफिशियल रिसर्च में खर्च किया या जितना आर एन डी अलाउंस आपको मिला, दोनों में जो भी कम रहेगा वो आपका एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद आता है एकेडमिक अलाउंस। एकेडमिक अलाउंस मतलब आपका एम्प्लॉयर आपको एनकरेज कर सकता है कि आप और पढ़ाई करो और उसके लिए वो आपको एकेडमिक अलाउंस दे सकता है। फर्दर स्टडीज करने के लिए आपको एकेडमिक अलाउंस दिया जा सकता है। तो आपका एम्प्लॉयर अगर आपको एकेडमिक अलाउंस दे रहा है तो वो एकेडमिक अलाउंस जितना आप खर्च करोगे पढ़ने के लिए वो आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा। जो भी अमाउंट आप सेव कर लोगे वो अमाउंट आपके पास टैक्सेबल हो जाएगी। अब प्लीज मेरी बात को ध्यान से सुनना, जो मैंने बात बोली, हट आरे, हट आरे, ये जो पांच अलाउंसेज हैं, ये जो हट आरे हैं, ये जो पांच अलाउंसेज हैं, इनकी एग्जेम्पशन आपको मिलेगी only under old regime. Hut RA की आपको जो एग्जेम्पशन मिलेगी वो मिलेगी ओनली अंडर ओल्ड रिजीम। अब जो मैं बात करने वाला हूं डीटीसी की, डीटीसी की, इसकी एग्जेम्पशन आपको ओल्ड रिजीम में भी मिलेगी और आपको न्यू रिजीम में भी मिलेगी। डीटीसी में क्या आता है आपके पास? डेली अलाउंस। डीटीसी में आपके पास क्या आता है? Daily allowance. ये बेसिकली किसको दिया जाता है? ऐसे एम्प्लॉइज को दिया जाता है जो ऑफिशियल पर्पस के लिए दूसरी सिटीज में विजिट करते हैं, तो टूर का खर्चा, सर होटल में रहने का खर्चा, खाने पीने का खर्चा, इसके लिए आपका एम्प्लॉयर डेली अलाउंस देता है।
सिमिलरली सर आपका एम्प्लॉयर आपको ट्रैवलिंग अलाउंस दे सकता है, ये भी डेली अलाउंस से मिलता जुलता है। द ओनली डिफरेंस इज कि डेली अलाउंस में खाने पीने का खर्चा भी इंक्लूड होता है, लेकिन ट्रैवलिंग अलाउंस में केवल आपके टिकट्स वगैरह का खर्चा इंक्लूड होता है। तो अगर आपको ट्रैवल करना पड़ रहा है एक सिटी से दूसरी सिटी अपने ऑफिस काम के लिए, तो ट्रेन की टिकट, प्लेन की टिकट, उसको मीट आउट करने के लिए आपका एम्प्लॉयर आपको क्या दे सकता है, पैसा दे सकता है। इसके अलावा आपका एम्प्लॉयर आपको कन्वेंस अलाउंस दे सकता है। कन्वेंस अलाउंस क्या होता है, विद इन द सिटी लिमिट अगर आपको कंपनी के काम से अपने क्लाइंट को मिलने जाना है, किसी भी रीजन से आपको ऑफिशियल विजिट करनी है, ऑफिशियल विजिट करनी है विद इन द सिटी लिमिट, तो उसके लिए आपको क्या दिया जाता है, कन्वेंस अलाउंस दिया जाता है। लॉ मेकर कहता है कि जो डिफॉल्ट रिजीम है, यानी कि जो न्यू रिजीम है, उसके अंदर एग्जेम्पशन दी जाएगी, उसके अंदर एग्जेम्पशन दी जाएगी ट्रैवलिंग अलाउंस की, डेली अलाउंस की और कन्वेंस अलाउंस की। ठीक है, तो travelling allowance, daily allowance, conveyance allowance, ये तीन अलाउंसेस ऐसे हैं जिनका एग्जेम्पशन, जिनका एग्जेम्पशन, डीटीसी का एग्जेम्पशन आपको ओल्ड रिजीम में भी मिलेगा और न्यू रिजीम में भी मिलेगा। लेकिन जो हट आरए है, जो हट आरए है, इसका एग्जेम्पशन आपको केवल ओल्ड रिजीम में मिलेगा, यानी कि जो हट आरए है ये आपके पास न्यू रिजीम में फुल्ली टैक्सेबल है, ये आपके पास न्यू रिजीम में फुल्ली टैक्सेबल कर दिए गए हैं। चलिए अब बात करते हैं राजा बेटा अलाउंसेस फॉर पर्सनल नेचर की। पर्सनल नेचर के अलाउंसेस मतलब जो पर्सनल एक्सपेंसेस को मीट आउट करने के लिए दिए जाते हैं, जो पर्सनल एक्सपेंसेस को मीट आउट करने के लिए दिए जाते हैं, इनको हम बोलते हैं पर्सनल नेचर के अलाउंसेस। जो पर्सनल नेचर को मीट आउट करने के लिए दिए जाते हैं, पर्सनल खर्चों को मीट आउट करने के लिए दिए जाते हैं, इनको बोलते हैं हम लोग पर्सनल नेचर के अलाउंसेस। अब यहां पर रूल आपका क्या कहता है sir, allowances for personal nature में एग्जेम्पशन का रूल कहता है, एग्जेम्पशन का रूल कहता है कि भाई जितना अलाउंस आपको रिसीव हुआ, जितना अलाउंस आपको रिसीव हुआ या फिर जितना अमाउंट लिमिट में दे रखा है, रूल्स में दे रखा है, जितनी लिमिट रूल्स में दे रखी है, इन दोनों में जो भी आपका लोअर है वो आपका एग्जेम्प्ट होगा। पर्सनल नेचर का जो अलाउंस है वहां पर जितना भी अलाउंस आपको रिसीव होगा या फिर जितनी रूल्स में लिमिट लिख रखी है, उन दोनों में जो भी लोअर है वो आपका एग्जेम्प्ट होगा। यहां पर आपके एक्चुअल एक्सपेंसेस से कोई मतलब नहीं है।
यहां पर आपके एक्चुअल एक्सपेंसेस से कोई मतलब नहीं है, एक्चुअली में आपने उस अलाउंस को खर्च किया है, आपने एक्चुअली में उस अलाउंस को खर्च नहीं किया है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जितना अलाउंस आपको रिसीव होगा या जितना लिमिट रूल्स में लिख रखी है, इन दोनों में जो भी लोअर है उसे गवर्नमेंट क्या कर देगी, एग्जेम्प्ट कर देगी। अब सर यहां पर आपके पास जो एग्जेम्पशन दी गई है वो केवल डिफॉल्ट रिजीम में दी गई, सॉरी केवल ओल्ड रिजीम में दी गई है, डिफॉल्ट रिजीम में कोई भी एग्जेम्पशन नहीं है। सर यहां पर आपको जो एग्जेम्पशन मिलने वाली है वो केवल और केवल ओल्ड रिजीम में मिलने वाली है। अंडर डिफॉल्ट रिजीम आपके पास कोई भी एग्जेम्पशन अवेलेबल नहीं है पर्सनल नेचर के अलाउंसेस का। तो अगर आपको पर्सनल नेचर के अलाउंसेस मिलेंगे डिफॉल्ट रिजीम के अंदर वो फुल्ली टैक्सेबल होंगे, लेकिन ओल्ड रिजीम में मिलेंगे तो वहां पर एग्जेम्पशन निकल कर आ सकती है जितना अलाउंस रिसीव हुआ है या फिर जितनी लिमिट स्पेसिफाई करी गई है, दोनों में जो भी लोअर है। अब पहला पॉइंट यहां पर निकल कर आता है आपके पास चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस। अगर आपका एम्प्लॉयर आपके बच्चों की एजुकेशन के लिए आपको अलाउंस दे रहा है तो लॉ मेकर कहता है कि यहां पर हम एग्जेम्पशन देंगे up to rupees hundred per month per child up to two child. Maximum दो बच्चों के लिए एग्जेम्पशन मिलेगी और मैक्सिमम हंड्रेड रुपीज पर मंथ की मिलेगी। अब यहां पर बच्चे गलती करते हैं, बच्चे यहां पर फ्लैट हंड्रेड रुपीज की डिडक्शन क्लेम कर लेते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। यहां पर लिखा है up to hundred. Up to hundred का मतलब क्या हुआ कि अगर एक्चुअली में आपको जो अलाउंस मिला है वो सौ रुपए से कम है तो कम वाला अमाउंट एग्जेम्प्ट होगा, और अगर आपको सौ रुपए से ज्यादा मिला है तो आपका सौ रुपए वाला अमाउंट एग्जेम्प्ट होगा। तो अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपके बच्चों की एजुकेशन के लिए आपको नाइंटी रुपीज पर मंथ दिए हैं तो नाइंटी रुपीज पर मंथ एग्जेम्प्ट होंगे, ना कि हंड्रेड। और अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज पर मंथ दिया है तो हंड्रेड रुपीज एग्जेम्प्ट होंगे, ना कि वन ट्वेंटी। और यहां पर भी फोकस करिए, अप टू टू चिल्ड्रन आपको एग्जेम्पशन मिलती है। तो अलाउंस अगर एक ही बच्चे का मिला है तो एग्जेम्पशन भी एक ही बच्चे की मिलेगी। अलाउंस अगर तीन बच्चों का मिला है तो आपको दो बच्चों की एग्जेम्पशन मिलेगी। तो मैक्सिमम एग्जेम्पशन दो बच्चों की है और मैक्सिमम अमाउंट जो बताई गई है that is hundred rupees per month per child बताई गई है। इसके बाद अगर आपका एम्प्लॉयर आपके बच्चों के हॉस्टल के लिए अलाउंस देता है तो यहां पर आपके पास एग्जेम्पशन है up to three hundred per month per child, maximum up to two child. Same logic, अगर तीन सौ रुपए से कम का अलाउंस रिसीव होगा तो जितना रिसीव हुआ है वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तीन सौ रुपए से ज्यादा रिसीव होगा तो आपका तीन सौ रुपए एग्जेम्प्ट हो जाएगा। दो बच्चों के लिए रिसीव होगा तो दोनों बच्चों का एग्जेम्प्ट हो जाएगा। एक बच्चे के लिए रिसीव होगा, एक बच्चे का एग्जेम्पशन आएगा। तीन बच्चों के लिए रिसीव होगा तो दो बच्चों के लिए एग्जेम्प्ट होगा।
इसके बाद अगर आपका एम्प्लॉयर आपको ट्रांसपोर्ट अलाउंस देता है, सर ट्रांसपोर्ट अलाउंस क्या होती है बेटा? ऑफिस से घर, घर से ऑफिस जाने के लिए अलाउंस दिया जाता है और इस अलाउंस को गवर्नमेंट कहती है कि ये फुल्ली टैक्सेबल अलाउंस है। चाहे ओल्ड रिजीम हो चाहे न्यू रिजीम हो, आपका ये अलाउंस क्या होने वाला है बेटा जी? फुल्ली टैक्सेबल होने वाला है। ओल्ड रिजीम हो चाहे न्यू रिजीम हो, अगर आपको ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलेगा तो ये आपका फुल्ली टैक्सेबल होगा। लेकिन अगर हमारे पास एम्प्लॉय ब्लाइंड है, हमारा एम्प्लॉय ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप्ड है, या फिर हमारा एम्प्लॉय डेफ है, या फिर हमारा एम्प्लॉय डम्ब है, तो उस केस के अंदर भी आपको एग्जेम्पशन मिलेगी। अगर एम्प्लॉय ब्लाइंड है, ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप्ड है, डेफ है, डम्ब है, उस केस में एग्जेम्पशन मिलेगी up to rupees three thousand two hundred per month. Again यहां पर क्या लिखा हुआ है? अप टू। अप टू का मतलब क्या हो गया कि अगर थर्टी टू हंड्रेड से ज्यादा मिला है तो थर्टी टू हंड्रेड एग्जेम्प्ट हो जाएगा, थर्टी टू हंड्रेड से कम मिला है तो कम वाला अमाउंट एग्जेम्प्ट हो जाएगा। एक्चुअली में आपने कितना खर्चा किया है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आपके पास अगर एम्प्लॉय डिसेबल्ड है तो बत्तीस सौ रुपए महीने तक की एग्जेम्पशन मिलती है, और ये जो एग्जेम्पशन मिलती है ये ओल्ड रिजीम में भी मिलती है और न्यू रिजीम में भी मिलती है। ये जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस की डिसेबल्ड एम्प्लॉय के लिए जो एग्जेम्पशन है बत्तीस सौ रुपए वाली, ये आपके पास एग्जेम्पशन ओल्ड रिजीम में भी है और ये एग्जेम्पशन आपके पास न्यू रिजीम में भी है। तो ट्रांसपोर्ट अलाउंस अगर डिसेबल्ड एम्प्लॉय को मिल रहा है तो थर्टी टू हंड्रेड रुपीज तक की एग्जेम्पशन है, और ये एग्जेम्पशन ओल्ड रिजीम में भी है और आपके पास न्यू रिजीम में भी है। इसके बाद अगर आपके एम्प्लॉयर ने आउट स्टेशन अलाउंस आपको दिया है, ये आउट स्टेशन अलाउंस किसको दिया जाता है सर? ऐसे एम्प्लॉइज को दिया जाता है जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम में काम करते हैं। जैसे आप किसी एयरलाइन कंपनी में पायलट हैं, आप किसी लेट से लेट से लेट से आप किसी कंपनी में लेट से लेट से लेट से लेट से मान लो कोई व्यक्ति है वो ट्रक ड्राइवर है, कोई व्यक्ति है वो ट्रेन में ड्राइवर है, वो ट्रेन में टीसी लगा हुआ है, कंडक्टर लगा हुआ है, तो ऐसे एम्प्लॉइज को क्या दिया जाता है? आउटस्टेशन अलाउंस दिया जाता है। ये आउटस्टेशन अलाउंस आपके पर्सनल खर्चों को मीट आउट करने के लिए दिया जाता है, रहना खाना। तो लॉ मेकर कहता है कि सर जब आपको आउटस्टेशन अलाउंस मिलेगा तो आपको डेली अलाउंस नहीं मिलेगा। अगर आपका एम्प्लॉयर आपको डेली अलाउंस नहीं दे रहा होगा तो वो आपको आउटस्टेशन अलाउंस दे रहा होगा। आउटस्टेशन अलाउंस आपके पास पर्सनल नेचर का अलाउंस है। गवर्नमेंट कहती है यहां पर seventy percent of the allowance और रुपीज टेन थाउजेंड पर मंथ, इन दोनों में जो भी लोअर है उसे क्या कर दिया जाएगा? एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा।
70% ऑफ द अलाउंस या फिर 10,000 पर मंथ। अभी रिसेंट जो हमारे पास मॉड्यूल है उसमें से ये आउटस्टेशन अलाउंस को शायद से हटा दिया गया है। मेरे को ये आउटस्टेशन अलाउंस वाला जो प्रोविजन है वो नए मॉड्यूल के अंदर दिखाई नहीं दिया। एनी हाउ रीड कर लेते हैं, क्या ही जाता है। इसके बाद आपके पास आता है अंडरग्राउंड अलाउंस। अंडरग्राउंड अलाउंस क्या होता है सर? अगर कोई एम्प्लॉय जो है वो माइंस में काम करता है तो वहां पर उसका एम्प्लॉयर उसको अंडरग्राउंड अलाउंस देता है। अंडरग्राउंड अलाउंस में जो एग्जेम्पशन निकल कर आती है वो एट हंड्रेड रुपीज पर मंथ की निकल कर आती है। जितना अलाउंस मिला है या फिर आठ सौ रुपए, दोनों में जो भी लोअर है वो एग्जेम्प्ट होगा। तो अगर आपको सात सौ रुपए का अलाउंस मिला है तो सात सौ रुपए एग्जेम्प्ट होंगे। अगर आपको हजार रुपए का अलाउंस मिला है तो आपको ये आठ सौ रुपए क्या करे जाएंगे, एग्जेम्प्ट करे जाएंगे। अगर आपका एम्प्लॉयर आपको ट्राइबल एरिया में जॉब देता है तो ऐसा हो सकता है कि वो आपको ट्राइबल एरिया का अलाउंस दे। ट्राइबल एरिया का अलाउंस अगर आपको दिया जा रहा है तो जितना अलाउंस आपको मिल रहा है या फिर अप टू 200 पर मंथ, इन दोनों में जो भी आपका लोअर है वो आपका क्या कर दिया जाएगा, एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा। सौ रुपए का अगर आपको ट्राइबल एरिया अलाउंस मिल रहा है सौ रुपए एग्जेम्प्ट होगा। पांच सौ रुपए मिल रहा है तो उस केस में दो सौ रुपए आपका एग्जेम्प्ट होगा। इसके बाद अदर नोटिफाइड अलाउंसेज हैं, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इनको जस्ट आप लोग एक बार सेल्फ से रीड कर लीजिएगा, इसको आप लोग एक बारी सेल्फ से रीड कर लीजिएगा। तो पर्सनल नेचर के जो अलाउंसेज हैं, जो पर्सनल नेचर के अलाउंसेज हैं जैसे चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस, आपका हॉस्टल अलाउंस, आपका आउटस्टेशन अलाउंस, आपका अंडरग्राउंड अलाउंस, आपका ट्राइबल एरिया अलाउंस, इन अलाउंसेस की आपको एग्जेम्पशन मिलती है ओल्ड रिजीम के अंदर और ये आपके फुल्ली टैक्सेबल होते हैं न्यू रिजीम के अंदर। इसके अलावा अगर आपका एम्प्लॉयर आपको ट्रांसपोर्ट अलाउंस दे रहा है तो बाबू ये नॉर्मली क्या होता है, फुल्ली टैक्सेबल होता है। लेकिन अगर आपका एम्प्लॉय डिसेबल्ड है तो उस केस में आपको एग्जेम्पशन मिलती है अप टू 3200 पर मंथ और ये आपकी एग्जेम्पशन दोनों रिजीम के अंदर आती है, ओल्ड रिजीम के अंदर भी और न्यू रिजीम के अंदर भी। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अगले अलाउंस की जिसका नाम है HRA, house rent allowance. House rent allowance का भी आपको जो एग्जेम्पशन है वो केवल ओल्ड रिजीम में ही मिलेगा। न्यू रिजीम के अंदर, डिफॉल्ट रिजीम के अंदर आपके पास कोई भी एग्जेम्पशन अवेलेबल नहीं है एचआरए का। एचआरए के लिए गवर्नमेंट बोलती है कि हमने तीन लिमिट्स बनाई हैं, उन तीन लिमिट्स में से जो भी लोअर होगा हम उसको एग्जेम्प्ट कर देंगे।
पहली लिमिट आपके पास आती है rent paid minus ten percent of salary, rent paid minus ten percent of salary. दूसरी लिमिट आती है अगर दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता में आप रहते हैं तो फिफ्टी परसेंट ऑफ द सैलरी. अगर आप अदर प्लेस पे रहते हैं दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कलकत्ता के अलावा तो फोर्टी परसेंट ऑफ द सैलरी. और तीसरी लिमिट आती है आपके पास एक्चुअल एचआरए रिसीव्ड। इन तीनों में से आपके पास जो भी लोअर है, इन तीनों में से आपके पास जो भी लोअर है वो आपके पास क्या कर दिया जाता है, एग्जेम्प्ट कर दिया जाता है। Rent paid minus ten percent of salary, fifty percent of the salary Delhi, Mumbai, Chennai, Kolkata में, अदर प्लेसेस में फोर्टी परसेंट ऑफ सैलरी या फिर एचआरए रिसीव्ड। अब सर ये जो वर्ड सैलरी है, सैलरी में क्या क्या आएगा? तो सैलरी में आपके पास तीन चीजें आएंगी। एक आपके पास बेसिक सैलरी आएगी, एक आपके पास डियरनेस अलाउंस आएगा जो रिटायरमेंट बेनिफिट का पार्ट बने, एक आपके पास कमीशन आएगी जो परसेंटेज ऑफ टर्नओवर पे बेस्ड होगी। अगर आपको कमीशन अमाउंट वाली गिवन है तो आपको उसे कंसीडर नहीं करना है एचआरए की एग्जेम्पशन वाली सैलरी में। एचआरए की एग्जेम्पशन वाली सैलरी में आपको उसे कंसीडर नहीं करना है। इसके बाद अगर डीए आपके रिटायरमेंट बेनिफिट का पार्ट नहीं बनता है तो वो भी आपके रिटायरमेंट बेनिफिट सैलरी का पार्ट नहीं बनेगा, जिसे हम एचआरए की सैलरी में कंसीडर करते हैं, राइट। तो रिटायरमेंट बेनिफिट सैलरी जो है वो कंसीडर करी जाती है एचआरए की एग्जेम्पशन कैलकुलेट करने के लिए। रिटायरमेंट बेनिफिट सैलरी में तीन चीजें आती हैं, बेसिक सैलरी, रिटायरमेंट वाला डीए, परसेंटेज वाली कमीशन। अब मान लो क्वेश्चन में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी है रिगार्डिंग डीए कि डीए रिटायरमेंट सैलरी का पार्ट बनता है कि नहीं। अगर डीए को लेकर क्वेश्चन में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं गिवन है कि डीए रिटायरमेंट सैलरी का पार्ट बनता है कि नहीं, तो आप ये मान के चलेंगे कि डीए रिटायरमेंट सैलरी का पार्ट नहीं बनता। अगर आपके पास क्वेश्चन साइलेंट है तो आप हमेशा ये मान के चलेंगे कि डीए जो है वो रिटायरमेंट सैलरी का पार्ट नहीं बनता। अगर डीए रिटायरमेंट का पार्ट बनता होगा तो क्वेश्चन स्पेसिफिकली आपको इंडिकेट करके चलेगा। अब एक बात को समझना, आपकी जो एचआरए की एग्जेम्पशन है वो चार चीजों पे बेस्ड है। एचआरए की एग्जेम्पशन बेस्ड है कि आपने कितना किराया दिया है, एचआरए की एग्जेम्पशन बेस्ड है कि आपने किराया कहां पर दिया है, सिटी क्या है, ये आपकी बेस्ड होती है कि आपकी रिटायरमेंट बेनिफिट सैलरी कितनी है, ये आपके पास बेस्ड होती है कि आपको कितना एचआरए रिसीव्ड हुआ है। ये चार चीजों पे आपकी एचआरए की जो एग्जेम्पशन है वो बेस्ड होती है। तो अब गवर्नमेंट कहती है कि अगर इन चारों चीजों में अगर कोई चेंज निकल कर आता है तो आपको वहां पर क्या करना पड़ेगा, वहां पर आपको कैलकुलेशन सेपरेटली करके चलनी पड़ेगी। वहां पर आपको कैलकुलेशन जो है वो सेपरेटली करके चलनी पड़ेगी। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए आपके पास एचआरए रिसीव्ड।
साल भर छह हजार है। आपको पूरे साल भर छह हजार रुपए का एचआरए मिला है, मतलब एचआरए में आपके पास कोई भी चेंज नहीं है। लेट से आपकी रिटायरमेंट बेनिफिट सैलरी जो है वो आपके पास अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक, अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक आपकी ये पचास हजार रुपए है और अक्टूबर के बाद से ये आपके पास सिक्सटी थाउजेंड की हो गई है। अक्टूबर के बाद से ये आपके पास सिक्सटी थाउजेंड की हो गई है। इसके बाद आपके पास जो रेंट और लोकेशन है, इसके बाद आपके पास जो रेंट और लोकेशन है वो मान के चल लीजिए कि एक अप्रैल से लेकर थर्टी फर्स्ट जुलाई तक आपके पास रेंट था, सपोज कर लेते हैं टेन थाउजेंड का, और आप गाजियाबाद में रहते थे। इसके बाद आपका रेंट हो गया है पंद्रह हजार रुपए का और आप दिल्ली में रहते हैं। तो गवर्नमेंट कह रही है कि आपके पास जितनी बार चेंज आएगा उतनी बार आपकी कैलकुलेशन ब्रेक होगी और एचआरए की एग्जेम्पशन सेपरेटली निकाली जाएगी। तो आपके पास पहला चेंज जो निकल कर आ रहा है, आपके पास पहला चेंज जो निकल कर आ रहा है वो थर्टी फर्स्ट जुलाई को निकल कर आ रहा है। तो आपकी जो पहली कैलकुलेशन बनेगी वो अप्रैल से लेकर जुलाई तक की बनेगी। यहां पे आप की जो सैलरी है, यहां पर आपकी जो सैलरी है वो पचास हजार रुपए की है। आपका जो रेंट पेड है वो आपके पास दस हजार रुपए का है और आपके पास जो एचआरए है वो छह हजार रुपए का है। इसके बाद अगला आपका चेंज आ रहा है यहां पे, तो आप यहां पर कैलकुलेशन चेंज करेंगे। ये कैलकुलेशन होगी आपकी अगस्त से लेकर अक्टूबर तक की। अगस्त से लेकर अक्टूबर तक आपकी सैलरी में तो कोई चेंज नहीं है, सैलरी तो पचास हजार की ही है, लेकिन आपका रेंट बदल गया है। अब अगर रेंट बदल जाएगा तो एचआरए की एग्जेम्पशन बदल जाएगी, एचआरए रिसीव्ड आपका सेम है। इसके बाद अगली कैलकुलेशन आपको करनी पड़ेगी नवंबर से लेकर मार्च तक की। नवंबर से मार्च में आपकी सैलरी सिक्सटी थाउजेंड हो चुकी है, सैलरी बदल गई है, रेंट आपका पंद्रह हजार है, एचआरए आपका छह हजार है। तो जितनी बार चेंज आएगा उतनी बार एचआरए का एग्जेम्पशन सेपरेटली निकलता जाएगा। तो एक एचआरए का एग्जेम्पशन अप्रैल से जुलाई का निकलेगा, एक एचआरए का एग्जेम्पशन अगस्त से अक्टूबर का निकलेगा और एक आपके पास नवंबर से मार्च का निकलेगा। एक चीज और हमेशा याद रखना कि अगर आपका रेंट पेड जीरो है, अगर आपका रेंट पेड जीरो है तो आपका एचआरए फुल्ली टैक्सेबल होता है।
अगर आपका रेंट पेड जीरो है तो ऐसे केस में आपका जो एचआरए होगा बेटा वो आपके पास फुल्ली टैक्सेबल होगा। अगर आपका रेंट पेड जीरो है तो आपका जो एचआरए रहने वाला है राजा बेटा वो आपके पास फुल्ली टैक्सेबल रहने वाला है। इसके बाद आपकी जो एचआरए है और आपकी जो सैलरी है उसमें मैचिंग होनी चाहिए। मैचिंग होनी चाहिए मतलब सर अगर आपको एचआरए जो दिया गया है वो मान लो मई से लेकर दिसंबर तक दिया गया है, एचआरए जो दिया गया है वो मई से लेकर दिसंबर तक दिया गया है, तो यहां पर जो आपको सैलरी कंसीडर करनी है वो सैलरी भी आपकी मई से दिसंबर की होनी चाहिए। मतलब एचआरए की एग्जेम्पशन निकालने के लिए जो सैलरी आप कंसीडर करोगे वो मई से दिसंबर वाली ही होगी। जिस पीरियड में आपको एचआरए मिला है उसी पीरियड की सैलरी आपको कंसीडर करनी है एचआरए की एग्जेम्पशन को कैलकुलेट करने के लिए। ठीक है, तो अगर रेंट पेड जीरो है याद रखना तो उस केस में एचआरए फुल्ली टैक्सेबल होगा, और अगर आपको एचआरए मिला है मई से लेकर दिसंबर तक तो एचआरए की एग्जेम्पशन के लिए जो सैलरी है, रिटायरमेंट बेनिफिट सैलरी है, वो भी आप कैलकुलेट करेंगे मई से लेकर दिसंबर तक की। चलिए अब बात करते हैं डिडक्शन अंडर सेक्शन 16 की। अंडर सेक्शन 16 आपको तीन डिडक्शंस मिलती हैं। एक आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलती है, ये आपको दोनों रिजीम्स में मिलती है, ये आपको मिलती है जितना आपका सैलरी है या फिर 50,000, दोनों में जो भी लोअर है। तो पचास हजार रुपए तक का आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन दिया जाता है दोनों रिजीम्स के अंदर। इसके बाद बात करते हैं एंटरटेनमेंट अलाउंस की। एंटरटेनमेंट अलाउंस का डिडक्शन आपको केवल ओल्ड रिजीम में मिलता है, न्यू रिजीम में आपको ये एग्जेम्पशन नहीं मिलती। ये एग्जेम्पशन आपको तभी मिलती है जब आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो। जब आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, गवर्नमेंट एम्प्लॉय से हमारा मतलब है कि आप सेंट्रल गवर्नमेंट के या स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हो। अगर आप लोकल अथॉरिटी के एम्प्लॉय हो, किसी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के एम्प्लॉय हो, तो आपको एंटरटेनमेंट अलाउंस का डिडक्शन नहीं मिलेगा। एक बात हमेशा याद रखना कि एंटरटेनमेंट अलाउंस के आपको दो ट्रीटमेंट करने हैं। एंटरटेनमेंट अलाउंस का ट्रीटमेंट नंबर वन, ये आपके पास फुल्ली टैक्सेबल अलाउंस है, इसे आप इंक्लूड करते हैं अपनी ग्रॉस सैलरी के अंदर। इसका treatment number two, treatment number two ये ओल्ड रिजीम में होगा और तब होगा जब आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय होंगे। दो कंडीशन। ट्रीटमेंट नंबर टू कब होगा? ट्रीटमेंट नंबर टू तभी होगा जब आप ओल्ड रिजीम को ऑप्ट करेंगे और आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय होंगे। ट्रीटमेंट नंबर टू आपको डिडक्शन मिलती है अंडर सेक्शन 16(2।
आपको डिडक्शन मिलती है अंडर सेक्शन 16(2। डिडक्शन कितनी मिलती है सर? अगेन गवर्नमेंट ने हमारे पास तीन लिमिट्स बनाई है, इन तीनों लिमिट्स में से जो भी मिनिमम होगा वो आपके पास डिडक्शन के लिए एलिजिबल हो जाएगा। आपकी बेसिक सैलरी का 20% या फिर जितना एंटरटेनमेंट अलाउंस आपको रिसीव हुआ है, या फिर 5000 रुपए, इन तीनों में जो भी आपका मिनिमम है उसका आपको डिडक्शन मिल जाएगा। मैं वापस से बोल रहा हूं, एंटरटेनमेंट अलाउंस के आपको दो ट्रीटमेंट करने हैं। ट्रीटमेंट नंबर 1, ये आपके पास ग्रॉस सैलरी का पार्ट बनेगा क्योंकि entertainment allowance fully taxable allowance होता है। ट्रीटमेंट नंबर 2, ये ट्रीटमेंट आपको कब करना है? जब ओल्ड रिजीम ऑप्ट करी जाए और आपके पास एम्प्लॉय कौन सा एम्प्लॉय हो, गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो। ट्रीटमेंट नंबर 2 तभी होगा जब ओल्ड रिजीम ऑप्ट होगी और गवर्नमेंट एम्प्लॉय है। इसमें डिडक्शन मिलेगी अंडर सेक्शन 16(2, डिडक्शन मिलेगी 20% ऑफ द बेसिक सैलरी 5000 रुपीज या फिर जितना भी एक्चुअल एचआरए आपको रिसीव हुआ है। इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है तीसरी डिडक्शन, ये है प्रोफेशनल tax की डिडक्शन। प्रोफेशनल tax की डिडक्शन भी आपको कहां पर मिलेगी सर? ये भी आपको केवल ओल्ड रिजीम में मिलेगी, न्यू रिजीम में आपको प्रोफेशनल tax का डिडक्शन नहीं मिलता। प्रोफेशनल tax कौन लगाता है? स्टेट गवर्नमेंट लगाती है और इसका डिडक्शन आपको पेड बेसिस पे मिलता है। अगर प्रोफेशनल tax ड्यू हुआ और पे नहीं हुआ तो आपको उसका डिडक्शन नहीं मिलेगा। ये पेड बेसिस पे डिडक्शन के लिए एलिजिबल होता है। अब प्रोफेशनल tax अगर एम्प्लॉय ने पे करा है, अगर प्रोफेशनल tax आपके पास एम्प्लॉय ने पे करा है, एम्प्लॉय ने प्रोफेशनल tax पे करा है, तो जितना भी उसने पेमेंट करा है उसका उसको डिडक्शन मिल जाएगा अंडर सेक्शन 16(3। अगर एम्प्लॉयर ने प्रोफेशनल tax पे करा है on behalf of employee, employer ने अगर प्रोफेशनल tax पे करा है ऑन बिहाफ ऑफ एम्प्लॉय, तो यहां पर दो ट्रीटमेंट निकल कर आएंगे। पहला ट्रीटमेंट, इसे ग्रॉस सैलरी में इंक्लूड करा जाएगा क्योंकि ये पर्क बन जाएगा। एम्प्लॉय की ऑब्लिगेशन जब भी एम्प्लॉयर पूरी करता है ये पर्क बन जाता है और ये आपकी सैलरी में इंक्लूड कर दिया जाता है। तो फर्स्ट ये आपकी ग्रॉस सैलरी में इंक्लूड करा जाएगा एंड देन आपको इसका डिडक्शन अलाउ कर दिया जाएगा, देन आपको इसका डिडक्शन अलाउ कर दिया जाएगा। अगर प्रोफेशनल tax ड्यू हुआ है लेकिन उसका कोई भी पेमेंट नहीं हुआ है, अगर प्रोफेशनल tax ड्यू हुआ है और उसका कोई भी पेमेंट नहीं हुआ है तो इसका कोई भी डिडक्शन आपको अलाउ नहीं होगा, इसका कोई भी डिडक्शन आपको अलाउ नहीं होगा। मैं वापस से रिपीट करता हूं, अगर एम्प्लॉय ने प्रोफेशनल tax पे करा है तो एक ही ट्रीटमेंट होगा, डिडक्शन अंडर सेक्शन 16। एम्प्लॉयर ने प्रोफेशनल tax पे करा है ऑन बिहाफ ऑफ एम्प्लॉय, दो ट्रीटमेंट निकल कर आएंगे। एक ट्रीटमेंट ये आपके पास ग्रॉस सैलरी में ऐड करा जाएगा और दूसरा ट्रीटमेंट यहां पर आपको क्या मिलेगी, डिडक्शन मिल जाएगी अंडर सेक्शन 16। दो ट्रीटमेंट्स आपको करके चलने पड़ेंगे।
चलिए मित्रों, अब बात कर लेते हैं हम लोग जल्दी से रिटायरमेंट बेनिफिट्स की। रिटायरमेंट बेनिफिट्स क्या होता है राजा बेटा? सर रिटायरमेंट बेनिफिट्स वो होते हैं जो रिटायरमेंट के वक्त दिए जाते हैं, सिंपल सी चीज है। तो अगर आपका एम्प्लॉयर आपको ग्रेचुटी दे रहा है, ग्रेचुटी क्या है सर? जो आपने पास्ट सर्विसेज रेंडर करी है उसके लिए ग्रेशियस पेमेंट है जो आपका एम्प्लॉयर आपको करता है, यानी कि वो आपका सम्मान करता है, सम्मान के लिए आपको पैसा दिया जाता है। तो पहले ये ग्रेचुटी जो दी जाती थी वॉलंटरली दी जाती थी, लेकिन ग्रेचुटी एक्ट आने के बाद इसका पेमेंट करना क्या हो गया, कंपलसरली हो गया। तो अगर आपको ग्रेचुटी रिसीव होती है ड्यूरिंग द एम्प्लॉयमेंट, मतलब रिटायरमेंट से पहले अगर आपको ग्रेचुटी रिसीव हो जाती है बेटा जी, तो ये आपके पास फुल्ली टैक्सेबल हो जाती है, चाहे आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो चाहे आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर ड्यूरिंग द एम्प्लॉयमेंट आपको ग्रेचुटी मिलती है तो बाबू ये आपके पास क्या कर दी जाती है, ये आपके पास फुल्ली टैक्सेबल कर दी जाती है। लेकिन अगर आपको ग्रेचुटी रिसीव होती है at the time of retirement, अगर आपको ग्रेचुटी रिसीव होती है at the time of retirement और माता रानी की कृपा से आप क्या हैं, आप एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, माता रानी की कृपा से आप क्या हैं, आप एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय को रिटायरमेंट के वक्त जो ग्रेचुटी मिलती है, रिटायरमेंट के वक्त जो ग्रेचुटी मिलती है, वो ग्रेचुटी आपके पास फुल्ली एग्जेम्प्ट होती है। तो अगर एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय को रिटायरमेंट के वक्त ग्रेचुटी मिल रही है, that gratuity will be fully exempt. लेकिन अगर आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में कवर्ड है, पोगा का मतलब पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट, तो अगर आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और आप पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में कवर हैं, तो आपके पास सेक्शन टेन टेन, सेक्शन 10(10 आपको एग्जेम्पशन दिलवाता है दोनों रिजीम्स के अंदर, ओल्ड रिजीम में भी न्यू रिजीम में भी। सेक्शन 10(10 कहता है, सेक्शन 10(10 कहता है कि अगर आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और आप पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में कवर्ड है, तो हमने तीन लिमिट बनाई है, उन तीन लिमिट्स में जो भी लीस्ट होगा हम उसको एग्जेम्प्ट कर देंगे। पहली लिमिट जो बनाई गई है वो 20 लाख की बनाई गई है, ये आपके पास सीलिंग लिमिट है। सीलिंग लिमिट का मतलब क्या होता है कि एक एम्प्लॉय अपने लाइफ टाइम में ग्रेचुटी का मैक्सिमम 20 लाख ही एग्जेम्प्ट करवा सकता है। एक एम्प्लॉय अपने लाइफ टाइम में ग्रेचुटी का 20 लाख रुपीस ही एग्जेम्प्ट करवा सकता है। अगर आपने पहले कभी किसी एम्प्लॉयर से ग्रेचुटी रिसीव करी थी और आपने कोई एग्जेम्पशन क्लेम करी थी, तो जितना अमाउंट आपने एग्जेम्प्ट करवाया था वो इस 20 लाख में से रिड्यूस कर दिया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, पहले आप ए लिमिटेड में काम करते थे, ए लिमिटेड से जब आप रिटायर हुए तो वहां से आपको ग्रेचुटी मिली और उस ग्रेचुटी में से आपने मान लेते हैं 3 लाख रुपए एग्जेम्प्ट करवाए।
और अब आपने बी लिमिटेड ज्वाइन कर ली और जब आप बी लिमिटेड से रिटायर हुए तो वहां से आपको कुछ ग्रेचुटी मिल रही है। तो बी लिमिटेड की ग्रेचुटी की जब एग्जेम्पशन निकालेंगे, बी लिमिटेड की ग्रेचुटी की जब एग्जेम्पशन निकालेंगे तो जो सीलिंग लिमिट है 20 लाख रुपीस की, उसको 3 लाख रुपए से कम कर देंगे। मतलब जितना ग्रेचुटी आप पहले कभी एग्जेम्प्ट करवा चुके हो उसे इस 20 लाख में से माइनस कर दिया जाएगा। एक असेसी अपने लाइफ टाइम में मैक्सिमम 20 लाख रुपीस ही ग्रेचुटी के एग्जेम्प्ट करवा सकता है। जैसे जैसे वो एग्जेम्पशन लेता जाएगा वैसे वैसे ये सीलिंग लिमिट रिड्यूस होती जाएगी। तो तीन अमाउंट्स आपके पास निकल कर आती हैं। पहला सीलिंग लिमिट 20 लाख का, दूसरा आपके पास ग्रेचुटी रिसीव्ड, और तीसरा लास्ट ड्रॉन सैलरी का, लास्ट ड्रॉन सैलरी का 15 by 26 multiplied by completed year. अगर मैं इस लाइन को अंग्रेजी में बोलूं तो अंग्रेजी में इसको बोलते हैं 15 days last drawn salary, 15 days of last drawn salary for each completed year और part thereof in excess of 6 month. अगर आप पोगा में कवर्ड हो, अगर आप पोगा में कवर्ड हो तो आपकी जो तीसरी लिमिट है वो है last drawn salary multiplied by 15 by 26। 15 by 26 करने का मतलब 15 दिन की सैलरी। तो सर 15 बाय 30 क्यों नहीं करा? क्योंकि बेटा 4 दिन संडे के होते हैं, यानी कि आपका एम्प्लॉयर जो आपको सैलरी देता है वो 26 डेज की ही देता है। तो 15 by 26 into last drawn salary into completed year. Completed year में अगर आपका फ्रैक्शन 6 महीने से ज्यादा का है तो उसे कंप्लीटेड ईयर मान लिया जाता है। तो जैसे मान लो आपने सर्विस रेंडर करी है, मान लो आपने सर्विस रेंडर करी है 27 इयर्स और 3 मंथ की, तो 3 मंथ आपका जो फ्रैक्शन है वो 6 महीने से कम का है, हम इग्नोर कर देंगे, हम इसे 27 ईयर की सर्विस मानेंगे। अगर आपने 27 इयर्स और 6 मंथ की सर्विस करी है तो अगेन हम इसे 27 ईयर ही मानेंगे, क्योंकि जो पार्ट ऑफ द ईयर है वो 6 महीने से ज्यादा का नहीं है। लेकिन अगर आपने 27 साल और 7 महीने की सर्विस दी है तो हम इसे कितना मान के चलेंगे, 28 इयर्स मान के चलेंगे। ठीक है, तो अगर फ्रैक्शन 6 महीने से ज्यादा है तो वो आपके पास कंप्लीटेड ईयर में कन्वर्ट हो जाता है। ये जो लास्ट ड्रॉन सैलरी है, लास्ट ड्रॉन सैलरी में दो चीजें आएंगी, एक आपके पास बेसिक सैलरी आएगी और एक आपके पास डीए आएगा। यहां पे जो डीए कंसीडर करा जाता है वो ऑलवेज कंसीडर करा जाता है, चाहे वो रिटायरमेंट का पार्ट हो चाहे ना हो।
चाहे वो रिटायरमेंट का पार्ट हो चाहे ना हो, ये वाला जो डीए है वो हमेशा कंसीडर करा जाता है। तो अगर आप कवर्ड हो अंडर पोगा, अगर आप कवर्ड हो अंडर पोगा, अगर आप कवर्ड हो अंडर पोगा, कवर्ड हो अंडर पोगा, तो इस केस में क्या होगा, आपके पास least of the following shall be exempt, 20 lakh rupees जितना भी ग्रेचुटी मिला है वो, या फिर 15 by 26 into last drawn salary into completed year. Completed year में अगर फ्रैक्शन 6 महीने से ज्यादा का है तो उसे कंप्लीट ईयर मान लिया जाएगा, फ्रैक्शन अगर 6 महीने या उससे कम है तो इग्नोर कर दिया जाएगा। इसके बाद लास्ट ड्रॉन सैलरी में दो चीजें आएंगी, एक बेसिक सैलरी आएगी, एक डीए आएगा। डीए हमेशा कंसीडर होगा, चाहे वो रिटायरमेंट पार्ट का बने चाहे वो रिटायरमेंट का पार्ट ना बने। इसके बाद आपके पास अगला पॉइंट निकल कर आता है other employees not covered under POGA. मतलब अगर आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और आप पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में कवर नहीं होते तो यहां पर भी तीन लिमिट्स हैं और तीनों में जो भी लीस्ट होगा वो आपका एग्जेम्प्ट होगा। यहां पर भी आपके पास तीन लिमिट है और तीनों में जो भी आपका लीस्ट होगा वो आपका एग्जेम्प्ट होगा। पहली लिमिट सेम है 20 लाख रुपीस की, दूसरी लिमिट भी सेम है ग्रेचुटी रिसीव्ड की, तीसरी लिमिट चेंज है, यहां पर है half of average salary for each completed year. Half of average salary for each completed year का मतलब one by two into average salary into completed year. यहां पे जो कंप्लीटेड ईयर है उसका मतलब कंप्लीटेड ईयर ही है। कोई भी फ्रैक्शन होगा, कोई भी फ्रैक्शन होगा, हम उस फ्रैक्शन को क्या कर देंगे, इग्नोर कर देंगे। कोई भी फ्रैक्शन होगा उस फ्रैक्शन को हम इग्नोर कर देंगे। तो जैसे अगर आपने 27 ईयर 3 मंथ काम किया है, या आपने 27 ईयर 6 मंथ काम किया है, या आपने 27 ईयर 11 मंथ और 29 डेज काम किया है, इन तीनों ही सिनेरियो में हम इसे 27 ईयर्स मानेंगे। जो फ्रैक्शन है हमेशा हम उसको क्या कर देंगे, इग्नोर कर देंगे। फ्रैक्शन कभी भी कंसीडर नहीं होगा। अगर आप पोगा में कवर्ड नहीं हो, अगर आप पोगा में कवर्ड नहीं हो तो फ्रैक्शन कभी भी कंसीडर नहीं होगा। Half of average salary, sir यहां पर जो सैलरी है उसका सेम मीनिंग है जो आपने एचआरए में पढ़ा था, यानी कि रिटायरमेंट बेनिफिट सैलरी। तीन चीजें आएंगी, बेसिक सैलरी आएगी, रिटायरमेंट वाला डीए आएगा और परसेंटेज वाली कमीशन आएगी। डीए को लेकर अगर क्वेश्चन साइलेंट है तो मानेंगे कि वो रिटायरमेंट का पार्ट नहीं बनता और वो रिटायरमेंट बेनिफिट सैलरी में फिर कंसीडर नहीं किया जाएगा, फिर वो रिटायरमेंट बेनिफिट सैलरी में कंसीडर नहीं किया जाएगा। सर एवरेज कितने महीने का करना है? सर आपको एवरेज करना है, आपको एवरेज करना है पिछले 10 महीने की सैलरी का। आपको एवरेज करना है पिछले 10 महीने की सैलरी का। और ये 10 महीने कहां से काउंट होंगे? Preceding the month of retirement, जिस महीने में आपका रिटायरमेंट हुआ है उसके पहले के 10 महीने। तो फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो अगर आपका 15 दिसंबर को रिटायरमेंट हुआ है।
अगर आपका 15 दिसंबर को रिटायरमेंट हुआ है और मुझे 10 महीने कैलकुलेट करने हैं तो 10 महीने कहां से कैलकुलेट होंगे? आपका रिटायरमेंट दिसंबर के महीने में हुआ है, हम आपके पास 10 महीने जो कैलकुलेट करेंगे वो कैलकुलेट करेंगे 1 फरवरी से लेकर 30 नवंबर तक। हम आपके पास जो कैलकुलेशन करेंगे वो करेंगे 1 फरवरी से लेकर 30 नवंबर तक की। ठीक है जी। दिसंबर में अगर आपका रिटायरमेंट हुआ है तो दिसंबर की कौन सी डेट पे रिटायरमेंट हुआ है मतलब नहीं है। अगर आपका दिसंबर में रिटायरमेंट हुआ है तो 10 महीने जो काउंट करे जाएंगे वो पिछले महीने से काउंट करे जाएंगे, यानी कि नवंबर से बैकवर्ड कैलकुलेशन होगी। 1 फरवरी से लेकर 30 नवंबर तक की जो सैलरी है वो कंसीडर करा जाएगा। इस सैलरी में क्या क्या आएगा? बेसिक सैलरी आएगी, इसमें रिटायरमेंट वाला डीए आएगा और इसमें परसेंटेज वाली कमीशन आएगी। कमीशन अगर एब्सोल्यूट अमाउंट वाली दे रखी है तो वो रिटायरमेंट बेनिफिट का पार्ट नहीं बनती है। ठीक है, चलिए इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है आपके पास पेंशन। पेंशन आपके पास दो तरीके की होती है, एक होती है अनकम्यूटेड पेंशन और एक होती है कम्यूटेड पेंशन। अनकम्यूटेड पेंशन कौन सी होती है सर? जो आपको पीरियोडिकली मिलती है। अनकम्यूटेड पेंशन आपको कैसे मिलती है सर? पीरियोडिकली मिलती है। हर महीने आपको जो पेंशन मिलती है वो होती है अनकम्यूटेड पेंशन। और अनकम्यूटेड पेंशन आपके पास हमेशा क्या होती है बेटा जी? अनकम्यूटेड पेंशन आपके पास हमेशा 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 फुल्ली टैक्सेबल होती है। आप चाहे गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, आप चाहे नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, सर कोई फर्क नहीं पड़ता, आपके पास अनकम्यूटेड पेंशन हमेशा टैक्सेबल होगी। लेकिन अगर हम कम्यूटेड पेंशन की बात करें, कम्यूटेड पेंशन कौन सी होती है? लमसम। वो पेंशन जो आपको लमसम में रिसीव हो जाती है अपने एम्प्लॉयर से, उसको हम बोलते हैं कम्यूटेड पेंशन। कम्यूटेड पेंशन का रूल जो कहता है वो ये कहता है कि अगर ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिल रही है, अगर कम्यूटेड पेंशन गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिल रही है तो उस केस में ये आपके पास फुल्ली एग्जेम्प्ट होती है बोथ रिजीम्स के अंदर under section ten ten A. Under section ten ten A आपकी जो कम्यूटेड पेंशन है गवर्नमेंट एम्प्लॉय को रिसीव होगी तो ये आपके पास क्या रहेगी? फुल्ली एग्जेम्प्ट रहेगी। लेकिन अगर ये नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलेगी तो इस केस में आपको चेक किया जाएगा कि पेंशन के साथ साथ क्या ग्रेचुटी भी मिलता है। अगर आपका एम्प्लॉयर पेंशन के साथ साथ आपको ग्रेचुटी भी दे रहा है तो कम्यूटेड पेंशन में से, कम्यूटेड पेंशन में से आपका one third of the total pension exempt हो जाएगा। कम्यूटेड पेंशन में से one third of total pension को एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा। और अगर आपको ग्रेचुटी रिसीव नहीं होती तो बाबू आपका टोटल पेंशन का हाफ, टोटल पेंशन का हाफ कम्यूटेड पेंशन में से एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा। तो जैसे मान लो आपका रिटायरमेंट होता है।
मान लो आपका रिटायरमेंट होता है 1 अक्टूबर 23 को, और आप क्या करते हो, आप अपनी 60% पेंशन कम्यूट करवा लेते हो और आपको रिसीव होते हैं, सपोज कर लेते हैं three lakh sixty thousand, three lakh sixty thousand. अब अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो तो आपके ये पूरे के पूरे 360 एग्जेम्प्ट है, आपको एक भी रुपए का इस पे tax देने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो तो चेक करना पड़ेगा कि आपको ग्रेचुटी भी मिलता है कि नहीं। अगर आपको ग्रेचुटी भी रिसीव हो रहा है तो लॉ मेकर कहता है कि जितना आपको कम्यूटेड पेंशन रिसीव हुआ है, यानी कि 3,60,000, इसमें से 1/3 ऑफ टोटल पेंशन आपका एग्जेम्प्ट होगा। अब ये टोटल पेंशन कैसे निकलेगी? तो सिंपल है, आपने अपनी टोटल पेंशन का 60% कम्यूट करवा लिया है, आपने अपनी टोटल पेंशन का 60% कम्यूट करवा लिया है, तो टोटल पेंशन का 60% जब आपने कम्यूट करवाया तो आपको 3,60,000 मिले। तो इसका मतलब आपकी टोटल पेंशन कितनी होगी? 3,60,000 डिवाइडेड बाय 60%, यानी कि ये आपके पास आ जाएगी 6 लाख रुपीस की। तो अब आपके पास जो एग्जेम्पशन आएगी वो आएगी 1/3 ऑफ 6 लाख, यानी कि 2 लाख रुपए आपके एग्जेम्प्ट कर दिए जाएंगे और आपका 1,60,000 रुपए कम्यूटेड पेंशन का टैक्सेबल हो जाएगा। लेकिन अगर आपको कोई भी ग्रेचुटी रिसीव नहीं होती, लेकिन अगर आपको कोई भी ग्रेचुटी रिसीव नहीं होती तो ऐसे केस में आपको जितनी कम्यूटेड पेंशन मिली है उसमें से half of total pension exempt होगा, यानी कि half of 6 lakh, half of 6 lakh is what, 3 lakh. तो 3,60,000 में से 3 लाख एग्जेम्प्ट हो जाएंगे और आपके 60,000 टैक्सेबल हो जाएंगे। ठीक है जी। तो कम्यूटेड पेंशन में से टोटल पेंशन का 1/3 या फिर आपके पास टोटल पेंशन का जो हाफ है वो आपका एग्जेम्प्ट किया जाएगा, वो आपका एग्जेम्प्ट किया जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं जल्दी से हम लोग अगले टॉपिक की, जिसका नाम है लीव इनकैशमेंट। लीव इनकैशमेंट क्या होता है कि सर आपका एम्प्लॉयर आपको कुछ पेड लीव्स देता है, ऐसी लीव्स जो अगर आप अवेल करते हो तो उसकी आपकी सैलरी डिडक्ट नहीं होती, इसको बोलते हैं लीव इनकैशमेंट। लीव इनकैशमेंट क्या होता है कि सर आपका एम्प्लॉयर आपको कुछ पेड लीव्स देता है और अगर वो लीव्स आप अवेल करते हो तो आपकी सैलरी डिडक्ट नहीं होती, लेकिन अगर आप लीव अवेल ना करके ऑफिस आकर काम करते हो, लीव अवेल ना करके आप ऑफिस आके काम करते हो तो आपका एम्प्लॉयर आपको उसके बदले में एक्स्ट्रा पैसा देता है, उसको बोलते हैं लीव इनकैशमेंट। अगर ये लीव इनकैशमेंट आपको ड्यूरिंग द एम्प्लॉयमेंट होता है।
अगर ये लीव इनकैशमेंट आपका ड्यूरिंग द एम्प्लॉयमेंट होता है तो ऐसे केस में ये क्या होगा बेटा, ऐसे केस में ये आपके पास फुल्ली टैक्सेबल होगा। अगर ड्यूरिंग एम्प्लॉयमेंट आपको लीव इनकैशमेंट मिलता है तो ये फुल्ली टैक्सेबल होता है, चाहे आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो चाहे आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। ड्यूरिंग एम्प्लॉयमेंट अगर लीव इनकैशमेंट मिलेगा तो it will be considered as fully taxable. लेकिन अगर रिटायरमेंट के वक्त मिलता है, रिटायरमेंट के वक्त मिलता है तो least of the following exempt होगा फॉर नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय। अगर रिटायरमेंट के वक्त, रिटायरमेंट के वक्त अगर ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलता है, अगर रिटायरमेंट के वक्त ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलता है तो बाबू ये आपके पास क्या होगा, गवर्नमेंट एम्प्लॉय को अगर ये मिलता है तो ये आपके पास क्या होगा, फुल्ली एग्जेम्प्ट होगा। अगर ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलता है तो ये आपके पास क्या होगा, फुल्ली एग्जेम्प्ट होगा। लेकिन अगर ये नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलता है तो least of the following shall be exempt. अगर ये नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलता है तो least of the following shall be exempt. तो जितना लीव इनकैशमेंट आपको रिसीव होगा 25 लाख रुपए, अगेन ये 25 लाख रुपए आपकी सीलिंग लिमिट है। अगर आपने पहले कभी लीव इनकैशमेंट की एग्जेम्पशन क्लेम करी होगी तो इस 25 लाख की लिमिट को उतनी अमाउंट से रिड्यूस कर दिया जाएगा। अगर आपने पहले कभी लीव इनकैशमेंट की एग्जेम्पशन ली होगी तो इस लीव इनकैशमेंट को उतनी अमाउंट से रिड्यूस कर दिया जाएगा। एक असेसी अपने लाइफ टाइम में 25 लाख रुपए से ज्यादा का लीव इनकैशमेंट का एग्जेम्पशन नहीं ले सकता। इसके बाद तीसरा पॉइंट आता है 10 month of average salary, 10 month of average salary, 10 month multiplied by average salary. इसके बाद अगला पॉइंट आता है leave at credit in terms of month into average salary. जितनी छुट्टियां आपके पास बाकी हैं, लीव एट क्रेडिट मतलब जितनी छुट्टियां आपके पास बाकी हैं, वो लीव्स जो आप ले सकते थे लेकिन आपने अवेल नहीं करी, उनको मंथ्स में कन्वर्ट कर दिया जाएगा और उसका मल्टीप्लाई एवरेज सैलरी से करा दिया जाएगा। सर यहां पे एवरेज सैलरी का मतलब क्या है? सर यहां पे एवरेज सैलरी का मतलब क्या है? एवरेज सैलरी से पहले सैलरी का मतलब क्या है? सैलरी का मतलब सेम वही रिटायरमेंट बेनिफिट सैलरी है, बेसिक सैलरी, रिटायरमेंट वाला डीए और परसेंटेज वाली कमीशन। एवरेज कितने महीने का करना है सर? एवरेज करना है आपको 10 महीने की सैलरी का। एवरेज करना है आपको 10 महीने की सैलरी का। और ये 10 महीने कहां से कैलकुलेट करे जाएंगे? Preceding the date of retirement.
Preceding the date of retirement. Gratuity के केस में आपने उठाया था preceding the month of retirement, यहां पर आप क्या उठाने वाले हो? Preceding the day of retirement. यानी कि मान लो आपका रिटायरमेंट, मान लो आपका रिटायरमेंट अगर थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को हुआ है, अगर आपका रिटायरमेंट थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को हुआ है तो आपके दस महीने यहां से कैलकुलेट करे जाएंगे, आपके दस महीने यहां से कैलकुलेट करे जाएंगे एक मार्च से लेकर इकतीस बारह तक। Preceding the month of retirement नहीं है यहां पे, लीव इनकैशमेंट में preceding the day of retirement है। ठीक है जी। अब ये लीव एट क्रेडिट कैसे निकाली जाएगी सर? तो लीव एट क्रेडिट निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको चेक करना पड़ेगा कि आपके पास कितनी लीव्स अवेलेबल थी फॉर कंप्लीटेड ईयर, कितनी लीव्स अवेलेबल थी फॉर कंप्लीटेड ईयर। तो जैसे मान लो आपने अगर 28 साल और 6 महीने काम किया है, या मैं कह लूं आपने 28 साल और 11 महीने काम किया है, तो हम यहां पे 11 महीने को कंसीडर नहीं करेंगे। जब हम लीव्स अवेलेबल निकालेंगे, जब हम लीव्स अवेलेबल निकालेंगे तो ये लीव्स अवेलेबल आपके पास कंप्लीटेड ईयर की निकलेंगी, यानी कि 28 साल की निकलेंगी। अगर आपका एम्प्लॉयर आपको 30 डेज से ज्यादा की लीव देता है तो हम यहां पे मैक्सिमम 30 डेज की लीव को ही कंसीडर करेंगे। अगर आपका एम्प्लॉयर आपको 30 डेज से ज्यादा की लीव देता है तो हम यहां पे 30 डेज ही कंसीडर करेंगे। अगर आपका एम्प्लॉयर आपको 25 दिन की लीव देता है एक साल में तो हम 25 दिन कंसीडर करेंगे। आपका एम्प्लॉयर आपको 30 डेज की लीव देता है एक साल में, हम 30 डेज कंसीडर करेंगे। अगर आपका एम्प्लॉयर आपको 40 डेज की लीव देता है तो हम 40 डेज कंसीडर नहीं करेंगे, हम यहां पे 30 डेज की लीव को ही कंसीडर करके चलेंगे। तो सबसे पहले हम ये पता लगाएंगे कि आपने जितने कंप्लीटेड ईयर सर्विस दी है, अगर आपने जितने कंप्लीटेड ईयर सर्विस दी है उस कंप्लीटेड ईयर में आपके पास कितनी छुट्टियां थी। फॉर एग्जाम्पल मान के चलते हैं आपका एम्प्लॉयर आपको 25 दिन की छुट्टी देता है, तो आपने 28 साल काम किया है और हर साल आपका एम्प्लॉयर आपको 25 दिन की छुट्टी देता है। इसका मतलब आपके एम्प्लॉयर ने आपको कितनी छुट्टी दी है, 28 इंटू ट्वेंटी फाइव। आपके एम्प्लॉयर ने आपको 700 दिन की छुट्टी दी है। इसमें से माइनस कर देंगे वो लीव्स जो आपने ले ली। इस 700 लीव्स में से जितनी लीव्स आपने ले ली वो हम माइनस कर देंगे। तो लेट सपोज कर लेते हैं कि आपने 300 लीव्स ले ली थी, 300 छुट्टियां आपने ले ली थी इन 28 सालों में। इन 28 सालों में आपने ये 300 छुट्टियां ले ली थी। इसके बाद मान लेते हैं कि आपने 100 लीव्स का पैसा एम्प्लॉयर से ले लिया था पहले ही, Leaves encashed during the employment. आपने 100 लीव्स का पैसा एम्प्लॉयर से ले रखा है। टोटल आपके पास 700 छुट्टियां थी, जिसमें से 300 छुट्टियां आप ले चुके हो, बची आपकी 400 छुट्टियां। 400 छुट्टियों में से 100 छुट्टियों के पैसे आप ऑलरेडी एम्प्लॉयर से ले चुके हो, यानी कि आपके पास यहां पर कितना बचा, यहां पर आपके पास 300 बचा। इस 300 दिन को हम महीनों में कन्वर्ट कर देंगे 30 डेज से डिवाइड करके, आपके पास लीव एट क्रेडिट 10 मंथ्स निकल कर आ जाएगा। तो जितनी भी आपके पास लीव्स अवेलेबल हैं उसमें से लीव्स अवेल्ड को माइनस कर देना, लीव्स इनकैश को माइनस कर देना, leave at credit in days निकल कर आ जाएगा। Leave at credit in month निकालने के लिए उसको 30 से डिवाइड कर देना। अब कई बार एग्जाम में क्या होता है कि एग्जाम में डायरेक्टली आपको बता देता है, आपको ये कैलकुलेट करने के लिए नहीं देता, एग्जाम में डायरेक्टली बता देता है कि आपके पास जो अनअवेल्ड लीव्स हैं, क्वेश्चन डायरेक्टली बता देता है कि आपके पास अनअवेल्ड लीव्स जो हैं वो मान लो 210 दिन की हैं, और साथ में क्वेश्चन ये भी बता देता है कि आपका एम्प्लॉयर आपको लेट से 30 डेज की लीव देता है एवरी ईयर। तो अगर क्वेश्चन में ऐसा डेटा दे रखा है, क्वेश्चन में आपको डायरेक्टली अनअवेल्ड लीव्स दे रखी हैं और आपकी एम्प्लॉयर की जो छुट्टियां हैं वो 30 डेज से ज्यादा की नहीं है, तो आप इस 210 को सीधे सीधे एक्सेप्ट कर लेना, इसको 30 डेज से डिवाइड कर देना, आपके पास 7 महीने का लीव एट क्रेडिट आ जाएगा। लेकिन मान लो क्वेश्चन में अगर आपको अनअवेल्ड लीव दी गई है 210 दिन की, लेकिन क्वेश्चन में आपको यह दिया गया है कि आपका एम्प्लॉयर आपको 32 डेज की लीव देता है एवरी ईयर, तो इसका मतलब आपका एम्प्लॉयर आपको हर साल 2 दिन की एक्स्ट्रा लीव्स देता है। आपके पास ये जो 210 दिन का कैलकुलेशन हुआ होगा वो 32 डेज के हिसाब से हुआ होगा, यानी कि आपका एम्प्लॉयर आपको हर साल 2 दिन एक्स्ट्रा देता है। एंड लेट सपोज आपने अपने एम्प्लॉयर के पास 29 इयर्स और 10 मंथ का सर्विस दिया है, तो आपके पास एक्सेस लीव कितनी है? आपके पास एक्सेस लीव कितनी है? आपको 30 लीव अलाउड है, लेकिन आपके एम्प्लॉयर ने 32 लीव्स दिए हैं, तो आपके पास एक साल में 2 दिन की लीव एक्स्ट्रा है। आपने 29 इयर्स की सर्विस दी है, यानी कि आपके पास टोटल 58 डेज की लीव एक्स्ट्रा है। तो ये 210 दिन की कैलकुलेशन में 58 डेज की लीव एक्स्ट्रा है, तो unavailed leaves as per income tax कितनी आ जाएंगी? 210 दिन में से 58 माइनस हो जाएगा।
यानी कि 152 आ जाएगा। और 152 को अपन क्या करेंगे, 30 से डिवाइड कर देंगे, ये आपके पास 5.07 मंथ हो जाएगा। ठीक है जी। तो अगर आपके पास एम्प्लॉयर ने आपको 30 डेज की ही लीव दी है और क्वेश्चन में अनअवेल्ड लीव दी हुई है, चुप करके इसको एक्सेप्ट कर लेना। लेकिन अगर एक्स्ट्रा लीव दी गई है तो जितनी भी एक्स्ट्रा लीव है फॉर कंप्लीटेड ईयर उसको इसमें से माइनस कर देना, फिर जो फिगर आएगी उसको लीव एट क्रेडिट निकालने के लिए यूज कर लेना। राइट एवरीवन, क्लियर है यहां तक बात? चलिए भाई अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब अगले टॉपिक की, रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन। रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन ये आपके पास जो एग्जेम्पशन है वो दोनों रिजीम के अंदर अलाउ होती है। ये मैं आप लोग को सेल्फ पढ़ने के लिए देता हूं क्लास में, एक बार क्विकली यहां पर रीड कर देता हूं। रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन का जो एग्जेम्पशन मिलता है वो सेक्शन टेन टेन बी में मिलता है। लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग यहां पर भी एग्जेम्प्ट होता है सर, जितना कंपनसेशन आपको मिला है, या फिर 5 लाख रुपीस, या फिर 15 डेज के हिसाब से completed year of service and part thereof 6 months की सैलरी जो निकल कर आती है वो आपके पास यहां पर क्या कर दी जाती है, एग्जेम्प्ट कर दी जाती है। अगर मैं वॉलंटरली रिटायरमेंट कंपनसेशन की बात करूं तो इसकी एग्जेम्पशन टेन टेन सी में मिलती है, ये भी आपके पास बोथ रिजीम्स में अलाउ करी जाती है। अगर यहां पर हम यहां पर अगर कंपनसेशन के एग्जेम्पशन की बात करें तो लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग यहां पर भी एग्जेम्प्ट होता है, जितना कंपनसेशन मिला है 5 लाख रुपए या फिर 3 महीने की salary multiplied by completed year of service, या फिर आपकी last drawn salary into remaining month of service left. ठीक है जी, तो एक बार इसको देख लेना। मेन अब अगले पॉइंट पे आते हैं हम लोग, प्रोविडेंट फंड, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेंगे। प्रोविडेंट फंड के हम जो प्रोविजंस पढ़ने वाले हैं ये दोनों रिजीम्स में एप्लीकेबल होने वाले हैं। ये प्रोविजंस आपके पास दोनों रिजीम के अंदर एप्लीकेबल होने वाले हैं। आपको अच्छे से पता है कि प्रोविडेंट फंड क्या होता है सर। प्रोविडेंट फंड एक तरीके का रिटायरमेंट बेनिफिट है जो एम्प्लॉय के लिए तैयार किया जाता है। हमारे पास 3 तरीके के ऐसे फंड हैं जो एम्प्लॉयर मेंटेन करता है। 3 तरीके के ऐसे फंड हैं जो एम्प्लॉयर मेंटेन करता है। सर आपके पास जो एसपीएफ है, आपके पास जो आरपीएफ है, statutory provident fund, recognised provident fund और अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड, ये 3 तरीके के फंड ऐसे हैं जो आपका एम्प्लॉयर मेंटेन करके चलता है। इस फंड के अंदर आपके पास एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन आता है, इसके अंदर आपके पास एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन आता है, इसमें आपके पास एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन आता है।
साथ के साथ इसमें आपका इंटरेस्ट क्रेडिट होता है, साथ के साथ इसमें आपके पास इंटरेस्ट क्रेडिट होता है। तो ये तीन तरीके के फंड ऐसे हैं जो एम्प्लॉयर मेंटेन करता है। इसके अंदर एम्प्लॉय पैसा डालता है, इसके अंदर एम्प्लॉयर पैसा डालता है, इसमें इंटरेस्ट क्रेडिट होता है और सर इसमें से पैसा विड्रॉल होता है, इसमें से पैसा विड्रॉ होता है। वहीं पे हमारे पास एक पब्लिक प्रोविडेंट फंड है। ये public provident fund government maintain करती है और इस पब्लिक प्रोविडेंट फंड में कोई भी व्यक्ति पैसा कंट्रीब्यूट कर सकता है। तो इसके अंदर आपके पास एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन आता है, इसमें आपके पास इंटरेस्ट क्रेडिट होता है और इसमें से विड्रॉल होती है। पीपीएफ के अंदर कभी भी एम्प्लॉयर पैसा कंट्रीब्यूट नहीं करता। तो हमें बेसिकली चार मुद्दों पे बातें करनी है। एक, सर जो एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन करेगा उसका क्या होगा, जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन करेगा उसका क्या होगा, जो इंटरेस्ट क्रेडिट होगा उसका क्या होगा, और जब प्रोविडेंट फंड से विड्रॉल होगा तो उसका क्या होगा। इन चार मुद्दों पे हमें tax ट्रीटमेंट सीख के चलना है। तो सबसे पहले हम जो बात करने वाले हैं वो स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड की करने वाले हैं। स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में अगर एम्प्लॉयर पैसा कंट्रीब्यूट करता है तो कितना भी पैसा कंट्रीब्यूट करे वो एग्जेम्प्ट होता है। एम्प्लॉय जो पैसा कंट्रीब्यूट करता है उसका डिडक्शन उसको अंडर सेक्शन 80C मिलता है। ऑब्वियसली अगर आपने डिफॉल्ट रिजीम ऑप्ट करी है तो आपको 80C वाली डिडक्शन नहीं मिलेगी, ये डिडक्शन आपको ओल्ड रिजीम में ही मिलेगी। इसके बाद आपका जो इंटरेस्ट क्रेडिट होता है वो इंटरेस्ट आपका एग्जेम्प्ट होता है, वो इंटरेस्ट आपका एग्जेम्प्ट होता है, और जो विड्रॉल आप करते हो वो विड्रॉल भी आपकी एग्जेम्प्ट होती है। मतलब आपकी पांचों उंगलियां घी में हैं। स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में एम्प्लॉयर ने अगर कंट्रीब्यूशन किया तो वो एग्जेम्प्ट है, एम्प्लॉय ने कंट्रीब्यूशन किया उसका डिडक्शन मिल जाता है 80C में, जो इंटरेस्ट आता है वो भी एग्जेम्प्ट है, और जो विड्रॉल होती है वो भी आपके पास क्या रहती है, एग्जेम्प्ट रहती है। अब अगर हम आरपीएफ की बात करें, रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड की, तो रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में एम्प्लॉयर का जो कंट्रीब्यूशन है वो आपके पास एग्जेम्प्ट होता है up to 12% of retirement benefit salary. Retirement benefit salary में बेसिक सैलरी आती है, रिटायरमेंट वाला डीए आता है और परसेंटेज वाली कमीशन आती है। तो ये आपके पास एग्जेम्प्ट रहेगा up to 12% of retirement benefit salary. Employee ने जो कंट्रीब्यूशन किया है आरपीएफ में उसका उसे डिडक्शन मिल जाता है अंडर सेक्शन 80C।
जो इंटरेस्ट आपका क्रेडिट होता है आरपीएफ में, जो इंटरेस्ट आपका क्रेडिट होता है आरपीएफ में, वो इंटरेस्ट भी आपका एग्जेम्प्ट होता है। लेकिन अगर साढ़े नौ परसेंट से ज्यादा का इंटरेस्ट आया तो जो एक्सेस इंटरेस्ट होगा वो आपका टैक्सेबल हो जाएगा। 9.5% तक का जो इंटरेस्ट होता है वो एग्जेम्प्ट होता है। साढ़े नौ परसेंट के ऊपर अगर आपको इंटरेस्ट मिला तो वो इंटरेस्ट आपका टैक्सेबल हो जाएगा। आरपीएफ से जो आप विड्रॉल करते हो वो विड्रॉल आपकी एग्जेम्प्ट होती है subject to the condition. RPF से आप जो पैसा विड्रॉ करते हो वो एग्जेम्प्ट होती है subject to the condition. Condition क्या है कि आपको अपने एम्प्लॉयर को पांच साल की कॉन्टिन्यूअस सर्विस प्रोवाइड करनी है। अगर आपने पांच साल की सर्विस प्रोवाइड करने के बाद आरपीएफ से पैसा विड्रॉ किया है तो वो पैसा आपका क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। पांच साल की कंडीशन आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होती अगर एम्प्लॉय रिटायर हो रहा है because of ill health, employee की तबीयत खराब हो गई है, एम्प्लॉय बीमार हो गया है, एम्प्लॉय का एक्सीडेंट हो गया है, जिसकी वजह से पांच साल की सर्विस पूरी नहीं हो रही, वो पांच साल से पहले ही रिटायरमेंट ले रहा है। या फिर सर एम्प्लॉयर का बिजनेस का कॉन्ट्रैक्शन हो गया है, उसका बिजनेस कम हो गया है, जिसकी वजह से उन्होंने एम्प्लॉयज को निकाल दिया है। ऐसा भी तो हो सकता है ना सर, एम्प्लॉयर के धंधे में नुकसान हो गया, एम्प्लॉयर ने अपनी ब्रांचेस बंद कर दी, अपना बिजनेस जो है वो श्रिंक कर लिया, कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, तो ऐसे केस में एम्प्लॉयज को निकाला जाता है, तो वहां पर भी पांच साल की कंडीशन नहीं देखेंगे। सर एम्प्लॉयर ने अपना धंधा ही डिसकंटिन्यू कर दिया तो वहां पर भी पांच साल की कंडीशन नहीं देखेंगे। या कोई भी ऐसा रीजन जो एम्प्लॉय के कंट्रोल में नहीं है, वहां पर भी पांच साल की कंडीशन नहीं है। नॉर्मली आपकी पांच साल की कंडीशन देखी जाएगी कि अगर आपने पांच साल की सर्विस दी है और उसके बाद आरपीएफ से विड्रॉल किया है तो आरपीएफ का विड्रॉल एग्जेम्प्ट है। पांच साल से पहले विड्रॉल कर लिया तो वो विड्रॉल टैक्सेबल है, लेकिन पांच साल से पहले विड्रॉल इसलिए किया क्योंकि एम्प्लॉय की तबीयत बिगड़ गई थी, या फिर एम्प्लॉयर का धंधा कॉन्ट्रैक्ट हो गया था, या फिर एम्प्लॉयर का धंधा डिसकंटिन्यू हो गया था, या फिर कोई भी ऐसा रीजन जो एम्प्लॉय के कंट्रोल में नहीं है। इसके बाद तीसरा, on the cessation of employment with the existing employer, जो एक्यूमुलेटेड बैलेंस इन आरपीएफ था उसे आपने ट्रांसफर कर दिया नए एम्प्लॉयर के पास। सर आपने ए लिमिटेड में तीन साल सर्विस दी और फिर आपने ए लिमिटेड छोड़ दिया, आपने बी लिमिटेड ज्वाइन कर लिया, तो आपको क्या करना है सर, ए लिमिटेड के पास आपका जो आरपीएफ का बैलेंस था ए लिमिटेड के पास आपका जो आरपीएफ का बैलेंस था उसे आपको क्या कर देना है, बी लिमिटेड के पास ट्रांसफर कर देना है। तो बी लिमिटेड के पास जो आपका आरपीएफ अकाउंट है, बी लिमिटेड के पास आपका जो आरपीएफ अकाउंट है, अगर आपने वहां पर यह वाला पैसा ट्रांसफर कर दिया तो फिर पांच साल की कंडीशन जरूरी नहीं है। इस ट्रांसफर को आपका क्या रखा जाएगा, एग्जेम्प्ट रखा जाएगा। या फिर आपने इसे अपने एनपीएस अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जो 80CCD में रेफर किया गया है, notified pension scheme, B limited के पास ट्रांसफर नहीं किया, आपने इसे अपने एनपीएस अकाउंट में डाल दिया, तो भी आपके पास पांच साल की कंडीशन एप्लीकेबल नहीं होगी, राइट। अच्छा, इसके बाद अगर हम यूआरपीएफ की बात करें, यूआरपीएफ में आपका जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है वो ईयरली बेसिस पे टैक्सेबल नहीं होता, वो टैक्सेबल होता है at the time of withdrawal. Employer का कंट्रीब्यूशन कंट्रीब्यूशन के वक्त टैक्सेबल नहीं होगा, यह टैक्सेबल होगा जब हम यूआरपीएफ से पैसा क्या करेंगे, विड्रॉ करेंगे। एम्प्लॉय जो पैसा कंट्रीब्यूट करता है उसका उसे 80C में कोई डिडक्शन नहीं मिलता। इंटरेस्ट आपका जो क्रेडिट होता है यूआरपीएफ में वो भी आपका टैक्सेबल होता है at the time of withdrawal. जब आप पैसा विड्रॉ करोगे यूआरपीएफ से तो उस पैसे के चार हिस्से कर दिए जाएंगे। जब आप पैसा यूआरपीएफ से विड्रॉ करोगे तो उस पैसे के चार हिस्से कर दिए जाएंगे। एक हिस्सा एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन होगा, एक हिस्सा इंटरेस्ट ऑन एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन होगा, एक हिस्सा एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होगा और एक हिस्सा इंटरेस्ट ऑन एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन होगा। लॉ मेकर कहता है कि जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है और जो इंटरेस्ट ऑन एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन है, जो आपके पास एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है या फिर जो आपका इंटरेस्ट ऑन एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन है, ये आपके पास profit in lieu of salary माना जाएगा। ये आपके पास profit in lieu of salary माना जाएगा और इसे हम कवर करेंगे अंडर द हेड सैलरी. जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है ये आपका टैक्सेबल नहीं होगा। क्यों टैक्सेबल नहीं होगा? क्योंकि जब एम्प्लॉय ये पैसा कंट्रीब्यूट करता था तब उसको कोई भी डिडक्शन नहीं मिलती थी, अल्टीमेटली ये पैसा आपका टैक्सेबल हो जाता था ईयरली बेसिस पे। जो इंटरेस्ट ऑन एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन है ये आपका टैक्सेबल होगा under the head other sources. तो यूआरपीएफ का जो विड्रॉल है वो चार टुकड़ों में बढ़ जाता है। एम्प्लॉयर का contribution, interest on employer contribution, profit in lieu of salary under the head salary में टैक्सेबल हो जाते हैं। एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन टैक्सेबल नहीं होता, इंटरेस्ट ऑन एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन आपके पास अदर सोर्सेस में जाता है। इसके बाद अगर हम पीपीएफ की बात करें तो पीपीएफ के केस में एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन तो एप्लीकेबल ही नहीं होता।
एम्प्लॉयर तो कंट्रीब्यूट ही नहीं करता पीपीएफ में। जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है उसका 80C में डिडक्शन मिलता है, जो इंटरेस्ट क्रेडिट होता है वो इंटरेस्ट आपका एग्जेम्प्ट होता है। पीपीएफ से जब पैसा विड्रॉ करते हो तो वो विड्रॉल भी क्या रहती है, एग्जेम्प्ट रहती है। तो जो एसपीएफ का ट्रीटमेंट है वही पीपीएफ का ट्रीटमेंट है, बस यहां पर एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन आपको दिखाई नहीं देगा। एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन का डिडक्शन, इंटरेस्ट जो क्रेडिट हो रहा है वो एग्जेम्प्ट, विड्रॉल जो है वो आपके पास एग्जेम्प्ट। अब दो चीजें मैं आपको बता रहा हूं, बेसिकली एक चीज आपको बता रहा हूं। वो एक चीज जो मैं आपको बताने जा रहा हूं ये आपके पास एसपीएफ में भी एप्लीकेबल है और आरपीएफ में भी एप्लीकेबल है। जरा एसपीएफ और आरपीएफ के लिए नोट नंबर थ्री देखो। एसपीएफ और आरपीएफ के लिए नोट नंबर थ्री देखो। यहां पर वो कहता है कि जो इंटरेस्ट है ऑन एम्प्लॉइज कंट्रीब्यूशन वो आपका एग्जेम्प्ट तब माना जाएगा, इंटरेस्ट ऑन एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन आपका एग्जेम्प्ट तब माना जाएगा जब आपका कंट्रीब्यूशन अप टू 2,50,000 है। अगर एम्प्लॉय ने साल भर में 2,50,000 से ज्यादा का कंट्रीब्यूशन किया, अगर एम्प्लॉय ने साल भर में 2,50,000 से ज्यादा का कंट्रीब्यूशन किया तो जितना एक्सेस का इंटरेस्ट होगा दैट विल बी टैक्सेबल। देखो मान लो एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय दोनों ने, एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉय, इन दोनों ने थ्री लाख ईच कंट्रीब्यूट किया, इन दोनों ने थ्री लाख ईच कंट्रीब्यूट किया। सर टोटल जो इंटरेस्ट आपका क्रेडिट हुआ, टोटल जो आपका इंटरेस्ट क्रेडिट हुआ, लेट सपोज कर लेते हैं वो आपके पास क्रेडिट हुआ है थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज का। टोटल जो इंटरेस्ट क्रेडिट हुआ है वो क्रेडिट हुआ है थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज का। तो लॉ मेकर कहता है कि एम्प्लॉय का जो कंट्रीब्यूशन है ढाई लाख के ऊपर, एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन की बात नहीं कर रहा, एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन की बात कर रहा है। एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन पे जो ढाई लाख रुपए तक का इंटरेस्ट है वो तो एग्जेम्प्ट होगा, ढाई लाख के ऊपर का जो इंटरेस्ट है वो टैक्सेबल होगा। तो ये थर्टी फाइव थाउजेंड का जो इंटरेस्ट आया है ये तो छह लाख पे आया है, तीन लाख रुपए एम्प्लॉयर के, तीन लाख रुपए एम्प्लॉय के, ये तो छह लाख पे आया है। तो एम्प्लॉय के तीन लाख पे कितना आया है? एम्प्लॉय के तीन लाख पे आपके पास आया है thirty five thousand divided by six lakh into three lakh. Employee के थ्री लाख पे सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का इंटरेस्ट आया है। ये सत्रह हजार पांच सौ जो इंटरेस्ट है वो तीन लाख रुपए के कंट्रीब्यूशन का है। आपके पास जो इंटरेस्ट यहां पे टैक्सेबल निकल कर आएगा, इस 35,000 में से जो टैक्सेबल इंटरेस्ट निकल कर आएगा वो कितना होगा? 17,500 3 लाख रुपए के कंट्रीब्यूशन का है, 2.5 लाख तक के कंट्रीब्यूशन को माफ किया जाएगा। 50,000 के कंट्रीब्यूशन का जो इंटरेस्ट है वो आपके पास टैक्सेबल होगा। आरपीएफ और एसपीएफ में एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन अगर 2.5 लाख से ज्यादा है, एसपीएफ में और आरपीएफ में अगर एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन 2.5 लाख रुपए से ज्यादा है तो एक्सेस कंट्रीब्यूशन पे जो इंटरेस्ट आया है वो इंटरेस्ट आपका टैक्सेबल होता है, उसकी आपको एग्जेम्पशन नहीं मिलती। 17,500 का ब्याज आया है 3 लाख पे, 50,000 का जो ब्याज होगा वो टैक्सेबल होगा, यानी कि 2917 ये ब्याज आपका क्या होने वाला है, टैक्सेबल होने वाला है। Exemption under section 10(11 and 10(12 is not available for the interest accrued during the previous year to the extent it relates to the contribution made by employee. ये जो आपकी एग्जेम्पशन विड्रॉ हो रही है वो एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन पे विड्रॉ हो रही है। एम्प्लॉय ने अगर 2,50,000 से ज्यादा का कंट्रीब्यूशन किया है तो जो एक्सेस कंट्रीब्यूशन का इंटरेस्ट है वो आपको अलाउ नहीं करा जाएगा। ये 2,50,000 की लिमिट को बढ़ाकर 5 लाख कर दिया जाता है अगर एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा, केवल एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट कर रहा है। अगर एसपीएफ में और आरपीएफ में एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा, केवल एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट कर रहा है, तो 2.5 लाख की जो लिमिट है वो 2.5 लाख की जगह डबल हो जाएगी, 5 लाख की हो जाएगी। तो अगर केवल ओनली एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है तो 5 लाख रुपए तक के इंटरेस्ट पे एग्जेम्पशन मिलेगी, 5 लाख के ऊपर जो होगा वो टैक्सेबल होगा। लेकिन एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय दोनों कर रहे हैं तो एम्प्लॉय के 2.5 लाख रुपए तक के कंट्रीब्यूशन पे एग्जेम्पशन मिलेगी, 2.5 लाख के ऊपर जो होगा बेटा वो आपका टैक्सेबल कर दिया जाएगा। चलिए बाबू अब परक्यूजिट्स की बात करते हैं, और परक्यूजिट्स में सबसे पहला जो परक्यूजिट्स अपन पकड़ेंगे वो होगा रेंट फ्री और कंसेशनल एकोमोडेशन। यहां पर आपके पास अमेंडमेंट है, यहां पर आपके पास अमेंडमेंट है और वो अमेंडमेंट मैं यहां पर डिस्कस करके चलूंगा आपके साथ, ठीक है। यहां पर आपके पास अमेंडमेंट है, वो अमेंडमेंट जो है वो मैं डिस्कस करके चलूंगा। रेंट फ्री और कंसेशनल एकोमोडेशन। रेंट फ्री का मतलब कि आपका एम्प्लॉयर आपसे कोई भी पैसा चार्ज नहीं कर रहा है, उसने आपको रहने के लिए घर दिया है और आपसे वो एक भी अमाउंट चार्ज नहीं कर रहा है। कंसेशनल एकोमोडेशन का मतलब आपके एम्प्लॉयर ने आपको रहने के लिए घर दिया है लेकिन वो आपसे कुछ अमाउंट चार्ज करके चल रहा है। अब यहां पर आपको सबसे पहले जो एकोमोडेशन का पर्क है वो निकालना पड़ेगा और इसके लिए आपको चेक करना पड़ेगा कि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं कि नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो एकोमोडेशन की जो वैल्यू होगी वो होगी licence fee of the house, और ये licence fee of the house कौन डिसाइड करेगा? गवर्नमेंट डिसाइड करेगी। तो अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और आपको रहने के लिए घर दिया गया है तो उस घर की एक लाइसेंस फी होगी, it is just like the annual value of the house, और ये और ये आपके पास गवर्नमेंट आपको डिक्लेयर करके चलेगी, ये क्वेश्चन में आपके पास अवेलेबल रहेगी। अब अगर आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और आपके एम्प्लॉयर ने आपको रहने के लिए घर दिया है और जो घर आपको दिया गया है वो ओन्ड बाय एम्प्लॉयर है, तो सर अगर आप एक नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, <clears throat> अगर आप एक नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय को जो घर दिया गया है वो घर ओन्ड बाय एम्प्लॉयर है, तो ऐसे केस में आपकी सैलरी का स्पेसिफाइड परसेंटेज पर्क बनता है, आपकी सैलरी का स्पेसिफाइड परसेंटेज पर्क बनता है। और यहीं पे आपके पास अमेंडमेंट है। पहले आप क्या करते थे सर? सर पहले आप जो पॉपुलेशन देखते थे वो 2001 सेंसस के हिसाब से देखते थे, लेकिन अब जो आपको देखनी है वो 2011 के सेंसस के हिसाब से देखनी है। तो सर आपके पास अब जो रूल्स आ गए हैं वो कहते हैं कि अगर आपको घर ऐसी जगह पर दिया गया है जहां पर पॉपुलेशन 40 लाख से ज्यादा की है, वहां पर आपको 10% ऑफ सैलरी लेना है। पॉपुलेशन 15 लाख से ज्यादा है लेकिन अप टू 40 लाख है, आपको 7.5% ऑफ सैलरी लेना है। और पॉपुलेशन अगर अप टू 15 लाख है तो आपको यहां पे 5% ऑफ सैलरी कंसीडर करके चलना है। पहले ये परसेंटेजेस अलग हुआ करते थे, लेकिन आपके एग्जाम के लिए ये रिवाइज्ड परसेंटेजेस एप्लीकेबल करे गए हैं और ये इफेक्टिव करे गए हैं विद इफेक्ट फ्रॉम 1 सितंबर 23। 1 सितंबर 23 इन रेट्स को इफेक्टिव कर दिया गया है। तो अगर आप एक नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और एकोमोडेशन ओन्ड बाय एम्प्लॉयर है तो सैलरी का स्पेसिफाइड परसेंटेज और वो पॉपुलेशन पे डिपेंड करेगा। पॉपुलेशन 40 लाख से ज्यादा है तो 10%, 15 लाख से ज्यादा है लेकिन अप टू 40 लाख है तो 7.5%, और अगर अप टू 15 लाख है तो 5%। इसके बाद अगर आप एक नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और आपके एम्प्लॉयर ने आपको जो घर दिया है वो आपके एम्प्लॉयर ने किराए पर लेकर दिया है, accommodation is taken on rent by employer, तो ऐसे केस में जितना भी रेंट आपका एम्प्लॉयर पे कर रहा है या फिर आपकी सैलरी का 10%, यहां पर भी अमेंडमेंट है, पहले ये 15% हुआ करता था लेकिन अब ये 10% हो गया है। तो आपका 10% ऑफ सैलरी या फिर रेंट पेड बाय एम्प्लॉयर, दोनों में जो भी कम है वो आपके लिए पर्क वैल्यू बन जाएगी। गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो लाइसेंस फी, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, एकोमोडेशन ओन्ड बाय एम्प्लॉयर है तो स्पेसिफाइड परसेंटेज ऑफ सैलरी, और अगर accommodation taken on rent by employer है तो रेंट पेड बाय एम्प्लॉयर और ten percent of salary whichever is lower, इसको आप पकड़ के चलोगे। अब अगर आपके घर पे फर्नीचर भी प्रोवाइड किया गया है और वो फर्नीचर ओन्ड बाय एम्प्लॉयर है तो सर ऐसे केस में फर्नीचर की कॉस्ट का टेन परसेंट पर एनम ऐड कर दिया जाएगा। टेन परसेंट फ्लैट नहीं है, पर एनम है। तो अगर आपको फर्नीचर की फैसिलिटी जुलाई से लेकर जनवरी तक की दी गई है तो जुलाई से लेकर जनवरी तक कितने महीने होते हैं? जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, सात महीने होते हैं। तो आप यहां पे टेन परसेंट पर एनम जब लोगे तो कॉस्ट ऑफ असेट का ten percent into seven by twelve करके चलोगे, राइट। तो जितने महीने के लिए आपको असेट दी गई है उतने महीने के हिसाब से यहां पर कैलकुलेशन होगी। और जो आपके घर पे फर्नीचर दिया गया है वो एम्प्लॉयर ने किराए पर लेकर दिया है। आपके घर पे टीवी दिया गया है, एसी दिया गया है, फ्रिज दिया गया है और ये किराए पर लेकर आपके घर पर रखा गया है एम्प्लॉयर के द्वारा। तो ऐसे केस में जितने भी हायर चार्जेस पे करे गए हैं, लेट से टीवी के दो हजार रुपए, एसी के एक हजार रुपए, रेफ्रिजरेटर के तीन हजार रुपए, तो ये छह हजार रुपए के जो हायर चार्जेस पे करे हैं आपके एम्प्लॉयर ने, ये आपके पास पर्क वैल्यू में ऐड कर दिए जाएंगे। इसके अलावा अगर आपसे कोई अमाउंट रिकवर करी गई है तो वो इस पर्क वैल्यू में से माइनस कर दी जाएगी। टोटल चार स्टेप होते हैं। स्टेप वन में एकोमोडेशन की वैल्यू आती है, स्टेप टू और स्टेप थ्री में अगर आपके घर पे कोई असेट प्रोवाइड करी गई है उसकी वैल्यू आती है, और स्टेप फोर के अंदर अगर आपसे कोई अमाउंट रिकवर करी गई है तो वो यहां पर क्या कर दी जाती है, माइनस कर दी जाती है, वो यहां पर माइनस कर दी जाती है। अब सर यहां पर जो वर्ड सैलरी यूज हुआ है, इस सैलरी में क्या क्या आता है? तो राजा बेटा सैलरी में आपके पास बेसिक सैलरी आती है, आपके पास डियरनेस अलाउंस आता है अगर वो रिटायरमेंट सैलरी का पार्ट बने। अगर आपके पास डियरनेस अलाउंस रिटायरमेंट सैलरी का पार्ट नहीं है तो वो यहां पर कंसीडर नहीं किया जाएगा। इसके अलावा जो taxable portion of all the allowances हैं वो यहां पर कवर हो जाएगा। जैसे चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस आपको तीन सौ रुपए महीना मिल रहा है, जिसमें से सौ रुपए महीना एग्जेम्प्ट हो गया, टैक्सेबल दो सौ रुपए महीना है, तो यहां पे वो दो सौ रुपए महीने वाली फिगर आएगी। ट्रैवलिंग अलाउंस आपको पंद्रह हजार मिला था, जिसमें से आपने दस हजार रुपए खर्च किया, पांच हजार रुपए टैक्सेबल हो रहा है, तो यहां पे पांच हजार रुपए का ट्रैवलिंग अलाउंस आएगा। तो जितना भी आपका अलाउंस का टैक्सेबल पोर्शन है वो यहां पर आ जाएगा। इसके अलावा बोनस कमीशन फीस अगर आपको दी जा रही है वो आ जाएगी। ड्यूरिंग द एम्प्लॉयमेंट अगर आपको लीव इनकैशमेंट मिला है, ड्यूरिंग द एम्प्लॉयमेंट अगर आपको ग्रेचुटी मिली है, ये भी आपके पास क्या हो जाएगा, आपकी सैलरी का पार्ट बन जाएगा। यूजुअली इस पॉइंट पे कोई भी एडजस्टमेंट आईसीएआई देकर नहीं चलता, मेनली यही पॉइंट आपके पास कवर होते हैं जो ऊपर के चार पॉइंट्स हैं।
इसके बाद रेंट फ्री एकोमोडेशन की सैलरी में क्या इंक्लूड नहीं करते? जब रेंट फ्री एकोमोडेशन की सैलरी निकालते हैं तो इसमें हम क्या इंक्लूड नहीं करते? जो परक्यूजिट्स हैं हम वो इंक्लूड नहीं करते, जो प्रोविडेंट फंड्स हैं वो इंक्लूड नहीं करते, रिटायरमेंट के वक्त जो ग्रेचुटी मिलती है, पेंशन मिलती है, प्रोविडेंट फंड मिलता है, वो इंक्लूड नहीं करते, कोई एरियर ऑफ सैलरी या फिर एडवांस सैलरी मिलती है हम वो भी कंसीडर नहीं करते। इसके बाद कहता है कि सैलरी उसी पीरियड की कंसीडर करनी है जिस पीरियड के लिए आपको रेंट फ्री एकोमोडेशन दिया गया है। तो अगर आपको रेंट फ्री एकोमोडेशन दिया गया है जुलाई से लेकर नवंबर तक पांच महीने के लिए, तो यहां पर जो सैलरी का कंसीडरेशन होगा, ये जो सैलरी यूज करेंगे, ये जो specified percentage of salary, ten percent of salary, ये जो सैलरी हम यूज करेंगे ये भी हमारे पास जुलाई से लेकर नवंबर तक की होंगी। मतलब ये एकोमोडेशन की पर्क निकालने के लिए जो सैलरी कंसीडर करी जाएगी वो भी जुलाई से लेकर नवंबर तक की करी जाएगी, यानी कि मैचिंग प्रिंसिपल फॉलो करेंगे। ये जो सैलरी यहां पर कंसीडर होगा वो उसी पीरियड का कंसीडर होगा जिस पीरियड में आपको रेंट फ्री एकोमोडेशन दिया गया है। इसके बाद अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको एकोमोडेशन दो जगह पर दिया हुआ है तो पहले नब्बे दिन के लिए, for the first ninety days, for the first ninety days आपका एक ही एकोमोडेशन टैक्सेबल होगा। नाइंटी डेज के बाद आपके दोनों एकोमोडेशन क्या हो जाएंगे, टैक्सेबल हो जाएंगे। ओनली वन एकोमोडेशन टैक्सेबल होगा, लेकिन only for a period of ninety days. After ninety days आपके दोनों एकोमोडेशन टैक्सेबल कर दिए जाएंगे। ऐसा कब होता है? जैसे मान लो पहले आपके पास कानपुर में एकोमोडेशन था, पहले आपके पास कानपुर में एकोमोडेशन था, आप कानपुर में जॉब कर रहे थे अपने एम्प्लॉयर के पास, आपको कानपुर में एक घर दिया हुआ था, फिर आपके एम्प्लॉयर ने आपको नोएडा ट्रांसफर कर दिया और आपको नोएडा में भी घर दे दिया। एम्प्लॉय नोएडा वाले घर में रह रहा है और एम्प्लॉय की फैमिली अभी भी कानपुर वाले घर में रह रही है। एम्प्लॉय की फैमिली ने अभी कानपुर वाला घर खाली नहीं किया। अब क्योंकि एम्प्लॉय का ट्रांसफर कर दिया गया था टू नोएडा, तो उसके एम्प्लॉयर ने उसको नोएडा में भी घर दिलवा दिया। तो पहले नब्बे दिन के लिए कानपुर वाला घर या फिर नोएडा वाला घर, जिसकी भी परक्यूजिट वैल्यू कम निकल कर आएगी, हम वो टैक्सेबल करेंगे। नाइंटी डेज के बाद ये दोनों आपके पास टैक्सेबल हो जाएंगे। आज तक आईसीएआई ने इसके ऊपर कोई भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं पूछा, आगे भी आने के चांसेस कम है। अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको होटल में एकोमोडेशन प्रोवाइड करी है तो ऐसे केस में आपकी जो पर्क वैल्यू होती है वो सैलरी का ट्वेंटी परसेंट, सॉरी ट्वेंटी फोर परसेंट या फिर जितना खर्चा आपके एम्प्लॉयर ने करा है, दोनों में जो भी कम है वो आपके पास पर्क वैल्यू बना दिया जाता है। सर आपकी सैलरी का ट्वेंटी फोर परसेंट या फिर आपका एक्चुअल एक्सपेंडिचर, दोनों में जो भी आपका कम है उसे आपके पास पर्क वैल्यू कंसीडर कर लिया जाता है, राइट। यहां पे सैलरी का मतलब वही है जो अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया।
लेकिन आपके होटल के एकोमोडेशन को एग्जेम्प्ट कर दिया गया है। कह रहे हैं कि होटल के एकोमोडेशन को हम टैक्सेबल नहीं करेंगे, होटल के एकोमोडेशन को हम टैक्सेबल नहीं करेंगे अगर दो कंडीशंस आप सेटिस्फाई कर दो। आपका जो होटल का स्टे है वो पंद्रह दिन से ज्यादा का नहीं है, आपका होटल का जो स्टे है वो पंद्रह दिन से ज्यादा का नहीं है, और आपको होटल में स्टे इसलिए दिया गया है क्योंकि आपको ट्रांसफर किया गया है from one place to another. तो लेट से पहले आप दिल्ली में जॉब करते थे, आपके एम्प्लॉयर ने आपको मुंबई में ट्रांसफर कर दिया, तो जब तक आपको मुंबई में घर नहीं मिल रहा आपके एम्प्लॉयर ने आपको होटल में रहने के लिए दिया है, तो होटल का स्टे अगर पंद्रह दिन से ज्यादा का नहीं है तो उस केस में मुंबई में जो आप होटल में ठहरे हो वो वाला पर्क आपकी सैलरी में ऐड नहीं होगा। अगेन यहां पर भी कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं बना, एमसीक्यू क्वेश्चन बन सकता है, याद रखना। दो कंडीशन, अगर आपको ट्रांसफर किया गया है from one place to another और होटल में आपको स्टे पंद्रह दिन से ज्यादा का नहीं दिया गया, ये दोनों कंडीशन अगर सेटिस्फाई होती है तो होटल का पर्क टैक्सेबल नहीं होगा। अदरवाइज होटल का पर्क टैक्सेबल होता है, सैलरी का 24% या फिर एक्चुअल एक्सपेंडिचर, दोनों में जो भी लेस है। सैलरी उसी पीरियड की लेंगे जितने पीरियड के लिए होटल में ठहराया गया है, सैलरी उतने ही पीरियड की लेंगे जितने पीरियड में होटल के लिए ठहराया गया है। तो होटल में अगर दो महीने ठहराया गया था जुलाई और अगस्त, तो यहां पे जो सैलरी ली जाएगी वो भी होगी जुलाई और अगस्त की। इसके बाद बात करते हैं अदर परक्यूजिट्स की। इसमें सबसे पहला आता है इंटरेस्ट फ्री और कंसेशनल लोन। अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको इंटरेस्ट फ्री या फिर कंसेशनल लोन दिया है, इंटरेस्ट फ्री मतलब लोन दिया है और कोई भी इंटरेस्ट चार्ज नहीं कर रहा, या फिर आपको लोन दिया है लेकिन नॉमिनल सा इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है, तो ऐसे केस में आपके पास पर्क निकाला जाएगा। और पर्क निकालने के लिए हम एसबीआई के रेट को कंसीडर करेंगे, और वो भी रेट कौन से दिन का होना चाहिए, ये एसबीआई का जो रेट होना चाहिए ये आपके पास first April of the previous year का होना चाहिए। तो यहां पर पर्क कैलकुलेशन करने के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का रेट कंसीडर किया जाएगा, और वो भी आपके पास beginning of the financial year यानी कि फर्स्ट अप्रैल का रेट कंसीडर किया जाएगा। अब यहां पर जो पर्क निकलता है वो मंथली बेसिस पे निकलता है, तो आपको क्या करना है, हर महीने के आखिरी का आउटस्टैंडिंग बैलेंस आइडेंटिफाई करना है। तो हर महीने के आखिरी में जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस है उसके ऊपर पर्क की कैलकुलेशन करी जाएगी। हर महीने के आखिरी में जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस है उस आउटस्टैंडिंग बैलेंस के ऊपर आपके पास पर्क का कैलकुलेशन करा जाएगा। फॉर्मूला क्या तैयार किया गया है, आपको मंथली आउटस्टैंडिंग बैलेंस का सम कर लेना है।
हर महीने के आउटस्टैंडिंग बैलेंस का सम कर लेना है और इसका मल्टीप्लाई कराना है जितना बेनिफिट आपको मिल रहा है। अगर एसबीआई का रेट 12% है और आपका एम्प्लॉयर 4% ले रहा है तो आपको 8% का बेनिफिट मिल रहा है। तो मंथली आउटस्टैंडिंग बैलेंस के सम को आप 8% से मल्टीप्लाई करके 1/12 से मल्टीप्लाई कर देंगे। लेकिन अगर आपका एम्प्लॉयर आपसे कोई इंटरेस्ट चार्ज कर ही नहीं रहा और एसबीआई का रेट 12% है तो मंथली आउटस्टैंडिंग बैलेंस निकाल के उसका सम कर लेना, उसका मल्टीप्लाई 12% से और फिर उसका मल्टीप्लाई 1/12 से, फिर उसका मल्टीप्लाई 1/12 से। प्लीज मेरी बात को ध्यान से सुनना, यहां पे फ्रैक्शनल पीरियड का कोई भी इंटरेस्ट चार्ज नहीं होता, फ्रैक्शनल पीरियड का कोई भी इंटरेस्ट आपका चार्ज नहीं करा जाता। हर महीने के आखिरी में जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस है उस पे आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट करा जाता है। अब एक बात हमेशा याद रखना कि अगर बेटा जी आपका एंटायर लोन आउटस्टैंडिंग है, अगर आपका एंटायर लोन आउटस्टैंडिंग है, आपने थ्रू आउट द ईयर कोई भी लोन का रीपेमेंट नहीं किया, तो आप नॉर्मल तरीके से जैसे इंटरेस्ट निकालते हो वैसे इंटरेस्ट कैलकुलेट करना। जो भी आपकी लोन की अमाउंट है इसका मल्टीप्लाई करा देना, जितना भी आपको बेनिफिट मिल रहा है मल्टीप्लाई करा देना यहां पर टी अपॉन ट्वेल्व से, मल्टीप्लाई कर देना यहां पर टी अपॉन ट्वेल्व से। जैसे मान लो, जैसे मान लो आपने अपने एम्प्लॉयर से 15 जुलाई को, या मान लो 1 जुलाई को, आपने अपने एम्प्लॉयर से 1 जुलाई को 5 लाख रुपए का लोन लिया और आपका एंटायर लोन आउटस्टैंडिंग है, आपने एक भी अमाउंट रीपे नहीं करी, पूरा का पूरा लोन आउटस्टैंडिंग है। एसबीआई का इंटरेस्ट रेट दे रखा है 12% का, आपका एम्प्लॉयर चार्ज कर रहा है मान के चलो 4% का। तो ऐसे केस में क्या करोगे, एंटायर लोन आउटस्टैंडिंग है तो 5 लाख का मल्टीप्लाई कराओगे बेनिफिट से, 12% माइनस 4%, इसका मल्टीप्लाई करोगे टी अपॉन ट्वेल्व से, जुलाई से लेकर मार्च तक, जुलाई से लेकर मार्च तक, यानी कि आपके पास कितने महीने हो गए, 9 महीने हो गए, इंटू नाइन अपॉन ट्वेल्व। अच्छा मान लो अगर हमने 1 जुलाई की जगह अगर हमने मान लो 25 जुलाई को लोन लिया होता, अगर हमने 25 जुलाई को लोन लिया होता तो भी मेरी कैलकुलेशन 9 महीने के हिसाब से ही होती, क्योंकि पर्क वैल्यू जो निकाली जाती है वो मंथली आउटस्टैंडिंग बैलेंस से निकाली जाती है, वो मंथली आउटस्टैंडिंग बैलेंस से निकाली जाती है। तो आपने किस डेट को लोन लिया उससे मतलब नहीं है, किस महीने में लोन लिया उससे मतलब है। अगर आपने जुलाई में लोन लिया है तो जुलाई के आखिरी में जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस है उस पे पूरे महीने का इंटरेस्ट निकलता है।
उस पे पूरे महीने का इंटरेस्ट निकलता है। तो आपने किस डेट को लोन लिया है वो मैटर नहीं करती। अगर 1 जुलाई की जगह आपने 25 जुलाई को भी लोन लिया होता तो भी मैं यहां पर कैलकुलेशन जुलाई से मार्च तक की ही करता, इंटू नाइन अपॉन ट्वेल्व ही आता। इस बात का हमेशा ध्यान रखना। अच्छा, अगला पॉइंट कहता है, अगला पॉइंट कहता है कि आपके पास कोई भी पर्क, कोई भी पर्क यहां पर नहीं निकलेगी अगर, अगर, अगर आपका जो एग्रीगेट अमाउंट ऑफ लोन है वो अप टू 20,000 है। आपने अपने एम्प्लॉयर से 3 लोन ले रखे हैं, आपने एक लोन ले रखा है मान लेते हैं 2,500 रुपए का, आपने एक लोन ले रखा है 12,500 रुपए का, और आपने एक लोन ले रखा है 3,400 रुपए का। अगर मैं इसका एग्रीगेट करता हूं तो एग्रीगेट निकल कर आ रहा है 18,400। तो अगर सारे लोन का टोटल, सारे लोन का टोटल अगर 20,000 को एक्सीड नहीं करता तो इसको हम लोग पेटी लोन बोलते हैं, और पेटी लोन के ऊपर कोई भी पर्क कैलकुलेट नहीं होती। तो एग्रीगेट में अगर 20,000 रुपीस तक का लोन है तो वहां पर कोई भी पर्क वैल्यू आपकी कैलकुलेट नहीं होगी। इसके बाद अगर एम्प्लॉय ने अपने एम्प्लॉयर से लोन लिया है for the treatment of specified disease, जो कि रूल 3A में दे रखी है, इस लोन के ऊपर भी पर्क वैल्यू कैलकुलेट नहीं होगी। दो जगह पे पर्क नहीं निकलेगा अगर आपका एग्रीगेट लोन 20,000 से ज्यादा का नहीं है, या फिर आपने स्पेसिफाइड डिसीज के ट्रीटमेंट के लिए लोन लिया है और वो स्पेसिफाइड डिसीज रूल 3A में मेंशन है। इसके बाद अगला पर्क निकल कर आता है फ्री फूड और रिफ्रेशमेंट। अगर आपका एम्प्लॉयर आपको during the working hours, during the working hours आपको टी कॉफी स्नैक्स देता है तो बाबू वो आपके पास फुल्ली एग्जेम्प्ट होती है। अगर आपका एम्प्लॉयर आपको फ्री मील्स देता है, फ्री लंच देता है, तो वहां पर आपके पास टैक्सेबिलिटी निकल कर आती है। आपकी पर्क वैल्यू बनती है cost of meal minus amount recovered from the employee, cost of meal minus amount recovered from the employee. और ओल्ड रिजीम के अंदर, ओल्ड रिजीम के अंदर आपका पर्क 50 रुपीस पर मील तक एग्जेम्प्ट होता है ओल्ड रिजीम के अंदर। न्यू रिजीम के अंदर आपको ये वाली एग्जेम्पशन नहीं मिलती, न्यू रिजीम के अंदर आपको ये वाली एग्जेम्पशन नहीं मिलती। तो जैसे मान लो आपके एम्प्लॉयर ने आपको 157 मील्स दी हैं ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर 23-24, ठीक है, कॉस्ट ऑफ मील आपके एम्प्लॉयर के लिए मान के चल लो 210 रुपए है एक मील की, और एम्प्लॉयर ने आपसे रिकवर करे हैं मान के चल लो 75 रुपीस पर मील, तो आपके पास पर्क वैल्यू कितनी निकल कर आएगी? तो अब इस क्वेश्चन को अगर मैं ओल्ड रिजीम से सॉल्व करता हूं, ओल्ड रिजीम से सॉल्व करता हूं तो मेरा आंसर क्या आएगा? सर मेरे पास कॉस्ट ऑफ मील कितनी है? 210 रुपए पर मील, और मुझे 157 मील्स मिली है, तो 210 इंटू 157 मेरे पास आएगा 32970। इसमें से माइनस कर देंगे जितना भी अमाउंट रिकवर किया गया है। रिकवर कितना किया गया है? 75 रुपीस। तो 157 इंटू 75 की आपसे रिकवरी करी गई है। 157 इंटू 75 की आपसे रिकवरी करी गई है। 157 इंटू 75, 11775 की रिकवरी करी गई है। 32970 माइनस 11775, आपके पास 21195 आ रहा है। ये आपके पास पर्क आ रहा है। इसमें से 50 रुपए पर मील तक एग्जेम्प्ट हो जाएगा। आपको 157 मील्स दी गई हैं, 50 रुपीस पर मील तक एग्जेम्पशन होती है। 7850, ये ओल्ड रिजीम में एग्जेम्पशन मिलेगी, ये ओल्ड रिजीम में एग्जेम्पशन मिलेगी, यानी कि ओल्ड रिजीम में आपके पास टैक्सेबल फिगर निकल कर आएगी 13345। और वहीं पे अगर आप न्यू रिजीम में जाओगे तो न्यू रिजीम के अंदर आपका जो 21995 था ये आपके पास टैक्सेबल फिगर आएगी। ये वाली एग्जेम्पशन आपको न्यू रिजीम के अंदर अलाउड नहीं है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको हॉलीडे पे भेजा है, ट्रैवल पे, टूर पे, एकोमोडेशन प्रोवाइड करी है, हॉलीडे फैसिलिटी प्रोवाइड करी है बेसिकली, तो जितना भी पैसा आपके एम्प्लॉयर ने खर्च किया है माइनस जितना पैसा उसने आपसे रिकवर कर लिया है वो आपके लिए पर्क वैल्यू हो जाएगी। अगर एम्प्लॉय ऑफिशियल टूर पे था और उसका फैमिली मेंबर उसको एकम्पनी करता है तो फैमिली मेंबर पर जितना खर्चा एम्प्लॉयर ने करा है वो आपके लिए पर्क वैल्यू हो जाएगी। कोई अमाउंट अगर रिकवर कर ली है वो माइनस कर देंगे। अगर आपके पास एम्प्लॉय ऑफिशियल टूर पे था और उसे एक्सटेंड कर दिया गया है वेकेशन पे, तो जितना खर्चा आपका वेकेशन पीरियड पे हुआ है वो आपके लिए क्या होगा, टैक्सेबल हो जाएगा। और कोई भी अमाउंट अगर आपसे रिकवर करी गई होगी तो वो आपके पास क्या हो जाएगी, रिड्यूस कर दी जाएगी। अगर आपने गिफ्ट दिया है एम्प्लॉय को, कैश गिफ्ट दिया है, तो ये आपके पास फुल्ली टैक्सेबल होता है। और अगर आपने काइंड गिफ्ट दिया है तो ये आपके पास एग्जेम्प्ट होता है up to rupees five thousand per annum. अगर आपका गिफ्ट, ध्यान रखिएगा, अगर आपका गिफ्ट एक्सीड करता है, अगर आपका काइंड गिफ्ट एक्सीड कर जाता है 5000 को, तो वहां पर आप उसे फुल्ली टैक्सेबल कर दीजिएगा, वहां पर आप उसे फुल्ली टैक्सेबल कर दीजिएगा। अगर आपको वॉच का गिफ्ट मिला है और लेट से अगर वॉच 3000 रुपए की है वॉच अगर तीन हजार रुपए की है तो ये आपके पास एग्जेम्प्ट रहेगी, लेकिन यही वॉच अगर छह हजार रुपए की कर दी जाएगी तो ये आपके पास फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगी। अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको क्रेडिट कार्ड फैसिलिटी दी है तो जितना पर्सनल पर्पस के लिए आपने क्रेडिट कार्ड को यूज किया होगा वो आपके पास टैक्सेबल हो जाएगा। अगर आपको क्लब फैसिलिटी आपके एम्प्लॉयर ने दी है तो जितना पर्सनल यूज पे आपने खर्च किया होगा वो आपका टैक्सेबल हो जाएगा। अगर क्रेडिट कार्ड की फैसिलिटी आप ऑफिशियल पर्पस के लिए यूज करते हो तो कुछ भी टैक्सेबल नहीं होगा। क्लब फैसिलिटी को अगर आप ऑफिशियल पर्पस के लिए यूज करते हो तो अगेन वहां पर आपके पास कुछ भी टैक्सेबल नहीं होगा। इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है use of employer asset by the employees. Use of employer asset by the employee. अगर एम्प्लॉयर की असेट एम्प्लॉय ने यूज करी है और वो असेट लैपटॉप और कंप्यूटर है तो वहां पर कुछ भी टैक्सेबल नहीं होगा। इवन, इवन आप कंप्यूटर और लैपटॉप को यूज करते हो फॉर पर्सनल पर्पस, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको कंप्यूटर और लैपटॉप दे रखा है तो वो आपके पास कभी भी टैक्सेबल नहीं होगा, भले आप उसे पर्सनल पर्पस के लिए क्यों ना यूज करो। लेकिन अगर इसके अलावा और कोई असेट है, इसके अलावा आपके पास और कोई असेट है, तो उस केस में आपके पास क्या होगा सर? उस केस में आपके पास यहां पर जो कॉस्ट ऑफ असेट है, जो कॉस्ट ऑफ असेट है उसका टेन परसेंट पर एनम आपके पास पर्क माना जाएगा। और अगर किराए पर लेकर आपको असेट दी गई है तो जितना किराया एम्प्लॉयर पे कर रहा है उसे पर्क माना जाएगा। और अगर आपसे कोई अमाउंट रिकवर करी गई है तो उसे हम यहां पर क्या कर देंगे बेटा जी, माइनस कर देंगे। उसे हम यहां पर क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। चलिए दोस्त आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सेल ऑफ मूवेबल असेट की। अगर एम्प्लॉयर अपनी movable asset, let's say car, let's say fridge, let's say computer, right, furniture, अगर ये एम्प्लॉय को बेच रहा है सस्ते रेट पे तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, पर्क हो जाएगा। अब ये पर्क कैसे कैलकुलेट करेंगे सर? हम कॉस्ट ऑफ असेट पकड़ेंगे, कॉस्ट ऑफ असेट में से हम डेप्रीसिएशन माइनस करेंगे। अब याद रखना डेप्रीसिएशन हमेशा कंप्लीटेड ईयर का माइनस होता है। मतलब अगर एम्प्लॉय को बेचने से पहले, एम्प्लॉय को बेचने से पहले आपके पास असेट तीन साल ग्यारह महीने और अट्ठाईस डेज के लिए थी, एम्प्लॉयर इस असेट का मालिक एम्प्लॉय को असेट बेचने से पहले तीन साल ग्यारह महीने और अट्ठाईस दिन रहा है, तो हम कभी भी ग्यारह महीने और अट्ठाईस दिन का डेप्रीसिएशन चार्ज नहीं करेंगे, हम डेप्रीसिएशन हमेशा तीन साल का चार्ज करेंगे। तो जितने ईयर्स कंप्लीट हो चुके हैं केवल उसी का डेप्रीसिएशन लगेगा, फ्रैक्शन ऑफ द ईयर का कभी भी डेप्रीसिएशन नहीं लगेगा। तो आपने कॉस्ट ऑफ असेट में से डेप्रीसिएशन माइनस करना है फॉर ईच कंप्लीटेड ईयर, आपके पास असेट की वैल्यू आ जाएगी और उस असेट की वैल्यू में से जो अमाउंट आपने चार्ज करा है एम्प्लॉय से उसे माइनस करवा दीजिएगा, जो रिजल्ट निकल कर आएगा that will be the perk value. जो भी असेट की कॉस्ट है उसमें से डेप माइनस होगा for the completed year, asset की वैल्यू आ जाएगी, उसमें से आप माइनस कर देंगे जो अमाउंट आपने एम्प्लॉय से रिकवर करी है, रिमेनिंग अमाउंट आपके पास क्या हो जाएगी, टैक्सेबल वैल्यू यहां पर निकल कर आ जाएगी। अब सर डेप्रीसिएशन का रेट क्या होगा और मेथड क्या होगा ये असेट पे डिपेंड करता है। अगर आपकी asset computer and computer peripherals है, कंप्यूटर पेरिफेरल मतलब कंप्यूटर का कीबोर्ड, कंप्यूटर का माउस, कंप्यूटर का प्रिंटर, कंप्यूटर एंड पेरिफेरल अगर आपने बेचा है तो ऐसे केस में 50% रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड से डेप्रीसिएशन लगेगा। अगर आपने मोटर व्हीकल, मोटर व्हीकल बोले तो मोटर कार, अगर आपने मोटर कार एम्प्लॉय को बेची है तो उस केस में 20% से डेप्रीसिएशन लगेगा रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड से। इन दोनों असेट के अलावा आपने और कोई असेट बेची है, लेट से आपने फर्नीचर बेचा है, लेट से आपने टीवी बेचा है, लेट से आपने म्यूजिक सिस्टम बेचा है, तो अदर असेट्स के केस में आपके पास depreciation 10% straight line method से लगेगा। क्वेश्चन आपको बहकाने के लिए ऐसा बोल सकता है, क्वेश्चन आपको बहकाने के लिए ऐसा बोल सकता है कि एम्प्लॉयर ने मोटर कार एम्प्लॉय को बेची है और एम्प्लॉयर चार्ज करता है डेप्रीसिएशन 15% डब्ल्यूडीवी से, ऐसा क्वेश्चन में लिखा रहेगा। तो आपको एम्प्लॉयर किस रेट से डेप्रीसिएशन चार्ज करता है इससे कोई मतलब नहीं है। आपके पास परक्यूजिट के रूल्स में कार के ऊपर क्लियरली लिखा है कि 20% डब्ल्यूडीवी लगता है, तो 20% डब्ल्यूडीवी ही लगाना है। हो सकता है एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को कंप्यूटर बेचा हो और क्वेश्चन में लिखा हो कि कंप्यूटर पे एम्प्लॉय ट्वेंटी सॉरी एम्प्लॉयर 25% डब्ल्यूडीवी से डेप्रीसिएशन लगाता है, लगाने दो। हम जब यहां पे पर्क कैलकुलेट करेंगे तो हम कंप्यूटर पे 50% डब्ल्यूडीवी का डेप्रीसिएशन लगाकर चलेंगे।
ठीक है जी। इसके बाद अगला पॉइंट आता है मेडिकल फैसिलिटी। अगर आपके एम्प्लॉयर ने, अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको मेडिकल फैसिलिटी दी है, एक होता है मेडिकल अलाउंस, अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको मेडिकल अलाउंस दिया है तो मेडिकल अलाउंस आपका फुल्ली टैक्सेबल होता है। लेकिन अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको मेडिकल फैसिलिटी दी है, ठीक है, एम्प्लॉय को मेडिकल फैसिलिटी दी है या फिर एम्प्लॉय के फैमिली मेंबर को मेडिकल फैसिलिटी दी है, और वो मेडिकल फैसिलिटी कहां पर मिली है, एम्प्लॉयर के हॉस्पिटल में मिली है या फिर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में मिली है या फिर किसी अप्रूव्ड हॉस्पिटल में मिली है for the specified disease. Employer के हॉस्पिटल में मिली है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में मिली है, अप्रूव्ड हॉस्पिटल में मिली है फॉर स्पेसिफाइड डिसीज, तो ये आपके पास एग्जेम्प्ट हो जाएगी। अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपका या आपके फैमिली मेंबर का हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पे करा है तो वो भी आपके पास क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। इन चार केसेस के अलावा पांचवा कोई भी केस होगा तो वो आपके पास क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। जैसे मान लो आपने, एम्प्लॉय ने अपना इलाज करवाया प्राइवेट क्लिनिक पे, प्राइवेट क्लिनिक में किसी नर्सिंग होम पे, तो बाबू वहां पर एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी, वो आपके पास टैक्सेबल होगा। सर पहले एम्प्लॉय ने इलाज करवाया प्राइवेट हॉस्पिटल में और बाद में एम्प्लॉयर से रीइंबर्समेंट ले लिया, टैक्सेबल होगा। एग्जेम्पशन आपको केवल इन तीन हॉस्पिटल्स में मिलेगी, एम्प्लॉयर के हॉस्पिटल में, गवर्नमेंट के हॉस्पिटल में, अप्रूव्ड हॉस्पिटल में for the specified disease. Sir ये फैमिली मेंबर में कौन कौन आएगा? तो राजा बेटा फैमिली मेंबर में स्पाउस आ जाएगा, बच्चे आ जाएंगे। स्पाउस और बच्चे आप पे डिपेंड करें ना करें कोई फर्क नहीं पड़ता, ये हमेशा फैमिली मेंबर का पार्ट होंगे। इसके अलावा पेरेंट्स, ब्रदर और सिस्टर फैमिली मेंबर का पार्ट बनेंगे अगर ये आपके ऊपर डिपेंडेंट है तो। इसका मतलब ग्रैंड पेरेंट्स फैमिली का पार्ट नहीं है। ग्रैंड पेरेंट्स का अगर आपने मेडिकल ट्रीटमेंट करवाया तो वो टैक्सेबल हो जाएगा। Father in law, mother in law यहां पर कवर नहीं है, मतलब उनका अगर इलाज करवाया तो वो भी आपके पास यहां पर टैक्सेबल हो जाएगा। अगर इंडिया के बाहर आपको मेडिकल फैसिलिटी दी गई है, आपके एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय का या फिर एम्प्लॉय के फैमिली मेंबर का ट्रीटमेंट करवाया है आउटसाइड इंडिया, तो स्टे पे जो खर्चा आया होगा या फिर ट्रीटमेंट पे जो खर्चा आया होगा, जितना Reserve Bank of India permit कर देगी उतना आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा।
इंडिया के बाहर स्टे करने में और इंडिया के बाहर ट्रीटमेंट करवाने में जितना आरबीआई परमिट कर देगी उतना आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन आपने जो ट्रैवल किया है इंडिया के बाहर वो आपका टैक्सेबल होगा कि एग्जेम्प्ट होगा, वो इस बात पे डिपेंड करता है कि आपकी ग्रॉस टोटल इनकम कितनी है। अगर आपका ग्रॉस टोटल इनकम 2 लाख रुपए से ज्यादा है, पर मंथ नहीं पूरे साल का, अगर आपका ग्रॉस टोटल इनकम साल भर का 2 लाख से ज्यादा है तो इंडिया के बाहर ट्रैवल करने पर जो आपने खर्चा किया है वो फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, एम्प्लॉय का ट्रीटमेंट यूएसए में हुआ है तो ऑब्वियसली यूएसए तक जाने का टिकट का खर्चा आएगा ना, एयर टिकट का खर्चा। ये एयर टिकट का खर्चा टैक्सेबल हो जाएगा अगर एम्प्लॉय की ग्रॉस टोटल इनकम 2 लाख को एक्सीड करेगी। और अगर एम्प्लॉय की ग्रॉस टोटल इनकम 2 लाख को एक्सीड नहीं करेगी तो फॉरेन ट्रैवल का ये खर्चा जो होगा वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अब सर इंडिया के बाहर कौन जा सकता है इलाज करवाने के लिए? ऑब्वियस है, एम्प्लॉय अगर बीमार है तो एम्प्लॉय जा सकता है, एम्प्लॉय का कोई फैमिली मेंबर बीमार है तो एम्प्लॉय का फैमिली मेंबर जा सकता है, और उसके साथ एक अटेंडेंट जा सकता है। तो एम्प्लॉय बीमार है तो उसके साथ एक अटेंडेंट, फैमिली मेंबर बीमार है उसके साथ एक अटेंडेंट। अगर एक अटेंडेंट से ज्यादा अटेंडेंट गए हैं तो एग्जेम्पशन आपको जो मिलेगी वो एम्प्लॉय मतलब जो पेशेंट है उसकी मिलेगी और वन अटेंडेंट की मिलेगी। अगर मान लो पेशेंट के साथ साथ दो अटेंडेंट गए हैं, पेशेंट के साथ साथ दो अटेंडेंट गए हैं, तो आपको जो एग्जेम्पशन मिलेगी वो पेशेंट की मिलेगी और वन अटेंडेंट की मिलेगी। जो आपके पास सेकंड अटेंडेंट है उसके ऊपर जो भी खर्चा किया होगा वो खर्चा क्या होगा, टैक्सेबल होगा। मतलब सेकंड अटेंडेंट के स्टे का खर्चा टैक्सेबल हो गया, सेकंड अटेंडेंट के ट्रैवल का खर्चा टैक्सेबल हो गया। बात समझ में आया? केवल एक अटेंडेंट ही आपके पास क्या है, अलाउड है। इसके अलावा अगर कोविड 19 का ट्रीटमेंट है तो वहां पर भी आपके पास एग्जेम्पशन है, subject to the conditions notified by the CG. इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है leave travel concession. Leave travel concession क्या होता है? आपका एम्प्लॉयर विद इन इंडिया आपको ट्रैवल बेनिफिट एक्सटेंड करता है कि आप इंडिया में कहीं जाकर घूम के आ सकते हैं, इंडिया में कहीं जाकर घूम के आ सकते हैं, तो आपको ट्रैवल का ऑप्शन आपका एम्प्लॉयर प्रोवाइड करता है। और लीव ट्रैवल कंसेशन का हमको एग्जेम्पशन मिलता है सेक्शन 10(5 में, और ये एग्जेम्पशन हमको केवल ओल्ड रिजीम में मिलता है। लीव ट्रैवल कंसेशन का एग्जेम्पशन हमें केवल ओल्ड रिजीम में मिलता है।
आपका एम्प्लॉयर आपको हो सकता है हर साल ट्रैवल पे भेजे, कभी गोवा भेज रहा है, कभी केरला भेज रहा है, कभी जयपुर भेज रहा है, कभी आसाम भेज रहा है, कभी दार्जिलिंग, कभी डलहौजी। आपका एम्प्लॉयर हो सकता है आपको हर साल ट्रैवल पे भेजता हो, लेकिन आप लीव ट्रैवल कंसेशन का जो एग्जेम्पशन है वो चार साल के ब्लॉक में, फोर इयर्स के ब्लॉक में किसी भी दो जर्नीज का ले सकते हो। किसी भी दो जर्नी का आप एलटीसी एग्जेम्पशन ले सकते हो चार साल के ब्लॉक में। ये जो चार साल का ब्लॉक है ये फोर कैलेंडर ईयर्स है, तो फोर कैलेंडर ईयर्स के ब्लॉक में किसी भी दो जर्नी का आप एग्जेम्पशन ले सकते हो। अभी जो करंट ब्लॉक चल रहा है वो दो हज़ार बाईस से दो हज़ार पच्चीस का चल रहा है। The exemption shall be available to an individual two times in each block of four calendar years. Employee travel पे जा सकता है, एम्प्लॉय के साथ एम्प्लॉय का फैमिली मेंबर भी ट्रैवल पे जा सकता है। एम्प्लॉय ट्रैवल पे जा सकता है, एम्प्लॉय के साथ एम्प्लॉय का फैमिली मेंबर ट्रैवल पे जा सकता है। फैमिली मेंबर में कौन आएगा? स्पाउस आएगी। फैमिली मेंबर में चिल्ड्रन आएंगे, चाहे वो डिपेंडेंट हो चाहे इंडिपेंडेंट हो। चिल्ड्रन के ऊपर लिमिट लगाई गई है, मैक्सिमम दो चिल्ड्रन की ही आप एलटीसी एग्जेम्पशन ले सकते हो। मैक्सिमम दो बच्चों की ही आप एलटीसी एग्जेम्पशन ले सकते हो। लेकिन अगर आपके पास पहले एक चाइल्ड था, बाद में माता रानी की कृपा से आपके घर पे ट्विंस पैदा हुए, तो टोटल आपके तीन बच्चे हो गए, तो यहां पर तीनों बच्चों की एग्जेम्पशन मिल जाएगी। लेकिन अगर आपके पास पहले से ट्विंस थे और आपने एक और चाइल्ड को बर्थ दे दिया, तो तीसरे चाइल्ड की आपको एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। पहले एक था, दूसरा करने की कोशिश करी, भगवान ने ट्विंस दे दिए, तो ऐसे केस में तीनों बच्चों की मिल जाएगी। लेकिन अगर पहले से ट्विन था तो और बच्चा करने की क्या जरूरत थी, लेकिन फिर भी आप नहीं माने, आपने किया तो कर लो भाई, वो तीसरे बच्चे की आपको एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। अगर मल्टीपल बर्थ हुए हैं after the birth of one child, तो एग्जेम्पशन आपको सभी बच्चों की मिल जाएगी। इसके अलावा डिपेंडेंट पेरेंट्स भी फैमिली मेंबर का पार्ट है, डिपेंडेंट ब्रदर एंड सिस्टर भी फैमिली मेंबर का पार्ट है, ग्रैंड पेरेंट्स फैमिली मेंबर का पार्ट नहीं है, इन लॉज जो हैं वो भी आपके पास फैमिली मेंबर का पार्ट यहां पर नहीं है। बात समझ में आ रही है? अब समझो मेरी बात को, एलटीसी में आपको केवल जो ट्रैवल का खर्चा होता है, जो ट्रैवल का खर्चा होता है उसी का एग्जेम्पशन मिलता है।
उसी का एग्जेम्पशन मिलता है। अगर आपने होटल पे खर्चा किया है, आपने फूड एंड बेवरेज पे खर्चा किया है, इसकी आपको कोई भी एग्जेम्पशन अवेलेबल नहीं होगी। मतलब एम्प्लॉयर हो सकता है तुम्हारे होटल का भी खर्चा उठाए, तुम्हारे खाने पीने का भी खर्चा उठाए, तो तुम्हें उसकी एग्जेम्पशन एलटीसी में नहीं मिलेगी। एलटीसी में जो तुम्हें एग्जेम्पशन मिलेगी वो केवल ट्रैवल के खर्चे की मिलेगी। अब सर यहां पर ट्रैवल के खर्चे की भी लिमिट लगाई गई है, मैक्सिमम तुम कितना खर्चा क्लेम कर सकते हो। अगर तुमने जर्नी एयर से परफॉर्म करी है तो मैक्सिमम तुम्हें इकोनॉमी फेयर का खर्चा अलाउ होगा। मतलब हो सकता है तुमने, हो सकता है तुमने बिजनेस क्लास से ट्रैवल किया हो, तुम्हारे एम्प्लॉयर ने बिजनेस क्लास की टिकट करवा कर दी हो, तो एग्जेम्पशन तुम्हें बिजनेस क्लास की नहीं मिलेगी, इकोनॉमी फेयर की ही मिलेगी। अगर तुमने एयर से जर्नी परफॉर्म नहीं करी, other than air, other than air तुमने कैसे भी जर्नी परफॉर्म करी हो, तुम बस से गए हो, तुम ट्रेन से गए हो, तुम टैक्सी से गए हो, तुम बाइक से गए हो, तुम पैदल गए हो, बैलगाड़ी में गए हो, कैसे भी गए हो, अदर देन एयर तुम कैसे भी जर्नी परफॉर्म करो, लेकिन मैक्सिमम जो तुमको एग्जेम्पशन मिलेगी वो रेलवे के फर्स्ट क्लास एसी फेयर की मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल आपने जर्नी परफॉर्म करी है टैक्सी से, तो टैक्सी का भाड़ा आपने खर्च कर दिया मान लो पंद्रह हजार रुपए, लेकिन अगर आप फर्स्ट क्लास एसी फेयर लेते, फर्स्ट क्लास एसी का रेल फेयर लेते, तो वो खर्चा आता मान लो चौदह हजार रुपए। मतलब अगर आप ट्रेन से फर्स्ट एसी में जाते तो खर्चा चौदह हजार आता, लेकिन आप टैक्सी से गए आपका खर्चा पंद्रह हजार आया, तो आपको यहां पर पंद्रह हजार की डिडक्शन नहीं मिलेगी, एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी पंद्रह हजार की, आपको एग्जेम्पशन चौदह हजार की मिलेगी। लेकिन मान लो आप टैक्सी से गए और आपका खर्चा बारह हजार आया, फर्स्ट क्लास का भाड़ा चौदह हजार का है, तो ऐसे केस में आपको बारह हजार रुपए की एग्जेम्पशन मिल जाएगी। तो जितना पैसा आपने खर्च किया है subject to maximum limit. Sir आप ऐसी जगह पर गए हो जहां पर ट्रेन नहीं जाती, लेकिन वहां पे रिकॉग्नाइज्ड ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम एग्जिस्ट करती है, ट्रेन नहीं जाती लेकिन बस जाती है, तो बाबू बस का जो फर्स्ट क्लास का डीलक्स का जो फेयर होता है मैक्सिमम उतना खर्चा आपको अलाउ होगा। अगर ट्रेन नहीं जाती, लेट से बस जाती है, तो डिलक्स बस का जो भाड़ा है वो मैक्सिमम आपको अलाउ होगा। और अगर वहां पे रिकॉग्नाइज्ड ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम भी नहीं है, वहां पे बसेस भी नहीं चलती, ऐसी जगह पर आप गए हो, तो जितने किलोमीटर आपने ट्रेवल किया है, जितने किलोमीटर आपने ट्रेवल किया है, उतने किलोमीटर का जो रेलवे का फर्स्ट क्लास का भाड़ा है, that will be your maximum limit. ये मैक्सिमम लिमिट है। अगर एक्चुअल खर्चा मैक्सिमम से कम है तो एक्चुअल वाला खर्चा मिलेगा, और एक्चुअल खर्चा अगर मैक्सिमम से ज्यादा है तो वहां पर आपके पास मैक्सिमम वाला खर्चा अलाउ किया जाएगा।
इसके बाद आपके पास अगला पॉइंट आता है ऐसे परक्यूजिट्स जो केवल स्पेसिफाइड एम्प्लॉइज के हाथ में टैक्सेबल हैं। तो अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपके घर पे कोई गार्डनर, वॉचमैन, स्वीपर प्रोवाइड किया है, एम्प्लॉयर ने इन्हें खुद हायर किया है, एम्प्लॉयर ने गार्डनर को हायर किया है, वॉचमैन को हायर किया है, स्वीपर को हायर किया है, तो परक्यूजिट वैल्यू होगी जितना पैसा एम्प्लॉयर ने खर्च किया less amount recovered from the employee. I hope आपको स्पेसिफाइड एम्प्लॉइज के बारे में पता है। नहीं सर आप बता दो, हम तो सब भूले बैठे, आप बता दो बेटा। स्पेसिफाइड एम्प्लॉइज में हमारे पास तीन तरीके के एम्प्लॉइज आते हैं। एक वो जो कंपनी में डायरेक्टर है, एक ऐसा एम्प्लॉय जिसके पास कंपनी में 20% या उससे ज्यादा की इक्विटी है, ऐसा एम्प्लॉय जिसकी monetary salary during the previous year, जिसकी monetary salary during the previous year exceed करती है 50,000 को, ड्यूरिंग द ईयर अगर एक्सीड करती है 50,000 को। साल भर में अगर आपको पचास हजार रुपए से ज्यादा की मॉनेटरी सैलरी मिलती है तो आप एक स्पेसिफाइड एम्प्लॉय हो। तो टेक्निकली स्पीकिंग आज की डेट में हर एक एम्प्लॉय आपके पास स्पेसिफाइड एम्प्लॉय की डेफिनेशन में आ जाता है। अगर मान लो गार्डनर को, वॉचमैन को, स्वीपर को या फिर किसी भी सर्वेंट को एम्प्लॉय ने हायर किया था, एम्प्लॉय ने उसको सैलरी दी और बाद में एम्प्लॉय ने रीइंबर्समेंट लिया, तो वो रीइंबर्समेंट सब एम्प्लॉइज के हाथ में टैक्सेबल होता है। ठीक है। इसके बाद अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी दी है, आपके एम्प्लॉयर ने आपको ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी दी है, आपका एम्प्लॉयर पैसेंजर के या फिर गुड्स के ट्रांसपोर्टेशन में इन्वॉल्व है, आपका एम्प्लॉयर पैसेंजर के या फिर गुड्स के ट्रांसपोर्टेशन में इन्वॉल्व है और आपके एम्प्लॉयर ने आपको ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी दी है, तो बाबू जो भी टिकट का कॉस्ट होगा, जो भी टिकट का प्राइस होगा, वो आपके हाथ में पर्क बनेगा as reduced by the amount recovered from the employee. For example मान लो आप एक ऐसे एम्प्लॉयर के पास काम करते हो जिसकी बसेस चलती हैं, जिसकी बसेस चलती हैं, वो बसेस के थ्रू पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन सर्विस देता है, वो बसेस के थ्रू पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन सर्विस देता है, और आप कानपुर से दिल्ली, दिल्ली से कानपुर किए हो, ऐसा टोटल आपने कितनी जर्नीज करी है? लेट से आपने टोटल 50 जर्नी करी है, आप 50 बार दिल्ली गए हो, 50 बार दिल्ली से वापस आए हो। अब सर आपका एम्प्लॉयर जो चार्ज करता है।
अपने कस्टमर से, अपने कस्टमर से चार्ज करता है आठ सौ रुपए पर टिकट, आठ सौ रुपए पर टिकट, लेकिन उसने एम्प्लॉय से रिकवर करे हैं केवल तीन सौ रुपए। यानी कि नॉर्मली वो अपने कस्टमर से आठ सौ रुपए लेता है और उसने आपसे तीन सौ रुपए लिए, यानी कि आपके एम्प्लॉयर ने आपको पांच सौ रुपए का बेनिफिट दिया और आपने पचास जर्नी करी है, मतलब पचास बार आप दिल्ली गए हो और पचास बार आप दिल्ली से वापस आए हो, मतलब टोटल आपकी सौ जर्नीज हैं, सौ जर्नीज हैं और हर जर्नी पे आपने पांच सौ रुपए बचाए हैं, यानी कि आपके पास hundred into five hundred, fifty thousand perk value आ जाएगी। लेकिन अगर आप, अगर आप किसी एयरलाइन कंपनी में काम करते हैं, अगर आप रेलवेज में काम करते हैं, अगर आप किसी एयरलाइन कंपनी में काम करते हैं, अगर आप किसी रेलवेज कंपनी में रेलवेज में काम करते हैं, एयरलाइन कंपनी में काम करते हैं या फिर रेलवेज में काम करते हैं, तो वहां पर यह परक्यूजिट क्या रहता है, टैक्स फ्री रहता है। वहां पर यह परक्यूजिट टैक्स फ्री रहता है, वहां पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। मतलब अगर रेलवे का एम्प्लॉय ट्रेन से जा रहा है और उसे कंसेशन मिल रहा है, बेनिफिट मिल रहा है, तो वो बेनिफिट टैक्सेबल नहीं होगा। सिमिलरली कोई एयरलाइन कंपनी में काम करने वाला एम्प्लॉय अगर अपने एम्प्लॉयर के एयरक्राफ्ट में जा रहा है और उसको सस्ते रेट पे टिकट मिल रही है, तो वहां पर भी आपके पास कुछ भी टैक्सेबल नहीं होने वाला है, राइट। चलिए भाई अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एजुकेशन फैसिलिटी की। एक होता है आपके पास चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस। तो चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस के लिए आपने क्या पढ़ रखा है सर? चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस के लिए हमने पढ़ रखा है कि up to rupees hundred per month, up to rupees hundred per month per child, up to two child. ये आपको एग्जेम्पशन मिलती है कहां पर सर? ये एग्जेम्पशन आपको मिलती है ओल्ड रिजीम में। रिमेनिंग आपका क्या होता है, टैक्सेबल होता है। लेकिन एजुकेशन फैसिलिटी क्या होती है सर? यहां पर आपका एम्प्लॉयर आपको कोई पैसा नहीं दे रहा है एजुकेशन के लिए, वो आपके बच्चों की फीस पे कर रहा है, आपके फैमिली मेंबर की फीस पे कर रहा है, या फिर ऐसा हो सकता है कि आप या आपके फैमिली मेंबर या आपके बच्चे एम्प्लॉयर के ही इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं, कॉलेज में पढ़ रहे हैं, स्कूल में पढ़ रहे हैं। तो उस केस में क्या होगा? उस केस में लॉ मेकर बोलता है कि अगर एम्प्लॉइज को ट्रेन करा जा रहा है, एम्प्लॉइज की ट्रेनिंग पे खर्चा हो रहा है, कोई भी लेट से अपडेशन आया, चाहे वो टेक्निकल हो चाहे वो किसी भी तरीके का हो, और एम्प्लॉय को वो अपडेशन देने के लिए एम्प्लॉयर अपने पास से खर्चा कर रहा है, ट्रेनिंग दे रहा है। जैसे मान लो एम्प्लॉय जो है वो टैक्सेशन डिपार्टमेंट के हैं और tax में काफी सारी अमेंडमेंट्स आती हैं, तो उन अमेंडमेंट्स की नॉलेज देने के लिए एम्प्लॉय को कोई सेमिनार कंडक्ट करवा दिया गया, कोई बढ़िया से tax प्रोफेशनल को बुला लिया गया कि भाई साहब अमेंडमेंट्स एक्सप्लेन कर दो हमारे स्टाफ को, राइट, कि क्या क्या चेंजेस आए हैं, सो that कि वो कंपनी में कंप्लायंसेस प्रॉपर तरीके से कर पाए। तो अगर एम्प्लॉय की ट्रेनिंग पे पैसा खर्च हो रहा है तो ये कभी भी आपका टैक्सेबल नहीं होगा। अगर एजुकेशन फैसिलिटी एम्प्लॉय के किसी फैमिली मेंबर को दी जा रही है, ब्रदर को, सिस्टर को, स्पाउस को, तो फैमिली मेंबर को अगर एजुकेशन फैसिलिटी दी जाएगी ये फुल्ली टैक्सेबल होगी। फैमिली मेंबर एम्प्लॉयर के स्कूल कॉलेज में पढ़ सकता है या फिर किसी भी स्कूल कॉलेज में पढ़ सकता है जहां पर एम्प्लॉय पहले फीस देता है और बाद में एम्प्लॉयर से रीइंबर्समेंट ले लेता है। दोनों ही सिनेरियो में आपके पास ये क्या रहेगी बेटा, फुल्ली टैक्सेबल रहेगी। अब बात करते हैं सर एजुकेशन फैसिलिटी अगर एम्प्लॉइज के बच्चों को मिलती है तो याद रखना यहां पे नंबर ऑफ चाइल्ड पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। दो बच्चों की भी मिल सकती है, तीन बच्चों की भी मिल सकती है, चार की भी मिल सकती है। No restriction on the number of childs. अब ऐसा हो सकता है कि सर एम्प्लॉय के जो बच्चे हैं वो कहां पढ़ रहे हैं सर, उस स्कूल में पढ़ रहे हैं जिसे एम्प्लॉयर मेंटेन करता है, मतलब कि एम्प्लॉयर का स्कूल है, एम्प्लॉयर का कॉलेज है, वहां पढ़ रहे हैं, या फिर ऐसे स्कूल में पढ़ रहे हैं जहां पे एम्प्लॉयर का लिंक है, एम्प्लॉयर की चलती है, इस वजह से वहां पर बच्चों का एडमिशन हो गया, मतलब उस स्कूल को, उस कॉलेज को एम्प्लॉयर स्पॉन्सर कर रहा है, या फिर कोई भी ऐसा स्कूल कॉलेज जिसको आपका एम्प्लॉयर स्पॉन्सर कर रहा है, जिसका आपके एम्प्लॉयर के साथ टाई अप है, या तो स्कूल कॉलेज एम्प्लॉयर का है या ऐसे स्कूल में पढ़ाया जा रहा है जहां पर आपके पास टाई अप है एम्प्लॉयर का उस स्कूल के साथ। तो यहां पर लॉ मेकर क्या कहता है, ये थोड़ा सा मेरे से उल्टा हो गया है, मैं आपको जब Notes दूंगा ना तो वहां पे करेक्ट करके दूंगा। ये वाले पॉइंट का यहां पर एप्लीकेबल है, cost of education in similar locality और द इंस्टीट्यूशन. अगर एम्प्लॉय के बच्चे एम्प्लॉयर के स्कूल में पढ़ रहे हैं या फिर ऐसे स्कूल में पढ़ रहे हैं जिसका टाई अप है एम्प्लॉयर के साथ, तो हम cost of education in similar locality और इन द सिमिलर इंस्टीट्यूट पकड़ लेते हैं। मतलब जैसा इंस्टीट्यूट एम्प्लॉयर का है ऐसे ही और किसी इंस्टीट्यूट पे इसी एजुकेशन की फीस क्या है। फॉर एग्जाम्पल आपका एम्प्लॉयर डीपीएस है, राइट, आप डीपीएस में जॉब करते हो और आपके बच्चे जो हैं वो डीपीएस स्कूल में ही पढ़ रहे हैं, तो डीपीएस जैसा ही और कोई स्कूल वहां पर जो फीस है वो फीस को पकड़ लिया जाएगा और जितना अमाउंट आपसे रिकवर करा गया है उस अमाउंट को रिड्यूस कर दिया जाएगा। और अगर ये पर्क की value up to rupees one thousand है तो ये एग्जेम्प्ट हो जाएगी, और अगर हजार रुपए से ज्यादा है तो आपका एक्सेस जो होगा वो नहीं, पूरा का पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। If the cost of education per child does not exceed one thousand then such benefit is not taxable, otherwise it is fully taxable. तो मान लो यहां पर आपके पास कॉस्ट ऑफ एजुकेशन निकल कर आ रही है, कॉस्ट ऑफ एजुकेशन निकल कर आ रही है, सपोज कर लेते हैं सिमिलर इंस्टीट्यूट में निकल कर आ रही है पांच हजार रुपए और एम्प्लॉय से रिकवर करे जा रहे हैं सपोज कर लो तीन हजार रुपए, तो यहां पर दो हजार रुपए का बेनिफिट है, ये दो हजार रुपए का बेनिफिट फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। लेकिन मान लो आपसे रिकवर करे जा रहे होते चार हजार, यानी कि आपको एक हजार रुपए का बेनिफिट दिया जाता, तो ये एक हजार का बेनिफिट आपका क्या हो जाता, फुल्ली एग्जेम्प्ट। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर बच्चे उस स्कूल में पढ़ रहे हैं जो स्कूल एम्प्लॉयर का है, या फिर बच्चे उस स्कूल में पढ़ रहे हैं जो स्कूल का टाई अप है एम्प्लॉयर के साथ, तो हम क्या करेंगे, सिमिलर इंस्टीट्यूट में, सिमिलर कॉलेज के अंदर, सिमिलर स्कूल के अंदर जो भी एजुकेशन की फीस है हम उसको पकड़ लेंगे और जितना अमाउंट हमने एम्प्लॉय से रिकवर किया है वो माइनस कर देंगे। तो मान लो सिमिलर इंस्टीट्यूट में जो फीस है वो पांच हजार रुपए की है और हम एम्प्लॉय से चार हजार रुपए रिकवर कर रहे हैं, यानी कि हम एम्प्लॉय को एक हजार रुपए का बेनिफिट दे रहे हैं। तो अगर आपका benefit up to rupees one thousand है तो ये फुल्ली एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन अगर पांच हजार रुपए की फीस है सिमिलर इंस्टीट्यूट में और हम एम्प्लॉय से तीन हजार रुपए रिकवर कर रहे हैं, यानी कि हम एम्प्लॉय को दो हजार का बेनिफिट दे रहे हैं, ये बेनिफिट आपका एक हजार रुपए से ज्यादा का है, ये आपके पास क्या हो जाएगा, फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा। अगर कोई दूसरे स्कूल में पढ़ रहे हैं, मतलब जो एम्प्लॉयर का नहीं है या फिर जिसके साथ एम्प्लॉयर का टाई अप नहीं है, तो जितना खर्चा एम्प्लॉयर करेगा उसमें से रिड्यूस कर देंगे जो भी अमाउंट हम एम्प्लॉय से रिकवर करेंगे। अगर ऐसे स्कूल में पढ़ रहे हैं जिसका एम्प्लॉयर के साथ कोई भी लिंक नहीं है, तो जितना खर्चा एम्प्लॉयर ने करा है हम उसको पकड़ लेंगे और जितनी अमाउंट रिकवर हुई है उसे यहां पर माइनस कर देंगे, ठीक है। ये वाला पॉइंट वापस से रिपीट हो गया है तो इसको अपन इग्नोर कर देते हैं। अगला पॉइंट निकल कर आता है गैस, इलेक्ट्रिसिटी और वाटर फैसिलिटी। अगर gas, electricity, water facility employer अपने बिजनेस में से दे रहा है, आपके एम्प्लॉयर का काम है वो बिजली का काम करता है, राइट, वो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करता है, आपके एम्प्लॉयर का काम है वो वाटर सप्लाई करता है, आपके एम्प्लॉयर का काम है वो गैस सप्लाई करता है, तो इस केस में आपके लिए पर्क वैल्यू बनेगी जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है आपके एम्प्लॉयर को माइनस जो भी अमाउंट आपसे रिकवर करी गई है।
और अगर आपका एम्प्लॉयर गैस का काम नहीं करता, इलेक्ट्रिसिटी का काम नहीं करता, वाटर फैसिलिटी का काम नहीं करता, उसने थर्ड पार्टी से गैस, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर फैसिलिटी लेकर आपको दी है, थर्ड पार्टी से लेकर आपको दी है, तो जितना पैसा उसने थर्ड पार्टी को पे करा है वो आपके लिए पर्क बन जाएगा, माइनस कर देंगे जितना अमाउंट रिकवर किया है उसने आपसे। लेकिन मान लो आपके नाम पे गैस कनेक्शन है, आपके नाम पे इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन है, आपके नाम पे वाटर का कनेक्शन है, पहले आप गैस का बिल पे करते हो, इलेक्ट्रिसिटी का बिल पे करते हो, वाटर का बिल पे करते हो और बाद में रीइंबर्समेंट लेते हो एम्प्लॉयर से, तो फिर वो सब एम्प्लॉइज के हाथ में टैक्सेबल हो जाता है। अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको स्वेट इक्विटी शेयर्स या फिर ईसॉप प्रोवाइड करे हैं, आपके एम्प्लॉयर ने आपको स्वेट इक्विटी शेयर्स या फिर ईसॉप प्रोवाइड करे हैं, तो पर्क वैल्यू बनती है, पर्क वैल्यू बनती है जिस दिन आपने ईसॉप एक्सरसाइज किया है उस दिन की एफएमवी माइनस जितना अमाउंट आपने पे करा है, एक्सरसाइज डेट की एफएमवी माइनस जितना अमाउंट एम्प्लॉय ने पे करा है, राइट। हमेशा याद रखना कि एफएमवी कौन से दिन की लेनी है, जिस दिन हमने ऑप्शन एक्सरसाइज किया है, ठीक है। अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपका लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पे करा है तो यह टैक्सेबल होगा। अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपका लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पे करा है तो यह टैक्सेबल होगा। लेकिन अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपका पर्सनल एक्सीडेंट पॉलिसी का प्रीमियम भरा है या फिर स्टाफ ग्रुप इंश्योरेंस का प्रीमियम भरा है तो वहां पर यह आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा। आपका एम्प्लॉयर जनरली आपका जो प्रीमियम देता है वो कौन सा होता है सर? वो हेल्थ इंश्योरेंस का होता है, आपकी एक्सीडेंट पॉलिसी का हो सकता है, आपके पास वो स्टाफ ग्रुप इंश्योरेंस का हो सकता है, वो लाइफ इंश्योरेंस का हो सकता है। तो लाइफ इंश्योरेंस वाला आपका टैक्सेबल है, बाकी तीनों आपके पास क्या रहेंगे, एग्जेम्प्ट रहेंगे। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में फंस जाता है ये वाला पॉइंट। इसके बाद अगला पॉइंट आता है मोटर कार फैसिलिटी। अगला पॉइंट आता है मोटर कार फैसिलिटी। आपके एम्प्लॉयर ने अगर आपको मोटर कार फैसिलिटी दी है तो क्या होगा? अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको मोटर कार फैसिलिटी दी है तो क्या होगा? सर यहां पे दो सिनेरियो आते हैं। एक सिनेरियो आता है कि कार एम्प्लॉयर की है और उसे एम्प्लॉय चला रहा है, या फिर कार एम्प्लॉय की है और उसे एम्प्लॉय चला रहा है लेकिन उसके खर्चे एम्प्लॉयर कर रहा है। तो हम पहली बात करते हैं कि कार एम्प्लॉयर की है, इसे एम्प्लॉय यूज करता है और इसके एक्सपेंसेस एम्प्लॉयर देता है। कार एम्प्लॉयर की है, इसे यूज एम्प्लॉय करता है और कार के खर्चे एम्प्लॉयर देता है, और कार आपके पास चल रही है ऑफिशियल और पर्सनल दोनों पर्पस के लिए।
एम्प्लॉय गाड़ी को ऑफिशियल पर्पस के लिए भी यूज कर रहा है, पर्सनल पर्पस के लिए भी यूज कर रहा है, तो लॉ मेकर कहता है कि अगर आपकी छोटी गाड़ी है, छोटी गाड़ी का मतलब क्या है सर? छोटी गाड़ी का मतलब है जिसकी सीसी अप टू 1600 है, अप टू 1600 सीसी या फिर 1.6 लीटर बोलते हैं इसको। और अगर बड़ी गाड़ी है तो बड़ी गाड़ी का एक्सीड करता है 1600 सीसी और एक्सीड करता है 1.6 लीटर को। तो छोटी गाड़ी के फिक्स्ड 1800 रुपए टैक्सेबल होंगे, बड़ी गाड़ी के फिक्स्ड 2400 रुपए टैक्सेबल होंगे। और गाड़ी के साथ अगर ड्राइवर भी दिया गया है तो ड्राइवर के 900 रुपए अलग से टैक्सेबल होंगे। अगर गाड़ी एम्प्लॉयर की है, एम्प्लॉय चलाता है और जो पर्सनल रनिंग एक्सपेंसेस हैं वो एम्प्लॉय बियर करता है, जो पर्सनल रनिंग एक्सपेंसेस हैं वो एम्प्लॉय बियर करता है। गाड़ी ऑफिशियल और पर्सनल दोनों कामों के लिए चलती है तो छोटी गाड़ी का 600, बड़ी गाड़ी का 900 टैक्सेबल होगा। और सर ड्राइवर भी दिया गया है तो ड्राइवर के भी 900 टैक्सेबल होंगे। याद रखना, जब गाड़ी ऑफिशियल और पर्सनल पर्पस के लिए चलती है तो जो आपसे अमाउंट रिकवर करी गई है उसे इग्नोर किया जाता है। आपके जो एक्चुअल एक्सपेंसेस इनकर्ड हैं बाय एम्प्लॉयर, इसे भी आप फुल टू क्या करके चलते हो, इग्नोर करके चलते हो। तो जब गाड़ी ऑफिशियल और पर्सनल दोनों पर्पस के लिए चलेगी तो वहां पर आपको actual expenses incurred by employer से मतलब नहीं है, जो अमाउंट एम्प्लॉय से रिकवर करी है उससे आपको मतलब नहीं है। फ्लैट टैक्सेबिलिटी आएगी। ओ प्लस पी है, एम्प्लॉयर खर्चा कर रहा है तो छोटी गाड़ी का 1800, बड़ी गाड़ी का 2400। और अगर ओ प्लस पी है और एम्प्लॉय खर्चा कर रहा है तो छोटी गाड़ी का 600, बड़ी गाड़ी का 900। और अगर ड्राइवर दिया गया है तो ड्राइवर के 900 रुपए अलग से टैक्सेबल कर दिए जाएंगे। अब गाड़ी अगर एम्प्लॉयर की है, गाड़ी एम्प्लॉय इस्तेमाल कर रहा है और किस पर्पस के लिए इस्तेमाल कर रहा है सर जी? पर्सनल पर्पस के लिए इस्तेमाल कर रहा है। खर्चे कौन कर रहा है? एम्प्लॉयर कर रहा है। तो इस केस में क्या होगा, जितने भी खर्चे आपका एम्प्लॉयर कर रहा है, पेट्रोल का, रनिंग मेंटेनेंस का, हम वो पकड़ लेंगे। जो ड्राइवर की सैलरी है वो इसमें ऐड कर देंगे। आपकी कार की कॉस्ट का 10% पर एनम इसमें ऐड कर देंगे। कार अगर किराए पर लेकर आपको दी है तो उसके हायर चार्जेस को ऐड कर देंगे। और अगर कोई अमाउंट एम्प्लॉय से रिकवर करी है तो उसे माइनस कर देंगे। रिमेनिंग वैल्यू आपके पास पर्क वैल्यू आ जाएगी। रिमेनिंग वैल्यू आपके पास पर्क वैल्यू आ जाएगी। अब अगर कार आपके पास एम्प्लॉय की है यूज भी एम्प्लॉय करता है लेकिन खर्चे एम्प्लॉयर दे रहा है, और गाड़ी ऑफिशियल और पर्सनल दोनों कामों के लिए चल रही है, तो जितने एक्सपेंसेस एम्प्लॉयर ने करे पेट्रोल पे, रनिंग मेंटेनेंस पे, वो पकड़ लेंगे। जो ड्राइवर की सैलरी है वो पकड़ लेंगे। इसमें से ऑफिशियल खर्चा माइनस किया जाएगा, इसमें से ऑफिशियल खर्चा माइनस किया जाएगा। ऑफिशियल खर्चे की फिक्स्ड लिमिट है, छोटी गाड़ी का अठारह सौ रुपए महीना, बड़ी गाड़ी का चौबीस सौ रुपए महीना और ड्राइवर के नौ सौ रुपए महीने माइनस कर दिए जाएंगे। जो यहां पर टैक्सेबल करे जा रहे थे वही फिगर यहां पर माइनस करी जाती है। जब गाड़ी एम्प्लॉय की होती है और इसे एम्प्लॉय चलाता है लेकिन खर्चे एम्प्लॉयर कर रहा है, गाड़ी ऑफिशियल और पर्सनल दोनों कामों में चल रही है, तो जितने भी एक्सपेंसेस एम्प्लॉयर ने इनकर करे उसमें ड्राइवर की सैलरी ऐड कर देते हैं। छोटी गाड़ी का अठारह सौ माइनस करते हैं, बड़ी गाड़ी का चौबीस सौ माइनस करते हैं, ड्राइवर के नौ सौ माइनस करते हैं, और इवन कोई अमाउंट रिकवर करी गई है तो वो भी माइनस करेंगे। ठीक है, अगर गाड़ी एम्प्लॉय की है, एम्प्लॉय चलाता है, एम्प्लॉयर खर्चा करता है और गाड़ी पर्सनल पर्पस के लिए चलती है, तो जितना भी खर्चा एम्प्लॉयर ने किया प्लस कर देंगे उसमें ड्राइवर की सैलरी, माइनस कर देंगे अमाउंट रिकवर्ड फ्रॉम एम्प्लॉय, जो निकल कर आएगा that will be considered as perk value. इसके अलावा और कोई व्हीकल है तो वहां पर क्या रहेगा, नौ सौ रुपए पर मंथ आपका क्या होगा, टैक्सेबल होगा। अदर व्हीकल में क्या आएगा, ऑब्वियसली टू व्हीलर आएगा, टू व्हीलर आएगा, तो यहां पे नौ सौ रुपए पर मंथ टैक्सेबल होगा। जनरली ये वाला पॉइंट एग्जाम में नहीं आता, जनरली ये वाला पॉइंट एग्जाम में नहीं आता। सबसे ज्यादा पॉइंट जो एग्जाम में आता है वो ये वाला है, सबसे ज्यादा जो एग्जाम में पॉइंट आता है वो ये वाला आता है। इसके बाद अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको more than one motor car दी है तो आप किसी भी, किसी भी एक कार को ट्रीट कर सकते हो कि ये पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल है, और बाकी जो गाड़ियां हैं उस गाड़ी को ट्रीट किया जाएगा पर्सनल यूज के तरीके। तो जैसे आप एचपी में self occupied, deem to be let out की कॉम्बिनेशंस बनाते हो, वैसे ही आपको यहां पर करना पड़ेगा। मान लो आपके पास तीन कार दी गई हैं, आपके पास कार वन, कार टू, कार थ्री दी गई है, तो आपको क्या करना है सर, सबसे पहले तीनों कारों का ऑफिशियल और पर्सनल वाला पर्क निकालना है। फिर स्टेप टू, आपको तीनों कारों का पर्सनल वाला परक्यूजिट निकालना है। फिर स्टेप थ्री, आपको कॉम्बिनेशंस बनाने हैं। कॉम्बिनेशन नंबर वन क्या होगा कि आप कार वन को ऑफिशियल और पर्सनल मान लो, तो आपकी कार टू और कार थ्री पर्सनल मान ली जाएगी।
दूसरा कॉम्बिनेशन आपके पास क्या आएगा कि आप कार टू को ऑफिशियल और पर्सनल मान लो तो आपकी कार वन और कार थ्री पर्सनल मान ली जाएगी। तीसरा कॉम्बिनेशन आप बनाओगे कि आप कार थ्री को ऑफिशियल और पर्सनल बना दो, तो ऐसे में आपका कार वन और कार टू पर्सनल मान लिया जाएगा। इन तीनों में जहां पर भी लोअर पर्क वैल्यू निकलकर आ रही होगी हम उसे क्या कर लेंगे बेटा जी, एक्सेप्ट कर लेंगे। जहां कहीं पर भी लोअर पर्क वैल्यू निकलकर आ रही होगी हम उसे क्या कर लेंगे बेटा जी, एक्सेप्ट कर लेंगे। अगर गाड़ी आपकी 100% ऑफिशियल यूज के लिए चलती है तो कभी भी पर्क नहीं निकलता। अगर आप गाड़ी को केवल ऑफिशियल पर्पस के लिए यूज करते हो तो वहां पर आपके पास कभी भी पर्क कैलकुलेट नहीं किया जाता। आइए अब हम बात करते हैं, हमारे पास दो परक्यूजिट्स हमारे हैं जो छूट गए हैं, उनके बारे में बात कर लेते हैं जल्दी से। देखिए आपको पता है एम्प्लॉयर जो है, एम्प्लॉयर जो है, एम्प्लॉयर जो है, एम्प्लॉयर जो है वो एम्प्लॉय के आरपीएफ में कंट्रीब्यूट करता है। एम्प्लॉयर जो है वो एम्प्लॉय के सुपर एनुएशन फंड में कंट्रीब्यूट करता है। एम्प्लॉयर जो है वो एम्प्लॉय के नोटिफाइड पेंशन स्कीम में कंट्रीब्यूट करता है। अगर इन तीनों का एग्रीगेट कंट्रीब्यूशन, एग्रीगेट कंट्रीब्यूशन अगर अप टू 7.5 लाख है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, ये टैक्सेबल नहीं होगा, इसे हम पर्क नहीं मानेंगे, इसे हम पर्क नहीं मानेंगे। लेकिन अगर आपका एग्रीगेट कंट्रीब्यूशन एक्सीड कर जाता है 7.5 लाख को, लेट्स से आपका एग्रीगेट कंट्रीब्यूशन 8 लाख का हो गया, तो इस 8 लाख में से आपका 7.5 लाख तो टैक्सेबल नहीं होगा, लेकिन जो 7.5 लाख के ऊपर का कंट्रीब्यूशन है 50,000 वो टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आपका एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर यहां पे हम किसके कंट्रीब्यूशन की बात कर रहे हैं, एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन की बात कर रहे हैं। अगर आपके एम्प्लॉयर ने जो कंट्रीब्यूशन करा है, एम्प्लॉयर ने जो कंट्रीब्यूशन करा है एम्प्लॉय के आरपीएफ में, एम्प्लॉय के एनपीएस में, एम्प्लॉय के सुपर एनुएशन फंड में, एम्प्लॉयर ने जो कंट्रीब्यूशन किया है by the employer to the account of assessee, जितना वो एक्सीड करेगा 7,50,000 को, अप टू 7.5 लाख कोई टेंशन नहीं है, अप टू 7.5 लाख है कोई टेंशन नहीं है, 7.5 लाख से ज्यादा है तो 7,50,000 तक तो वो टैक्सेबल नहीं होगा, वो पर्क नहीं माना जाएगा, लेकिन जो 7,50,000 को एक्सीड करेगा वो आपके लिए पर्क मान लिया जाएगा। सिमिलरली इस एक्सेस कंट्रीब्यूशन पे जो इंटरेस्ट आएगा, इस एक्सेस कंट्रीब्यूशन पे जो इंटरेस्ट आएगा वो इंटरेस्ट भी पर्क मान लिया जाएगा। इस एक्सेस कंट्रीब्यूशन पे जो इंटरेस्ट आएगा उस इंटरेस्ट को भी पर्क मान लिया जाएगा। और ये पर्क कैलकुलेट करने के लिए हमको फॉर्मूला दिया गया है। टीपी क्या है? टीपी आपका करंट ईयर का इंटरेस्ट है on excess contribution over and above seven lakh fifty thousand. तो करंट ईयर में, करंट ईयर में आपका जो कंट्रीब्यूशन है, करंट ईयर में जो आपका कंट्रीब्यूशन है उसके बारे में बातें करने वाला है। तो टीपी आपके पास क्या आने वाला है? टैक्सेबल पर्क आने वाला है। टीपी आपके पास क्या है? टैक्सेबल पर्क। कैसे निकलेगा? PC divided by two into R, PC divided by two into R. PC क्या है? पीसी आपके पास अमाउंट और aggregate of amount of employer contribution in excess of 7.5 lakh. Current year में आपने जो साढ़े सात लाख के ऊपर का कंट्रीब्यूशन करा है उसको पीसी बोल रहे हैं। करंट ईयर में आपने जो साढ़े सात लाख के ऊपर कंट्रीब्यूशन करा है उसे पीसी बोल रहे हैं। इस पीसी का एवरेज कर लेंगे, मतलब करंट ईयर में आपने पचास हजार रुपए एक्स्ट्रा जमा करे हैं, उस पचास हजार का एवरेज कर लेंगे, पचास हजार divide by two into R. R आपके पास क्या है? आर आपके पास है interest divided by F average, interest divided by F average. Sir ये क्या बला है बेटा? जितना भी इंटरेस्ट आपका क्रेडिट हुआ है या फिर जितना भी इंटरेस्ट आपका एक्रू हुआ है उसको फंड के एवरेज से डिवाइड कर देंगे। सर फंड का एवरेज कैसे निकलेगा? सिंपल है, फंड का एवरेज निकलता है जो भी आपका ओपनिंग बैलेंस है, जो भी आपका क्लोजिंग बैलेंस है डिवाइड बाय टू। जो भी आपका ओपनिंग बैलेंस है, जो भी आपका क्लोजिंग बैलेंस है डिवाइड बाय टू। सर ये इंटरेस्ट कैसे निकलेगा? सिंपल है, आपके पास जो क्लोजिंग बैलेंस है आप उसको पकड़ोगे, इसमें से आप माइनस कर दोगे, सॉरी जो भी आपके पास क्लोजिंग बैलेंस है वो आप पकड़ोगे, इस क्लोजिंग बैलेंस में से आप माइनस करोगे एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का करंट ईयर का कंट्रीब्यूशन। इस क्लोजिंग बैलेंस में से आप माइनस कर दोगे एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का करंट ईयर का कंट्रीब्यूशन, इसमें से माइनस कर दोगे आप ओपनिंग बैलेंस, आपके पास इंटरेस्ट आ जाएगा। इस इंटरेस्ट को फंड के एवरेज बैलेंस से जब डिवाइड कर दोगे तो आपके पास आ जाएगा कि एक रुपए पे कितना इंटरेस्ट आया है, उसको आर बोलते हैं। एक रुपए पे कितना इंटरेस्ट आया है उसको आर बोलते हैं। कैसे निकलेगा? जितना भी इंटरेस्ट आया है उसको फंड के एवरेज बैलेंस से डिवाइड कर देंगे। जितना भी इंटरेस्ट आया है उसको फंड के एवरेज बैलेंस से डिवाइड कर देंगे, राइट। तो एक रुपए का इंटरेस्ट आ जाएगा। तो करंट ईयर का एक्सेस कंट्रीब्यूशन का एवरेज, करंट ईयर के एक्सेस कंट्रीब्यूशन का average multiplied by interest per rupee.
इसमें प्लस कर देंगे PC one plus TP one. Sir ये पीसी वन और टीपी वन क्या है? पिछले सालों का, पिछले सालों का जो एक्सेस कंट्रीब्यूशन है उसे पीसी वन बोला गया है, और पिछले सालों का उस एक्सेस कंट्रीब्यूशन का जो इंटरेस्ट है उसे टीपी वन बोला गया है। तो PC one plus TP one into R, ये आपके पास टीपी निकल कर आएगा। क्लास में इन डिटेल हमने इसके ऊपर चर्चा कर रखी है, तो उसको आप क्लास से एक बार देख लेना कि एक ही क्वेश्चन है आपके पास, वही क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट होने के चांसेस हैं, उस क्वेश्चन को एक बार देख लेना, वर्किंग आपको समझ में आ जाएगी, राइट। इसके बाद एनी अदर बेनिफिट, अगर आपके एम्प्लॉयर ने और कोई बेनिफिट आपको प्रोवाइड करा है तो जितना खर्चा एम्प्लॉयर ने करा है उसमें से माइनस कर देंगे अमाउंट रिकवर्ड। अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको टेलीफोन फैसिलिटी दी है, मतलब आपके टेलीफोन का बिल जो है वो आपका एम्प्लॉयर पे करता है इंक्लूडिंग मोबाइल फोन, ये आपके पास एग्जेम्प्ट रहेगी। लेकिन अगर आपका एम्प्लॉयर आपको टेलीफोन अलाउंस देता है तो टेलीफोन अलाउंस आपके पास फुल्ली टैक्सेबल होता है। अगर आपका एम्प्लॉयर आपको टेलीफोन अलाउंस देता है तो वो फुल्ली टैक्सेबल होता है, लेकिन टेलीफोन की फैसिलिटी देता है तो वो आपके पास क्या रहती है बेटा जी, फुल्ली एग्जेम्प्ट रहती है। और इसी के साथ हम लोगों ने सैलरी के सारे प्रोविजंस लगभग लगभग ढाई घंटे के अंदर अंदर रिवाइज कर लिए है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं अब अगला चैप्टर। इसका नाम है income under the head house property, और ये हमारे पास सेकंड हेड ऑफ इनकम है। इसका जो बेसिस ऑफ चार्ज है वो सेक्शन नंबर 22 में आता है। बेसिस ऑफ चार्ज का पहला कंडीशन कहता है कि property should consist of any building और लैंड अपर्टेनेंट देयरटू। प्रॉपर्टी में बिल्डिंग होना मस्ट है। अगर प्रॉपर्टी में बिल्डिंग नहीं रहेगी तो वो प्रॉपर्टी की इनकम हाउस प्रॉपर्टी में नहीं आएगी, वो अदर सोर्सेस में चली जाएगी। अगली कंडीशन आती है सर असेसी जो होना चाहिए वो उस बिल्डिंग का ओनर होना चाहिए या फिर डीम्ड ओनर होना चाहिए। ओनर बोले तो आपके नाम पे टाइटल होना चाहिए, डीम्ड ओनर बोले तो आपके पास कुछ केसेस ऐसे हैं जहां पर आपके पास टाइटल नहीं भी होता फिर भी आपको ओनर मान लिया जाता है। जैसे अगर आपने स्पाउस को इनएडिक्वेट कंसिडरेशन के लिए प्रॉपर्टी ट्रांसफर करी तो आप वहां पर डीम्ड ओनर माने जाओगे, भले टाइटल स्पाउस के नाम पर है, ये हाउस की इनकम आपके हाथ में ही टैक्सेबल होगी। अगर आपने किसी को part performance of a contract के लिए पोजीशन दे दिया तो जिसको आपने पोजीशन दे दिया वो डीम्ड ओनर माना जाएगा, भले टाइटल आपके नाम पर है लेकिन जिसके पास पोजीशन है उसे डीम्ड ओनर मान लिया जाएगा। तो ऐसे ही कई केसेस हमारे पास है डीम्ड ओनर वाले। तो पहली कंडीशन की प्रॉपर्टी में बिल्डिंग होनी चाहिए, दूसरी कंडीशन की असेसी उस बिल्डिंग का या तो ओनर या फिर डीम्ड ओनर होना चाहिए। तीसरी कंडीशन, बिल्डिंग को किसी भी पर्पस के लिए यूज किया जा सकता है। बिल्डिंग लेट आउट हो सकती है, बिल्डिंग सेल्फ ऑक्यूपाई हो सकती है, बिल्डिंग वेकेंट हो सकती है, बिल्डिंग अनऑक्यूपाइड हो सकती है। तो building can be use for any purpose except बिजनेस और प्रोफेशन ऑफ द असेसी। अगर उस प्रॉपर्टी पे असेसी अपना बिजनेस चला रहा है, उस प्रॉपर्टी पे अगर असेसी अपना बिजनेस चला रहा है, तो बाबू उस केस के अंदर, उस केस के अंदर, उस केस के अंदर वो एचपी pgbp में जाएगी, हाउस प्रॉपर्टी के अंदर नहीं आएगी। अगला पॉइंट आता है कि अगर आपके पास house property as a stock in trade पड़ी हुई है, देन ऑल्सो उसकी जो एनुअल वैल्यू है वो आपके पास एचपी वाले हेड में ही आएगी। आप रियल एस्टेट के डीलर हो, बहुत सारे फ्लैट्स आपके पास पड़े हुए हैं बेचने के लिए, तो लॉ मेकर कहता है कि उन फ्लैट्स की एनुअल वैल्यू भी आपके पास इसी हेड में आएगी, लेकिन जिस ईयर में कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिला था उस ईयर के एंड से दो साल तक इनकी एनएवी को निल माना जाएगा। तो अगर आपको कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिला है तेईस चौबीस में, आपको कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिला है तेईस चौबीस में, मान लो एक जुलाई को आपको कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिला है, तेईस चौबीस आपका एंड होता है इकतीस मार्च चौबीस को, तो यहां से दो साल तक अगर आपका स्टॉक इन ट्रेड एक्चुअली में लेट आउट नहीं हुआ है, अगर आपका स्टॉक इन ट्रेड एक्चुअली में लेट आउट नहीं हुआ है, तो उसकी एनएवी क्या मान ली जाएगी, निल। दो साल के बाद भी अगर वो लेट आउट नहीं हुआ तो वहां पर उसे हम deem to be let out मान लेंगे। अब सर हाउस प्रॉपर्टी की इनकम कैसे कैलकुलेट होती है? हम बेटा ग्रॉस एनुअल वैल्यू पकड़ते हैं और इसमें से जो म्युनिसिपल टैक्सेस हैं जो ओनर ने पे करे हैं वो माइनस कर देते हैं। जितना भी म्युनिसिपल tax आपने पे करा है, चाहे वो करंट ईयर का हो चाहे वो पास्ट ईयर का हो, जितना भी म्युनिसिपल tax आपने करंट ईयर में दिया है वो माइनस कर देते हैं, आपके पास एनएवी निकल कर आ जाती है। एनएवी में से आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलता है अंडर सेक्शन 24 ए का, जो कि 30% ऑफ एनएवी होता है। इसके बाद 24 बी में आपको interest on capital borrowed allow कर दिया जाता है। 24 बी में आपको interest on capital borrowed allow कर दिया जाता है और ये आपको ड्यू बेसिस पे अलाउ कर दिया जाता है। जितना भी इंटरेस्ट आपका ड्यू होगा वो आपको अलाउ कर दिया जाएगा। जो रिजल्ट आएगा that result will be your income under the head house property. अब जीएवी कैसे निकलेगी? सर जीएवी के लिए आपको चाहिए फेयर रेंट, जो कि आपके लोकेलिटी का रेंट होता है। आपको चाहिए म्युनिसिपल वैल्यू, जो लोकल अथॉरिटी डिक्लेयर करती है आपकी प्रॉपर्टी की एनुअल वैल्यू। तीसरी चीज आपको स्टैंडर्ड रेंट चाहिए। फेयर रेंट और म्युनिसिपल वैल्यू में जो भी हायर है हम उसको पकड़ लेते हैं।
इन दोनों में जो भी हायर है हम उसको पकड़ लेते हैं। फिर उसके बाद इस हायर को स्टैंडर्ड रेंट से कंपेयर करते हैं। इन दोनों में जो लोअर होता है उसको हम एक्सपेक्टेड रेंट बोल देते हैं कि आपकी प्रॉपर्टी इतना रेंट तो कमाएगी ही। फेयर रेंट म्युनिसिपल वैल्यू में जो भी हायर है उस हायर को स्टैंडर्ड रेंट से कंपेयर करेंगे। ये रेंट कंट्रोल एक्ट बताता है कि मैक्सिमम रेंट कितना होना चाहिए। फेयर रेंट और म्युनिसिपल वैल्यू में हायर, उसको स्टैंडर्ड रेंट से कंपेयर किया, जो भी लोअर है वो आपके पास एक्सपेक्टेड रेंट आ गया। एक्सपेक्टेड रेंट को एक्चुअल रेंट से कंपेयर करेंगे, एक्सपेक्टेड रेंट को एक्चुअल रेंट से कंपेयर करेंगे और दोनों में जो भी आपका हायर होगा वो आपके पास क्या हो जाएगा, जीएवी बन जाएगा। म्युनिसिपल tax का डिडक्शन आपको तभी मिलेगा जब इसको ओनर ने पे करा होगा। अगर ये ओनर ने पे नहीं किया, टेनेंट ने पे किया है, तो इसका डिडक्शन नहीं मिलता। करंट ईयर में आपने जितने भी म्युनिसिपल tax पे करे होंगे उसका डिडक्शन आपको मिल जाएगा, इवन वो आपके पास्ट ईयर से क्यों ना रिलेट करते हो। अब बात करते हैं income of the house lying vacant for some period. Let say आपकी प्रॉपर्टी किराए पर थी, लेट से आपकी प्रॉपर्टी किराए पर थी दस महीने के लिए और आपकी प्रॉपर्टी वेकेंट थी दो महीने के लिए। वेकेंट का मतलब होता है बेटा सर प्रॉपर्टी पे कोई नहीं रहता, घर के बाहर ताला लगा हुआ है। ऐसा हो सकता है कि घर के अंदर मंजुलिका हो, आमी जे तुमार गाती हो, लेकिन उसके अलावा घर पे कोई नहीं है, घर के बाहर ताला लगा हुआ है, there is no one residing in the house, उसको बोलते हैं घर वेकेंट है। तो ऐसे केस में आपको क्या करना है, आपको एक्सपेक्टेड रेंट पूरे साल का निकालना है, यानी कि बारह महीने का। आपको actual rent let out period का निकालना है, यानी कि दस महीने का। फिर आपको आपके एक्सपेक्टेड रेंट को और एक्चुअल रेंट को कंपेयर करना है। कंपैरिजन में अगर आपको यह मिले कि आपका एक्चुअल रेंट आपके एक्सपेक्टेड रेंट से ज्यादा है तो आपकी जीएवी एक्चुअल रेंट होगी। अगर आपको यह मिले कि एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है ड्यू टू वैकेंसी, अगर वैकेंसी ना होती तो एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम ना होता।
Vacancy is the reason, ये दो महीने की वैकेंसी इज द रीजन कि आपका एक्चुअल रेंट आपके एक्सपेक्टेड रेंट से कम है। And if vacancy is the reason कि एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है, देन उस केस में भी आपका जीएवी एक्चुअल रेंट बन जाता है। लेकिन अगर आपका एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है, अगर आपका एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है और उसका रीजन वैकेंसी नहीं है, उसका रीजन वैकेंसी नहीं है, तो ऐसे केस में आपका जीएवी क्या बनेगा? ईआर बनेगा। आइए एग्जांपल देखते हैं। लेट से लेट से आपका जो एक्सपेक्टेड रेंट है, लेट से आपका जो एक्सपेक्टेड रेंट है पर मंथ, पर मंथ आपका जो एक्सपेक्टेड रेंट है वो पंद्रह हजार रुपए का है। आपका जो एक्चुअल रेंट है पर मंथ मान के चलते हैं बेटा बीस हजार रुपए का है, मान के चलते हैं बीस हजार रुपए का। तो मैंने आपसे क्या कहा, मैंने आपसे कहा कि आपको क्या करना है बेटा, आपको एक्सपेक्टेड रेंट पूरे साल का निकालना है। तो आपने एक्सपेक्टेड रेंट पूरे साल का निकाला, पंद्रह हजार इंटू बारह आपके पास वन लाख एट्टी आ गया। आपको actual rent let out period के लिए निकालना है, दो महीने की वैकेंसी लेके चल रहे हैं, तो आपके पास actual rent let out period का दो लाख आ गया। वैकेंसी होने के बाद भी आपका एक्चुअल रेंट आपके एक्सपेक्टेड रेंट से ज्यादा है, आपका एक्चुअल रेंट आपके एक्सपेक्टेड रेंट से ज्यादा है, तो ऐसे केस में आपकी जीएवी जो है वो एक्चुअल रेंट ही बनेगी, यानी कि दो लाख। केस नंबर टू, आपका एक्सपेक्टेड रेंट पंद्रह हजार रुपए, एक लाख अस्सी हजार। सपोज करो आपका एक्चुअल रेंट सोलह हजार है, दस महीने के लिए आपको किराया मिलेगा क्योंकि लेट आउट पीरियड दस महीने का है, आपके पास वन सिक्सटी आ गया। आपने जब कंपैरिजन किया तो देखा कि मेरा जो एक्चुअल रेंट है वो मेरे एक्सपेक्टेड रेंट से कम है। तो अब आपको इसका रीजन पता लगाना है। अगर वैकेंसी ना होती तो आपका एक्चुअल रेंट कितना होता? सर वैकेंसी ना होती तो मेरा एक्चुअल रेंट one lakh ninety two thousand का होता। इसका मतलब मेरा एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है due to vacancy. Vacancy is the reason कि मेरा एक्चुअल रेंट मेरे एक्सपेक्टेड रेंट से कम रह गया। And if vacancy is the reason, तो ऐसे केस में आपका जीएवी एक्चुअल रेंट ही बनता है, यानी कि one lakh sixty thousand. Case number three, मान लीजिए आपका एक्सपेक्टेड रेंट जो है वो पंद्रह हजार रुपए ही है, आपका एक्चुअल रेंट मान लीजिए बारह हजार रुपए। अब अगर आप देखें तो आपका एक्चुअल रेंट आपके एक्सपेक्टेड रेंट से कम है, लेकिन क्या इसका रीजन वैकेंसी है? चेक कर लेते हैं। अगर वैकेंसी ना होती तो एक्चुअल रेंट कितना होता? सर अगर वैकेंसी ना होती तो एक्चुअल रेंट बारह हजार इंटू बारह, वन फोर्टी फोर होता। वन फोर्टी फोर भी तो वन एटी से कम ही होता। अगर वैकेंसी ना होती फिर भी एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम ही होता, तो एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है, नॉट ड्यू टू वैकेंसी। और अगर ये वैकेंसी की वजह से कम नहीं है, अगर ये वैकेंसी की वजह से कम नहीं है तो ऐसे केस में जीएवी क्या बनती है? एक्सपेक्टेड रेंट, यानी कि वन लाख एटी थाउजेंड। इसके बाद अगला केस आता है, अगर आपकी house property part of the year, part of the year let out है और part of the year self occupied है, मतलब साल के कुछ महीने वो लेट आउट है, साल के कुछ महीने वो लेट आउट है और साल के कुछ महीने उसका ओनर उस प्रॉपर्टी में रह रहा है, तो साल के नौ महीने ये लेट आउट है, साल के तीन महीने ये सेल्फ ऑक्यूपाइड है। तो ऐसे केस में आप एक्सपेक्टेड रेंट पूरे साल का निकालते हो बारह महीने का, एक्चुअल रेंट आप लेट आउट पीरियड का ही निकालते हो और दोनों में जो भी हायर होता है उसी को आप जीएवी बना देते हो। दोनों में जो भी हायर होता है उसी को आप क्या करते हो? जीएवी बना देते हो। तो फॉर एग्जाम्पल मान लो आपका एक्सपेक्टेड रेंट है पंद्रह हजार रुपए का, तो आप ये पूरे साल का निकालोगे वन एट्टी। एक्चुअल रेंट मान लो आपके पास सोलह हजार का है, नौ महीने के लिए लेट आउट है, तो सोलह हजार इंटू नौ, वन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड। आपका जीएवी क्या बनेगा? ईआर और एआर दोनों में जो भी हायर है, ईआर और एआर दोनों में जो भी आपका हायर है, यानी कि वन एट्टी। तो अगर आपकी part of the year property let out है, part of the year property self occupied है, तो ईआर और एआर दोनों में जो भी आपका हायर होगा वही आपके लिए जीएवी बन जाएगी। अब एक बात याद रखिएगा, आप मैक्सिमम दो हाउस प्रॉपर्टी, मैक्सिमम आप दो हाउस प्रॉपर्टी सेल्फ ऑक्यूपाई कर सकते हो। मैक्सिमम दो हाउस प्रॉपर्टी आप सेल्फ ऑक्यूपाई कर सकते हो।
आपकी जो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी होती है उसका जीएवी निल होता है, आपको म्युनिसिपल टैक्सेस पेड का कोई डिडक्शन नहीं मिलता। सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी की एनएवी हमेशा निल आती है। सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोरोड आपको अलाउड होता है सब्जेक्ट टू मैक्सिमम 2 लाख और 30,000 एज द केस में भी। 2 लाख कब मिलता है? जब चार कंडीशंस को आप सेटिस्फाई करते हो। 2 लाख की डिडक्शन आपको कब मिलती है? जब आप चार कंडीशंस को सेटिस्फाई करते हो। क्या है चार कंडीशन? पहला, आपने लोन लिया हो ऑन और आफ्टर 1/4/1999, लोन आपने लिया हो या तो घर परचेस करने के लिए या तो घर कंस्ट्रक्ट करने के लिए। आपका कंस्ट्रक्शन 5 साल में कंप्लीट होना चाहिए from the end of financial year in which loan is taken. जिस ईयर में आपने लोन लिया है उस ईयर के एंड से 5 साल तक। अगर आपने लोन लिया है, मान के चलते हैं 19-20 में, तो 19-20 के एंड से, अगर आपने 19-20 में लोन लिया है तो 19-20 के एंड से 5 साल आपके घर का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होना चाहिए 31 मार्च 25 तक। इसके बाद चौथी कंडीशन कि आपके पास इंटरेस्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। जो आपका लेंडर है जिसने आपको लोन दिया है उसने आपको इंटरेस्ट सर्टिफिकेट दिया हो। जब आप ये चार कंडीशन सेटिस्फाई कर देते हो तो आपको मैक्सिमम डिडक्शन मिलता है 2 लाख रुपए का। अब याद रखना ये 2 लाख रुपए जो है ये हर एक सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का नहीं है। Self occupied property 1, self occupied property 2, इन दोनों का मिलाकर आप मैक्सिमम 2 लाख ले सकते हो। जैसे मान लो आपने सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी 1 के लिए रिपेयर के लिए लोन लिया, रिपेयर के लिए लोन लिया और आपका इंटरेस्ट निकलकर आ रहा है 35,000, तो क्या आपको 35 मिलेगा? नहीं, यहां पर आपको 35 नहीं मिलेगा, यहां पर आपको 30 मिलेगा। सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी 2 आपने परचेज के लिए लोन लिया था, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोरोड आ रहा है 1,80,000, क्या 180 अलाउड हो जाएगा? हाँ, 2 लाख तक अलाउड होता है, आपको 180 अलाउड हो जाएगा। भाई परचेज के लिए खरीदा है ना, 2 लाख तक अलाउ होता है, 180 तो अलाउ हो जाएगा। लेकिन 1 और 2 का मिलाकर अगर आप देखो तो आपके पास 2,10,000 आ रहा है।
तो आपको टू लाख टेन थाउजेंड का डिडक्शन नहीं मिलेगा, आपको टू लाख का डिडक्शन मिलेगा। ये जो आपके पास रिस्ट्रिक्शन लगती है इंटरेस्ट की, ये जो आपके पास रिस्ट्रिक्शन लगती है इंटरेस्ट की, ये रिस्ट्रिक्शन केवल और केवल सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के लिए होती है। तो आप मैक्सिमम दो प्रॉपर्टीज को सेल्फ ऑक्यूपाइड बना सकते हो, मैक्सिमम आप दो प्रॉपर्टीज को सेल्फ ऑक्यूपाइड बना सकते हो। सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी में आपका एनएवी निल होता है, आपका स्टैंडर्ड डिडक्शन निल होता है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोरोड मिलता है या तो दो लाख या तो तीस हजार। ये मैं बता रहा हूं ओल्ड रिजीम के अंदर। अगर आप न्यू रिजीम की बात करोगे तो न्यू रिजीम के अंदर, न्यू रिजीम के अंदर सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी हमेशा निल होती है, इसका एनएवी भी निल होता है, इसका स्टैंडर्ड डिडक्शन भी निल होता है। न्यू रिजीम के अंदर सेल्फ ऑक्यूपाइड का इंटरेस्ट अलाउड नहीं होता, यानी कि सेल्फ ऑक्यूपाइड की इनकम न्यू रिजीम के अंदर हमेशा निल निकल कर आएगी, हमेशा आपके पास निल निकल कर आएगी। Under default regime no deduction is allowed for the interest on the capital borrowed of self occupied property. Hence the income of self occupied property shall always be nil under the default regime. अगर आपके पास more than two houses self occupied है तो क्या होगा? अगर आपके पास दो से ज्यादा घर सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो क्या होगा? तो लेट से आपके पास तीन घर हैं, हाउस वन है, हाउस टू है, हाउस थ्री है, ये तीनों घर आपके पास सेल्फ ऑक्यूपाइड है। तो लॉ मेकर कहता है कि बाबू कोई भी दो घर आप इनको सेल्फ ऑक्यूपाइड मानोगे, कोई भी दो घर आपको सेल्फ ऑक्यूपाइड मानोगे, जो आपका थर्ड हाउस रहेगा वो deemed to be let out हो जाएगा। जो आपका थर्ड हाउस होगा वो deemed to be let out हो जाएगा। Deemed to be let out के केस में आपका जो जीएवी होता है वो बनता है expected rent. Self occupied property है, ओल्ड रिजीम है, तो आपके पास ICB interest on capital borrowed या तो दो लाख का आएगा या तो तीस हजार का आएगा। अगर न्यू रिजीम है तो सेल्फ ऑक्यूपाइड में interest on capital borrowed allowed ही नहीं होता, अलाउड ही नहीं होता। जो property deemed to be let out है वहां पर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोरोड पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती, जितना भी इंटरेस्ट होगा सारा का सारा आपको अलाउ कर दिया जाएगा।
तो अगर आपके पास तीन घर हैं, house one self occupied, house two self occupied, house three self occupied, तो आप किसी भी दो घर को सेल्फ ऑक्यूपाइड बनाओगे और तीसरा घर आपका deem to be let out हो जाएगा। तो अब इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको स्टेप वन, पहले आप सभी घर को डीम्ड लेट आउट बनाओगे और इनकम कैलकुलेट कर लोगे। स्टेप नंबर टू, आप सब घरों को सेल्फ ऑक्यूपाइड मान के इनकम कैलकुलेट कर लोगे। स्टेप नंबर थ्री, अब आप क्या करोगे, कॉम्बिनेशंस बनाओगे। Combination number one, combination number one, आप क्या करोगे, आप चेक करोगे कि हाउस वन मैं सेल्फ ऑक्यूपाइड करता हूं, हाउस टू को मैं सेल्फ ऑक्यूपाइड करता हूं, हाउस थ्री को मैं डीम्ड लेट आउट करता हूं। आप इनकम कैलकुलेट कर लोगे। याद रखना, हाउस वन और हाउस टू दोनों को अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड कर रहे हो तो दोनों का मिलाकर मैक्सिमम इंटरेस्ट दो लाख ही आएगा, ये याद रखना। ऑप्शन नंबर टू, अब आप क्या करोगे, हाउस नंबर टू को सेल्फ ऑक्यूपाइड बना लो, हाउस नंबर थ्री को सेल्फ ऑक्यूपाइड बना लो, हाउस नंबर वन आपका डीम लेट आउट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री, हाउस वन को सेल्फ ऑक्यूपाइड कर लो, हाउस थ्री को सेल्फ ऑक्यूपाइड कर लो, आपका house two deemed let out हो जाएगा। इन तीनों ऑप्शंस में आपके पास जहां पर मिनिमम इनकम आ रही होगी वो वाला ऑप्शन आप क्या कर लोगे, चूज कर लोगे। वो वाला ऑप्शन आप क्या कर लोगे, चूज कर लोगे। अगला आपके पास आता है portion of the house is let out, portion of the house is let out and portion of the house is self occupied. अभी जो पढ़ा था वो पढ़ा था part of the year let out, part of the year self occupied. अब पार्ट ऑफ द ईयर नहीं पढ़ रहे, अब पढ़ रहे हैं portion, portion of the house is let out, portion of the house is self occupied. मतलब ऐसा हो सकता है कि आपके पास एक घर है, इस घर का सिक्सटी परसेंट पोर्शन, इस घर का सिक्सटी परसेंट पोर्शन लेट आउट है, इस घर का फोर्टी परसेंट पोर्शन सेल्फ ऑक्यूपाइड है। तो आप इसे दो अलग अलग प्रॉपर्टी मान लेना, आप इसे अलग अलग प्रॉपर्टी मान लेना। लेट आउट पोर्शन की इनकम कैलकुलेट करना जैसे आप let out HP की कैलकुलेट करते हो, और सेल्फ ऑक्यूपाइड पोर्शन की इनकम ऐसे कैलकुलेट करना जैसे आप सेल्फ ऑक्यूपाइड एचपी की कैलकुलेट करते हो। यानी कि इसका एनएवी निल हो जाएगा, इसकी स्टैंडर्ड डिडक्शन निल हो जाएगी, इसका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोरोड 2 लाख या फिर 30,000 ओल्ड रिजीम के अंदर आएगा। न्यू रिजीम में तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोरोड मिलेगा ही नहीं। और जो let out portion है उसमें क्या करोगे आप, एक्सपेक्टेड रेंट, आप expected rent, municipal tax paid, municipal tax paid, interest on capital borrowed, इसका 60% कैलकुलेट करोगे, मतलब प्रोपोर्शनेटली कैलकुलेट करोगे। एक्सपेक्टेड रेंट पूरी प्रॉपर्टी का गिवन रहेगा, उसे 60% में कन्वर्ट कर लोगे। म्युनिसिपल टैक्सेस पेड पूरी प्रॉपर्टी का गिवन रहेगा, 60% में कन्वर्ट कर लोगे। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोरोड पूरी प्रॉपर्टी का रहेगा, 60% में कन्वर्ट कर लोगे और let out portion की इनकम निकाल लोगे। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोरोड 40% का आपको अलाउ किया जाएगा सेल्फ ऑक्यूपाइड पोर्शन में ओल्ड रिजीम के अंदर। तो आपका जो let out portion है वहां पर क्या बोल रहा है, कंप्यूट करो income of the let out portion normally, expected rent निकाल लो, compute for the part of the property let out that is 60%, municipal tax allow करो for part of the property let out 60%, interest on capital borrowed allow करो for the part of the property that is 60%। Self occupied की बात करते हो तो जीएवी निल हो गई, म्युनिसिपल tax का डिडक्शन मिलता नहीं है, एनएवी निल हो गई, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोरोड आपको मिलेगा 40% के लिए जितना पोर्शन आपका सेल्फ ऑक्यूपाइड है, और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोरोड मिलेगा भी आपको ओल्ड रिजीम के अंदर, वो भी मैक्सिमम 30,000 और 2 लाख, वो भी मैक्सिमम 30,000 और 2 lakh. Interest on capital borrowed कभी भी आपके पास न्यू रिजीम में अलाउ नहीं किया जाएगा, न्यू रिजीम में अलाउ नहीं किया जाएगा। अगला पॉइंट निकल कर आता है treatment of unrealised rent. Unrealised rent को एक्चुअल रेंट में से माइनस कर दिया जाएगा। अनरियलाइज्ड रेंट क्या है? एक तरीके का बैड डेट। आप जब टेनेंट से रेंट रिकवर नहीं कर पाते हो वो अनरियलाइज्ड रेंट होता है। अनरियलाइज्ड रेंट रिड्यूस कर दिया जाएगा, इंक्लूड नहीं किया जाएगा एक्चुअल रेंट के अंदर, इंक्लूड नहीं किया जाएगा एक्चुअल रेंट के अंदर if all the conditions are satisfied. अगर आपकी सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है तो पहली कंडीशन आपकी टेनेंसी बोनाफाइड होनी चाहिए, गुड फेथ में होनी चाहिए। जो डिफॉल्टिंग टेनेंट है उसने आपकी प्रॉपर्टी वेकेट कर दी होनी चाहिए। जो डिफॉल्टिंग टेनेंट है वो आपकी ही किसी दूसरी प्रॉपर्टी में किराएदार नहीं होना चाहिए।
और आपने रेंट रिकवर करने के लिए लीगल स्टेप्स इनिशिएट कर दिए हैं, या असेसिंग ऑफिसर को यह सेटिस्फाई कर दो कि लीगल स्टेप्स करके कोई फायदा नहीं है। अगर ये चार कंडीशंस आप सेटिस्फाई कर देते हो तो अनरियलाइज्ड रेंट को एक्चुअल रेंट में से रिड्यूस कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। अगर आपको एरियर्स ऑफ रेंट मिलता है, मतलब इंक्रीमेंट होता है रेंट का विद रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट, अगर आपके रेंट का इंक्रीमेंट होता है विद रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट या फिर आपको रिकवरी होती है अनरियलाइज्ड रेंट की, तो जिस ईयर में आपको एरियर रिसीव हुआ है, जिस ईयर में आपको अनरियलाइज्ड रेंट की रिकवरी हुई है, ये उस ईयर की इनकम बनती है under the head house property, और आपको यहां पर 30% का स्टैंडर्ड डिडक्शन भी मिलता है। तो जितना रेंट आप रिकवर करोगे अनरियलाइज्ड रेंट वाला, उसमें से 30% माइनस करने के बाद आपकी इनकम में इंक्लूड करा जाएगा। इसके बाद ईयर ऑफ रिसीट में आप एचपी ओन करते हो कि नहीं करते हो, यह इंपॉर्टेंट नहीं है। जिस ईयर में आपको एरियर्स ऑफ रेंट मिला है, जिस ईयर में आपको अनरियलाइज्ड रेंट की रिकवरी हुई है, उस ईयर में आप हाउस प्रॉपर्टी ओन करते हो कि नहीं करते हो, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। ये income under the head house property ही बनेगी, ये income under the head house property ही आपके पास बनेगी। Right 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 right. Statutory deduction की बात हमने करी हुई है कि भाई आपके पास एनएवी का 30% आपको अलाउ किया जाता है। It is a notional expenditure, it is allowed for the purpose of repair maintenance of the house property. एक बात हमेशा याद रखना कि एचपी के अंदर केवल तीन डिडक्शंस मिलती हैं, म्युनिसिपल tax पेड की, स्टैट्यूटरी डिडक्शन की और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोरोड की। इसके अलावा और कोई डिडक्शन नहीं मिलेगी। क्वेश्चन आपको बहका सकता है, क्वेश्चन आपको इंश्योरेंस प्रीमियम दे सकता है, क्वेश्चन आपको रिपेयर्स का खर्चा दे सकता है, क्वेश्चन आपको पार्किंग की फीस दे सकता है या पार्किंग के चार्जेस दे सकता है और बहुत सारे एक्सपेंसेस दे सकता है। ये एक्सपेंसेस आपको अलाउ नहीं होंगे। केवल ये तीन एक्सपेंसेस हाउस प्रॉपर्टी के अंदर आपको अलाउ करे जाते हैं, केवल ये तीन। चलिए अब बात करते हैं interest on capital borrowed section 24 B की। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोरोड को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड और करंट ईयर का इंटरेस्ट। प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड कौन सा ईयर होता है सर? प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड वो पीरियड होता है जो डेट ऑफ लोन से स्टार्ट होता है और ये till the previous year preceding the previous year in which the construction is completed वहां तक काउंट किया जाता है। मतलब मतलब मान लो आपने लोन लिया है, मतलब मान लो आपने लोन लिया है 1 जुलाई 18 को और आपने प्रॉपर्टी परचेस या फिर कंस्ट्रक्ट करी है 31 दिसंबर 23 को। आपने प्रॉपर्टी परचेस या फिर आपका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ है 31 दिसंबर 23 को, यानी कि आपका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ है 2023-24 में। तो जिस ईयर में आपने प्रॉपर्टी खरीदी है या जिस ईयर में आपकी प्रॉपर्टी का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ है, इसके पहले वाले साल तक, इसके पहले वाला साल कौन सा? 22-23, यानी कि 31 मार्च 23 तक, इसके पहले वाले साल के एंड तक, यानी कि 31 मार्च 23 तक आपका प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड होता है। तो आपका प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड स्टार्ट होगा लोन की डेट से, लोन की डेट से, और एंड कब होगा? एंड कब होगा सर? जिस ईयर में आपने प्रॉपर्टी परचेज या फिर कंस्ट्रक्ट करी है उसके पहले वाले प्रीवियस ईयर तक। लोन की डेट से स्टार्ट होगा और खत्म कहां पर होगा? जिस ईयर में आपने प्रॉपर्टी परचेज या फिर कंस्ट्रक्ट करी है उसके पहले वाले प्रीवियस ईयर तक आपके पास ये प्री पीरियड होता है। प्री पीरियड का जितना भी इंटरेस्ट है उसे एक्यूमुलेट कर लिया जाता है और उस इंटरेस्ट की 5 इंस्टॉलमेंट बनाई जाती है। प्री पीरियड का जितना भी इंटरेस्ट होता है उसे एक्यूमुलेट कर लिया जाता है और उसकी 5 इंस्टॉलमेंट बनाई जाती है और वो इंस्टॉलमेंट्स आपको अलाउ होती हैं उस ईयर से जिस ईयर में आपका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ है। तो 1 जुलाई 18 से 31 मार्च 23 तक, 1 जुलाई 18 से 31 मार्च 23 तक जितना भी इंटरेस्ट होगा, ये इंटरेस्ट का कैलकुलेशन कर लेंगे, इसकी 5 इंस्टॉलमेंट बना देंगे। जो भी इंस्टॉलमेंट निकल कर आई है ये आपको 5 किश्तों में अलाउ होगी या अगले 5 साल में अलाउ होगी। पहला साल 23-24 जिस ईयर में कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुई है, अगला साल 24-25, अगला साल 25-26, अगला साल 26-27 एंड अगला साल 27-28। इन 5 सालों में आपको जो है वो इंस्टॉलमेंट्स की डिडक्शन दे दी जाएगी। Accumulated interest is allowed in 5 installment commencing from the year in which the construction is completed.
जो करंट ईयर का इंटरेस्ट है, करंट ईयर का इंटरेस्ट मतलब रिलेवेंट प्रीवियस ईयर का इंटरेस्ट। रिलेवेंट प्रीवियस ईयर मतलब जिस ईयर की इनकम निकाल रहे हो, जिस ईयर की इनकम निकाल रहे हो उस ईयर का जो इंटरेस्ट होगा वो सेम प्रीवियस ईयर में अलाउ कर दिया जाएगा ड्यू बेसिस में। तो अगर आप 23-24 की इनकम निकाल रहे हो तो 23-24 में जितना भी इंटरेस्ट ड्यू होगा, 23-24 में जितना भी इंटरेस्ट ड्यू होगा वो तो आपको मिलेगा ही, प्लस जो आपके पास इंस्टॉलमेंट है प्री पीरियड की वो भी मिलेगी। तो 23-24 का जो इंटरेस्ट ड्यू होगा वो तो मिलेगा, प्लस प्री पीरियड की जो इंस्टॉलमेंट है वो भी आपको अलाउ करी जाएगी। अब एक बात याद रखना कि अगर आपने नया लोन लिया है, अगर आपने नया लोन लिया है पुराना लोन रीपे करने के लिए, तो आपको नए लोन पे जो इंटरेस्ट होगा वो 24 बी में अलाउ हो जाएगा। अगर आपने लोन रेस करने के लिए ब्रोकरेज या फिर कमीशन पे करी है तो वो आपको कभी भी अलाउड नहीं होगी। अगर आपने इंटरेस्ट पे करा है ऑन अनपेड इंटरेस्ट, जब आप इंस्टॉलमेंट लेट पे करते हो तो इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट लग जाता है, वो वाला इंटरेस्ट आपको अलाउ नहीं होगा। अगर आपने इंडिया के बाहर से लोन लिया है और आपने उसमें से टीडीएस डिडक्ट नहीं किया है, आपने इंडिया के बाहर से लोन लिया है और उस पे आपने टीडीएस डिडक्ट नहीं किया है, तो उस केस में वो डिडक्शन आपको नहीं मिलेगी। इंडिया के बाहर से लोन लिया है तो डिडक्शन तभी मिलेगी जब आपने उस पर टीडीएस डिडक्ट किया होगा। सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी पे जो इंटरेस्ट की रिस्ट्रिक्शन होती है वो मैंने आपको समझा दी है। लोन परचेस के लिए या कंस्ट्रक्शन के लिए होना चाहिए, ऑन और आफ्टर 1/4/1999 होना चाहिए, कंस्ट्रक्शन 5 साल के अंदर अंदर कंप्लीट हो जानी चाहिए और आपके पास इंटरेस्ट सर्टिफिकेट होनी चाहिए। ये कंडीशन आप सेटिस्फाई कर दोगे तो मैक्सिमम डिडक्शन 2 लाख रुपए की मिलेगी। अगर ये कंडीशंस पूरी नहीं हो रही, यानी कि हो सकता है आपने लोन रिपेयर के लिए लिया हो, आपने लोन रिनोवेशन के लिए लिया हो, या फिर आपकी कंस्ट्रक्शन 5 साल में कंप्लीट नहीं हुई, या फिर लोन 1/4/1999 से पहले का है, तो उस केस में आपको 30,000 का ही डिडक्शन मिलेगा। ये मैक्सिमम डिडक्शन है। अगर एक्चुअल खर्चा मैक्सिमम लिमिट से कम है तो एक्चुअल खर्चा अलाउ होगा, और एक्चुअल खर्चा अगर मैक्सिमम लिमिट से ज्यादा है तो मैक्सिमम लिमिट अलाउ होगी।
सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का इंटरेस्ट केवल ओल्ड रिजीम में मिलता है, न्यू रिजीम में आपको अलाउ नहीं होता है। इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है co owned house property. Co owned property क्या होती है सर? मान लो कोई प्रॉपर्टी है और उसके एक से ज्यादा ओनर है, कोई प्रॉपर्टी है उसके एक से ज्यादा ओनर है। लेट से ये एक प्रॉपर्टी है, इस प्रॉपर्टी की चार यूनिट्स हैं, इस प्रॉपर्टी की चार यूनिट्स हैं। यूनिट वन किराए पर उठी हुई है, यूनिट टू किराए पर उठी हुई है, यूनिट थ्री सेल्फ ऑक्यूपाइड करी हुई है राजू ने, यूनिट फोर सेल्फ ऑक्यूपाइड करी हुई है श्याम ने। इस घर के दो ओनर हैं, ये एचपी को ओन्ड है by Raju and Shyam. Raju and Shyam इस प्रॉपर्टी के को ओनर हैं, दोनों बराबर बराबर के मालिक हैं, इक्वल ओनर्स हैं। दोनों इस प्रॉपर्टी में आपके पास क्या है, इक्वल ओनर्स हैं। यूनिट वन आपके पास लेट आउट है, यूनिट टू आपके पास लेट आउट है, unit three unit four self occupied है। तो लॉ मेकर क्या कहता है? लॉ मेकर कहता है यूनिट वन और यूनिट टू जो लेट आउट है इसकी इनकम नॉर्मल तरीके से निकालो, इसकी इनकम नॉर्मल तरीके से निकालो as if there is single owner. जैसे इस प्रॉपर्टी का एक सिंगल ओनर है, आप उस तरीके से यूनिट वन और यूनिट टू की इनकम निकालो। यूनिट वन और यूनिट टू लेट आउट है, इन दोनों को मर्ज कर दो, यानी कि यूनिट वन और यूनिट टू जो आपके पास लेट आउट है, यूनिट वन और यूनिट टू जो आपके पास लेट आउट है, इसे आप क्या करो, इसे आप एक एचपी मान लो, इसका कंबाइंड, इसका कंबाइंड आप क्या करो, इनकम निकालो, इनका कंबाइंड आप इनकम निकालो एज if जब इसके में सिंगल ओनर है, नॉर्मल तरीके से जैसे आप निकालते हो। फिर जो आपके पास इनकम निकल कर आएगी under the head house property इस लेट आउट पोर्शन से, उसे डिवाइड कर देना अमंग राजू या बिटवीन राजू एंड श्याम। और जो यूनिट थ्री और यूनिट फोर सेल्फ ऑक्यूपाई हो रखी है, यूनिट थ्री सेल्फ ऑक्यूपाई करी है राजू ने, यूनिट फोर सेल्फ ऑक्यूपाई करी है राजू ने, सॉरी श्याम ने, इनका कैलकुलेशन सेपरेटली करो।
इसकी एनएवी निल, इसकी एनएवी भी निल, क्योंकि सेल्फ ऑक्यूपाइड है। इसका स्टैंडर्ड डिडक्शन भी निल, इसका स्टैंडर्ड डिडक्शन भी nil. Interest on capital borrowed, Raju की दो लाख और तीस हजार की लिमिट अलग, श्याम की दो लाख की और तीस हजार की लिमिट अलग। राजू और श्याम दोनों दो दो लाख रुपए वाली लिमिट के लिए एलिजिबल रहेंगे। तो अगर आपकी को ओन्ड प्रॉपर्टी let out है तो यहां पर लॉ मेकर कहता है कैलकुलेट करो income of the let out property normally जैसे उसका सिंगल ओनर है। जो इनकम आपने कैलकुलेट करी है उसे डिवाइड कर दो between the owners on the basis of their ownership right. और अगर आपके पास प्रॉपर्टी सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो ईच को ओनर के लिए सेपरेटली इसकी कैलकुलेशन होगी, एनएवी निल होगी। Each co owner is entitled for deduction of ICB of thirty thousand और two lakh respectively only in the old regime. Obviously अगर न्यू रिजीम होगी तो इंटरेस्ट का डिडक्शन नहीं मिलेगा। तो जो यूनिट वन और यूनिट टू let out है, जो यूनिट वन और यूनिट टू let out है, उसका इनकम नॉर्मल तरीके से निकालना, जो भी इनकम निकल कर आए उसे राजू और श्याम के बीच में डिवाइड कर देना। जो यूनिट थ्री राजू की सेल्फ ऑक्यूपाइड है, जो यूनिट फोर श्याम की सेल्फ ऑक्यूपाइड है, इनका कैलकुलेशन आप सेपरेटली करना। राजू को दो लाख और तीस हजार का लिमिट अलग मिलेगा, श्याम को दो लाख और तीस हजार का लिमिट अलग मिलेगा। अब आपके पास लास्ट टॉपिक निकल कर आता है डीम्ड ओनर। यहां से कोई भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं आता, एक बार आप अपने पास रीड कर लेना इसको। इसमें एक पॉइंट आता है HP to spouse for inadequate consideration. अगर आपने इनएडिक्वेट कंसिडरेशन के लिए वाइफ को या फिर हस्बैंड को प्रॉपर्टी ट्रांसफर करी है तो हस्बैंड और वाइफ उसके ओनर नहीं माने जाएंगे, जिसने ट्रांसफर करी है वो माना जाएगा। अगर माइनर चाइल्ड को इनएडिक्वेट कंसिडरेशन के लिए प्रॉपर्टी ट्रांसफर करी है तो जिस भी पेरेंट ने, फादर या मदर ने करी है, वो आपके पास डीम्ड ओनर माने जाएंगे। अगर आप कोऑपरेटिव सोसाइटी के मेंबर हो तो फ्लैट की ओनरशिप कोऑपरेटिव सोसाइटी के पास होती है, फ्लैट का पोजेशन मेंबर के पास होता है, लेकिन मेंबर को डीम्ड ओनर माना जाता है। अगर आपके पास कोई प्रॉपर्टी का पोजेशन है, part performance of the contract के लिए आपको प्रॉपर्टी का पोजेशन मिल गया है, part performance of a contract के लिए, part performance of a contract के लिए अगर आपको प्रॉपर्टी का पोजेशन मिल गया है तो जिसके पास पोजेशन है वो डीम्ड ओनर माना जाता है। अगर आप इम्पार्टिबल एस्टेट के होल्डर हो, मतलब ऐसी प्रॉपर्टी जिसका पार्टीशन नहीं हो सकता, उस प्रॉपर्टी का जो भी होल्डर है उसी को डीम्ड ओनर मान लिया जाएगा। अगर आपने प्रॉपर्टी लीज पे ली है बारह साल या उससे ज्यादा के लिए, तो जो लेसी होता है वो यहां पे डीम्ड ओनर मान लिया जाता है।
राइट। इसी के साथ आपका ये चैप्टर भी हो जाता है राजा बेटा क्लोज, राइट। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं one of the most important chapters under income tax, PGBP से। pgbp का आपका जो बेसिस ऑफ चार्ज है वो सेक्शन नंबर 28 में आता है। बेसिकली आपका जो ये बेसिस ऑफ चार्ज है इसके अंदर लिख रखा है कि कौन-कौन सी इनकम्स हैं जो pgbp के अंदर कवर होंगी। इसके अंदर सबसे पहला पॉइंट निकल कर आता है the profit of any business और profession carried at any time during the relevant previous year. During the previous year आपने कोई भी बिजनेस या प्रोफेशन रन किया है, चाहे एक दिन के लिए रन किया है, वहां से जो भी प्रॉफिट और लॉस निकल कर आएगा वो आपका pgbp हेड में कवर हो जाएगा। अगला पॉइंट आता है, अगर आपको एक्सपोर्ट इंसेंटिव्स मिल रहे हैं, आप एक्सपोर्टर हो, आप गुड्स को इंडिया के बाहर एक्सपोर्ट करते हो, सर्विसेज को इंडिया के बाहर एक्सपोर्ट करते हो और गवर्नमेंट आपको एक्सपोर्ट इंसेंटिव दे रही है कैश असिस्टेंस के रूप पे। कैश असिस्टेंस क्या होती है? It is a subsidy. आपको इंपोर्ट लाइसेंस दिया गया है गवर्नमेंट के द्वारा जिसको आपने बेच के प्रॉफिट बना लिया है, या फिर ड्यूटी ड्रॉबैक। ड्यूटी ड्रॉबैक क्या होता है सर? आपने जो जीएसटी वगैरह पे कर रखी होती है अपने रॉ मटेरियल्स पे, जिनसे आपने फिनिश गुड बनाकर एक्सपोर्ट किया है, वो वाली जो जीएसटी होती है वो आपके पास रिफंड कर दी जाती है। तो ड्यूटी ड्रॉबैक इज बेसिकली एक आईटीसी का refund. Duty drawback is basically ITC का रिफंड। इन डिटेल आप ये चीजें सीए फाइनल्स में पढ़ोगे कस्टम्स के अंदर। इसके बाद अगला पॉइंट आता है profit on sale of duty entitlement passbook. ये सेम वैसा ही होता है इंपोर्ट लाइसेंस बेचने जैसा। गवर्नमेंट आपको इंपोर्ट लाइसेंस देती है एज अ एक्सपोर्ट इंसेंटिव कि आप इंपोर्ट कर सकते हो, या तो फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई ड्यूटी चार्ज नहीं होगी, या फिर कंसेशनल ड्यूटी चार्ज होगी। और आपके पास राइट होता है कि आप ये इंपोर्ट लाइसेंस क्या कर सकते हो, बेच सकते हो किसी को भी। तो अगर आपको इंपोर्ट नहीं चाहिए, आपको इंपोर्ट नहीं करते हो, आपको इंपोर्ट लाइसेंस की जरूरत नहीं है, तो आप क्या कर सकते हो, ये लाइसेंस को बेच के पैसा बना सकते हो। तो गवर्नमेंट कहती है ये लाइसेंस बेच के जो आपने पैसा बनाया है ये आपके पास pgbp में कवर हो जाएगा। इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है the value of any benefit और perquisite arising from the business और प्रोफेशन। अगर आपको कोई भी पर्क मिलता है बिजनेस और प्रोफेशन से, जैसे आप मान लो चार्टर्ड अकाउंटेंट बन गए, राइट, और आप अपने क्लाइंट को सर्विसेज दे रहे हो, क्लाइंट का कोई केस फंस गया इनकम tax में, उसको करोड़ों रुपए की पेनल्टी लगने वाली थी, लेकिन आपने अपनी समझ बूझ से उसके करोड़ों रुपए की पेनल्टी बचा दी, तो क्लाइंट ने खुश होके आपको एक कार गिफ्ट कर दी। तो क्लाइंट ने अगर आपको कार गिफ्ट करी है, ये आपके लिए पर्क है। क्लाइंट आपको पैसा देगा, आपकी फीस देगा, लेकिन वो बहुत खुश हुआ, आपने उसके करोड़ों रुपए की पेनल्टी बचा दी, उसके बदले में उसने एज अ जेस्चर आपको कार गिफ्ट करी। तो लॉ मेकर कहता है कि अगर आपके प्रोफेशन के चलते, आपके बिजनेस के चलते आपको अगर पर्क मिल रहे हैं तो वो आपके पास pgbp की इनकम बनेंगे।
अगर आप किसी पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर हैं और फर्म से आपको इंटरेस्ट मिल रहा है, सैलरी मिल रही है, बोनस मिल रहा है, कमीशन मिल रही है, रिम्यूनरेशन मिल रही है, तो अगर एक पार्टनर को पार्टनरशिप फर्म से कोई रिम्यूनरेशन मिलती है इंटरेस्ट के रूप में, सैलरी के रूप में, बोनस के रूप में, कमीशन के रूप में, वो pgbp की इनकम होती है। अगर आपको नॉन कंपीटिंग फीस मिलती है, कोई बिजनेस या कोई भी एक्टिविटी ना करने के लिए अगर आपको पैसा मिलता है, तो वो आपके लिए pgbp इनकम होती है। सिमिलरली आपके पास कोई पेटेंट है, कोई कॉपीराइट है, आपको इसे किसी के साथ शेयर नहीं करना है, इसके लिए अगर आपको पैसा मिलता है तो यह भी आपके लिए pgbp की इनकम है। फॉर एग्जाम्पल, आपने कोई टेक्नोलॉजी इनोवेट करी, आपने उसका पेटेंट करवा लिया, मैंने आपसे वो पेटेंट यूज करने के लिए लिया और आपके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट किया कि बाबू आप ये पेटेंट मेरे अलावा और किसी को नहीं दोगे, इसके लिए मैं आपको 5 लाख रुपए दे रहा हूं। तो पेटेंट किसी और के साथ शेयर ना करने के लिए मैंने आपको अलग से 5 लाख रुपए दिए, तो ये 5 लाख रुपए जो आपको मिले ये आपके पास pgbp की इनकम हो गए। अगर एम्प्लॉयर को कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी का पैसा मिलता है, एम्प्लॉयर को अगर कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी का पैसा मिलता है, कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी क्या होती है सर? कीमैन का मतलब होता है एक इंपॉर्टेंट एम्प्लॉय, एक इंपॉर्टेंट पर्सन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो जैसे रिलायंस के अंदर जो कीमैन है वो मुकेश अंबानी है, तो ऐसा हो सकता है कि रिलायंस ने मुकेश अंबानी जी के लिए क्या ले रखा हो, कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी ले रखा हो। अब सर खुदा ना खास्ता अगर मुकेश जी को कुछ हो जाता है और वहां पर इंश्योरेंस पॉलिसी से पैसा रिलायंस कंपनी को मिलता है, तो वो रिलायंस कंपनी के लिए क्या बन जाएगा सर? वो रिलायंस कंपनी के लिए pgbp की इनकम बन जाएगा। सर अगर मुकेश अंबानी साहब की वाइफ को मिलता है तो क्या होगा? वो उनके लिए अदर सोर्सेज की इनकम बन जाएगा। और सर अगर मुकेश भाई के जीते जी ये पॉलिसी मैच्योर हो गई तो सर आप पैसा अगर मुकेश अंबानी साहब को मिला तो वो उनके लिए सैलरी इनकम बन जाएगा। तो कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी की प्रोसीड्स, कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी की प्रोसीड्स अगर एम्प्लॉय को मिलती है तो वो उसके लिए सैलरी इनकम होती है। अगर एम्प्लॉयर को मिलती है तो वो उसके लिए pgbp की इनकम होती है। और अगर लीगल हायर को मिलती है तो वो उसके लिए अदर सोर्सेस की इनकम होती है। इसके बाद अगर आपने स्पेक्यूलेटिव ट्रांजैक्शन से पैसा कमाया है, स्पेक्यूलेटिव ट्रांजैक्शन कौन से ट्रांजैक्शन होते हैं सर? स्पेक्यूलेटिव ट्रांजैक्शन एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें परचेज सेल होता है किसी भी कमोडिटी का, वो स्टॉक हो सकता है, शेयर्स हो सकते हैं, और यहां पर ट्रांजैक्शन जो सेटल होता है सर, यहां पे जो ट्रांजैक्शन सेटल होता है वो एक्चुअल डिलीवरी नहीं होती, वहां पर कोई फिजिकल डिलीवरी नहीं होती सर, वहां पे प्रॉफिट और लॉस को सेटल करा जाता है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने आपके साथ एक गोल्ड को बाय करने का कॉन्ट्रैक्ट किया, मैंने आपसे कहा कि मैं 3 महीने बाद आपसे गोल्ड खरीदूंगा, लेट सपोज 50 लाख रुपए में।
तीन महीने के बाद उस गोल्ड की वैल्यू 47 लाख हो गई। तीन महीने बाद उस गोल्ड की वैल्यू 47 लाख हो गई, तो मुझे तीन लाख रुपए का नुकसान होगा क्योंकि मुझे आपसे 50 लाख का गोल्ड खरीदना है। आपका फायदा होगा कि मार्केट में गोल्ड की वैल्यू 47 लाख है, लेकिन ये वाले सरदार जी मेरे से 50 लाख रुपए का गोल्ड खरीदेंगे, तो आपको तीन लाख का फायदा होना है, मुझे तीन लाख का नुकसान होना है। तो तीन महीने के बाद हम कॉन्ट्रैक्ट को सेटल करेंगे, मैं आपको तीन लाख रुपए दे दूंगा। मेरा तीन लाख रुपए का नुकसान है, आपका तीन लाख का फायदा है, मैं आपको तीन लाख दे दूंगा। हम एक्चुअली में गोल्ड की कोई भी फिजिकल डिलीवरी नहीं करेंगे। इसको बोलते हैं स्पेक्यूलेटिव ट्रांजैक्शन। तो स्पेक्यूलेटिव ट्रांजैक्शन से अगर आपने इनकम जनरेट करी है, स्पेक्यूलेटिव ट्रांजैक्शन से अगर आपने इनकम जनरेट करी है तो वो भी आपके पास pgbp में आएगी। सर अगर आपके पास कोई बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट है और बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स एंड कंडीशंस में मॉडिफिकेशन हो रही है, आपका कोई बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट है, उस बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स एंड कंडीशंस में कोई मॉडिफिकेशन हो रही है और उस मॉडिफिकेशन की वजह से सामने वाली पार्टी आपको कंपनसेशन दे रही है, सामने वाली पार्टी आपको कंपनसेशन दे रही है, तो वो कंपनसेशन आपके लिए क्या बन जाएगा? बिजनेस इनकम। अगर आपके बिजनेस के कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स एंड कंडीशंस मॉडिफाई हो रहे हैं और सामने वाली पार्टी आपको कोई कंपनसेशन दे रही है, then it will be considered as business income. अगर आप अपने स्टॉक इन ट्रेड को, अगर आप अपने स्टॉक इन ट्रेड को कन्वर्ट कर लेते हो कैपिटल असेट में, अगर आप अपने स्टॉक इन ट्रेड को कन्वर्ट कर लेते हो कैपिटल एसेट में, तो जिस दिन आपने कन्वर्जन किया है उस दिन की जो एफएमवी होगी वो आपके लिए बिजनेस इनकम हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, आप लोग का जनरेटर्स का काम है, जिससे बिजली जनरेट होती है ना, आपका जनरेटर का काम है, राइट? तो आप जनरेटर्स में डील करते हो, जनरेटर्स आपके लिए क्या है? Stock in trade. आपको अपने ऑफिस के लिए एक जनरेटर की जरूरत थी, तो आपने क्या किया, अपने ही स्टॉक में से एक जनरेटर निकाला और अपने ऑफिस में इंस्टॉल कर लिया। जैसे ही आपने अपने स्टॉक में से जनरेटर निकाल के ऑफिस में इंस्टॉल किया, वो आपके लिए फिक्स्ड असेट बन गई। जो जनरेटर आपने ऑफिस में इंस्टॉल कर लिया है वो बेचने के लिए खरीदा नहीं गया, आप वो, वो यूज करने के लिए खरीदा गया। जो स्टॉक इन ट्रेड में आपके पास जनरेटर पड़े हुए थे वो बेचने के लिए पड़े हुए थे, लेकिन स्टॉक इन ट्रेड में से एक जनरेटर निकाल के आपने अपने ऑफिस में इंस्टॉल कर लिया, आपने उस जनरेटर को फिक्स्ड असेट में कन्वर्ट कर दिया। तो लॉ मेकर बोलता है कि जिस दिन आपने अपने जनरेटर को ऑफिस में इंस्टॉल कर दिया, जनरेटर को आपने अपनी फिक्स्ड असेट बना लिया, उस दिन की जो एफएमवी है जनरेटर की वो आपके पास क्या बन जाएगी? बिजनेस इनकम बन जाएगी।
इसके बाद क्या आपके पास स्पेक्यूलेटिव ट्रांजैक्शन नहीं होते? क्या आपके पास स्पेक्यूलेटिव ट्रांजैक्शन नहीं होते? अगर आप हेजिंग कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो in respect of raw material, merchandise, stock and share. Sir ये हेजिंग कॉन्ट्रैक्ट क्या होते हैं? बेटा ये हेजिंग कॉन्ट्रैक्ट वो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं जिसमें आप आज की डेट पे फ्यूचर डेट के ट्रांजैक्शन की जो भी कंडीशंस हैं उसे लॉक कर देते हो। मतलब आपके और मेरे बीच में आज एक कॉन्ट्रैक्ट हो गया कि मैं तीन महीने के बाद आपसे ten thousand KG of raw material खरीदूंगा एट रुपीज फिफ्टी पर केजी। तो आज कॉन्ट्रैक्ट हो गया तीन महीने बाद का कि मैं तीन महीने के बाद आपसे दस हजार KG raw material fifty rupees पर केजी में खरीदूंगा। डेट, क्वांटिटी, रेट आज फिक्स हो गया। इसको बोलते हैं हेजिंग कॉन्ट्रैक्ट। ये कॉन्ट्रैक्ट्स क्यों करे जाते हैं? ताकि फ्यूचर में अगर प्राइसेस में कोई फ्लक्चुएशन आ रही है तो हम उस फ्लक्चुएशन को अवॉइड कर सकें। तीन महीने बाद उस रॉ मटेरियल का प्राइस पचपन भी हो सकता था, फोर्टी फाइव भी हो सकता था, तो हमने उस फ्लक्चुएशन को अवॉइड करने के लिए आज क्या कर लिया, आज प्राइस लॉक कर दिया। इसको बोलते हैं हेजिंग कॉन्ट्रैक्ट। तो अगर आप हेजिंग कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो तो वहां पर आपके पास इसे स्पेक्यूलेटिव ट्रांजैक्शन नहीं मानते। सिमिलरली अगर आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो जैसा हेजिंग कॉन्ट्रैक्ट होता है वैसा ही फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट होता है। इसमें आपका डेट, क्वांटिटी, अमाउंट पहले से फिक्स हो जाता है। तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट अगर आप कर रहे हो तो ये स्पेक्यूलेटिव नहीं है, क्योंकि हेजिंग कॉन्ट्रैक्ट के अंदर भी फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के अंदर भी दोनों कॉन्ट्रैक्ट्स में एक्चुअल डिलीवरी होती है। स्पेक्यूलेटिव ट्रांजैक्शन वो होता है जहां पर एक्चुअल डिलीवरी ना हो, लेकिन हेजिंग कॉन्ट्रैक्ट के अंदर और फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एक्चुअली में डिलीवरी होती है। अगर आप, अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो in derivatives electronically through SEBI registered stock broker और दी सब ब्रोकर और the intermediary in the recognised stock exchange. आजकल बहुत चल रहा है options and futures, F and O जिसको बोलते हैं। तो आजकल आप देखते हो ना लोग एफ एंड ओ में बड़ा वो करते हैं, सर कॉल खरीद ली, सर पुट खरीद ली, कॉल बेच दी, पुट बेच दी, ये बातें आप सुनते रहते हो। तो ये ट्रेडिंग है। तो अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो डेरिवेटिव्स की, option and futures are what derivatives, options and futures are what derivatives. तो अगर आप डेरिवेटिव्स की ट्रेडिंग कर रहे हो तो सर इसको क्लियरली बोल दिया गया है कि ये आपके पास स्पेक्यूलेटिव ट्रांजैक्शन नहीं है, ये नॉर्मल बिजनेस की तरह डील किया जाएगा। अगर आप ट्रेडिंग करते हो इन कॉमोडिटी डेरिवेटिव्स, तो कॉमोडिटी डेरिवेटिव्स क्या होता है सर? यहां पर कॉमोडिटीज बिकती हैं।
स्टॉक एक्सचेंज में सिक्योरिटीज बिकती है, स्टॉक एक्सचेंज में सिक्योरिटीज बिकती है, share, debentures, bond. Commodity market के अंदर कमोडिटी बिकती है, पल्सेस, स्टील, गोल्ड, सिल्वर। तो अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो कमोडिटी डेरिवेटिव्स की, तो यहां पर भी आपके पास इसे स्पेक्यूलेटिव ट्रांजैक्शन नहीं माना गया है, राइट। अच्छा, जब आप सिक्योरिटीज की ट्रेडिंग करते हो तो वहां पे एसटीटी इन्वॉल्व होता है, जब आप कमोडिटी की ट्रेडिंग करते हो तो वहां पे सीटीटी इन्वॉल्व होता है, वहां पे सीटीटी इन्वॉल्व होता है, commodity transaction tax. However, the requirement of chargeability of commodity transaction tax is not applicable in respect of trading in agricultural commodity derivative. Agricultural commodity derivative की अगर आप ट्रेडिंग करते हो तो this is not a speculative transaction. This is not a speculative transaction, this is just like a normal transaction. ठीक है, ये एक ऐसा ट्रांजैक्शन है जहां पे सीटीटी इन्वॉल्व नहीं होता। कमोडिटी मार्केट के अंदर, कमोडिटी मार्केट के अंदर जब आप ट्रेडिंग करते हो कमोडिटी डेरिवेटिव्स की, तो वहां पे सीटीटी इन्वॉल्व होता है। लेकिन अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो एग्रीकल्चरल कमोडिटी डेरिवेटिव की, अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो एग्रीकल्चरल कमोडिटी डेरिवेटिव की, तो वहां पर सीटीटी इन्वॉल्व नहीं होता। याद रखना, जब भी आप कमोडिटी डेरिवेटिव्स की ट्रेडिंग करते हो, याद रखना जब भी कमोडिटी डेरिवेटिव्स की ट्रेडिंग करते हो या फिर आप स्टॉक्स की ट्रेडिंग करते हो, स्टॉक डेरिवेटिव्स की ट्रेडिंग करते हो, वहां पर इसे स्पेक्यूलेटिव नहीं माना जाता। ये आपके पास नॉर्मल बिजनेस होता है। जब pgbp का क्वेश्चन आता है या टोटल इनकम का क्वेश्चन आता है, वहां पर यह पॉइंट डाला जा सकता है। सेट ऑफ के अंदर ये वाला पॉइंट डाला जा सकता है, राइट। तो सेट ऑफ के अंदर खासकर आपको ध्यान रखना है कि ट्रेडिंग इन डेरिवेटिव्स और ट्रेडिंग इन कमोडिटी डेरिवेटिव्स, ये आपके पास स्पेक्यूलेटिव ट्रांजैक्शंस नहीं होते। These are to be considered as non speculative business. ये दोनों पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है जी। चलिए सर, हमने बेसिस ऑफ चार्ज कंप्लीट कर लिया। अब बात कर लेते हैं सेक्शन नंबर 29 की, how to compute the PGBP income. Section 28 में जो इनकम्स लिखी हुई हैं, सेक्शन 28 में जो इनकम्स लिखी हुई हैं उनका कंप्यूटेशन कैसे करा जाएगा as per section 30 to section 43 D. Section 30 से लेकर सेक्शन 43 डी आपकी हेल्प करेंगे इस इनकम को कंप्यूट करने में। आइए बात करते हैं सेक्शन नंबर 30 की। सेक्शन नंबर 30 कहता है कि सर जिस बिल्डिंग में आप अपना बिजनेस चला रहे हो, जिस बिल्डिंग में आप अपना प्रोफेशन रन कर रहे हो, उस बिल्डिंग के जो खर्चे हैं वो हम आपको अलाउ करेंगे। अगर आप बिल्डिंग को एज अ टेनेंट यूज कर रहे हो, एज अ किराएदार आप उसमें रहते हो, तो जो भी रेंट आप पे करोगे उसका खर्चा आपको मिलेगा। जो भी आप करंट रिपेयर्स कराओगे, करंट रिपेयर्स मतलब रेवेन्यू नेचर के रिपेयर्स, जो भी आप रेंट पे करोगे, जो भी आप रेवेन्यू नेचर के रिपेयर्स करवाओगे, जो भी आप म्युनिसिपल टैक्सेस पे करोगे या जो भी आपने इंश्योरेंस प्रीमियम पे करा है उसका खर्चा आपको अलाउ कर दिया जाएगा।
और एज अ ओनर अगर आपने ऑक्यूपाई कर रखा है तो उस केस में जो रेवेन्यू नेचर का खर्चा है रिपेयर्स का, वो आपको अलाउ होगा, म्युनिसिपल टैक्सेस आपको अलाउ होंगे, इंश्योरेंस प्रीमियम जो आपने पे करा है वो भी आपको अलाउ होगा। इसके अलावा बिल्डिंग का डेप्रीसिएशन भी आपको अलाउ होगा। बस डेप्रीसिएशन आपको कहां मिलेगा? सेक्शन नंबर 32 में। अगर कैपिटल रिपेयर्स आपने करे हैं, मतलब कैपिटल नेचर का रिपेयर करा है, तो वहां पर आपको डिडक्शन नहीं मिलेगी, लेकिन आपको डेप्रीसिएशन जो है वो अलाउ करा जाएगा। कैपिटल नेचर के रिपेयर पे खर्चा अलाउ नहीं होता, डेप्रीसिएशन मिल जाता है। अगर कैपिटल रिपेयर टेनेंट ने कराई है, टेनेंट ने कोई कैपिटल एक्सपेंडिचर करा है प्रॉपर्टी में, तो उस कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए हम टेनेंट को डीम्ड ओनर मान लेंगे। उस कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए हम टेनेंट को डीम्ड ओनर मान लेंगे और हम डेप्रीसिएशन अलाउ करेंगे टेनेंट को। अगर टेनेंट ने कोई कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है बिल्डिंग पे, तो उस खर्चे के लिए हम टेनेंट को ओनर मानेंगे और उसको भी डेप्रीसिएशन का खर्चा अलाउ कर देंगे। अगर असेसी अपनी ही बिल्डिंग में अपना धंधा चला रहा है, असेसी अपनी ही बिल्डिंग में अगर अपना धंधा चला रहा है, तो वो नोशनल रेंट का खर्चा क्लेम नहीं कर सकता। आपने एक्चुअली में जब रेंट पे करा है उसी का खर्चा आप क्लेम कर सकते हो, नोशनल रेंट का खर्चा आप क्लेम नहीं कर सकते। इसके बाद आता है आपके पास सेक्शन नंबर 31। सेक्शन नंबर 31 बात करता है सर प्लांट से रिलेटेड, मशीनरी से रिलेटेड, फर्नीचर से रिलेटेड एक्सपेंसेस की। तो अगर आपने करंट रिपेयर्स करवाया है या फिर इंश्योरेंस करवाया है प्लांट मशीनरी का, फर्नीचर का, जिसे आप बिजनेस में यूज करते हो, उसका खर्चा आपको सेक्शन 31 में मिल जाएगा। अगर आपने प्लांट एंड मशीनरी किराए पर ली है, फर्नीचर किराए पर लिया है, तो उसका जो आप रेंट देते हो उसका खर्चा भी आपको मिल जाएगा। बस द ओनली डिफरेंस इज कि वो डिडक्शन आपको सेक्शन 37 में मिलेगी, ना कि सेक्शन 31 में। कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपके पास प्लांट मशीनरी फर्नीचर बिजनेस में यूज हो रहे हैं तो उनके करंट रिपेयर्स का खर्चा, उनके इंश्योरेंस का खर्चा, उनके रेंट का खर्चा आपको अलाउ होगा। अगर कैपिटल नेचर के रिपेयर्स आपने करवाए हैं, अगर कैपिटल नेचर के रिपेयर्स आपने करवाए हैं तो उस केस में क्या होगा सर, कैपिटल नेचर के रिपेयर्स पे हमको डेप्रिसिएशन मिलेगा। कैपिटल नेचर के रिपेयर्स पे हमको क्या मिलेगा, डेप्रिसिएशन अलाउ किया जाएगा। आइए सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन pgbp का डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन सर, डेप्रिसिएशन आपको कब मिलेगा? जब आप फॉलोइंग कंडीशंस को सेटिस्फाई कर दोगे। पहला सर, आपके पास असेट की ओनरशिप होनी चाहिए। अगर आप असेट के मालिक नहीं हो, अगर आप असेट के ओनर नहीं हो, तो आप डेप्रिसिएशन का खर्चा क्लेम नहीं कर सकते। डेप्रिसिएशन का खर्चा सिर्फ और सिर्फ उसके मालिक को मिलता है। ओनरशिप होली हो सकती है या फिर पार्टली हो सकती है। आप असेट के कंप्लीट ओनर हो सकते हो। अगर आप कंप्लीट ओनर हो तो आपको 100% डेप्रिसिएशन मिल जाएगा। और अगर आप पार्टली उसको ओन करते हो तो जितना भी आपका शेयर है उस असेट के अंदर आपको वो मिल जाएगा। जैसे मान लीजिए आपने और मैंने मिलके एक ट्रक खरीदा।
आपने और मैंने मिलके एक ट्रक खरीदा, इस ट्रक में मेरी ओनरशिप 60% की है और आपकी ओनरशिप इसके अंदर 40% की है। आपकी ओनरशिप इसमें 40% की है। हम इस ट्रक पे डेप्रीसिएशन निकालेंगे। सपोज कर लो डेप्रीसिएशन 1 लाख आ गया, तो मुझे 1 लाख का 60% मिलेगा, मुझे 1 लाख का 60% मिलेगा और आपको 1 लाख का 40% मिलेगा। मुझे 1 लाख का 60% मिलेगा और आपको 1 लाख का 40% दिया जाएगा। आपको असेट को यूज करना है, आपको असेट को यूज करना है for the purpose of business और प्रोफेशन। आपको असेट को यूज करना है for the purpose of business और प्रोफेशन। अगर ये बिजनेस और प्रोफेशन में यूज नहीं होती तो डेप्रीसिएशन नहीं मिलेगा। इसके बाद कहता है must be used during the previous year. आपकी asset during the previous year use होनी चाहिए, इस्तेमाल होनी चाहिए। अगर ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर आपने असेट को यूज नहीं किया, ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर अगर आपने असेट को यूज नहीं किया तो आपको डेप्रीसिएशन अलाउ नहीं होगा। If any of the above conditions is not satisfied, depreciation shall not be allowed. Sir आपको एक बात याद रखनी है कि आपको डेप्रीसिएशन का खर्चा क्लेम करना मैंडेटरी है। आप ये डेप्रीसिएशन का खर्चा मांगो चाहे ना मांगो, इनकम tax वाले आपको ये खर्चा हमेशा अलाउ करके चलते हैं। डेप्रीसिएशन आपको अलाउ होगा जब आपकी असेट पुट टू यूज होगी। आपने असेट खरीद ली है, आपने असेट खरीद ली है तो खरीदने पे डेप्रीसिएशन नहीं मिलेगा, खरीदने पे डेप्रीसिएशन नहीं मिलेगा। जब आप इसे पुट टू यूज करोगे तभी आपको डेप्रीसिएशन मिलेगा। हमारे पास तीन तरीके के डेप्रीसिएशन होते हैं। एक हमारे पास नॉर्मल डेप्रीसिएशन होता है। जितने भी असेसी हैं, हर असेसी को इनकम tax के अंदर जो डेप्रीसिएशन मिलता है वो ब्लॉक ऑफ असेट पे मिलता है और डब्ल्यूडीवी बेसिस पे मिलता है। ठीक है, ब्लॉक ऑफ असेट पे मिलता है और डब्ल्यूडीवी बेसिस पे मिलता है। सर ब्लॉक ऑफ असेट क्या होती है? बेटा ब्लॉक ऑफ असेट का मतलब होता है group of asset. Block of asset का मतलब होता है ग्रुप ऑफ असेट। हम असेट्स का ग्रुप बनाते हैं और ग्रुपिंग करने के लिए हम क्या देखते हैं कि असेट का क्लास सेम होना चाहिए और असेट का रेट ऑफ डेप्रीसिएशन सेम होना चाहिए। जिन असेट्स का क्लास सेम है, जिन असेट्स का रेट ऑफ डेप्रीसिएशन सेम है, उनको हम लोग एक ग्रुप में डाल देते हैं, एक ब्लॉक में डाल देते हैं। तो जैसे आपके पास चार मशीनरी है, आपके पास चार मशीनरी है, तो प्लांट एंड मशीनरी आपके पास क्या हो गया, एक क्लास हो गया। प्लांट एंड मशीनरी एक क्लास हो गया। आपकी असेट ए पे 15% का डेप लगता है, असेट बी पे 15% का डेप लगता है, तो हम इनका एक ब्लॉक बना देंगे, ब्लॉक 15%। आपकी असेट सी पे 40% का डेप लगता है, असेट डी पे 40% का डेप लगता है, हम इसका ब्लॉक बना देंगे, अकाउंट्स के अंदर आप जब डेप्रिसिएशन चार्ज करते हो तो आप इंडिविजुअल असेट पे चार्ज करते हो, यहां पर ऐसा नहीं है। यहां पर आप डेप्रिसिएशन ब्लॉक पे चार्ज करते हो, ग्रुप ऑफ असेट पे चार्ज करते हो। तो सर ब्लॉक ऑफ असेट का मतलब होता है ग्रुप ऑफ असेट जो फॉल करती है within the same class of asset. Total हमारे पास चार क्लासेस है। टेंजिबल असेट्स में बिल्डिंग का एक क्लास है, प्लांट एंड मशीनरी का एक क्लास है, फर्नीचर का एक क्लास है, और एक क्लास आपके पास इंटेंजिबल असेट्स का है जिसमें आपके पास know how, patents, copyright, trademark आ जाते हैं। तो नॉर्मली हम सबको जो डेप्रीसिएशन देते हैं वो ब्लॉक ऑफ असेट मेथड से देते हैं डब्ल्यूडीवी बेसिस पे। इसके बाद आपको एडिशनल डेप्रीसिएशन मिलता है। अगर आप एक मैन्युफैक्चरर हैं या फिर आप पावर जनरेशन में इन्वॉल्व हैं तो आपको एडिशनल डेप्रीसिएशन मिलता है नई प्लांट एंड मशीनरी खरीदने पे। इसके बाद अगर आप पावर जनरेशन में इन्वॉल्व हैं तो आपको ऑप्शन मिलता है स्ट्रेट लाइन मेथड से डेप्रीसिएशन क्लेम करने का। यह एक लौता एक्सेप्शन है पूरे pgbp के अंदर जहां पे आप straight line method of depreciation लगा सकते हो। अदरवाइज हमेशा क्या होता है, block of asset method WDV basis पे ही अलाउ किया जाता है, राइट। अब सर हमारे पास डेप्रीसिएशन का रेट क्या है, जो जनरल रेट्स है मैं वो एक बार आपको बता देता हूं। अगर रेसिडेंशियल पर्पस की बिल्डिंग है अदर देन होटल तो पांच परसेंट लगेगा। कमर्शियल बिल्डिंग है इंक्लूडिंग होटल तो उस पर दस परसेंट लगेगा। तो जितने भी आपके ऑफिसेस हैं, गोडाउन है, वेयर हाउसेस हैं, उन पे दस परसेंट लगेगा। जो आपके रेसिडेंशियल बिल्डिंग है जैसे गेस्ट हाउस वगैरह, उन पे फाइव परसेंट लगेगा। होटल जो है आपका वो आपके पास दस परसेंट के लिए आएगा। अगर कोई टेम्पररी बिल्डिंग्स हैं उन पे फोर्टी परसेंट लगेगा। फर्नीचर में एक ही रेट ऑफ डेप्रीसिएशन है टेन परसेंट का। जनरली आपकी जो प्लांट एंड मशीनरी है उस पर फिफ्टीन परसेंट लगता है। मोटर कार अगर आपके पास नॉर्मल वाली है, मतलब आपने अपने बिजनेस के यूज के लिए खरीदी है, तो पंद्रह परसेंट लगता है। लेकिन अगर आप as a taxi motor car को यूज करते हो, मतलब आप ओला उबर वाले बंदे हो, आपने टैक्सीज चलाने के लिए गाड़ी को खरीदा है, राइट, आपका टैक्सी का बिजनेस है, तो उस केस में आपको थर्टी परसेंट का डेप्रीसिएशन मिलता है। अगर आपने कार खरीदी है तेईस अगस्त उन्नीस से लेकर इकतीस मार्च बीस के बीच में, आपने कार खरीदी है तेईस अगस्त उन्नीस से इकतीस मार्च बीस के बीच में, तो आपका पंद्रह पंद्रह डेप्रीसिएशन बढ़ जाता है। अगर आपका रनिंग ऑन हायर का बिजनेस है, आप कार को रन करते हो ऑन हायर, मतलब आपका टैक्सी का धंधा है बेसिकली, आपका टैक्सी का धंधा है बेसिकली, तो नॉर्मली आपको थर्टी मिलता है, लेकिन अगर इस पीरियड में असेट खरीदी है तो फोर्टी फाइव मिलेगा।
अगर आपने रनिंग ऑन हायर के लिए नहीं खरीदी, आपने रनिंग ऑन हायर के लिए नहीं खरीदी, अपने बिजनेस यूज के लिए खरीदी है। फॉर एग्जाम्पल आपने अपने सीईओ के लिए कोई कार खरीदी है, आपने डायरेक्टर के लिए कोई कार खरीदी है, तो नॉर्मली आपको 15% मिलता है। लेकिन अगर आपने इस पीरियड में असेट खरीदी है 23 अगस्त 19 से 31 मार्च 20 के बीच में, तो आपको 30% का डेप मिलेगा, 15% एक्स्ट्रा। कंप्यूटर्स के ऊपर आपके पास 40% का डेप है, बुक्स के ऊपर आपके पास 40% का डेप है, इनटेंजिबल असेट्स पे आपका 25% का डेप है। याद रखना गुडविल के ऊपर डेप नहीं लगता, गुडविल के ऊपर कोई डेप्रिसिएशन नहीं लगता। गुडविल आपके लिए नॉन डेप्रिशिएबल असेट होती है। अब सर ये ब्लॉक ऑफ असेट कैसे काम करता है, ब्लॉक ऑफ असेट आपके पास कैसे काम करता है, आइए इसकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम ब्लॉक के अंदर जो ओपनिंग डब्ल्यूडीवी होती है बेटा वो पकड़ लेते हैं। ओपनिंग डब्ल्यूडीवी मतलब सर हमारे पास साल के पहले दिन जो ब्लॉक में वैल्यू है हम वो पकड़ लेते हैं, opening WDV of the block. फिर हम इसके अंदर ऐड करते हैं वो असेट्स जो हमने ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर खरीदी, assets acquired during the previous year जो हमने खरीदी हम उसको ऐड करते हैं। अब यहां पर हम असेट्स का बाइफर्केशन करते हैं। सर वो असेट जो हमने खरीदी और पुट टू यूज भी करी और पुट टू यूज का पीरियड 180 डेज से ज्यादा का था, वो असेट जो हमने खरीदी और पुट टू यूज करी और पुट टू यूज का पीरियड 180 डेज से कम का था, वो असेट जो हमने खरीदी लेकिन हमने पुट टू यूज नहीं करी, वो असेट जो हमने खरीदी और हमने पुट टू यूज नहीं करी। अब प्लीज मेरी बात ध्यान से रखना, जो असेट हमने खरीदी और पुट टू यूज नहीं करी ये ब्लॉक के अंदर तो जाएगी, ये ब्लॉक के अंदर तो जाएगी, लेकिन इसके ऊपर आप कोई भी डेप्रीसिएशन चार्ज नहीं करोगे। ये ब्लॉक के अंदर तो जाएगी लेकिन इसके ऊपर आप कोई भी डेप्रीसिएशन चार्ज नहीं करोगे। इसमें से माइनस कर देंगे जितनी भी असेट्स आपने बेच दी, जितनी भी असेट्स आपने बेच दी और जिस प्राइस पे आपने बेची, जो आपका सेलिंग प्राइस है उस प्राइस को यहां पर माइनस करेंगे। जिस प्राइस पे आपने असेट को बेचा, जो सेलिंग प्राइस था, हम उस सेलिंग प्राइस को यहां पर माइनस कर देंगे। ये आपके पास closing WDV of the block आ जाएगा। ये आपके पास जो ब्लॉक की वैल्यू आ रही है ये आपके पास साल के आखिरी दिन पे आ रही है।
ये आपके पास साल के आखिरी दिन पर आ रही है। और बेटा याद रखना, इनकम tax के अंदर जो डेप्रीसिएशन लगता है वो ईयर एंड पे, ईयर एंड पे जो ब्लॉक की वैल्यू होती है, ईयर एंड पे जो ब्लॉक की वैल्यू होती है उसी वैल्यू के ऊपर आपका डेप्रीसिएशन चार्ज होता है। ईयर एंड पे आपकी जो वैल्यू होती है उसी वैल्यू पे आपका डेप्रीसिएशन चार्ज होता है। प्लीज जरा ध्यान से देखिएगा, प्लीज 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 जरा ध्यान से देखिएगा। मान लेते हैं आपके पास opening WDV of the block है। ये ब्लॉक मैंने कौन सा लिया है सर? ये ब्लॉक मैंने ले लिया है 15%। Block plant and machinery 15% का ब्लॉक मैंने ले लिया है। क्वेश्चन में दे रखा है कि आपके पास ओपनिंग डब्ल्यूडीवी में तीन असेट है, ए बी और सी, और इनकी वैल्यू है 10 लाख रुपए की। ब्लॉक की एक खासियत होती है, ब्लॉक के अंदर जब असेट जाती है तो असेट अपनी इंडिविजुअल आइडेंटिटी खो देती है, ब्लॉक की जो वैल्यू होती है वो मानी जाती है। मतलब यहां पर आपके पास तीन असेट्स हैं, हमें यह तो पता है, लेकिन इंडिविजुअली इन असेट्स की वैल्यू क्या है हमें नहीं पता। ब्लॉक में तीन असेट्स हैं ए बी सी, ये हमको पता है, लेकिन इंडिविजुअली इन असेट्स की वैल्यू क्या है ये हमको नहीं पता। हमें यह पता है कि ये तीनों मिलाकर 10 लाख की है। ये ब्लॉक की खासियत है कि ब्लॉक के अंदर जब असेट जाएगी तो वो अपनी आइडेंटिटी खो देगी। तो जैसे समुद्र होता है ना, समुद्र में छोटी छोटी नदियां जाके मिलती हैं, तो जैसे ही छोटी छोटी नदियां जाके समुद्र में मिलती हैं, नदियां अपनी आइडेंटिटी खो देती हैं, समुद्र की आइडेंटिटी रहती है। तो बिल्कुल वैसा ही है, ये छोटी छोटी नदियां हैं और ये समुद्र है। छोटी छोटी नदियां जब समुद्र में जाएंगी अपनी आइडेंटिटी खो देंगी। इसके अंदर हम ऐड करेंगे वो असेट जो हमने पुट टू यूज करी, जो हमने पुट टू यूज करी फॉर मोर देन और इक्वल टू 180 डेज। तो मान लो हमने असेट डी खरीदी है जिसको हमने पुट टू यूज किया है फॉर मोर देन और इक्वल टू 180 डेज। सपोज कर लेते हैं इसकी वैल्यू 5 लाख रुपए की है। इसमें हमको प्लस करना होता है put to use for less than 180 days. मान के चलते हैं यहां पर कोई भी एसेट नहीं है ऐसी। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे नॉट पुट टू यूज। मान लेते हैं हमने असेट ई खरीदा है लेकिन ई अभी तक हमने पुट टू यूज नहीं करा। हमने असेट ई खरीदा है लेकिन ई अभी तक हमने पुट टू यूज नहीं किया। माइनस कर देते हैं कि इसमें से हमने असेट बी और सी सोल्ड कर दिया। बी और सी हमने सोल्ड कर दिया 4 लाख रुपए में। हमारे पास क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी आ जाएगी कितने की? हमारे पास क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी आ जाएगी 14 लाख रुपए की।
अब प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनना। इस क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी के अंदर, इस क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी के अंदर वो वाली असेट की वैल्यू भी है जिसे हमने अभी तक पुट टू यूज नहीं किया। इस 3 लाख रुपए के ऊपर कोई भी डेप्रिसिएशन नहीं लगना। ये वाले 14 लाख के अंदर ये वाली 3 लाख की वैल्यू इंक्लूडेड है। तो अपन अब क्या करेंगे, इस 14 लाख में से 3 लाख पे कोई डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं करेंगे और बचे हुए 11 लाख पे हम लोग डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे 15% का। बचे हुए 11 लाख पे हम लोग डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे 15% का, यानी कि 1,65,000 का। तो आपके पास 165 का डेप्रिसिएशन आएगा। नेक्स्ट ईयर की आपकी जो ओपनिंग डब्ल्यूडीवी आएगी वो कितनी आएगी सर? नेक्स्ट ईयर की ओपनिंग डब्ल्यूडीवी आएगी ये वाला 14 लाख, ये वाला 14 लाख माइनस ये वाला 165। नेक्स्ट ईयर की ओपनिंग डब्ल्यूडीवी आएगी 12,35,000, राइट। समझ में आ गया क्या करना है? हाँ सर समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। अब अगला पॉइंट करते हैं, depreciation allowed at half rate. Depreciation allowed at half rate, depreciation allowed at half rate का मतलब क्या हुआ? आपका डेप्रिसिएशन का रेट आधा कर दिया जाएगा। आपके डेप्रिसिएशन का रेट आधा कर दिया जाएगा। अगर 10% का डेप्रिसिएशन है तो 5% मिलेगा, 40% का डेप्रिसिएशन है तो 20% मिलेगा। ऐसा कब होगा? जब आप दो कंडीशंस को सेटिस्फाई करोगे। जब दो कंडीशंस को सेटिस्फाई करोगे तो डेप्रिसिएशन का रेट आधा कर दिया जाएगा। पहली कंडीशन, आपने असेट खरीदी है और पुट टू यूज करी है सेम ईयर में। जिस ईयर में असेट खरीदा है उसी ईयर में असेट को पुट टू यूज किया है और पुट टू यूज का पीरियड लेस देन 180 डेज का है। पुट टू यूज का पीरियड लेस देन 180 डेज का है। प्लीज मेरी बात को ध्यान से देखिएगा। मान लीजिए आपने असेट परचेज करी है 15 जुलाई 2023 को, आपने परचेज करी है, दिस इज परचेज, और आपने असेट पुट टू यूज किया है मान लेते हैं 15 नवंबर 23 को। तो आपने असेट खरीदी कब है? आपने असेट खरीदी है 23-24 में, आपने असेट पुट टू यूज करी है 23-24 के अंदर ही। अब आपके पास पुट टू यूज का पीरियड कितना है सर? 15 नवंबर से लेकर अगर आप 31 मार्च तक कैलकुलेट करोगे तो आपके पास ये पीरियड लेस देन 180 डेज का निकलेगा। आपके पास ये पीरियड लेस देन 180 डेज का निकलेगा। आपका हाफ रेट ऑफ डेप्रिसिएशन लगेगा, आपका हाफ रेट ऑफ डेप्रिसिएशन लगेगा। सर यहीं पे अगर मैं आपसे बोलूं, यहीं पे अगर मैं आपसे बोलूं कि मान लो आपने असेट 15 जुलाई को खरीदी है और आपने असेट, आपने असेट 1 अप्रैल 24 को पुट टू यूज करी है। आपने असेट खरीदी 23-24 में है, लेकिन आपने असेट पुट टू यूज 24-25 में करी है। तो यहां पर आपके पास हाफ रेट नहीं लगेगा, यहां पर आपके पास फुल रेट लगेगा। यहां पर आपके पास फुल रेट लगेगा क्योंकि खरीदी आपने 23-24 में है और पुट टू यूज आपने 24-25 में करी है। इवन अगर आपने 24-25 में इसे एक दिन के लिए पुट टू यूज किया होता, इवन आपने 24-25 में इसे एक दिन के लिए पुट टू यूज किया होता तो भी आपके पास फुल रेट ऑफ डेप्रिसिएशन लगता। क्यों? क्योंकि खरीदी पिछले साल थी, खरीदी 23-24 में है, पुट टू यूज 24-25 में करी है, सेम ईयर में पुट टू यूज नहीं हुआ। आपका हाफ रेट कब होता है? जब सेम ईयर में पुट टू यूज हो जाए। आपका हाफ रेट कब होता है? जब सेम ईयर में पुट टू यूज हो जाए। अगर सेम ईयर में पुट टू यूज नहीं हो रहा, भले ये एक दिन के लिए इस्तेमाल हुई है, आपको यहां पे फुल रेट ऑफ डेप्रिसिएशन मिलेगा। क्लियर है? अगर आपने असेट 23-24 में खरीदी और 23-24 में आपने पुट टू यूज नहीं करी तो 23-24 में आपको कोई डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। डेप्रिसिएशन आपको 24-25 में ही मिलेगा और 24-25 में आपको फुल रेट मिलेगा। यानी कि हाफ रेट कब करना है? जिस ईयर में खरीदी है उसी ईयर में पुट टू यूज करी है, जिस ईयर में खरीदी है उसी ईयर में पुट टू यूज करी है और पुट टू यूज का पीरियड 180 डेज से कम का है। ठीक है जी। अब अगला पॉइंट निकल कर आता है कि सर आपको कोई भी डेप्रिसिएशन अलाउड नहीं होगा अगर आपने ब्लॉक की सारी असेट्स बेच दी हैं। अगर आपने ब्लॉक की सारी असेट्स बेच दी हैं, अगर आपने ब्लॉक की सारी असेट्स बेच दी हैं तो बाबू वहां पर आपको कोई भी डेप्रिसिएशन अलाउ नहीं करा जाएगा। ऐसे केस में आपके पास दो सिनेरियोज बनेंगे, या तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आएगा या तो शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस निकल कर आएगा। जैसे मान लो एक ब्लॉक है, मान लो एक ब्लॉक है 15% का, ठीक है, इसकी ओपनिंग डब्ल्यूडीवी है, इसमें तीन असेट्स हैं ए बी और सी, मान लेते हैं 10 लाख रुपए की। ड्यूरिंग द ईयर आपने इसके अंदर पुट टू यूज करा था असेट डी, मान लेते हैं 5 लाख रुपए का। तो इस वक्त आपके ब्लॉक में चार असेट्स हैं, इस वक्त आपके ब्लॉक में चार असेट्स हैं और चारों असेट्स की वैल्यू मिला के 15 लाख की आती है। अब मान लो आपने सारी असेट्स बेच दी।
मान लो आपने सारी असेट्स बेच दी ए पॉइंट सत्रह लाख पचास हजार में, बी पॉइंट आपने बेच दी बारह लाख पे। प्लीज मेरी बात को सुनना, ब्लॉक की आइडेंटिटी असेट से बनती है, ब्लॉक की आइडेंटिटी असेट से बनती है, और अगर आपने सारी असेट्स बेच दी हैं मतलब ब्लॉक के अंदर असेट ही नहीं है, मतलब ब्लॉक एग्जिस्ट ही नहीं करता। अब जब ब्लॉक में असेट ही नहीं है, ब्लॉक एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो आपको pgbp के अंदर कभी भी कोई डेप्रीसिएशन नहीं मिलेगा। pgbp के अंदर आपको कोई भी डेप्रीसिएशन अलाउ नहीं किया जाएगा। क्यों नहीं करा जाएगा? As block ceases to exist. जब ब्लॉक में असेट ही नहीं है तो ब्लॉक एग्जिस्ट ही नहीं करता, और अगर ब्लॉक एग्जिस्ट ही नहीं करता तो डेप्रीसिएशन नहीं मिलेगा। अब अगर आप ध्यान से देखो तो सेल वैल्यू जो है वो ब्लॉक वैल्यू से ज्यादा है। आपने पंद्रह लाख की चीज सत्रह लाख पचास हजार में बेची, तो यहां पर आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आएगा दो लाख पचास हजार का अंडर सेक्शन फिफ्टी। एक बात हमेशा याद रखना कि जब भी डेप्रिशिएबल असेट बिकती है तो वहां पे हमेशा शॉर्ट टर्म गेन ही निकलता है, कभी लॉन्ग टर्म गेन नहीं निकलता। दूसरा केस, आपने पंद्रह लाख की असेट, आपने पंद्रह लाख की असेट्स बारह लाख में बेच दी। ये चार असेट्स मिलाकर पंद्रह लाख की थी और आपने बारह लाख की बेच दी, तो यहां पर आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस निकल कर आएगा तीन लाख रुपए का under section fifty. Short term capital loss निकल कर आएगा अंडर सेक्शन फिफ्टी, राइट। तो एक केस आपको मैंने बता दिया। अगर आपने ब्लॉक की सारी असेट्स बेच दी, आपने अगर ब्लॉक की सारी असेट्स बेच दी, ब्लॉक सीजेस टू एग्जिस्ट होगा, तो ऐसे केस में या तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आएगा या तो शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस आएगा। अगर सेल प्राइस आपकी opening WDV plus asset purchase during the year से ज्यादा है तो गेन आएगा, और सेल प्राइस अगर कम है opening WDV plus assets purchase during the year, then आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस आएगा। अगर आपने पार्ट ऑफ द ब्लॉक बेच दिया, आपने सारा ब्लॉक नहीं बेचा, आपने पार्ट ऑफ द ब्लॉक बेच दिया, लेकिन पार्ट ऑफ द ब्लॉक की जो सेल वैल्यू थी, पार्ट ऑफ द ब्लॉक की जो सेल वैल्यू थी वो ब्लॉक वैल्यू से ज्यादा की थी। समझना मेरी बात को, समझना मेरी बात को। आपके पास एक ब्लॉक है फिफ्टीन परसेंट का, आपके पास एक ब्लॉक है फिफ्टीन परसेंट का, इसमें ओपनिंग डब्ल्यूडीवी में आपके पास तीन असेट्स पड़ी हुई हैं दस लाख रुपए की।
ड्यूरिंग द ईयर आपने असेट डी खरीदी है, मान के चलते हैं 5 लाख रुपए की। अब आप सारी असेट्स नहीं बेच रहे हो, अब आप सारी असेट्स नहीं बेच रहे हो, आपने part of the block sold किया है। मान लो आप असेट बी और सी बेच रहे हो, आपके पास टोटल 4 असेट्स हैं, लेकिन इन 4 में से आप केवल 2 असेट्स बेच रहे हो, बी और सी। आपने बी और सी बेच दिया, लेट सपोज कर लेते हैं 16 लाख रुपए पे। तो सर अगर मैंने यहां पे 16 लाख माइनस कर दिए तो मेरा ब्लॉक नेगेटिव हो जाएगा। ब्लॉक में अभी 2 असेट्स पड़ी हुई हैं, ब्लॉक में अभी 2 असेट्स पड़ी हुई है, ए और डी। इस ब्लॉक में 4 असेट्स थी, मैंने 2 असेट्स को बेचा है, अभी 2 असेट्स मेरे पास पड़ी हुई हैं। ये जो 2 असेट्स मैंने बेची हैं, इनकी सेल वैल्यू ब्लॉक वैल्यू से ज्यादा है। अगर मैं सेल वैल्यू को ब्लॉक वैल्यू से माइनस करूंगा तो ब्लॉक नेगेटिव हो जाएगा। बाबू ब्लॉक असेट होता है, ब्लॉक क्या है? ब्लॉक एक असेट है, और असेट की वैल्यू या तो पॉजिटिव होती है या तो जीरो होती है। ब्लॉक की वैल्यू कभी भी नेगेटिव नहीं होती। तो मैं यहां पर कभी भी 16 लाख माइनस नहीं कर पाऊंगा, मैं यहां पे 15 लाख ही माइनस करूंगा। मेरी ब्लॉक की वैल्यू क्या हो जाएगी? निल। अब बाबू निल के ऊपर डेप्रीसिएशन चार्ज करोगे तो डेप्रीसिएशन निकलेगा ही नहीं। निल के ऊपर डेप्रीसिएशन चार्ज करोगे, डेप्रीसिएशन तो निकलेगा ही नहीं। तो pgbp में आपके पास कोई डेप्रीसिएशन नहीं आएगा, लेकिन कैपिटल गेन के अंदर आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आएगा अंडर सेक्शन 50। आपकी जो सेल वैल्यू है वो आपकी ब्लॉक वैल्यू से ज्यादा है। सेल वैल्यू 16 लाख रुपए की थी, ब्लॉक वैल्यू 15 लाख रुपए की थी, आपके पास 1 लाख रुपए का शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आएगा। आपके पास 1 लाख रुपए का शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन निकलकर आ जाएगा, राइट। तो ये हो गया कि कब आपके पास कोई भी डेप्रीसिएशन चार्ज नहीं होगा। अच्छा सर बताओ, अगर सेल वैल्यू ब्लॉक वैल्यू से ज्यादा की नहीं होती, मान लो अगर सेल वैल्यू ब्लॉक वैल्यू से ज्यादा नहीं होती, आपके पास ओपनिंग डब्ल्यूडीवी 10 लाख की थी, आपने 5 लाख रुपए की असेट खरीदी, आपके पास 15 लाख आ गया। सपोज करो आपने बी और सी को 9 लाख रुपए में बेचा है, तो अब कोई टेंशन नहीं है। अब आपके पास ब्लॉक में असेट है ए और डी, और आपके पास ब्लॉक में वैल्यू है 6 लाख रुपए की। आपके पास ब्लॉक में असेट भी है ए और डी, और ब्लॉक में वैल्यू भी है 6 लाख रुपए की। आप इस 6 लाख रुपए के ऊपर डेप्रीसिएशन चार्ज करोगे। इसका मतलब यह हुआ कि डेप्रीसिएशन लगाने के लिए हमारे पास ब्लॉक में असेट होनी चाहिए, डेप्रीसिएशन लगाने के लिए हमारे पास ब्लॉक में वैल्यू होनी चाहिए। जब हमारे पास ब्लॉक में असेट होगी और जब हमारे पास ब्लॉक में वैल्यू होगी तो हमें डेप्रीसिएशन का खर्चा अलाउ कर दिया जाएगा।
इसके बाद अगला पॉइंट आपके पास निकल कर आता है additional depreciation. Additional depreciation, additional depreciation आपको किस पे मिलता है? एडिशनल डेप्रिसिएशन आपको मिलता है न्यू प्लांट और मशीनरी पे। सर किसको मिलता है? कोई भी असेसी जो मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रहा है, जो मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रहा है, कुछ भी बना रहा है, सर ये माउस बना रहा है, ये फोन बना रहा है, कुछ भी बना रहा है, राइट। या फिर कोई भी ऐसा असेसी जो पावर जनरेशन में इन्वॉल्व है, कोई भी ऐसा असेसी जो पावर जनरेशन में इन्वॉल्व है, वहां पर आपको क्या मिल जाएगा? एडिशनल डेप्रिसिएशन मिल जाएगा। तो हमारे पास एडिशनल डेप्रिसिएशन हमेशा दो ही असेसीज को मिलेगा, एक वो असेसीज जो मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रहे हैं और दूसरे वो असेसीज जो पावर जनरेशन में इन्वॉल्व है। एडिशनल डेप्रिसिएशन कब मिलेगा? जब आप नया प्लांट एंड मशीनरी खरीदोगे। जब आप नया प्लांट एंड मशीनरी खरीदोगे तभी आपको डेप्रिसिएशन मिलेगा। अगर आपने second hand plant and machinery खरीदा तो आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। एडिशनल डेप्रिसिएशन आपको असेट की लाइफ पे, असेट की लाइफ पे, किसी भी नई प्लांट एंड मशीनरी पे आपको एक ही बार एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलता है और एडिशनल डेप्रिसिएशन का जो रेट होता है वो होता है आपका ट्वेंटी परसेंट। ये हमेशा आपको पहले ही साल मिल जाता है। जो प्लांट एंड मशीनरी का फर्स्ट ईयर होगा, जो प्लांट एंड मशीनरी का आपका फर्स्ट ईयर होगा, उस फर्स्ट ईयर के अंदर आपको नॉर्मल डेप्रिसिएशन भी मिलेगा और आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन भी मिलेगा। एडिशनल डेप्रिसिएशन का रेट फिक्स है, आपको ट्वेंटी परसेंट से एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलता है। लेकिन अगर आपने during the previous year asset को पुट टू यूज किया है फॉर लेस देन 180 डेज, अगर ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर आपने असेट को पुट टू यूज किया है फॉर लेस देन 180 डेज, तो ऐसे केस में आपको पहले साल में दस परसेंट मिलेगा और बचा हुआ दस परसेंट आपको उसके अगले साल मिल जाएगा। ट्वेंटी परसेंट पूरा मिलेगा। लेकिन अगर आपके पुट टू यूज का पीरियड लेस देन 180 डेज का है तो पहले साल में आपको दस परसेंट मिलेगा और जो बचा हुआ दस परसेंट है वो आपको अगले साल दे दिया जाएगा। सर प्लांट एंड मशीनरी में क्या-क्या इंक्लूड नहीं होगा? तो बेटा जो शिप्स और एयरक्राफ्ट है इनको प्लांट एंड मशीनरी में इंक्लूड नहीं करेंगे, यानी कि इस पे एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। Second hand plant and machinery पे एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। कोई भी प्लांट और मशीनरी जो ऑफिस में इंस्टॉल हुई है, किसी भी रेसिडेंशियल एकोमोडेशन में इंस्टॉल हुई है, या जो भी आपके ऑफिस अप्लायंसेज हैं, इन पे एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। जो रोड ट्रांसपोर्ट व्हीकल है उन पे भी आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा।
सर कोई भी प्लांट एंड मशीनरी जिसका 100% खर्चा आपको अलाउ कर दिया जाता है as a expense under the head pgbp, वहां पर भी आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। अभी आगे चल के हम लोग पढ़ रहे होंगे सेक्शन 35 साइंटिफिक रिसर्च, वहां पे 100% खर्चा अलाउ कर दिया जाता है, तो वहां पे एडिशनल डेप की कंडीशन नहीं आएगी। स्पेसिफाइड बिजनेस वाला पॉइंट आएगा, वहां पे भी 100% खर्चा अलाउ कर दिया जाता है, वहां पर भी एडिशनल डेप वाली कंडीशन निकलकर नहीं आने वाली है। इसके बाद, इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है आपके पास एक्चुअल कॉस्ट। एक्चुअल कॉस्ट, आपको जो डेप्रिसिएशन मिलता है वो एक्चुअल कॉस्ट पे मिलता है। एक्चुअल कॉस्ट का मतलब क्या है? Actual cost to the assessee. Actual cost का मतलब क्या है? Actual cost to the assessee. Actual cost to the assessee में आपको एक बात याद रखनी है कि कोई भी खर्चा अगर किसी और पर्सन ने या अथॉरिटी ने किया है, किसी भी और पर्सन ने या अथॉरिटी ने किया है कोई भी खर्चा, तो उसे हम इंक्लूड करके नहीं चलेंगे एक्चुअल कॉस्ट के अंदर। तो अगर आपको कोई सब्सिडी मिल रही है तो सब्सिडी एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेगी, राइट। आपने 10 लाख की मशीनरी खरीदी और आपको गवर्नमेंट से 1 लाख का सब्सिडी मिल गया, तो सब्सिडी का जो अमाउंट है वो आपके पास एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेगा, 9 लाख रुपए पे ही आपको डेप्रिसिएशन मिलेगा। इसके बाद अगला पॉइंट आता है कि सर अगर आपने असेट खरीदी है और आप असेट के लिए पेमेंट कर रहे हो, एक दिन में एक पर्सन को अगर 10,000 से ज्यादा का पेमेंट कर रहे हो तो वो पेमेंट स्पेसिफाइड मोड से होना चाहिए। अगर वो पेमेंट स्पेसिफाइड मोड से नहीं है तो वो आपके एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेगा, फिर वो आपके एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेगा। फॉर एग्जाम्पल आपने मशीन खरीदी, आपने मशीन खरीदी 15 लाख रुपए की, आपने ये 15 लाख की पेमेंट कैसे करी? 14 लाख रुपए आपने एनईएफटी से पेमेंट किया और आपने 1 लाख रुपए कैश में पेमेंट कर दिया, ठीक है। ये एनईएफटी से आपने पेमेंट किया था 15 जुलाई 23 को, 16 जुलाई 23 को आपने कैश में एक दिन में, एक दिन में आपने असेट के लिए पेमेंट कर दिया 10,000 रुपए से ज्यादा नॉन स्पेसिफाइड मोड से, तो आपके पास जो एक्चुअल कॉस्ट मानी जाएगी वो 14 लाख मानी जाएगी, 15 लाख नहीं मानी जाएगी। आपको जो डेप्रिसिएशन मिलेगा वो 14 लाख पे मिलेगा। तो अगर आपने असेट खरीदते वक्त एक दिन में अगर 10,000 से ज्यादा का पेमेंट नॉन स्पेसिफाइड मोड से कर दिया, स्पेसिफाइड मोड्स आपको पता है सर, ये अकाउंट पे ही चेक होता है, अकाउंट पे ही ड्राफ्ट होता है, electronic clearing system through bank account होता है, NEFT, UPI, IMPS, RTGS, credit card, debit card, net banking, ये सब आपके पास स्पेसिफाइड मोड है। इसके बाद अगर आपने लोन लिया है असेट को खरीदने के लिए, कंस्ट्रक्ट कराने के लिए, तो जब तक आपकी असेट पुट टू यूज नहीं हो जाती, जब तक आपकी असेट पुट टू यूज नहीं हो जाती, ये आपकी लोन डेट है, ये आपकी असेट की पुट टू यूज की डेट है। तो लॉ मेकर कहता है कि सर लोन की डेट से पुट टू यूज तक की डेट का जो इंटरेस्ट होता है ये इंटरेस्ट कैपिटलाइज किया जाता है, इसे इंक्लूड किया जाता है एक्चुअल कॉस्ट में और इस पे डेप क्लेम किया जाता है। तो जो इंटरेस्ट पुट टू यूज तक की डेट का होगा उसे कैपिटलाइज करेंगे, एक्चुअल कॉस्ट में ऐड करेंगे और उस पे अपन डेप्रिसिएशन क्लेम करेंगे। सर जो आपके पास पुट टू यूज के बाद का इंटरेस्ट होता है, पुट टू यूज के बाद का जो इंटरेस्ट होता है वो इंटरेस्ट आपके लिए रेवेन्यू नेचर का होता है और इसे आप पीएल में क्या करते हो, डेबिट करते हो। तो पुट टू यूज के बाद का जो इंटरेस्ट होगा वो पीएल में डेबिट होगा, पुट टू यूज से पहले का जो आपके पास इंटरेस्ट होगा वो आपके पास क्या होगा, एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट बनेगा। सर ये एक्चुअल कॉस्ट कैसे निकलेगी? जो भी आपके पास बेटा परचेस प्राइस है उसको पकड़ लेना, इसमें ऐड कर देना interest up to the put to use तक का, इसमें ऐड कर देना फ्रेट और इंश्योरेंस का खर्चा, ऐड कर देना लोडिंग अनलोडिंग का खर्चा, ऐड कर देना इंस्टॉलेशन का खर्चा, और इसमें से माइनस कर देना कोई भी अमाउंट जो थर्ड पार्टी ने बियर करा है सब्सिडी के रूप में, ग्रांट के रूप में, और मशीन वगैरह पे अगर आपने जीएसटी पे करा है और उसका आईटीसी आपको मिलता है तो वो जीएसटी की अमाउंट को भी आप एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट नहीं बनाओगे, जीएसटी की अमाउंट को भी आप एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट नहीं बनाओगे। इसके बाद ये वाले पॉइंट्स आप रीड कर लेना अपने आप से, हमने ऑलरेडी क्लास में इन डिटेल इस पर डिस्कशन किया है। इसमें से जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो मैं आपके लिए ले लेता हूं। ये वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में आता है, ये वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है आपके पास जो एग्जाम में आता है। अगर बिल्डिंग पहले प्राइवेट पर्पस के लिए इस्तेमाल हो रही थी और बाद में हम इस बिल्डिंग को बिजनेस में ले आते हैं, पहले बिल्डिंग प्राइवेट पर्पस के लिए यूज हो रही थी और अब हम ये बिल्डिंग को अपने बिजनेस यूज में ले आए हैं, तो इस बिल्डिंग का कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगा? तो लॉ मेकर कहता है कि सर जितने में आपने ये बिल्डिंग खरीदी थी, जितने में आपने ये बिल्डिंग खरीदी थी, इसमें से नोशनल डेप्रीसिएशन माइनस कर दीजिए उस पीरियड का जितने पीरियड के लिए ये पर्सनल यूज में थी, जितने पीरियड के लिए ये पर्सनल यूज में थी। फॉर एग्जाम्पल आपने बिल्डिंग खरीदी थी, आपने बिल्डिंग खरीदी थी 1 जुलाई 2019 को, आपने बिल्डिंग खरीदी थी मान लेते हैं 15 लाख रुपए की। आपने क्या किया, आपने इसे 1 सितंबर 23 को पुट टू यूज कर दिया है अपने बिजनेस में। तो लॉ मेकर कहता है, लॉ मेकर कहता है कि बिजनेस के लिए, बिजनेस के लिए इस बिल्डिंग का कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कैसे निकलेगा, बिजनेस के लिए इस बिल्डिंग का कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कैसे निकलेगा। तो लॉ मेकर कहता है 19-20 का बीस इक्कीस का, इक्कीस बाईस का और बाईस तेईस का। आपको ये चार साल का डेप्रीसिएशन माइनस करना है। उन्नीस बीस का, बीस इक्कीस का, इक्कीस बाईस का, बाईस तेईस का, ये चार साल का डेप्रीसिएशन माइनस करना है। चार साल का डेप माइनस करने के बाद जो वैल्यू निकल कर आएगी वो वैल्यू यहां पे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बनेगी। ठीक है, ये चार साल का डेप माइनस करने के बाद जो वैल्यू निकल कर आएगी वो वैल्यू यहां पे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बनेगी। ये नोशनल डेप वाला जो ट्रीटमेंट है ये हम केवल बिल्डिंग के केस में करते हैं। ये जो नोशनल डेप वाला ट्रीटमेंट है ये हम केवल बिल्डिंग के केस में करते हैं। अगर मान लो बिल्डिंग की जगह पर यहां पर कार होती कि मैंने कार खरीदी थी एक जुलाई उन्नीस को और उसे मैं एक नौ तेईस को पुट टू यूज कर रहा हूं, तो वहां पे नोशनल डेप्रीसिएशन का कॉन्सेप्ट नहीं आएगा। ये पंद्रह लाख में मैंने कार खरीदी थी तो बिजनेस के लिए भी इसकी वैल्यू पंद्रह लाख की ही होगी, बिजनेस के लिए भी इसकी वैल्यू पंद्रह लाख की ही होगी। तो ये जो नोशनल डेप्रीसिएशन वाला कॉन्सेप्ट है ये केवल बिल्डिंग के ऊपर अप्लाई होता है, किसी और असेट के ऊपर अप्लाई नहीं होता है, राइट। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं depreciation on straight line method basis. तो ये किसको मिलता है? उन असेसीज को मिलता है जो पावर जनरेशन में इन्वॉल्व है। ये पावर जनरेशन में जो असेसी होते हैं इनको रिटर्न फाइलिंग डेट से पहले ये डिसाइड करना है कि इनको डब्ल्यूडीवी बेसिस लेना है कि इनको एसएलएम बेसिस लेना है। रिटर्न फाइलिंग डेट से पहले ये जो भी मेथड ऑप्ट कर लेंगे वो मेथड इनके लिए एप्लीकेबल होगा हमेशा हमेशा हमेशा। इस ऑप्शन को आप रिवर्स नहीं कर सकते। तो before return filing date in the previous year in which they begin to generate the power, the option once exercise shall not be reversed. इसको आप रिवर्स नहीं कर सकते। Option for SLM is for the tangible assets only, केवल टेंजिबल असेट्स पे मिलता है। इनटेंजिबल असेट्स पे आप हमेशा डब्ल्यूडीवी ही लगाते हैं। डेप्रीसिएशन आपके पास टेंजिबल असेट्स पे इंडिविजुअली चार्ज होगा, एसएलएम बेसिस पे और डब्ल्यूडीवी बेसिस पे, which ever is more beneficial. तो पावर जनरेशन वाले को ब्लॉक ऑफ असेट फॉलो नहीं करना होता, पावर जनरेशन को ब्लॉक ऑफ असेट फॉलो नहीं करना होता, वो इंडिविजुअली असेट्स पे डेप्रीसिएशन लगा सकती है, चाहे तो एसएलएम बेसिस से चाहे डब्ल्यूडीवी बेसिस से, जो भी उसके लिए ज्यादा बेनिफिशियल है, राइट। इसके ऊपर एग्जाम में कोई क्वेश्चन नहीं आता। अगर ऐसा असेसी जो पावर जनरेशन में इन्वॉल्व है, ऐसा असेसी जो पावर जनरेशन में इन्वॉल्व है और वो अगर अपनी असेट को सेल कर रहा है, एक ऐसा असेसी जो पावर जनरेशन में इन्वॉल्व है और वो अपनी असेट को सेल कर रहा है, तो क्या होगा? अगर आपकी सेल वैल्यू, अगर आपकी सेल वैल्यू बुक वैल्यू से कम है, मतलब आपको लॉस हुआ है।
अगर आपकी सेल वैल्यू आपकी बुक वैल्यू से कम है, यानी कि आपको लॉस हुआ है, इस लॉस को हम टर्मिनल डेप्रीसिएशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इस लॉस को? सर इस लॉस को हम लोग टर्मिनल डेप्रीसिएशन बोलते हैं। इस लॉस को क्या बोलते हैं? Terminal depreciation. और इस टर्मिनल डेप्रीसिएशन को डेबिट कर दिया जाता है पीएल पे। तो जैसे मान लो आपके पास असेट की बुक वैल्यू जो है वो 4 लाख रुपए की है और आपने ये असेट 3 लाख में बेची है, आपकी असेट की एक्चुअल कॉस्ट जो थी वो 6 लाख रुपए की थी, आपने ये असेट 6 लाख में खरीदी थी, इसकी बुक वैल्यू इस वक्त 4 लाख की चल रही है और 4 लाख की चीज आपने 3 लाख की बेच दी, यानी कि आपको 1 लाख रुपए का नुकसान हुआ है और ये नुकसान आपके लिए क्या कहलाएगा? Terminal depreciation. इसे आप अपने पीएल में डेबिट कर दो। लेकिन अगर आपकी सेल वैल्यू आपकी बुक वैल्यू से ज्यादा है लेकिन एक्चुअल कॉस्ट को एक्सीड नहीं कर रही, आपकी सेल वैल्यू आपकी बुक वैल्यू से ज्यादा है लेकिन एक्चुअल कॉस्ट को एक्सीड नहीं कर रही, तो जैसे आपकी एक्चुअल कॉस्ट 6 लाख है, आपकी बुक वैल्यू 4 लाख है, आपकी सेल वैल्यू 5 लाख है, आपने बुक वैल्यू से ऊपर बेचा है लेकिन एक्चुअल कॉस्ट से कम पे, तो ऐसे केस में ये आपकी इनकम है, प्रॉफिट हुआ है, आपने 4 लाख के ऊपर बेच दिया है, असेट की बुक्स में वैल्यू 4 लाख की है लेकिन आपने 5 लाख में बेच दिया है, आपको प्रॉफिट हुआ है, इस प्रॉफिट को बैलेंसिंग चार्ज बोलते हैं और इसे आपके पीएल में क्रेडिट कर दिया जाएगा, जो कि होगा sale value minus book value, यानी कि 5 लाख माइनस 4 लाख, 1 लाख रुपए आपके पीएल में क्रेडिट कर दिया जाएगा। लेकिन अगर आपकी सेल वैल्यू आपकी एक्चुअल कॉस्ट से ज्यादा है, आपकी सेल वैल्यू आपकी एक्चुअल कॉस्ट से ज्यादा है, एक्चुअल कॉस्ट 6 लाख की है, बुक वैल्यू 4 लाख की है, लेकिन हमने इसको बेच दिया है मान लो 7,50,000 पे, सेल वैल्यू जो है आपके पास वो बुक वैल्यू से ज्यादा का है, तो ऐसे केस में आपकी दो इनकम निकलेंगी, pgbp में आपका बैलेंसिंग चार्ज निकलेगा और आपका कैपिटल गेन एप्लीकेबल होगा। जो आपके पास जो आपके पास एक्चुअल कॉस्ट है और जो सेल बुक वैल्यू का डिफरेंस है, जो आपके पास एक्चुअल कॉस्ट है और जो बुक वैल्यू का डिफरेंस है, ये आपके पास बैलेंसिंग चार्ज बनेगा। 6 लाख माइनस 4 लाख, 2 लाख रुपए आपके पास बैलेंसिंग चार्ज बनेगा, इसे आपके पीएल में क्रेडिट करा जाएगा। और आपके पास एक्चुअल कॉस्ट और सेल वैल्यू का जो डिफरेंस है वो आपके लिए कैपिटल गेन में जाएगा। ये कैपिटल गेन लॉन्ग टर्म होगा या फिर शॉर्ट टर्म होगा, ये डिपेंड करेगा पीरियड ऑफ होल्डिंग पे। अगर पीरियड ऑफ होल्डिंग 36 मंथ से ज्यादा है तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन निकलेगा और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन निकालते वक्त आपको एक्चुअल कॉस्ट को इंडेक्स करके चलना पड़ेगा।
लेकिन अगर period of holding up to 36 month है तो आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन निकलेगा। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में इंडेक्सेशन करने की जरूरत नहीं है, सेल वैल्यू में से एक्चुअल कॉस्ट को माइनस कर दिया जाएगा, सेल वैल्यू में से एक्चुअल कॉस्ट को माइनस कर दिया जाएगा। अगला पॉइंट आता है आपके पास carry forward and set off of unabsorbed depreciation. Sir ये अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन क्या होता है? सर ये आपके पास अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन क्या होता है? बेटा अगर आपके पास प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन कम है और आपका डेप्रिसिएशन का खर्चा ज्यादा है तो ऐसे केस में आपको जो डेप्रिसिएशन अलाउ होता है वो होता है जितने आपके पास प्रॉफिट्स है, और जो एक्स्ट्रा डेप्रिसिएशन है, जो एक्स्ट्रा डेप्रिसिएशन है 2 लाख रुपए का, हम इस 2 लाख रुपए के एक्स्ट्रा डेप्रिसिएशन को अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन बोलते हैं। तो अगर आपके पास डेप्रिसिएशन का खर्चा प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन से ज्यादा है तो जो एक्सेस डेप्रिसिएशन है उसे अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन बोला जाता है, और अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन को कैरी फॉरवर्ड कर दिया जाता है अगले साल के प्रॉफिट्स में से एडजस्ट करने के लिए। ये unabsorbed depreciation unlimited time period तक कैरी फॉरवर्ड होता है, जब तक ये फुल्ली एडजस्ट नहीं हो जाएगा तब तक ये आपका कैरी फॉरवर्ड होता रहेगा। अब ये सेट ऑफ का आपका क्राइटेरिया क्या है, इसको हम सेट ऑफ वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। अभी के लिए इस पे आप लोड मत लो, अभी के लिए आप इस पे लोड मत लो, इसको कवर करेंगे सेट ऑफ के साथ। अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन क्या है वो मैंने आपको समझा दिया है, राइट। चलिए भाई अब बात करते हैं जल्दी से हम लोग सेक्शन 35 साइंटिफिक रिसर्च की। सर साइंटिफिक रिसर्च आपको पता है आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट का खर्चा करते हो, आर एन डी का खर्चा आप इन हाउस कर सकते हो या फिर आप आउटसाइड एजेंसी को कंट्रीब्यूशन कर सकते हो। अगर आप इन हाउस रिसर्च करते हो तो वो रिसर्च आपके बिजनेस से रिलेटेड होनी चाहिए, वो रिसर्च आपके बिजनेस से रिलेटेड होनी चाहिए। सर यहां पर जो असेसी है सभी असेसीज को यहां पर डिडक्शन आपके पास प्रोवाइड करी जाती है। All the assessees are eligible for deduction, right. अच्छा सर रिसर्च आपके पास कैसी होगी? सर रिसर्च आपके पास रेवेन्यू नेचर की हो सकती है, आपके पास कैपिटल नेचर का रिसर्च का खर्चा हो सकता है। अगर आपका रेवेन्यू नेचर का खर्चा है वो तो 100% अलाउ होता ही है, और अगर आपका कैपिटल नेचर का रिसर्च का खर्चा है तो वो भी आपको 100% अलाउ कर दिया जाएगा। लेकिन अगर आपने लैंड के परचेज पे खर्चा किया है तो लैंड के परचेज का खर्चा आपको अलाउ नहीं होगा। क्या बोल रहा है आपके पास? 100% of revenue as well as capital expenditure incurred during the previous year shall be allowed as deduction except capital expenditure on the purchase of land. तो लैंड का कैपिटल एक्सपेंडिचर अलाउ नहीं होगा। लैंड के अलावा building, plant and machinery, furniture, अगर ये आपने साइंटिफिक रिसर्च पर्पस के लिए खरीदा है तो इसका 100% डिडक्शन आपको मिल जाएगा।
अगर आपने रिसर्च करी है before the commencement of business, business के कमेंसमेंट से पहले अगर आपने रिसर्च करी है तो उस केस में भी आपको खर्चा अलाउ किया जाएगा। Expense incurred up to 3 years before the commencement of business shall be allowed in the year of the commencement of business. Business commencement से 3 साल पहले तक आपने जो खर्चे करे हैं वो भी आपको अलाउ कर दिए जाएंगे। तो मान लो आपका बिजनेस कमेंस होता है 15 जुलाई 23 को, आपका धंधा जो है वो कमेंस हो रहा है 15 जुलाई 23 को, तो 15 जुलाई 23 से 3 साल पहले तक यानी कि 15 जुलाई 20, इस पीरियड में आपने जो साइंटिफिक रिसर्च के एक्सपेंसेस करे हैं उसका डिडक्शन आपको मिल जाएगा प्रीवियस ईयर 23-24 में। आपका धंधा प्रीवियस ईयर 23-24 में चालू हुआ है तो बिजनेस कमेंसमेंट के 3 साल पहले तक आपने जो भी खर्चा किया है वो आपको अलाउ कर दिया जाएगा उस प्रीवियस ईयर में जिस प्रीवियस ईयर में आपका धंधा चालू हुआ है। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर अगर आपने किया है तो केवल सैलरी का खर्चा मिलेगा, परक्यूजिट्स का खर्चा नहीं मिलेगा। जो भी मटेरियल वगैरह आपने खरीदा है उसका खर्चा आपको मिल जाएगा। इसके अलावा आपने कोई भी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर करा होगा तो उसका खर्चा अलाउड नहीं होगा। मतलब पिछले तीन साल में, पिछले तीन साल में आपने जो सैलरी पे खर्चा किया है अदर देन पर्क और जो रॉ मटेरियल पे खर्चा किया है वो अलाउ हो जाएगा। इस पीरियड में आपने और कोई रेवेन्यू एक्सपेंडिचर किया है सैलरी के अलावा, मटेरियल के अलावा, यहां पर और कोई रेवेन्यू एक्सपेंडिचर किया है तो वो आपको अलाउ नहीं होगा। इसके अलावा अगर आपने बिजनेस कमेंसमेंट से पहले कोई कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है तो उसका डिडक्शन भी मिल जाएगा। सिर्फ लैंड का ऐसा खर्चा है जो आपको अलाउ नहीं होगा। इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है sale of asset use for the scientific research purpose. अगर आपने साइंटिफिक रिसर्च के लिए, साइंटिफिक रिसर्च के लिए अगर आपने असेट खरीदी थी और अब आप उस असेट को सेल आउट कर रहे हो तो क्या होगा? लॉ मेकर आपसे पूछता है कि क्या आप उसे बिना बिजनेस में यूज करे बेच रहे हो? मतलब रिसर्च पर्पस के लिए असेट आई थी, रिसर्च पूरा हो जाने के बाद, रिसर्च पर्पस के लिए असेट आई थी, रिसर्च पूरा हो जाने के बाद आपने अगर उसको बेच दिया तो सर उस केस में क्या होगा? लॉ मेकर कहता है कि चेक करो कि आपकी जो सेल वैल्यू है क्या वो एक्चुअल कॉस्ट को एक्सीड कर रही है। अगर आप कहते हो कि नहीं, सेल वैल्यू एक्चुअल कॉस्ट को एक्सीड नहीं कर रही, तो जो भी आपकी सेल वैल्यू है वो आपके लिए बिजनेस इनकम हो जाएगी।
और अगर आपकी सेल वैल्यू एक्चुअल कॉस्ट को एक्सीड कर रही है तो आपकी जो एक्चुअल वैल्यू है वो बिजनेस इनकम हो जाएगी, और एक्चुअल वैल्यू के ऊपर आपने जो पैसा बनाया है वो आपके लिए या तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन या तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो जाएगा, depending upon the period of holding. Period of holding अगर अप टू 36 मंथ की है तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, और अगर उससे ज्यादा की है तो वहां पर आपके पास लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन निकल कर आएगा। देखिए आपने क्या किया था, आपने 2019-20 में एक मशीन खरीदा था 15 लाख रुपए का फॉर साइंटिफिक रिसर्च। तो क्या हुआ होगा सर, 19-20 में आपको सेक्शन 35 के अंदर डिडक्शन अलाउ कर दी गई होगी 15 लाख रुपए की, यानी कि आपकी जो मशीन की बुक वैल्यू है वो क्या हो चुकी है इस वक्त, निल हो चुकी है। आपने क्या किया, ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर 23-24 आपने इस मशीन को सोल्ड कर दिया without put to use in business, without put to use in business. A point, आपका जो सेल वैल्यू है वो मान लीजिए 10 लाख रुपए का है, आपकी एक्चुअल कॉस्ट कितने की थी सर, आपकी एक्चुअल कॉस्ट 15 लाख रुपए की थी और आप इसे 10 लाख रुपए में बेच रहे हो। तो लॉ मेकर कहता है कि ये जो सेल वैल्यू है पूरी की पूरी, ये आपकी बिजनेस इनकम है। अगर आपने इसको बेच दिया मान के चलिए 16 लाख रुपए में, आपने इसे बेच दिया 16 लाख रुपए में, तो इस केस में क्या होगा, इस केस में क्या होगा, इस केस में क्या होगा, आपके पास जो एक्चुअल कॉस्ट है वो बिजनेस इनकम बनेगी। एक्चुअल कॉस्ट आपके पास बिजनेस इनकम बनेगी और आपके पास कैपिटल गेन निकलेगा। आपने 16 लाख रुपए में बेचा है, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन। यहां पर अगर आप देखोगे तो पीरियड ऑफ होल्डिंग आपके पास 36 मंथ से ज्यादा की है। यहां पर अगर आप देखोगे तो पीरियड ऑफ होल्डिंग आपके पास 36 मंथ से ज्यादा की है, लॉन्ग टर्म हो चुका है। अब इसमें आप इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालेंगे, 15 लाख का मल्टीप्लाई इंडेक्सेशन फैक्टर 23-24 से करेंगे और इसका डिवीजन इंडेक्सेशन फैक्टर 19-20 से करेंगे। जो भी रिजल्ट निकल कर आएगा वो यहां पर माइनस कर देंगे। Result will be your long term capital gain.
बात समझ में आया? तो अगर सेल वैल्यू आपके पास एक्चुअल कॉस्ट से कम है, सेल वैल्यू अगर आपके पास एक्चुअल कॉस्ट से कम है तो सेल वैल्यू ही बिजनेस इनकम है, और सेल वैल्यू अगर एक्चुअल कॉस्ट से ज्यादा है तो एक्चुअल कॉस्ट बिजनेस इनकम है, और एक्चुअल कॉस्ट के ऊपर का जो कंसिडरेशन है वो कैपिटल गेन में जाएगा, either it will be short term और long term depending upon the period of holding. लेकिन अगर आप असेट को बेचते हो बिजनेस में पुट टू यूज करने के बाद, अगर आप असेट को बेचते हो बिजनेस में पुट टू यूज करने के बाद, तो लॉ मेकर कहता है कि हम इस असेट को ऐड कर देंगे रिस्पेक्टिव ब्लॉक के अंदर विद निल वैल्यू। ये असेट जिस भी ब्लॉक को बिलोंग करती है उस ब्लॉक के अंदर ऐड कर दी जाएगी विद निल वैल्यू, और जब आपकी ये असेट बिकेगी तो हम इसको ब्लॉक में से क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। जब ये असेट बिकेगी तो हम इसको ब्लॉक में से क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। देखिएगा बात को, आपने 1 जुलाई 19 को मशीन खरीदा था साइंटिफिक रिसर्च के लिए 15 लाख रुपए का, आपको इसका डिडक्शन मिला दिया गया होगा अंडर सेक्शन 35 के अंदर, आपको 100% का डिडक्शन मिल गया था 2019-20 में। आपने क्या किया, आपने 22-23 में इस मशीन को पुट टू यूज कर दिया बिजनेस के अंदर, आपने इसे पुट टू यूज कर दिया इन बिजनेस। तो क्या होगा बेटा, क्या होगा, ये 22-23 के अंदर, 22-23 के अंदर ब्लॉक में जाके ऐड हो जाएगी, ऐड कर देंगे टू ब्लॉक 15%, क्योंकि प्लांट एंड मशीनरी का ब्लॉक 15% है। हम ऐड कर देंगे इसको निल वैल्यू के साथ। निल वैल्यू के साथ क्यों ऐड कर रहे हैं, क्योंकि सर आपको ऑलरेडी पूरे 15 लाख का खर्चा अलाउ किया जा चुका है, आपकी मशीन की वैल्यू ऑलरेडी निल हो चुकी है। तो जब ये आप बिजनेस में इस्तेमाल में लेंगे तो ये आपके ब्लॉक में ऐड कर दी जाएगी विद निल वैल्यू। फिर आपने क्या किया सर, 23-24 में इस साइंटिफिक रिसर्च असेट को सोल्ड कर दिया फॉर रुपीस 5 लाख। तो अब क्या होगा, अब ये ब्लॉक में से माइनस करी जाएगी। आपके पास जो भी ब्लॉक की ओपनिंग डब्ल्यूडीवी है आप वो पकड़ लोगे, इसमें ऐड कर दोगे जो असेट्स आपने खरीदी है, इसमें से माइनस कर दोगे साइंटिफिक रिसर्च वाला असेट, आपने 5 लाख रुपए में बेचा है वो माइनस कर दोगे, आपके पास क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी आ जाएगी और इसी क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी पे अब आप डेप्रिसिएशन क्लेम कर लोगे।
इसी क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी में आप डेप्रिसिएशन क्लेम कर लोगे। जब आपने असेट खरीदी होगी तो आपको डिडक्शन मिली होगी, इसकी बुक वैल्यू निल हो गई होगी। फिर जब आप इसे बिजनेस में यूज में लोगे तो ये ब्लॉक में ऐड कर दिया जाएगा निल वैल्यू के साथ। फिर जब ये बेचा जाएगा तो इसे ब्लॉक में से माइनस कर दिया जाएगा। जब इसे बेचा जाएगा इसे ब्लॉक में से माइनस कर दिया जाएगा। जो भी सेल वैल्यू रहेगी वो ब्लॉक में से माइनस हो जाएगी। जो भी क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी निकल कर आएगी इस क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी पे डेप्रिसिएशन चार्ज कर दिया जाएगा। ठीक है जी। इसके बाद आता है carry forward of unadjusted capital expenditure of scientific research. Carry forward of unadjusted capital expenditure of scientific research. अगर आपके पास profit before deducting the capital expenditure, profit before deducting the capital expenditure is less than the capital expenditure, then excess capital expenditure shall be carried forward. जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है वो आपको ऑलवेज अलाउ होता है irrespective of the availability of profit. तो लेट से आपके पास profit before scientific research expense पांच लाख रुपए का है, profit before scientific research expense पांच लाख रुपए का है। आपके पास साइंटिफिक रिसर्च एक्सपेंस में रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है मान लो छह लाख रुपए का, तो ये छह लाख रुपए आपको पूरा अलाउ होंगे। आपके पास प्रॉफिट अवेलेबल है नहीं है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये छह लाख आपको पूरे अलाउ होंगे। आपका जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है मान लो वो आपके पास पांच लाख रुपए का है, तो क्योंकि आपके पास प्रॉफिट अवेलेबल नहीं है, क्योंकि आपके पास प्रॉफिट अवेलेबल नहीं है तो कैपिटल एक्सपेंडिचर आपको अलाउ नहीं करा जाएगा। ये जो पांच लाख रुपए हैं ये कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे, just like unabsorbed depreciation. Unlimited time period के लिए इसे कैरी फॉरवर्ड करा जाएगा जब तक ये फुल्ली एडजस्ट ना हो। सर अच्छा एक बात बताओ, मान लो आपके पास प्रॉफिट पांच लाख की जगह आपके पास प्रॉफिट आठ लाख का होता, आपके पास प्रॉफिट आठ लाख का होता, तो ऐसे केस में छह लाख रुपए आपके पास जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है वो अलाउ होते, आपके पास दो लाख का प्रॉफिट बचता, आपके पास कैपिटल एक्सपेंडिचर पांच लाख का है, पांच लाख अलाउ नहीं होता, दो लाख अलाउ होता, आपका प्रॉफिट निल हो जाता, और आपका तीन लाख रुपए का जो अनएब्जॉर्ब्ड साइंटिफिक रिसर्च का कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो कैरी फॉरवर्ड कर दिया जाता। तो अगर आपके पास कैपिटल एक्सपेंडिचर का खर्चा क्लेम करने से पहले का जो प्रॉफिट है वो अगर कम है तो उतना ही खर्चा अलाउ होगा जितने प्रॉफिट है, रिमेनिंग आपके पास कैरी फॉरवर्ड कर दिया जाएगा, जस्ट लाइक अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन।
इसके बाद अगर आप आउटसाइड एजेंसी को कंट्रीब्यूशन करते हो, अगर आप आउटसाइड एजेंसी को कंट्रीब्यूशन करते हो तो यह डिडक्शन आपको केवल ओल्ड रिजीम में मिलेगी, यह डिडक्शन आपको केवल ओल्ड रिजीम में मिलेगी। एक चीज और याद रखना, मैं बताना भूल गया था कि आपका जो एडिशनल डेप्रिसिएशन होता है, आपका जो एडिशनल डेप्रिसिएशन होता है यह भी आपको केवल ओल्ड रिजीम में मिलता है, न्यू रिजीम में नहीं मिलता। साइंटिफिक रिसर्च का जो खर्चा था इन हाउस वाला, इन हाउस वाला ये ओल्ड रिजीम में भी मिलता है और न्यू में भी मिलता है। लेकिन अगर आपने कंट्रीब्यूशन करा है आउटसाइड एजेंसी को तो ये आपके पास केवल ओल्ड रिजीम में अवेलेबल होगा, न्यू रिजीम में अवेलेबल नहीं होगा। अगर आपने आउटसाइड एजेंसी को कंट्रीब्यूशन करा है फॉर दी साइंटिफिक रिसर्च, किसी भी अप्रूव्ड साइंटिफिक रिसर्च एसोसिएशन को पैसा दिया है, किसी भी इंडियन कंपनी को पैसा दिया है जिसे अप्रूवल मिल रखा है साइंटिफिक रिसर्च करने के लिए, या फिर किसी भी अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट को पैसा दिया है साइंटिफिक रिसर्च करने के लिए, या फिर आपने किसी भी आईआईटी नेशनल लेबोरेटरी को पैसा दिया है साइंटिफिक रिसर्च करने के लिए, तो जो भी कंट्रीब्यूशन आपने करा है अप्रूव्ड साइंटिफिक रिसर्च एसोसिएशन के लिए, इंडियन कंपनी के लिए, इंस्टीट्यूशंस के लिए, आईआईटी नेशनल लेबोरेटरी के लिए, आपको 100% डोनेशन का अलाउ किया जाएगा। 100% डोनेशन का अलाउ किया जाएगा। जितना भी पेमेंट आपने करा है उतना पेमेंट आप अपने पीएल में डेबिट कर सकते हो। अगर आपने 5 लाख की पेमेंट करी है, आप पीएल में 5 लाख डेबिट करोगे। आपने 10 लाख की पेमेंट करी है, आप 10 लाख डेबिट करोगे। बस ये डिडक्शन याद रखना ओल्ड रिजीम में मिलती है। तो एडिशनल डेप्रिसिएशन ओल्ड रिजीम में मिलता है, contribution to outside agency for the scientific research, चाहे वो बिजनेस से रिलेट करे चाहे ना करे, वो भी ओल्ड रिजीम में मिलता है। अब अगले टॉपिक पे चल रहे हैं, section 35 AD deduction in case of specified business, ये भी आपके पास ओल्ड रिजीम में ही मिलता है, ये भी आपके पास ओल्ड रिजीम में ही मिलता है। न्यू रिजीम में यहां पर कोई भी डिडक्शन आपके पास निकलकर नहीं आती है, राइट। चलिए सर जल्दी से शुरू करते हैं। यहां पे deduction in respect of specified business, देखो नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली आपके पास जो आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है, नॉर्मली क्या होता है, आपका जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है वो आपको 100% अलाउ करा जाता है, और कैपिटल एक्सपेंडिचर आपने करा है तो उस पे आपको डेप्रीसिएशन अलाउ करा जाता है। अगर आपने रेवेन्यू एक्सपेंडिचर किया है तो 100% अलाउ करा जाता है, आप उसे पीएल में डेबिट कर सकते हो, और कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है तो उसका डेप्रीसिएशन आप पीएल में डेबिट कर सकते हो। लेकिन अगर आप स्पेसिफाइड बिजनेस चला रहे हो तो बाबू उस केस में आपने जो भी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर किया है, जो भी आपने कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है, 100% आप उसे पीएल में डेबिट कर सकते हो।
स्पेसिफाइड बिजनेस के अंदर रेवेन्यू और कैपिटल एक्सपेंडिचर में कोई भी बाइफर्केशन नहीं है। जो भी खर्चा आपने किया है, चाहे वो रेवेन्यू नेचर का हो चाहे वो कैपिटल नेचर का हो, उसे आप 100% पीएल में डेबिट कर सकते हो। लेकिन अगर आपने कैपिटल एक्सपेंडिचर, अगर आपने कैपिटल एक्सपेंडिचर गुडविल पे किया है, आपने कैपिटल एक्सपेंडिचर लैंड पे किया है, आपने कैपिटल एक्सपेंडिचर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स जैसे कि डेरिवेटिव्स वगैरह पे करा है, तो बाबू ऐसे केस में, ऐसे केस में आपको इसका कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा। ठीक है, तो 35 एडी कहता है कि अगर आपने रेवेन्यू नेचर का खर्चा किया है, कैपिटल नेचर का खर्चा किया है, हम ये दोनों खर्चे आपको अलाउ कर देंगे। इवन स्पेसिफाइड बिजनेस के अंदर अगर आपने बिजनेस कमेंसमेंट से पहले, अगर आपने बिजनेस कमेंसमेंट से पहले, बिजनेस कमेंसमेंट से पहले कोई भी कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है, बिजनेस कमेंसमेंट से पहले, लेट से आपका बिजनेस कमेंस हुआ है 15 जुलाई 23 को, ठीक है, तो बिजनेस कमेंसमेंट से पहले अगर आपने कोई भी कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है तो ये कैपिटल एक्सपेंडिचर भी आपको हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट अलाउ कर दिया जाएगा प्रीवियस ईयर 23-24 में, जिस ईयर में आपका धंधा स्टार्ट हुआ है। प्रीवियस ईयर 23-24 में जिस ईयर में आपका धंधा स्टार्ट हुआ है उस ईयर में अलाउ कर दिया जाएगा। सिर्फ एक कंडीशन है, सिर्फ एक कंडीशन है कि आपने इस खर्चे को कैपिटलाइज किया हो in books of accounts. Capitalise करने का मतलब क्या होता है कि आपने इस खर्चे को अपनी बुक्स में एज अ असेट रिकॉर्ड किया हो। अगर आपने इस खर्चे को अपनी बुक्स में एज अ असेट रिकॉर्ड कर लिया है, इनको कैपिटलाइज कर लिया है, तो आपको प्रीवियस ईयर 23-24 में इसका खर्चा क्या कर दिया जाएगा, अलाउ कर दिया जाएगा। सर यहां पर कितने टाइम पहले का कैपिटल एक्सपेंडिचर, कितने भी टाइम का, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो सर क्या बोला कि स्पेसिफाइड बिजनेस के अंदर अगर आपने कोई रेवेन्यू एक्सपेंडिचर किया है, कोई कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है, 100% खर्चा पीएल में डालोगे। गुडविल खरीदी है, लैंड खरीदी है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट खरीदा है, 35 एडी में कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगा। बिजनेस कमेंसमेंट से पहले अगर कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है तो 100% खर्चा आपको अलाउ करा जाएगा जिस ईयर में धंधा स्टार्ट हुआ है। लेकिन अगर आपने कोई कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है तो वो आपको यहां पर अलाउ नहीं किया जाएगा। सॉरी सॉरी अगर आपने बिजनेस कमेंसमेंट से पहले कोई कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है तो वो भी आपको 100% अलाउ करा जाएगा प्रीवियस ईयर 23-24 में, अगर आपने उसे बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्या कर दिया है, कैपिटलाइज कर दिया है।
राइट, जो उसे आपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में कैपिटलाइज कर दिया है। अब कौन-कौन से धंधे स्पेसिफाइड बिजनेस बोले गए हैं उसकी एक लिस्ट है। इस लिस्ट को आप लोग रीड करोगे, यहां पर रीड करने का कोई फायदा नहीं है। इस लिस्ट को आप लोग रीड करोगे, वो धंधे स्पेसिफाइड धंधे हैं। इस लिस्ट को रटना नहीं है, केवल रीड करना है। ये वाला पॉइंट मैंने आपको बता दिया, ये वाला पॉइंट मैंने आपको बता दिया। अगला पॉइंट, अगला पॉइंट, अगला पॉइंट, अगला पॉइंट, अगला पॉइंट, अगला पॉइंट कहता है कि अगर आपने कोई भी खर्चा किया है, कोई भी खर्चा किया है असेट्स को खरीदने के लिए और आपने उसका पेमेंट करा एक दिन में दस हजार रुपए से ज्यादा, एक दिन में अगर आपने एग्रीगेट पेमेंट करी है, एक दिन में अगर आपने एग्रीगेट पेमेंट करी है दस हजार रुपए से ज्यादा की, तो वो पेमेंट कैसे होनी चाहिए? स्पेसिफाइड मोड से। अगर स्पेसिफाइड मोड से नहीं है तो वो खर्चा एलिजिबल नहीं होगा for deduction under section 35 AD. Same वही एग्जांपल कि आपने लेट से मशीन खरीदी है, आप, आपने मशीन खरीदी है पंद्रह लाख रुपए की, आपने चौदह लाख रुपए अकाउंट पे ही चेक से दिए और एक लाख रुपए आपने कैश में दिए, तो आपको डिडक्शन जो मिलेगी अंडर सेक्शन 35 एडी वो कितने की मिलेगी? चौदह लाख की मिलेगी। जो पेमेंट आपने एक दिन में दस हजार रुपए से ज्यादा की नॉन स्पेसिफाइड मोड से करी है, उसका आपको डिडक्शन यहां पर नहीं मिलेगा, उसका डिडक्शन आपको यहां पर नहीं मिलेगा। Conditions to claim deduction under section 35 AD. 35 AD में डिडक्शन क्लेम करने की क्या कंडीशन है कि आपका जो बिजनेस है वो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बिजनेस को स्प्लिट करके ना बनाया जाए। अगर आपके पास पहले से कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस है और उसे स्प्लिट करके रिकंस्ट्रक्ट करके आपने स्पेसिफाइड बिजनेस बनाया है तो आपको 35 एडी में डिडक्शन नहीं मिलेगी। आपको यूज्ड प्लांट एंड मशीनरी नहीं खरीदनी है। मैक्सिमम जो यूज्ड प्लांट एंड मशीनरी हो सकती है वो 20% की हो सकती है। मतलब आपको नई प्लांट एंड मशीनरी खरीदनी है। जो भी स्पेसिफाइड बिजनेस है उसके लिए आपको नई प्लांट एंड मशीनरी खरीदनी है। यूज्ड प्लांट एंड मशीनरी आप कितनी खरीद सकते हो? मैक्सिमम 20%। 20% से ज्यादा यूज्ड प्लांट एंड मशीनरी आप स्पेसिफाइड धंधे के लिए नहीं खरीद सकते। तीसरा पॉइंट सुपर इंपॉर्टेंट है, तीसरा पॉइंट सुपर इंपॉर्टेंट है, तीसरा पॉइंट सुपर इंपॉर्टेंट है। यह पॉइंट आपसे कहता है कि अगर आपने असेट खरीदी है स्पेसिफाइड बिजनेस के लिए तो उसे आपको स्पेसिफाइड बिजनेस में 8 असेसमेंट ईयर्स के लिए इस्तेमाल करना है। Asset must be used in a business for 8 assessment year for which deduction is claimed under section 35 AD. Sir, जिसके लिए आपने डिडक्शन क्लेम किया है 35 एडी में, उस असेट को आपको 8 साल तक यूज करना है। अगर आपने 8 साल से पहले बेच दिया, अगर आपने आठ साल से पहले बेच दिया तो जिस ईयर में आप बेचोगे उस ईयर में बिजनेस इनकम अराइज होगी। आठ साल से पहले बेच दिया या फिर किसी और बिजनेस में इसे यूज करने लग गए, आठ साल से पहले बेच दिया या फिर किसी और बिजनेस में आप इसे यूज करने लग गए, तो उस केस में आपकी बिजनेस इनकम निकलेगी। बिजनेस इनकम होगी जितना खर्चा आपने क्लेम किया है 35 एडी में, जो कि असेट की कॉस्ट के बराबर होगा, माइनस आपका डीम्ड डेप्रीसिएशन। जैसे आपने एक अप्रैल तेईस में एक असेट खरीदी थी, let's say plant and machinery खरीदी थी स्पेसिफाइड बिजनेस के लिए पंद्रह लाख रुपए की, जिसका डिडक्शन आपने क्लेम कर लिया था अंडर सेक्शन 35 एडी। आपको इसको एट असेसमेंट ईयर्स तक अपने पास होल्ड करना था, यानी कि आठ सालों तक होल्ड करना था। पहला साल खत्म होगा चौबीस में, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस। इसे आपको होल्ड करना चाहिए था थर्टी फर्स्ट मार्च थर्टी वन तक, लेकिन आपने अगर इसे थर्टी फर्स्ट मार्च थर्टी वन से पहले, लेट से आपने इसे एक जुलाई छब्बीस यानी कि छब्बीस सत्ताईस में आपने इसे सोल्ड कर दिया फॉर रुपीस टेन लाख, आपने इसे दस लाख रुपए में बेच दिया, तो लॉ मेकर कहता है कि छब्बीस सत्ताईस में आपकी बिजनेस इनकम निकलेगी, छब्बीस सत्ताईस में आपकी बिजनेस इनकम निकलेगी। ये बिजनेस इनकम कैसे निकलेगी सर? जो भी आपकी कॉस्ट ऑफ असेट थी इसमें से हम डेप्रीसिएशन माइनस करेंगे तेईस चौबीस का, इसमें से हम डेप्रीसिएशन माइनस करेंगे चौबीस पच्चीस का, इसमें से हम डेप्रीसिएशन माइनस करेंगे पच्चीस छब्बीस का, तेईस चौबीस का, चौबीस पच्चीस का, पच्चीस छब्बीस का। छब्बीस सत्ताईस में आपने बेची है, छब्बीस सत्ताईस का डेप्रीसिएशन नहीं लगेगा। तेईस चौबीस का डेप्रीसिएशन, चौबीस पच्चीस का डेप्रीसिएशन, पच्चीस छब्बीस का डेप्रीसिएशन। पंद्रह परसेंट का डेप्रीसिएशन होता है प्लांट एंड मशीनरी पे, तो पंद्रह पंद्रह परसेंट का डेप्रीसिएशन माइनस हो जाएगा। पंद्रह लाख में से पंद्रह परसेंट गए, फिर पंद्रह परसेंट गए, फिर पंद्रह परसेंट गए, आपके पास वैल्यू बच रही है nine lakh twenty one thousand one eighty eight. ये आपके लिए बिजनेस इनकम हो जाएगी। अगर आपने इसे आठ साल से पहले बेच दिया तो सर उस केस में आपके पास बिजनेस इनकम निकलेगी, जितना डिडक्शन आपने क्लेम किया था उसमें से नोशनल डेप्रीसिएशन माइनस कर दिया जाएगा, उसमें से डीम्ड डेप्रीसिएशन माइनस कर दिया जाएगा, जो रिमेनिंग अमाउंट आपके पास बचेगी ये आपके लिए बिजनेस इनकम होगी। इसके साथ साथ आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन निकलेगा। आपने नाइन लाख ट्वेंटी वन थाउजेंड वाली चीज दस लाख में बेच दी है, आपने nine lakh twenty one thousand वाली चीज दस लाख में बेच दी है, तो आपके पास यहां पे सिक्सटी नाइन थाउजेंड के आसपास का सिक्सटी नाइन थाउजेंड के आसपास का शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन निकलेगा। भाई आपने कॉस्ट में से अगर डेप्रीसिएशन माइनस कर दिया तो ये रिटर्न डाउन वैल्यू ही तो आई। डब्ल्यू डी वी नौ लाख इक्कीस हजार की थी और इसे दस लाख में बेचा गया है, तो यहां पे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन भी निकलेगा। तो दो इनकम अराइज होंगी, एक बिजनेस इनकम अराइज होगी और एक आपके पास कैपिटल गेन यहां पर क्या होगा, अराइज होगा। ठीक है जी, चलिए गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं अब हम सेक्शन थर्टी फाइव डी प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर्स की। सेक्शन थर्टी फाइव डी प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर की। प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस क्या होते हैं सर? सर प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस वो एक्सपेंसेस होते हैं जो हम इनकर करते हैं before setting up of the business. Business को चालू करने से पहले का खर्चा या फिर बिजनेस के एक्सटेंशन का खर्चा। अगर हम सेम लाइन ऑफ बिजनेस को एक्सटेंड कर रहे हैं, हमारी एक नई फैक्ट्री सेटअप कर रहे हैं, एक नया ऑफिस सेटअप कर रहे हैं, या फिर हम एक नए बिजनेस के अंदर एंटर कर रहे हैं। अभी हम शूज मैन्युफैक्चर करते थे, लेकिन अब हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग शर्ट भी मैन्युफैक्चर करेंगे, राइट। तो इस केस में आपके पास जो खर्चे होते हैं उन खर्चों को प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस बोला जाता है। Basically before the commencement of business, before the extension of the business, before setting up of the new business, आपने जो भी खर्चा करा है that will be considered as preliminary expenses. इसका जो खर्चा है वो इंडियन कंपनी को अलाउ होता है और नॉन कॉर्पोरेट रेसिडेंट असेसी को अलाउ होता है। मतलब फॉरेन कंपनी को हम प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस का खर्चा थर्टी फाइव डी वाला अलाउ नहीं करते। हम किसी नॉन रेसिडेंट को प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस का खर्चा अलाउ नहीं करते। तो आपके पास इंडिविजुअल, एचयूएफ, फर्म, एओपी, बीओआई, इनको खर्चा अलाउ हो जाएगा प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर का, प्रोवाइडेड ये रेसिडेंट होने चाहिए, या फिर इंडियन कंपनी को अलाउ होगा। फॉरेन कंपनी को ये खर्चा आपके पास अलाउ नहीं किया जाएगा। सर हमारे पास एलिजिबल एक्सपेंसेस की लिस्ट है, इन एलिजिबल एक्सपेंसेस के अलावा और किसी एक्सपेंस का आपने खर्चा किया है तो वो एक्सपेंस डेड एक्सपेंस माना जाएगा और उसका आपको कोई भी खर्चा अलाउ नहीं होगा। तो एलिजिबल एक्सपेंस में आता है फिजिबिलिटी रिपोर्ट, मार्केट सर्वे का खर्चा, प्रोजेक्ट रिपोर्ट का खर्चा, इंजीनियरिंग सर्विसेज का खर्चा। अगर आप कंपनी हैं तो सर आपके पास एओए एमओए का खर्चा, आपके पास प्रोस्पेक्टस को प्रिंट करवाने का खर्चा, आपके पास रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज में रजिस्ट्रेशन का खर्चा, या फिर कोई भी लीगल खर्चा जो आप करते हो कंपनी को रजिस्टर करने के लिए, जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवाने का खर्चा वगैरह वगैरह।
इसके अलावा आपने और कोई खर्चा किया है, आपने एम्प्लॉइज को सैलरी दी है, आपने रेंट दिया है प्रीमाइसेस का, आपका इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल है, तो इनको हम प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस नहीं मानते इनकम टैक्स के अंदर, और ये खर्चे डेड एक्सपेंस है, मतलब इनका आपको कोई ट्रीटमेंट नहीं अलाउ किया जाएगा। अगर ये नोटिफाइड खर्चे आपने करे हैं तो ही आप 35 डी के अंदर डिडक्शन ले सकते हैं। इन खर्चों के अलावा कोई और खर्चा किया है तो उसका डिडक्शन आपको अलाउ नहीं होगा। इंडियन कंपनी को डिडक्शन कितनी मिलती है? सर इंडियन कंपनी को डिडक्शन मिलती है कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट या फिर कैपिटल एम्प्लॉयड, दोनों में जो भी हायर है उसका 5%। Cost of project capital employed में जो भी हायर है उसका 5%। इसको कंपेयर करते हैं एक्चुअल जो आपका खर्चा है प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर का, और उसमें जो लोअर है उसको पकड़ते हैं और उसकी 5 इक्वल इंस्टॉलमेंट्स बनाते हैं। यानी कि मान लो आपके पास कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट 50 लाख रुपए की है, आपका कैपिटल एम्प्लॉयड मान लो 60 लाख रुपए का है, इन दोनों में जो भी हायर है वो पकड़ लो। हायर है आपके पास 60 लाख, उस 60 लाख का 5% कर दो, आपके पास आ गया 3 लाख। अब आप एक्चुअल जो आपका प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर है उसको पकड़ लो, ये मान लो आपके पास है 2,50,000, तो इन दोनों में जो भी लोअर है उसको पकड़ लिया जाएगा, लोअर आ जाएगा 2,50,000। इस 2,50,000 की 5 इंस्टॉलमेंट बन जाएंगी, यानी कि आपको 50-50 हजार करके 5 बार में खर्चा मिलेगा। पहली इंस्टॉलमेंट आपको कब मिलेगी? जिस ईयर में आपका धंधा कमेंस हुआ है। अगर आप अदर देन इंडियन कंपनी कोई रेसिडेंट हो तो उस केस में आपने जितना एक्चुअल में खर्चा किया है या फिर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट का 5%, इन दोनों में जो भी लोअर है उसकी 5 इंस्टॉलमेंट आपको दे दी जाएंगी। यानी कि मान लो आपका कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट 50 लाख है तो 50 लाख का 5% 2,50,000। आपका एक्चुअल जो खर्चा है सपोज कर लीजिए वो है आपके पास 1,80,000, इन दोनों में जो भी लोअर है उस लोअर को पकड़ा जाएगा 1,80,000, और 1,80,000 की 5 किश्तें बन जाएंगी, यानी कि आपको हर साल 36,000 अलाउ कर दिया जाएगा। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में आपके पास क्या निकल कर आता है सर? कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में आपके पास फिक्स्ड असेट्स आ जाती हैं, लैंड बिल्डिंग्स आ जाती हैं, plant machinery, furniture, fitting, railway slidings. तो बेसिकली आपकी सारी जो असेट्स है उनकी बातें हो रही हैं। कैपिटल एम्प्लॉयड कैसे निकलती है सर? आपका जो शेयर कैपिटल होता है, जो डिबेंचर्स होती हैं, जो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स होती हैं, तो बेसिकली आपका जो शेयर कैपिटल है और जो आपका लॉन्ग टर्म डेप्ट है, इनको आप प्लस कर दोगे, आपके पास क्या निकल कर आ जाएगा? कैपिटल एम्प्लॉयड, राइट। ठीक है।
अच्छा, शेयर कैपिटल में रिजर्व्स एंड सरप्लस भी आएंगे ऑब्वियसली, ठीक है, रिजर्व्स एंड सरप्लस, ठीक है। अच्छा, यहां पर क्या बोल रहा है, नॉर्मली जो होता है, नॉर्मली जो होता है, नॉर्मली जो होता है आपके पास अकाउंट्स के अंदर रिजर्व्स एंड सरप्लस जो होते हैं वो आपके पास कैपिटल एम्प्लॉयड का पार्ट होते हैं, लेकिन आपके पास pgbp में जब कैपिटल एम्प्लॉयड निकलेगी तो इस कैपिटल एम्प्लॉयड में reserves and surplus including the security premium shall not be considered as part of capital employed. इसे हम कैपिटल एम्प्लॉयड का पार्ट नहीं मान के चलेंगे, ठीक है जी। इसके बाद एक बेकार सा सेक्शन आता है, सेक्शन 35 DDA। ये वॉलंटरली रिटायरमेंट की बात करता है कि अगर आपने एम्प्लॉइज को वॉलंटरली रिटायरमेंट ऑफर किया है और एम्प्लॉइज ने उस ऑफर को एक्सरसाइज किया है तो जितना भी आपने वॉलंटरली रिटायरमेंट में कंपनसेशन दिया होगा वो कंपनसेशन आपको 5 इंस्टॉलमेंट्स पे अलाउ होगा। वॉलंटरली रिटायरमेंट पे आपने जो भी कंपनसेशन दिया होगा वो कंपनसेशन आपको 5 इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में अलाउ किया जाएगा। इसके बाद अगला सेक्शन आता है सेक्शन नंबर 36। सेक्शन नंबर 36 का पहला पॉइंट आता है इंश्योरेंस प्रीमियम। अगर आपने इंश्योरेंस प्रीमियम का पेमेंट करा है, आपने अपने स्टॉक का इंश्योरेंस करवाया है और उसका प्रीमियम आप पे कर रहे हो, उसका डिडक्शन आपको मिल जाएगा। आपका पोल्ट्री फार्म है, आपने अपनी हेंस का जो है वो इंश्योरेंस करवा रखा है। आपका स्टड फार्म है, आपने हॉर्सेस का इंश्योरेंस करवा रखा है। आपका लेट्स से आपका डेयरी फार्म है, आपने काउस का, बफेलोस का इंश्योरेंस करवा रखा है, उसका भी खर्चा आपको मिल जाएगा। तो स्टॉक का भी मिलता है और लाइव स्टॉक का भी मिलता है। लाइव स्टॉक मतलब आपके जो जानवर वगैरह हैं। इसके बाद जो मेडिकल इंश्योरेंस का खर्चा है, जो आपने एम्प्लॉय का मेडिकल इंश्योरेंस करवाया है, उसका खर्चा भी आपको अलाउ हो जाएगा, प्रोवाइडेड आपने ये खर्चा कैश में ना किया हो, प्रोवाइडेड आपने ये खर्चा कैश में ना किया हो। इसके अलावा अगर आप एम्प्लॉयज को बोनस या फिर कमीशन देते हो, अगर आप एम्प्लॉयज को बोनस या फिर कमीशन देते हो तो ये खर्चा भी आपको अलाउ हो जाएगा, प्रोवाइडेड ये बोनस और कमीशन डिविडेंड के रूप में नहीं होना चाहिए। अगर ये डिविडेंड के रूप का है तो फिर ये आपको नहीं मिलेगा। सर डिविडेंड के रूप का है मतलब, बेटा डिविडेंड के रूप का है मतलब कि अगर मान लो आपने अपने एम्प्लॉय से बोला था, आपने अपने एम्प्लॉय से बोला था कि हम आपको बोनस देंगे 5% ऑफ प्रॉफिट्स का, तो अगर आप प्रॉफिट का सर्टेन परसेंटेज बोनस देने वाले थे तो इसको डिविडेंड बोलते हैं। तो ये वाला बोनस आपको अलाउड नहीं होगा, ये वाला बोनस आपको अलाउड नहीं होगा। लेकिन अगर आप एम्प्लॉय से बोलते हो सर जी हम आपको बोनस देंगे 5 लाख रुपए का, 5 लाख रुपए का एब्सोल्यूट अमाउंट में देंगे, तो ये आपको अलाउ किया जाएगा।
ये आपको अलाउ किया जाएगा। तो बोनस और कमीशन अगर आप देते हो तो वहां पर आपको खर्चा अलाउ हो जाएगा। अच्छा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि आप जो बोनस दे रहे हो वो as per payment of bonus act हो। मतलब इट इज पॉसिबल कि जो एम्प्लॉयर है वो बोनस एक्ट में जो अमाउंट है उससे ज्यादा का बोनस अपने एम्प्लॉयज को दे सकता है। There is no restriction on the amount of the bonus, it may exceed the bonus payable under the payment of the bonus act, right. इसके बाद आपके पास अगला पॉइंट निकल कर आता है, अगर आपने अपने बिजनेस और प्रोफेशन के लिए लोन लिया है, अगर आपने अपने बिजनेस और प्रोफेशन के लिए लोन लिया है और उसका आप इंटरेस्ट पेमेंट कर रहे हो तो वो इंटरेस्ट का खर्चा आपको अलाउ हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आपने असेट के लिए, असेट के लिए, असेट के लिए आपने लोन लिया है तो जितना इंटरेस्ट पुट टू यूज की डेट तक का है वो कैपिटलाइज होगा और पुट टू यूज के बाद का जो इंटरेस्ट है उसका खर्चा आपको अलाउ होगा। अगर आपने जीरो कूपन बॉन्ड्स इशू करे हैं और उस पर आपने डिस्काउंट दिया है तो डिस्काउंट को एमोर्टाइज किया जाता है over the life of the zero coupon bond. For example मान लो आपने फॉर मान लो आपने एक लाख रुपए, एक लाख बोनस शेयर, सॉरी, आपने एक लाख के जीरो कूपन बॉन्ड इशू करे हैं, एक लाख जीरो कूपन बॉन्ड आपने इशू करे हैं, आपने इशू प्राइस रखा है पच्चीस रुपए का, आपने रिडम्पशन का प्राइस रखा है हंड्रेड रुपीस का, और इसकी मैच्योरिटी होगी आफ्टर टेन इयर्स। तो आपने पच्चीस रुपए पे इसको इशू किया है, जबकि इसकी फेस वैल्यू जो है वो हंड्रेड की है, इसकी जो फेस वैल्यू है हंड्रेड की है, यानी कि आपने कितने का डिस्काउंट दिया है, सेवेंटी फाइव रुपीस का डिस्काउंट दिया है। एक लाख जीरो कूपन बॉन्ड्स पे सेवेंटी फाइव रुपीस का डिस्काउंट है, यानी कि टोटल डिस्काउंट कितने का है, टोटल डिस्काउंट आपका सेवेंटी फाइव लाख रुपीस का है। तो आपका जो ये सेवेंटी फाइव लाख रुपीस का डिस्काउंट का खर्चा है, आपका जो ये सेवेंटी फाइव लाख रुपीस का डिस्काउंट का खर्चा है, ये डिस्काउंट का खर्चा आपको अलाउ होगा दस सालों में, जितने साल की लाइफ है, यानी कि हर साल आप अपनी बुक्स में सात लाख पचास हजार रुपए का खर्चा क्लेम कर सकते हो। जीरो कूपन बॉन्ड पे हम इंटरेस्ट नहीं देते, जीरो कूपन बॉन्ड को हम डिस्काउंट पे इशू करते हैं और इसको पार वैल्यू पे रिडीम करते हैं। तो जितना भी डिस्काउंट है वो आप जीरो कूपन बॉन्ड की लाइफ में डिवाइड कर देंगे और हर साल आप प्रोपोर्शनेट डिस्काउंट ही क्या करके चलेंगे, क्लेम करके चलेंगे।
अगर एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है, अगर एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है to employees statutory provident fund, to employees recognised provident fund, to employees approved superannuation fund, to employees approved gratuity fund, to employees any other approved fund, तो ये खर्चा आपको अलाउ कर दिया जाएगा, ये खर्चा आपको अलाउ कर दिया जाएगा प्रोवाइडेड आपने इसका पेमेंट कर दिया हो up to return filing date. Provided आपने इसका पेमेंट कर दिया हो up to return filing date. अगर रिटर्न फाइलिंग डेट तक, अगर रिटर्न फाइलिंग डेट तक आपने कंट्रीब्यूशन कर दिया है, अगर रिटर्न फाइलिंग डेट तक आपने कंट्रीब्यूशन कर दिया है एम्प्लॉय के एसपीएफ में, आरपीएफ में, अप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड में, अप्रूव्ड ग्रेचुटी फंड में या फिर एनी अदर अप्रूव्ड फंड में, अगर आपने कंट्रीब्यूशन कर दिया है रिटर्न फाइलिंग डेट तक, तो उस केस में आपको खर्चा अलाउ होगा। रिटर्न फाइलिंग डेट तक अगर आपने जमा नहीं किया तो फिर जिस ईयर में आपने जमा किया होगा उस ईयर में आपको अलाउ होगा। सिंपल सा फंडा है। मान लो आपका कंट्रीब्यूशन है, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है टू आरपीएफ, मान के चलते हैं पांच लाख रुपए का। इस पांच लाख में से ये प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस का है, प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस का है। मान लो रिटर्न फाइलिंग डेट तक थर्टी फर्स्ट जुलाई तक हमने इसमें से तीन लाख रुपए डिपॉजिट कर दिए और रिटर्न फाइलिंग डेट के बाद थर्टी फर्स्ट दिसंबर को हमने दो लाख रुपए डिपॉजिट करे। तो लॉ मेकर क्या कहता है कि जितना रिटर्न फाइलिंग डेट तक आपने जमा किया है, जितना रिटर्न फाइलिंग डेट तक आपने जमा किया है वो आपको अलाउ हो जाएगा। जो रिटर्न फाइलिंग डेट के बाद जमा किया है वो आपको कब अलाउ होगा, जिस ईयर में आपने इसको डिपॉजिट किया है। तो आपको प्रीवियस ईयर, आपको प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस में जो डिडक्शन मिलेगी वो तीन लाख रुपए की मिलेगी और प्रीवियस ईयर चौबीस पच्चीस में आपको जो डिडक्शन मिलेगी वो दो लाख रुपए की मिलेगी। तेईस चौबीस में तीन लाख की मिलेगी, चौबीस पच्चीस में आपके पास दो लाख रुपए का डिडक्शन निकल कर आएगा। ठीक है जी, ओके सर, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट निकल कर आता है एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन टू एनपीएस। एनपीएस क्या है? Notified pension scheme. अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के नोटिफाइड पेंशन स्कीम में पैसा डिपॉजिट करता है, कंट्रीब्यूशन करता है, तो उसका डिडक्शन आपको मिलता है जितना अमाउंट कंट्रीब्यूट करा गया है या फिर ten percent of retirement benefit salary. जितना अमाउंट कंट्रीब्यूट करा गया है या फिर ten percent of retirement benefit salary, इन दोनों में जो भी आपके पास लोअर है।
जितना आपने अमाउंट कंट्रीब्यूट करा है या फिर ten percent of retirement benefit salary, right. इसके बाद अगर आपका एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है जो एम्प्लॉयर ने डिडक्ट कर लिया है उसकी सैलरी में से towards the RPF, towards the ESI, तो कह रहा है कि सर आपको यह खर्चा तभी अलाउ होगा जब एम्प्लॉयर ये अमाउंट डिपॉजिट कर देगा रिलेवेंट अकाउंट में up to the due date in the relevant act. Sir मतलब मतलब एम्प्लॉयर क्या करता है बेटा, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को सैलरी देता है, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को सैलरी देता है। मान लो उसकी सैलरी है एक लाख रुपए की और इस सैलरी में से वो आरपीएफ का कंट्रीब्यूशन जो एम्प्लॉयर का है वो काट लेता है, एम्प्लॉयर के आरपीएफ के कंट्रीब्यूशन काट लेता है और एम्प्लॉय को नब्बे हजार रुपए की सैलरी देता है। तो लॉ मेकर कहता है कि ये दस हजार रुपए जो आपने एम्प्लॉय के काटे हैं, ये जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है, ये एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन आपको डिपॉजिट करना है उसके पीएफ अकाउंट के अंदर up to the due date, up to the due date as per PF act, as per PF act. PF act में क्या ड्यू डेट दे रखी है? अगले महीने की पंद्रह तारीख, अगले महीने की पंद्रह तारीख। मान लो ये मैंने जो सैलरी दी है वो जुलाई की है, तो मुझे ये दस हजार रुपए कब तक डिपॉजिट कर देने चाहिए थे? मुझे ये दस हजार रुपए डिपॉजिट करने चाहिए थे, इसकी ड्यू डेट निकल कर आएगी पंद्रह अगस्त तेईस तक। अब अगर मैंने ये दस हजार रुपए पंद्रह अगस्त तेईस तक जमा नहीं करे, अगर मैंने ये दस हजार रुपए एम्प्लॉय के पीएफ एक्ट के अंदर, पीएफ अकाउंट के अंदर अगले महीने की पंद्रह तारीख तक जमा नहीं करे, तो मुझे इस दस हजार का डिडक्शन नहीं मिलेगा। एम्प्लॉयर का अपना जो कंट्रीब्यूशन होता है, एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूट करता है, एम्प्लॉय भी कंट्रीब्यूट करता है। एम्प्लॉयर का जो कंट्रीब्यूशन है वो रिटर्न फाइलिंग डेट तक होना चाहिए। एम्प्लॉयर का जो कंट्रीब्यूशन है वो रिटर्न फाइलिंग डेट तक होना चाहिए, और जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन काट लिया है, उसकी सैलरी में से डिडक्ट कर लिया है, एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन जो उसकी सैलरी में से डिडक्ट कर लिया है वो पीएफ एक्ट के हिसाब से अगले महीने की पंद्रह तारीख तक जमा हो जाना चाहिए। अगर वो अगले महीने की पंद्रह तारीख तक जमा नहीं होगा, अगर वो अगले महीने की पंद्रह तारीख तक जमा नहीं होगा तो फिर इस दस हजार का खर्चा आपको अलाउ नहीं किया जाएगा।
राइट। ठीक है सर। इसके बाद अगला पॉइंट आता है बैड डेट्स। आपको इनकम tax के अंदर कभी भी प्रोविजन फॉर बैड डेट्स का खर्चा अलाउ नहीं होता। अगर आप प्रोविजन बनाते हो बैड डेट्स का तो उसका आपको कभी भी खर्चा नहीं मिलता। लेकिन जब आप बुक्स में से बैड डेट्स को राइट ऑफ कर देते हो, जब बुक्स में से आप बैड डेट्स को राइट ऑफ कर देते हो, यानी कि आप जर्नल एंट्री पास कर लेते हो bad debt account debit to debtor, जब आप bad debt account debit to debtor वाली जर्नल एंट्री पास कर लेते हो, मतलब एक्चुअली में अपने बुक्स में से आप डेटर को राइट ऑफ कर देते हो, तो आपको वहां पर क्या मिल जाती है, डिडक्शन मिल जाती है। फ्यूचर में आपके पास कभी भी बैड डेट्स अगर रिकवर हो जाएंगे तो जिस ईयर में आपको रिकवरी होगी उस ईयर में वो आपकी बिजनेस की इनकम बनेगी, वेदर और नॉट आपका बिजनेस एग्जिस्ट करे या ना करे। अगर आप एक्चुअली में बुक्स में से डेटर्स को राइट ऑफ करोगे आपको खर्चा मिलेगा, आप प्रोविजन बनाओगे आपको खर्चा नहीं मिलेगा। जिस भी ईयर में आपको बैड डेट्स की रिकवरी होगी, जिस भी ईयर में आपको बैड डेट्स की रिकवरी होगी, रिकवरी वाले ईयर में वो आपके लिए क्या बन जाएगी, इनकम बन जाएगी। रिकवरी वाले ईयर में आपके लिए वो क्या बन जाएगी, इनकम बन जाएगी। जैसे मान लीजिए आपके पास 22-23 में बैड डेट्स का खर्चा अलाउ किया गया 15,000, अब आपके पास 23-24 में रिकवरी हो गई, 23-24 में आपके बैड डेट्स रिकवर हो गए, आपको 15,000 का खर्चा अलाउ हुआ था, 15,000 में से 10,000 रुपए रिकवर हो गए, तो ये 10,000 रुपए आपके लिए क्या हो गए, बिजनेस इनकम हो गए। अच्छा, कई बार ऐसा होता है कि आप खर्चा ज्यादा मांगते हो, आपने बैड डेट्स क्लेम करे थे, आपने बैड डेट्स क्लेम करे थे प्रीवियस ईयर 21-22 में मान लो 50,000 रुपए के आपने क्लेम करे थे, लेकिन असेसिंग ऑफिसर ने आपको अलाउड करे थे इस 50,000 में से केवल 40,000। आपका नुकसान 50,000 का हुआ था, लेकिन एओ ने आपको प्रीवियस ईयर 21-22 में अलाउ जो करे वो 40,000 ही अलाउ करे। प्रीवियस ईयर 23-24 में, प्रीवियस ईयर 23-24 में आपको रिकवरी हुई, प्रीवियस ईयर 23-24 में आपको रिकवरी हुई, आपको बैड डेट्स की रिकवरी हुई, मान के चलते हैं बेटा 35,000 रुपीस की, आपको 35,000 के बैड डेट्स की रिकवरी हुई। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, 21-22 में एओ ने तुमको 10,000 रुपए डिसअलाउ करे थे, तुमने 50,000 का बैड डेट का खर्चा मांगा था, लेकिन तुमको 40,000 का ही खर्चा मिला था, यानी कि आपके पास 10,000 रुपए डिसअलाउ कर दिए गए थे, यानी कि आपने इस 10,000 पे गवर्नमेंट को tax दे दिया है।
तो आज जब 35,000 रिकवर होंगे तो आप गवर्नमेंट से क्या बोलोगे कि गवर्नमेंट इसमें से 10,000 तो वो वाले हैं जिसका खर्चा तुमने हमको दिया ही नहीं था। हमने 50,000 का खर्चा मांगा था, तुमने 40,000 का खर्चा दिया था, 10,000 रुपए तुमने डिसअलाउ करे थे। इस 35,000 में से 10,000 तो वही वाले हैं जिसपे हम आपको ऑलरेडी tax दे चुके हैं। इस 40,000 में से जो तुमने हमको खर्चा अलाउ किया था, इस 40,000 में से केवल 25,000 की ही रिकवरी हुई है। तो 25,000 को ही बैड डेट्स रिकवर्ड मानेंगे और इसे आप क्या करके चलेंगे, टैक्सेबल करके चलेंगे। तो पहले गवर्नमेंट ने आपको 10,000 रुपए डिसअलाउ करे थे, अब आप बदला लोगे गवर्नमेंट से, आप गवर्नमेंट को कहोगे हाँ 35,000 की रिकवरी हुई है, इसमें कोई शक नहीं है, 35,000 की रिकवरी हुई है, लेकिन इसमें से 10,000 की रिकवरी वो वाली है जिसपे हमने ऑलरेडी तुमको tax दे रखा है, बचे हुए 25,000 को बैड डेट्स रिकवर बोला जाएगा और इसी पे आपसे क्या लिया जाएगा, tax लिया जाएगा। ठीक है जी। इसके बाद आपने अगर फैमिली प्लानिंग एक्सपेंडिचर पे खर्चा किया है, आपने एम्प्लॉइज के बीच में फैमिली प्लानिंग को प्रमोट किया है, तो इसका खर्चा अलाउ होता है केवल और केवल कंपनी असेसी को। रेवेन्यू खर्चा आप जो करते हो वो पूरा का पूरा अलाउ हो जाता है। कैपिटल खर्चा जो आप करते हो वो आपको 5 इंस्टॉलमेंट्स पे अलाउ होता है। अगर आपके पास प्रॉफिट्स नहीं है, अगर आपके पास सफिशिएंट प्रॉफिट नहीं है, तो फैमिली प्लानिंग का रेवेन्यू वाला खर्चा भी और कैपिटल वाला खर्चा भी उतना ही अलाउ करते हैं जितने आपके पास प्रॉफिट अवेलेबल होते हैं। यानी कि मान लो आपके पास प्रॉफिट अवेलेबल है 3 लाख का, आपका फैमिली प्लानिंग प्रमोशन पे रेवेन्यू खर्चा हुआ है 4 लाख का, कैपिटल नेचर का खर्चा हुआ है मान के चलते हैं 6 लाख का, इसकी 5 इंस्टॉलमेंट बन जाएंगी, ये हो जाएगा 1,20,000। प्लीज मेरी बात को ध्यान से सुनना। आपके पास profit before family planning, before family planning promotion expenditure 3 lakh रुपए का दिया है, आपके पास प्रॉफिट 3 लाख का है, रेवेन्यू का खर्चा 4 लाख का है, इस खर्चे को रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा, इस खर्चे को रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा 3 लाख पे, आपका रिजल्ट हो जाएगा निल। आपके पास unabsorbed family planning promotion expenditure आ जाएगा, रेवेन्यू में आपके पास 4 लाख का खर्चा था, 1 लाख रुपए बच गया, आपको 3 लाख ही अलाउड हुआ।
कैपिटल में आपके पास 1,20,000 है, ये आपके पास क्या कर दिया जाएगा, कैरी फॉरवर्ड कर दिया जाएगा, जस्ट लाइक अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन। अगर आपके पास सफिशिएंट प्रॉफिट अवेलेबल नहीं है, देन द एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू वाला भी और कैपिटल वाला भी, shall be deducted to the extent of the profit available. जितने प्रॉफिट अवेलेबल है उतना ही खर्चा आपको दिया जाएगा। इसके बाद आता है सर, अगर आपने एसटीटी और सीटीटी पे करा है, आप ट्रेडिंग कर रहे हो स्टॉक एक्सचेंज में, कमोडिटी एक्सचेंज में, और आपका सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन tax और कमोडिटी ट्रांजैक्शन tax लग रहा है, तो उसका खर्चा आपको अलाउ कर दिया जाएगा, प्रोवाइडेड आपके पास सिक्योरिटीज और कमोडिटीज कैसी होनी चाहिए, स्टॉक इन ट्रेड के रूप में होनी चाहिए, स्टॉक इन ट्रेड के रूप में होनी चाहिए। इसके बाद आपके पास आता है सेक्शन नंबर 37। सेक्शन नंबर 37 आपसे क्या कहता है? सेक्शन नंबर 37 आपसे कहता है कि सर अगर कोई खर्चा सेक्शन 30 से लेकर 36 में कवर नहीं हुआ, जैसे सैलरी का खर्चा 30 से 36 में कवर नहीं हुआ, एडवर्टीजमेंट का खर्चा, टेलीफोन का खर्चा, इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा, कन्वेंस का खर्चा, ट्रैवलिंग का खर्चा, ये खर्चे कवर नहीं हुए सेक्शन 30 से 36 में। गवर्नमेंट कहती है कि अगर कोई खर्चा 30 से लेकर 36 तक कवर नहीं है, लेकिन वो खर्चा रेवेन्यू नेचर का है और वो खर्चा बिजनेस और प्रोफेशन के लिए किया गया है, तो हम उस खर्चे को अलाउ कर देंगे अंडर दिस सेक्शन, मतलब सेक्शन नंबर 37। कुछ एक्सपेंसेस जो आपको अलाउ होते हैं सेक्शन 37 में, एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड खर्चा, आपके पास बोर्डिंग एंड लॉजिंग मतलब होटल का खर्चा, ट्रैवलिंग का खर्चा, एम्प्लॉयज की सैलरी का खर्चा, एम्प्लॉयज के एंटरटेनमेंट का खर्चा। सर मुहूर्त करते हैं हम लोग, कोई भी नया धंधा स्टार्ट करते हैं तो मुहूर्त होता है, मुहूर्त का खर्चा। सर दिवाली में पूजा होती है, दिवाली में हम गिफ्ट वगैरह देते हैं एम्प्लॉयज को, हमारे कस्टमर्स को, वो वाले खर्चे। अगर हमने लेट पेमेंट करी है जीएसटी की तो इंटरेस्ट लगता है, वो वाला खर्चा। सर हमने किसी पे बिजनेस से रिलेटेड केस कर दिया या किसी ने हम पे केस कर दिया तो लीगल प्रोसीडिंग स्टार्ट हो गई, कोर्ट कचहरी का खर्चा। अगर हमने प्रोफेशनल tax पे करा है बिजनेस और प्रोफेशन का तो वो हमको अलाउ हो जाएगा। सर हमने चार्टर्ड अकाउंटेंट साहब को रिटर्न फाइलिंग के लिए पैसा दिया, हमने अपील्स के लिए पैसा दिया, हमारा कोई इनकम tax का केस फंसा हुआ था हमने उसके लिए पैसा दिया, हमने सीए साहब को ऑडिट फीस पे करी, उसका खर्चा मिल जाएगा। कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी का प्रीमियम भरा, उसका खर्चा मिल जाएगा। कोई भी खर्चा जो रेवेन्यू इन नेचर है और बिजनेस के लिए किया गया है मिल जाएगा। कुछ खर्चे स्पेसिफिकली हटाए गए हैं जो सेक्शन 37 में आपको अलाउ नहीं होते।
कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का खर्चा अगर कंपनी ने किया है तो वो कभी भी अलाउ नहीं होगा। कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का खर्चा एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट कहलाता है, चार्ज ऑफ प्रॉफिट नहीं कहलाता। अगर आप पॉलिटिकल पार्टी के सोवेनियर्स पे, ब्रोशर्स पे, ट्रैक पे, पैम्फलेट पे एडवर्टीजमेंट करते हैं, पॉलिटिकल पार्टी के सोवेनियर पे, ब्रोशर पे, ट्रैक पे, पैम्फलेट में अगर आप एडवर्टीजमेंट करते हैं तो उसका डिडक्शन आपको pgbp में नहीं मिलता, लेकिन उसका डिडक्शन आप क्लेम कर सकते हैं अंडर सेक्शन 80GGB और 80GGC के अंदर। ठीक है, इसके बाद पेनल्टी, मतलब बेसिकली डिडक्शन आप क्लेम कर सकते हैं अंडर चैप्टर 6 से, अंडर चैप्टर 6 से जो डोनेशन वाला पॉइंट आता है वहां पर आप इसे क्लेम कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपने कोई लॉ तोड़ा है, अगर आपने कोई लॉ तोड़ा है, ब्रीच ऑफ लॉ करा है और उसकी वजह से पेनल्टी लगी है, उसका खर्चा आपको कभी नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपने ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट करा है तो उसका खर्चा मिल जाएगा। लॉ गवर्नमेंट का बनाया हुआ है, तो गवर्नमेंट का बनाया हुआ लॉ अगर तोड़ोगे और उसके लिए पेनल्टी लगेगी तो वो पेनल्टी कभी भी अलाउड नहीं होगी। तुमने जीएसटी की पेमेंट नहीं करी, गवर्नमेंट ने पकड़ लिया जीएसटी इवेजन में और गवर्नमेंट ने पेनल्टी लगा दी, तो वो पेनल्टी आपको अलाउ नहीं होगी। लेकिन अगर आपने जीएसटी की लेट पेमेंट करी, पेमेंट करी, लेट पेमेंट करी, गवर्नमेंट ने आपको नहीं पकड़ा, आपने खुद से पेमेंट करी, थोड़ी देर सवेर हो गई, लेट पेमेंट की वजह से इंटरेस्ट लग गया, तो वो इंटरेस्ट आपको अलाउ हो जाएगा। दो पार्टीज के बीच में कॉन्ट्रैक्ट था, आपके और मेरे बीच में कॉन्ट्रैक्ट था, कॉन्ट्रैक्ट की कुछ शर्तें थी, मैंने उन शर्तों का पालन नहीं किया, आपने मेरे अगेंस्ट पे केस कर दिया, कोर्ट ने मेरे ऊपर पेनल्टी लगा दी। तो हम दोनों के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट है वो लॉ थोड़े ना है, हम दोनों के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ है वो लॉ थोड़े ना है, वो तो कुछ कंडीशंस है जो मुझे पूरी करनी थी, आपको पूरी करनी थी। अगर मैं उन कंडीशंस को पूरा नहीं करता हूं और उसकी वजह से पेनल्टी लगती है तो उसका खर्चा अलाउ हो जाएगा। एक बात हमेशा याद रखना, इनकम tax का खर्चा अगर आपने पे करा है, मतलब इनकम tax की पेमेंट करी है, एडवांस इनकम tax दिया है, तो ये आपको कभी भी अलाउड नहीं होता। सिमिलरली अगर आपने इनकम tax और एडवांस tax पे करने के लिए लोन लिया है और उस लोन पे इंटरेस्ट दे रहे हो तो वो इंटरेस्ट भी अलाउ नहीं होगा। अगर इनकम tax का कोई असेसमेंट है, आपका कोई केस चल रहा है इनकम tax ऑफिस में, उस इनकम tax का असेसमेंट है, आपने उसकी कोई अपील वगैरह फाइल करी है, इससे रिलेटेड जो एक्सपेंसेस है वो अलाउड है। इनकम tax का खर्चा अलाउड नहीं है। इनकम tax को पे करने के लिए अगर लोन लिया है, उस लोन पे इंटरेस्ट है तो वो अलाउ नहीं है। लेकिन अगर कोई इनकम tax की प्रोसीडिंग्स चल रही है, कोई केस चल रहा है, उसके लिए सीएस आपको फीस दी है, तो उसका खर्चा आपको क्या कर दिया जाएगा, अलाउ कर दिया जाएगा। अगर आप इलीगल एक्सपेंसेस पे करते हो, जैसे हफ्ता देते हो, ब्राइब देते हो, तो ये खर्चे आपको कभी भी अलाउड नहीं करे जाते, ये खर्चे आपको कभी भी अलाउड नहीं करे जाते, राइट।
चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सेक्शन नंबर 38 की। सेक्शन नंबर 38 आपको कहता है कि सर अगर कोई खर्चा है जो पार्टली बिजनेस के लिए हुआ है और पार्टली पर्सनल के लिए हुआ है तो पर्सनल वाला खर्चा अलाउ नहीं होगा, आपको बिजनेस वाला खर्चा अलाउ होगा। जैसे मान लो आपके पास एक कार है, आपके पास एक कार है, ये कार आप 60% ऑफिशियल पर्पस के लिए चलाते हो, 40% आप ये कार पर्सनल पर्पस के लिए चलाते हो। तो कार के जितने भी एक्सपेंसेस होंगे, उसके रनिंग एंड मेंटेनेंस के खर्चे, ड्राइवर की सैलरी, उसका डेप्रीसिएशन, इसका आपको 60% खर्चा ही अलाउ होगा, 40% खर्चा आपको अलाउ नहीं होगा। दोस्तों इसी के साथ हमारे जो एक्सपेंसेस अलाउड एज डिडक्शन है वो कंप्लीट हो गए हैं। अब हम बात करेंगे उन एक्सपेंसेस की जिनका हमें कोई भी डिडक्शन नहीं मिलता, ऐसे एक्सपेंसेस की जिनका हमें कोई भी डिडक्शन नहीं मिलता है। इसके अंदर सबसे पहला पॉइंट जो आपके पास निकल कर आता है, ऐसी पेमेंट्स जिनके ऊपर टीडीएस के प्रोविजंस लग रहे हैं, ऐसे पेमेंट्स जिनके ऊपर टीडीएस के प्रोविजन लग रहे हैं। लॉ मेकर कहता है, लॉ मेकर कहता है कि डिसअलाउंस जो है वो आपके पास अट्रैक्ट होगी अगर any one of the following condition are satisfied. आपके पास अगर टीडीएस के प्रोविजंस लग रहे हैं, टीडीएस के प्रोविजंस लग रहे हैं और पेमेंट करते वक्त अगर आपने टीडीएस डिडक्ट नहीं किया, टीडीएस डिडक्ट नहीं किया up to the last day of the previous year, आपने टीडीएस डिडक्ट नहीं किया up to the last date of the previous year, मतलब आपको टीडीएस डिडक्ट करना है up to thirty first March of the previous year, और जो टीडीएस आपने डिडक्ट किया है उस टीडीएस को अगर आपने टाइम से जमा नहीं किया गवर्नमेंट के पास, टाइम से जमा नहीं किया मतलब आपने रिटर्न फाइलिंग डेट तक उसको जमा नहीं किया, इन दोनों में से एक भी कंडीशन अगर आपकी सेटिस्फाई नहीं हुई, इन दोनों में से एक भी कंडीशन अगर आपकी सेटिस्फाई नहीं हुई, आपका जो टीडीएस है ये आपके पास टाइमली डिडक्ट होना चाहिए। टाइमली डिडक्ट मतलब up to thirty first March of the previous year, और ये आपके पास टाइमली डिपॉजिट होना चाहिए up to return filing date. आपका टीडीएस टाइमली डिडक्ट होना चाहिए up to thirty first March of the previous year, और उसके बाद आपके पास ये टीडीएस टाइमली डिपॉजिट होना चाहिए। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हुई हैं, टाइमली डिडक्ट भी हो गया है और टाइमली डिपॉजिट भी हो गया है, तो आपको डिडक्शन अलाउ कर दिया जाएगा। लेकिन अगर आपने टीडीएस टाइम से डिडक्ट नहीं किया।
अगर आपने टीडीएस टाइम से डिडक्ट नहीं किया या फिर आपने टीडीएस टाइम से डिपॉजिट नहीं किया, इन दोनों में से कोई भी एक चीज हो गई, आपने thirty first March of the previous year तक टीडीएस नहीं काटा या फिर काट लिया लेकिन उसे रिटर्न फाइलिंग डेट तक जमा नहीं किया, इन दोनों में से अगर एक भी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई तो आपके पास डिसअलाउंस अट्रैक्ट हो जाएगी, आपके पास डिसअलाउंस अट्रैक्ट हो जाएगी। अब अगर आपने इंडिया के बाहर पेमेंट करी है किसी भी पर्सन को, इंडिया के बाहर पेमेंट करी है किसी भी पर्सन को, या फिर इंडिया में आपने पेमेंट करी है किसी नॉन रेसिडेंट को, तो 100% आपका खर्चा डिसअलाउ कर दिया जाएगा। 100% आपका खर्चा डिसअलाउ कर दिया जाएगा। और अगर आपने इंडिया में पेमेंट करी है किसी रेसिडेंट को, आपने इंडिया में पेमेंट करी है किसी रेसिडेंट को, तो वहां पर 30% ऑफ द पेमेंट आपकी डिसअलाउ कर दी जाएगी। और जो अमाउंट आपकी डिसअलाउ करी गई है वो उस ईयर में अलाउ करी जाएगी जिस ईयर में आपने गवर्नमेंट के पास टीडीएस जमा किया है। उस ईयर में अलाउ करी जाएगी जिस ईयर में आपने गवर्नमेंट के पास टीडीएस जमा किया है। फॉर एग्जाम्पल आपने कमीशन का पेमेंट करा है, फॉर एग्जाम्पल आपने कमीशन का पेमेंट करा है रुपीस 1 लाख का, आपने इसका टीडीएस डिडक्ट कर दिया है thirty first March of the previous year को, लेट से प्रीवियस ईयर 23-24 है, तो आपने इसका टीडीएस डिडक्ट कर दिया है थर्टी फर्स्ट मार्च 24 को, और आपको टीडीएस जमा किया है आपने, मान के चलते हैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर 24 को। आपकी जो रिटर्न फाइलिंग डेट थी वो थी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 24, तो आपने टीडीएस टाइम से तो डिडक्ट कर दिया, आपको last day of the previous year तक टीडीएस काटना था, आपने काट दिया, लेकिन आपने टीडीएस लेट डिपॉजिट किया। अब अगर आपने टीडीएस लेट डिपॉजिट किया तो यहां पे डिसअलाउंस आएगी। अगर आपने पेमेंट करी है इन इंडिया टू रेसिडेंट, आपने पेमेंट करी है इन इंडिया टू रेसिडेंट, तो क्या होगा, 30% खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा। आपको अलाउंस अलाउड होगी, खर्चा आपको अलाउ होगा 1 लाख का 70%।
70% खर्चा आपको अलाउ हो जाएगा। ये खर्चा आप अपने पीएल में डेबिट कर सकते हो प्रीवियस ईयर 23-24 में ही, और आपको डिसअलाउंस आएगी 30% की, यानी कि 30,000 की। ये जो डिसअलाउंस आपके पास आई है, ये डिसअलाउंस हुई है प्रीवियस ईयर 23-24 में, ये डिसअलाउंस हुई है प्रीवियस ईयर 23-24 में। ये खर्चा आपको 23-24 में अलाउड नहीं होगा, लेकिन ये खर्चा आपको अलाउ हो जाएगा उस ईयर में जिस ईयर में टीडीएस जमा हुई है। टीडीएस आपके पास जमा हुआ है 31 दिसंबर 24 को, यानी कि टीडीएस जमा हुआ है 24-25 में। तो ये जो 30,000 का खर्चा आपको डिसअलाउ किया गया है, ये आपको अलाउ कर दिया जाएगा प्रीवियस ईयर 24-25 में। यही पेमेंट, यही पेमेंट अगर आपने इंडिया के बाहर करी होती, यही पेमेंट आपने इंडिया के बाहर करी होती तो 23-24 में आपको 100% की डिसअलाउंस आती, यानी कि आपका 1 लाख डिसअलाउ हो जाता और ये वाला 1 लाख आपको अलाउ किया जाता in the previous year, in the previous year 24-25। ये आपके पास अलाउ किया जाता इन द प्रीवियस ईयर 2024 और 25। एवरीवन क्लियर है, बात समझ में आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगला पॉइंट आता है, ये दो पॉइंट आप लोग रीड कर लेना अपने आप, कुछ चीजें ऐसी हैं जो बेसिक बेसिक सी हैं, एक बार रीड कर लोगे समझ में आ जाएगी। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं सेक्शन 40 बी की, बात करते हैं सेक्शन 40 बी की, पेमेंट ऑफ सैलरी और इंटरेस्ट टू द पार्टनर। अगर आप पार्टनर को सैलरी या फिर इंटरेस्ट दे रहे हो, आप पार्टनर को सैलरी या फिर इंटरेस्ट दे रहे हो तो ऐसे केस में क्या होगा? अगर आप पार्टनर को सैलरी या फिर इंटरेस्ट दे रहे हो तो ऐसे केस में क्या होगा? तो लॉ मेकर कहता है कि इंटरेस्ट का खर्चा, लॉ मेकर कहता है कि आपको इंटरेस्ट का खर्चा अलाउ होगा अगर ये आपके पास पार्टनरशिप डीड में मेंशन है, subject to maximum 12%, subject to maximum 12%। क्या बोल रहा है? कह रहा है इंटरेस्ट का खर्चा आपको अलाउ करेंगे अगर डीड में मेंशन है सब्जेक्ट टू मैक्सिमम 12%। मतलब कि सर अगर मान लो डीड में लिखा है कि इंटरेस्ट मिलना चाहिए 10% तो हम 10% देंगे, डीड में लिखा है 11% तो हम 11% देंगे, डीड में लिखा है 15% तो हम 15% नहीं देंगे, हम 12% देंगे। इसके बाद आप सैलरी, बोनस, कमीशन किसको दे सकते हो? वर्किंग पार्टनर को दे सकते हो। सैलरी, बोनस, कमीशन आप किसको दे सकते हो? वर्किंग पार्टनर को दे सकते हो। और वर्किंग पार्टनर को भी देने के लिए लिमिट है, ऐसा नहीं कि अनलिमिटेड सैलरी दे सकते हो, नहीं, लिमिट है। आपके पास जो पहले 3 लाख रुपए के प्रॉफिट है, जो पहले 3 लाख रुपए के प्रॉफिट है, उसमें 90% ऑफ द बुक प्रॉफिट और रुपीज 1,50,000 which ever is higher.
और 3 लाख के ऊपर का जो बुक प्रॉफिट है, 3 लाख के ऊपर का जो बुक प्रॉफिट है उसमें 60%। तो जैसे अगर आपके पास बुक प्रॉफिट है, जैसे आपके पास बुक प्रॉफिट है 5 लाख, तो पहले 3 लाख पे, पहले 3 लाख पे आप 90% तक दे सकते हो, यानी कि 2,70,000। और जो बचे हुए आपके पास 2 लाख है उस पे आप 60% दे सकते हो, यानी कि 1,20,000। तो अगर आप 5 लाख रुपए का बुक प्रॉफिट कमाते हो तो आप मैक्सिमम 3,90,000 रुपए की सैलरी दे सकते हो पार्टनर को। अब ये बुक प्रॉफिट कैसे निकलता है? बुक प्रॉफिट का मतलब होता है जो भी प्रॉफिट आ रहा है एज पर इनकम tax, इसमें ऐड कर दो रिम्यूनरेशन टू पार्टनर, अगर ये पीएल में डेबिट हो रखा है तो। Profit as per income tax, इसमें ऐड कर दो रिम्यूनरेशन टू पार्टनर अगर ये पीएल में डेबिट हो रखा है तो। अगर ये profit as per income tax before remuneration to partner है तो फिर ये ऐड करने की जरूरत नहीं है। इसको ऐड तभी करना है जब ये पीएल में डेबिट हो रखा हो। अगर ये वाला प्रॉफिट बिफोर रिम्यूनरेशन का दे रखा है तो फिर इसे ऐड करने की जरूरत नहीं है। इसमें से आप माइनस कर सकते हो जो आपका ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रीसिएशन है। अगर पिछले साल का कोई अनएब्जॉर्ब डेप्रीसिएशन आपके पास पड़ा है तो वो आप माइनस कर सकते हो। तो profit as per income tax में पार्टनर का रिम्यूनरेशन ऐड कर दो, अनएब्जॉर्ब डेप्रीसिएशन अगर कैरी फॉरवर्ड होकर आया है उसे माइनस कर दो, आपके पास बुक प्रॉफिट आ जाएगा। याद रखिएगा कि जब हम बुक प्रॉफिट का कैलकुलेशन करते हैं तो ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस का कोई ट्रीटमेंट नहीं करते। जब हम बुक प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं तो ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस का अपन कोई भी ट्रीटमेंट नहीं करते हैं। अगला सेक्शन आता है 48(2। 48(2 कहता है कि अगर आप पेमेंट कर रहे हो रिलेटिव्स को और वो पेमेंट एक्सेसिव है, अनरीजनेबल है, फेयर मार्केट वैल्यू से ज्यादा की, फेयर मार्केट वैल्यू से ज्यादा की पेमेंट करी है आपने, अगर आपने कोई सामान खरीदा है, कोई सर्विसेज ली है अपने रिलेटिव से और आपने फेयर मार्केट वैल्यू से ज्यादा का पेमेंट करा है, तो जितना पेमेंट एक्सेसिव है, जितना पेमेंट एक्सेसिव है, अनरीजनेबल है, वो डिसअलाउ कर दिया जाएगा। जैसे मैंने अपने भाई से 1 लाख रुपए वाला सामान 1,20,000 का खरीदा। क्यों खरीदा महंगे में? ताकि मेरे पीएल में 20,000 का ज्यादा खर्चा जा सके, ताकि मेरा प्रॉफिट 20,000 से कम हो सके, ताकि मैं उस पर tax बचा सकूं। तो अगर मैंने 1 लाख रुपए का सामान 1,20,000 रुपए में खरीदा है अपने ब्रदर से, तो sir assessing officer 20,000 rupees को क्या कर सकता है? डिसअलाउ कर सकता है। रिलेटेड पर्सन में कौन-कौन आएगा, ये इंपॉर्टेंट है, स्पेशली इंडिविजुअल वाला पार्ट।
ये जो इंडिविजुअल वाला पार्ट है ये आपके पास इंपॉर्टेंट है। इंडिविजुअल की डेफिनेशन अच्छे से याद रखना। इंडिविजुअल के लिए कौन रिलेटिव है? इंडिविजुअल के लिए उसका स्पाउस रिलेटिव है, इंडिविजुअल के लिए ब्रदर रिलेटिव है, इंडिविजुअल के लिए सिस्टर रिलेटिव है, इंडिविजुअल के लिए लीनियल असेंडेंट और लीनियल डिसेंडेंट। असेंडेंट मतलब दो जनरेशन ऊपर, पापा मम्मी और उनके पापा मम्मी मतलब दादा दादी। सिमिलरली मम्मी के पापा मम्मी नाना नानी या फिर उनके भी पापा मम्मी। सिमिलरली दो जनरेशन नीचे आपके बच्चे, आपके बच्चे के बच्चे, आपके बच्चे और आपके बच्चों के बच्चे। ये होता है लीनियल असेंडेंट और डिसेंडेंट। प्लीज जरा ध्यान से सुनिएगा। यहां पर इंडिविजुअल का जो रिलेटिव का डेफिनेशन है वो गिफ्ट वाले रिलेटिव से अलग है। गिफ्ट वाले रिलेटिव की डेफिनेशन में आपके पास जो इन लॉज होते हैं वो भी कवर होते हैं, लेकिन यहां पर जो रिलेटिव की डेफिनेशन है उसमें इन लॉज कवर नहीं है। Spouse, brother, sister, lineal ascendant दो जनरेशन ऊपर, लीनियल डिसेंडेंट दो जनरेशन नीचे। ध्यान से इन लॉज यहां पर कवर नहीं है, तो ब्रदर इन लॉ को रिलेटिव नहीं माना गया है, ब्रदर इन लॉ को रिलेटिव नहीं माना गया है। तो अगर मैंने ब्रदर इन लॉ से एक लाख रुपए का सामान एक लाख बीस हजार में खरीदा तो आपका सेक्शन फोर्टी ए टू एप्लीकेबल नहीं होगा। फोर्टी ए टू तब एप्लीकेबल होगा जब मैं रिलेटिव से खरीदूंगा। इन लॉज को रिलेटिव नहीं माना गया है, इन लॉज को रिलेटिव नहीं माना गया है। तो इन लॉज से अगर मैं खरीदता हूं, अपने दोस्त से खरीदता हूं, अपने पड़ोसी से खरीदता हूं, अपनी महिला मित्र से खरीदता हूं एक लाख रुपए का सामान एक लाख बीस हजार में, तो वहां पर सेक्शन फोर्टी ए टू एप्लीकेबल नहीं होगा। फोर्टी ए टू रिलेटिव में एप्लीकेबल होता है। रिलेटिव में इन लॉज नहीं आते, फ्रेंड नहीं आती, गर्लफ्रेंड नहीं आती, ये लोग यहां पर कवर नहीं है। कंपनी के लिए उसके जो डायरेक्टर होते हैं वो रिलेटिव होते हैं, फर्म के लिए जो पार्टनर होते हैं वो रिलेटिव होते हैं, एओपी के लिए मेंबर्स और एचयूएफ के लिए उनके मेंबर्स। डायरेक्टर के जो रिलेटिव हैं वो भी कंपनी से रिलेटिव हो जाएंगे, पार्टनर के जो रिलेटिव्स हैं वो भी फर्म से रिलेटेड हो जाएंगे, मेंबर ऑफ एओपी के जो रिलेटिव है वो एओपी के रिलेटिव हो जाएंगे, मेंबर ऑफ फैमिली के जो रिलेटिव है वो एचयूएफ के रिलेटिव हो जाएंगे। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंडिविजुअल सुपर इंपॉर्टेंट है, अच्छे से कर लेना। इसके बाद आता है सेक्शन फोर्टी ए थ्री। फोर्टी ए थ्री कहता है, फोर्टी ए थ्री कहता है कि अगर आपने एक दिन में, फोर्टी ए थ्री कहता है अगर आपने एक दिन में एक पर्सन को एक खर्चे के लिए।
अगर आपने एक दिन में, अगर आपने एक दिन में एक पर्सन को एक खर्चे के लिए, in a day, in a day to a person for an expenditure, एक दिन में एक खर्चे के लिए एक व्यक्ति को अगर अप टू रुपीज टेन थाउजेंड की पेमेंट करी है तो वो कैसे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मोर देन टेन थाउजेंड करी है और ये टेन थाउजेंड जो लिमिट है वो एग्रीगेट में है, एक दिन में एक व्यक्ति को एक खर्चे के लिए एग्रीगेट में दस हजार से ज्यादा की पेमेंट करी है तो वो पेमेंट स्पेसिफाइड मोड से होनी चाहिए। अगर वो स्पेसिफाइड मोड से नहीं है तो एंटायर पेमेंट आपकी डिसअलाउ कर दी जाएगी, एंटायर पेमेंट आपकी डिसअलाउ कर दी जाएगी। फॉर एग्जाम्पल मान लो मैंने एक लाख रुपए की परचेस करी, इस एक लाख की परचेस के लिए मैंने दस जुलाई तेईस को पचास हजार रुपए एनईएफटी से पे करे, तो एनईएफटी मेरे पास क्या है, स्पेसिफाइड मोड है। फिर मैंने ग्यारह जुलाई दो हज़ार तेईस को नौ हजार रुपए कैश में पे करे, दस हजार रुपए तक कैसे भी करो कोई दिक्कत नहीं है। फिर मैंने बारह जुलाई दो हज़ार तेईस को इक्कीस हजार रुपए का बियरर चेक दे दिया। बियरर चेक स्पेसिफाइड मोड नहीं होता, तो ये जो मैंने ट्वेंटी वन थाउजेंड का पेमेंट कर दिया है बियरर चेक से, ये मेरे पास पूरा का पूरा डिसअलाउ हो जाएगा, पूरा का पूरा डिसअलाउ हो जाएगा। इसके बाद मैंने पंद्रह जुलाई को बैलेंस पैसा कितना बचा, पचास और तीस, बैलेंस पैसा बीस हजार रुपए, ये मैंने अकाउंट पे ही चेक से दे दिया। अकाउंट पे ही चेक स्पेसिफाइड मोड होता है, ये अलाउ हो जाएगा। तो मेरे को ये वाले पचास हजार की पेमेंट अलाउ हो जाएगी, ये वाले नौ हजार की पेमेंट अलाउ हो जाएगी, ये वाले बीस हजार की पेमेंट अलाउ हो जाएगी। एक दिन में मैंने दस हजार रुपए से ज्यादा का पेमेंट नॉन स्पेसिफाइड मोड से कर दिया, ये खर्चा मेरा पूरा का पूरा, पूरा का पूरा ट्वेंटी वन थाउजेंड डिसअलाउ हो जाएगा। ये जो लिमिट टेन थाउजेंड की है ये ट्रांसपोर्टर के लिए थर्टी फाइव थाउजेंड हो जाती है। मतलब आप ट्रांसपोर्टर को, जिसने आपका माल गुड्स एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट किया है, वहां पर आप थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज तक कैश में दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद आपके पास रूल सिक्स डी डी आता है, ये एक्सेप्शन है टू सेक्शन फोर्टी ए थ्री, मतलब कितना भी पेमेंट नॉन स्पेसिफाइड मोड से कर दो डिसअलाउंस अट्रैक्ट नहीं होगी। कितना भी पेमेंट नॉन स्पेसिफाइड मोड से कर दो डिसअलाउंस यहां पर अट्रैक्ट नहीं होगी। No disallowance, no disallowance for the following payments, no disallowance for the following payments shall be made. क्या है?
आपने पेमेंट करी है कल्टीवेटर को, पेमेंट करी है ग्रोवर को, प्रोड्यूसर ऑफ एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस को। तो बेसिकली अगर आपने फार्मर को पेमेंट करा है तो कितना भी पेमेंट आप कैश में कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। गवर्नमेंट को करी है, बैंक को करी है, आरबीआई को करी है, एलआईसी को करी है, कितनी भी कर दो कोई दिक्कत नहीं है। ऐसी जगह पर पेमेंट करी है जहां पर बैंक नहीं है, कितना भी पेमेंट कैश में कर दो कोई दिक्कत नहीं है। जब आपने पेमेंट एजेंट को करी है और एजेंट ने आगे पेमेंट करनी है कैश में, जब पेमेंट आपने एजेंट को करी है और एजेंट ने आगे पेमेंट करनी है कैश में, तो वहां पर कोई दिक्कत नहीं है, कितना भी पेमेंट कर दो। अगर एम्प्लॉय रिटायर हो रहा है और रिटायरमेंट बेनिफिट आप उसको दे रहे हो, ग्रेचुटी हो गया, पीएफ हो गया, पेंशन हो गया, अगर वो अप टू रुपीज फिफ्टी थाउजेंड है तो कितना भी कैश में दे दो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप कॉटेज इंडस्ट्री से गुड्स खरीदे हैं उसके लिए पेमेंट कर रहे हो, कितना भी पेमेंट कैश में कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर बैंक से ट्रांसफर कर रहे हो, एक बैंक से दूसरे बैंक में ट्रांसफर कर रहे हो, क्रेडिट कार्ड के थ्रू, डेबिट कार्ड के थ्रू, लेटर ऑफ क्रेडिट के थ्रू, कोई दिक्कत नहीं है, कितना भी कर दो। अगला पॉइंट निकल कर आता है, अगर आपको कोई खर्चा पहले अलाउ किया गया था एक्रूअल बेसिस पे, अगर कोई खर्चा आपको पहले अलाउ किया गया था एक्रूअल बेसिस पे और बाद में आपने उस खर्चे की पेमेंट करी और वो पेमेंट एग्रीगेट में टेन थाउजेंड और थर्टी फाइव थाउजेंड से ज्यादा की थी और आपने वो पेमेंट कैश में कर दी या फिर नॉन स्पेसिफाइड मोड में कर दी, तो ऐसे केस में वो पेमेंट आपकी डीम्ड इनकम बन जाती है। सर मान लीजिए आपने थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी थ्री को, यानी कि बाईस तेईस में क्रेडिट में गुड्स परचेज करे थे, आपने क्रेडिट परचेज करी थी एक लाख रुपए की, तो आपको दो हजार बाईस तेईस में इस एक लाख का खर्चा अलाउ कर दिया गया था ऑन ड्यू बेसिस, आपको यह खर्चा ड्यू बेसिस पे अलाउ कर दिया गया था। आपने क्या किया, पंद्रह अप्रैल तेईस को अगले साल, अगले साल तेईस चौबीस में आपने साठ हजार रुपए कैश में पे कर दिए। ये जो आपने खर्चा पिछले साल किया था एक लाख रुपए का, ये जो खर्चा आपने पिछले साल किया था एक लाख रुपए का, इस खर्चे के लिए आपने करंट ईयर में दस हजार रुपए से ज्यादा का पेमेंट नॉन स्पेसिफाइड मोड से कर दिया। तो लॉ मेकर कहता है कि हम ये साठ हजार रुपए को डीम्ड इनकम मान लेंगे, डीम्ड इनकम मान लेंगे प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस की।
हम इसे डीम्ड इनकम मान लेंगे प्रीवियस ईयर 23-24 की सेक्शन 40A 3A में। सेक्शन 40A 3A में अगर आपको कोई खर्चा पहले अलाउ किया गया था, पिछले साल अलाउ किया गया था और आपने उस खर्चे की पेमेंट इस ईयर में करी है और इस ईयर में जो आपने पेमेंट करी है वो 10,000 से ज्यादा की है नॉन स्पेसिफाइड मोड से, तो करंट ईयर में वो आपकी डीम्ड इनकम बन जाती है। जिस ईयर का खर्चा है उसी ईयर में अगर पेमेंट करते हो तो सेक्शन 40A 3 लगता है। पिछले साल का खर्चा है और उसकी पेमेंट इस साल कर रहे हो तो आपके पास डीम्ड इनकम के प्रोविजन लगते हैं सेक्शन 40A 3A के। अगर आप लोन का रीपेमेंट कर रहे हो तो उसके ऊपर 40A 3 अप्लाई नहीं होता, क्योंकि लोन का repayment is a capital expenditure. Loan का repayment is what it is a capital expenditure. लेकिन जो इंटरेस्ट का पेमेंट आप करते हो वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है। इंटरेस्ट की पेमेंट के ऊपर सेक्शन 40A 3 अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद सेक्शन 40A 7 आता है, वो कहता है कि अगर अनअप्रूव्ड ग्रेचुटी फंड में आप पैसा डाल रहे हो तो उसका खर्चा आपको अलाउ नहीं होगा। अनअप्रूव्ड ग्रेचुटी फंड में अगर आप कंट्रीब्यूशन कर रहे हो तो उसका खर्चा आपको डिसअलाउ नहीं होगा। सेक्शन 36 में अप्रूव्ड ग्रेचुटी फंड का खर्चा अलाउ होता है, अनअप्रूव्ड में अगर आपने पैसा कंट्रीब्यूट किया है तो उसका आपको कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगा। अब आ जाता है मित्रों सेक्शन 43B। सेक्शन 43B आपसे क्या कहता है? सर सेक्शन 43B कहता है कि कुछ खर्चे ऐसे हैं, कुछ खर्चे ऐसे हैं जिनका डिडक्शन आपको मिलेगा अगर आप उनका पेमेंट रिटर्न फाइलिंग डेट तक कर देते हो। तो जैसे आपका खर्चा प्रीवियस ईयर 23-24 का है, खर्चा प्रीवियस ईयर 23-24 का है, प्रीवियस ईयर 23-24 की रिटर्न जाती है 24-25 में, 24-25 में ये रिटर्न फाइलिंग डेट है। तो इस ईयर का जो खर्चा है उसका डिडक्शन इसी ईयर में मिल जाएगा। 23-24 का जो खर्चा है उसका डिडक्शन 23-24 में ही मिल जाएगा अगर उसकी पेमेंट रिटर्न फाइलिंग डेट तक कर दी जाए, अगर उसकी पेमेंट रिटर्न फाइलिंग डेट तक कर दी जाए। अगर पेमेंट रिटर्न फाइलिंग डेट के बाद होगी तो खर्चा आपको 23-24 में अलाउ नहीं होगा, उस ईयर में अलाउ होगा जिस ईयर में आपने पेमेंट करी है। नॉर्मली आपको सभी खर्चे ड्यू बेसिस पे अलाउ कर दिए जाते हैं, लेकिन सेक्शन 43 बी के अंदर कुछ खर्चे ऐसे लिखे हैं जिनका पेमेंट रिटर्न फाइलिंग डेट तक करना जरूरी है। अगर ये खर्चों का पेमेंट रिटर्न फाइलिंग डेट तक नहीं हुआ तो ये आपके पास करंट ईयर में अलाउ नहीं होंगे, उस ईयर में अलाउ होंगे जिस ईयर में आपने पेमेंट करा है।
इसके अंदर सबसे पहला पेमेंट आता है सर टैक्सेस का, ड्यूटीज का, सेस का, फी का, जो आपको गवर्नमेंट को देना होता है। किसी भी लॉ के अंदर अगर कोई टैक्स, ड्यूटी, सेस, फी अगर ये लेवी हो रही है तो इसका खर्चा आपको अलाउ होगा जब आप इसका पेमेंट रिटर्न फाइलिंग डेट तक कर देंगे। तो जैसे म्युनिसिपल टैक्सेस, जिस बिल्डिंग में आप अपना बिजनेस चला रहे हो उस बिल्डिंग के म्युनिसिपल टैक्सेस, ये म्युनिसिपल टैक्सेस का पेमेंट रिटर्न फाइलिंग डेट तक हो जाना चाहिए। अगर रिटर्न फाइलिंग डेट तक पेमेंट नहीं हुई तो म्युनिसिपल टैक्स का खर्चा अलाउ नहीं होगा, उस ईयर में अलाउ होगा जिस ईयर में आपने एक्चुअली में पेमेंट करी है। अगर आप कंट्रीब्यूशन कर रहे हो एसपीएफ में, आरपीएफ में, अप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड में, अप्रूव्ड ग्रेचुटी फंड में, नोटिफाइड पेंशन स्कीम में, जिसका खर्चा सेक्शन 36 अलाउ करता है, तो इसका डिडक्शन भी आपको तभी मिलेगा जब रिटर्न फाइलिंग डेट तक आप इसका पेमेंट कर दोगे। अगर आप एम्प्लॉइज को लीव सैलरी का पेमेंट कर रहे हो, बोनस कमीशन का पेमेंट कर रहे हो, तो इसका खर्चा भी आपको तभी अलाउ होगा जब रिटर्न फाइलिंग डेट तक पेमेंट होगी। अगर आपने बैंक से लोन ले रखा है, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन ले रखा है, किसी एनबीएफसी से लोन ले रखा है और आप इसको इंटरेस्ट का पेमेंट करना है, तो जब तक आप रिटर्न फाइलिंग डेट तक पेमेंट नहीं करोगे तब तक आपको खर्चा अलाउ नहीं होगा। अगर मैंने बैंक से लोन नहीं लिया, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन नहीं लिया, एनबीएफसी से लोन नहीं लिया, अपनी महिला मित्र से लोन ले लिया, मैंने महिला मित्र से लोन ले लिया, तो उस केस में सेक्शन 43 बी नहीं लगेगा। 43 बी उस लोन पे लगता है, उस लोन के इंटरेस्ट पे लगता है जो हमने बैंक से लिया है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लिया है या फिर एनबीएफसी से लिया है। कोई भी अमाउंट जो हमको पे करनी है इंडियन रेलवेज को for the use of Indian Railways asset, कोई भी अमाउंट जो हमको पे करनी है इंडियन रेलवेज को for the use of Indian Railways asset, उसका पेमेंट अगर रिटर्न फाइलिंग डेट तक होगा तभी खर्चा अलाउ होगा, अदरवाइज नहीं होगा। अगर पेमेंट रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट के बाद होती है तो खर्चा अलाउ करा जाएगा उस ईयर में जिस ईयर में आपने पेमेंट करी है। अगर आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट है और बैंक उस आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट को कन्वर्ट कर देता है नए लोन पे, तो इसे आप पेमेंट नहीं मानोगे, इसे आप पेमेंट नहीं मानोगे। मान लो मेरे पास बैंक का लोन है और आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट मान लो 5 लाख का हो गया है, मैंने बैंक को इंस्टॉलमेंट नहीं दी, ब्याज पे ब्याज, ब्याज पे ब्याज, ब्याज पे ब्याज लग के मेरा आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट 5 लाख का हो गया है। बैंक ने मेरे इस आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट को, जो 5 लाख का आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट था, इसे नए लोन में कन्वर्ट कर दिया।
बैंक लोन रिस्ट्रक्चरिंग करती है, तो बैंक ने मेरे लोन की रिस्ट्रक्चरिंग करी, जो 5 लाख रुपए का इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग था, बैंक समझ गई थी कि सरदार जी एक साथ नहीं दे पाएंगे, बैंक ने इस आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट को एक नए लोन में कन्वर्ट कर दिया। तो जैसे ही आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट एक नए लोन में कन्वर्ट होता है, आप इसको पेमेंट नहीं मानेंगे और इसका आपको कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगा। जो आपका कन्वर्टेड लोन है, जो 5 लाख का नया लोन है, उस 5 लाख के लोन की मैंने जितनी इंस्टॉलमेंट्स पे करी होंगी मुझे उसका डिडक्शन मिल जाएगा। तो मान लो जो 5 लाख का आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट था उसे जब नए लोन में कन्वर्ट किया गया, उसमें से मान लो मैंने 50,000 रुपए की इंस्टॉलमेंट्स पे कर दी, 5 लाख में से 50,000 की इंस्टॉलमेंट पे कर दी, तो डिडक्शन मुझको मिलेगा उन इंस्टॉलमेंट्स का जो मैंने एक्चुअली में पे करी है in respect of the new loan. इसका एक क्वेश्चन हमने क्लास में किया था, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, एक बार देख लेना उस क्वेश्चन को। सिमिलरली अगर आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट कन्वर्ट करते हो डिबेंचर्स पे, अगर आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट को डिबेंचर्स में कन्वर्ट कर दिया जाता है तो इस कन्वर्जन को भी पेमेंट नहीं मानते, जब एक्चुअली में पेमेंट करते हो तभी आपको डिडक्शन मिलेगी। चलो भाई अब एक इंपॉर्टेंट बात करते हैं, अमेंडमेंट बाय फाइनेंस एक्ट 2023। एक बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट आया है, इस पे पक्का पक्का एग्जाम में एडजस्टमेंट आ रहा है, पक्का से एग्जाम में इसके ऊपर एडजस्टमेंट निकल कर आ रहा है। क्या कह रहा है? कह रहा है कि any sum payable by the assessee, any sum payable by the assessee to MSME beyond the time limit specified in section 15 of the MSME Development Act would be allowed as deduction in that previous year in which such sum is actually paid. अगर आपने किसी भी माइक्रो और स्मॉल, याद रखना मीडियम नहीं, ये प्रोविजन मीडियम एंटरप्राइजेस पे नहीं लगने वाले, मीडियम एंटरप्राइजेस पे ये प्रोविजन नहीं लगने वाले, ये प्रोविजन लगने वाले हैं माइक्रो के ऊपर और स्मॉल एंटरप्राइजेस के ऊपर। तो अगर आपने किसी माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइज से सामान खरीदा है तो आपको उसकी पेमेंट एमएसएमई डेवलपमेंट एक्ट के सेक्शन नंबर 15 में जो ड्यू डेट लिखी है, एमएसएमई एक्ट के सेक्शन 15 में जो ड्यू डेट लिखी है उस डेट तक करनी है। अगर आपने उस डेट तक पेमेंट नहीं करी तो डिडक्शन आपको उस ईयर में मिलेगी जिस ईयर में आपने पेमेंट करी है।
अब ये सेक्शन नंबर 15 क्या कहता है? सेक्शन नंबर 15 कहता है कि जब आपने माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइज से सामान खरीदा था और आपका रिटर्न एग्रीमेंट हुआ था पेमेंट को लेकर, तो वो पेमेंट आपको एज पर एग्रीमेंट करनी है। लेकिन अगर एग्रीमेंट में जो डेट लिखी हुई है वो 45 डेज के बाद की है तो हम मैक्सिमम 45 डेज लेके चलेंगे। तो रिटर्न एग्रीमेंट में अगर मान लो आपने 60 डेज का उधार लिया है, रिटर्न एग्रीमेंट में मान लो आपने 60 डेज का उधार लिया है, तो आपको पेमेंट 60 डेज में नहीं करनी, 45 डेज में करनी है। और रिटर्न एग्रीमेंट में अगर आपने 30 दिन का उधार लिया है तो आपको पेमेंट 30 दिन के अंदर करनी है। तो अगर रिटर्न एग्रीमेंट है तो जो भी एग्रीमेंट के हिसाब से डेट है, लेकिन वो डेट मैक्सिमम 45 डेज से ज्यादा नहीं हो सकती from the date of acceptance of goods and services. और अगर कोई भी रिटर्न एग्रीमेंट नहीं है तो आपको पेमेंट मैक्सिमम 15 दिन के अंदर करनी है। अब प्लीज मेरी बात को ध्यान से सुनना। मान लो, मान लो एज पर सेक्शन 15, मान लो एज पर सेक्शन 15, पहले तो बता देता हूं खर्चा। लेट से आपने गुड्स परचेज करे हैं फ्रॉम माइक्रो एंटरप्राइज, आपने माइक्रो एंटरप्राइज से गुड्स खरीदे, मान के चलते हैं 15 जनवरी 2024 को, यहां पर 1 लाख रुपए के गुड्स हैं, ठीक है, 1 लाख रुपए के गुड्स हैं, आपने 15 जनवरी 24 को खरीदे, आपका रिटर्न एग्रीमेंट था, आपका रिटर्न एग्रीमेंट था और एग्रीमेंट में ड्यू डेट लिखी हुई थी कि आपको पेमेंट करनी है, लेट सपोज कर लेते हैं 25 दिन के अंदर अंदर, तो आपको पेमेंट करनी है 9 फरवरी 24 तक, आपको पेमेंट करनी है 9 फरवरी 24 तक। रिटर्न एग्रीमेंट था और रिटर्न एग्रीमेंट में डेट लिखी हुई थी कि 9 फरवरी 24 तक पेमेंट करनी है, 25 दिन के अंदर अंदर। नाउ सपोज आपने पेमेंट करी आफ्टर 25 डेज, लेकिन आपने पेमेंट 23-24 में ही कर दी, आपने पेमेंट ड्यू डेट के बाद करी है, लेकिन ड्यू डेट के बाद जो पेमेंट हुई है वो पेमेंट 23-24 में ही हुई है, वो पेमेंट 23-24 में ही हुई है, तो यहां पर आपको खर्चा अलाउड कर दिया जाएगा 1 लाख रुपए का, आप अपने पीएल में इसको डेबिट कर सकते हो। लेकिन अगर मान लो आपने इसका पेमेंट करा होता 15 अप्रैल को, 15 अप्रैल आता है 24-25 में, आपको पेमेंट कर देनी चाहिए थी 9 फरवरी तक, लेकिन आपने 9 फरवरी को पेमेंट नहीं करी, आपने पेमेंट करी है 15 अप्रैल को 24-25 में। तो यहां पर क्या होगा, यहां पे आपको 23-24 में कोई खर्चा अलाउ नहीं होगा, आपको खर्चा जाकर अलाउ होगा 24-25 के अंदर पूरा का पूरा 1 लाख रुपए। फिर से बोल रहा हूं कि अगर आपने, अगर आपने within the due date payment नहीं किया तो जिस ईयर में पेमेंट करा होगा उस ईयर में खर्चा अलाउ होगा। यहां पर आपने ड्यू डेट में पेमेंट नहीं किया, ड्यू डेट के बाद पेमेंट किया, लेकिन अच्छी बात यह है कि 23-24 का खर्चा था, आपने पेमेंट भी 23-24 में ही कर दी, तो खर्चा आपको 23-24 में ही अलाउड हो जाएगा। दूसरे केस में 23-24 का खर्चा था, पेमेंट 9 फरवरी 24 तक होनी चाहिए थी, लेकिन आपने पेमेंट ड्यू डेट तक नहीं करी और पेमेंट अगले साल में चली गई, तो खर्चा भी अगले साल में अलाउ होगा, इस साल में अलाउ नहीं होगा। इसके बाद आता है section 44 double A. Section 44 double A compulsory maintenance of books of accounts की बात करता है। कहता है कि अगर आप स्पेसिफाइड प्रोफेशन में हो, स्पेसिफाइड प्रोफेशन बोले तो legal, medical, engineering, architect, profession of accountancy, technical consultancy, IT, company secretary, film artist, authorised representative, interior decoration. अगर आप ये स्पेसिफाइड प्रोफेशन में हो और आपकी जो ग्रॉस रिसीट्स हैं वो एक्सीड कर रही हैं, एक्सीड कर रही हैं 1,50,000 रुपए को in each of the last 3 years, पिछले तीनों साल, ये अगर आपका करंट ईयर है तो पिछले 3 साल, 1 साल, 2 साल, 3 साल, तीनों साल आपकी ग्रॉस रिसीट अगर आपके पास 1.5 लाख को एक्सीड कर रही है तो करंट ईयर में आपके ऊपर 44 डबल ए एप्लीकेबल हो जाएगा, आपको डिटेल्ड बुक्स बनानी पड़ेंगी। लेकिन अगर किसी भी ईयर वो 1.5 लाख को एक्सीड नहीं कर रही, जैसे यहां पे 1,50,000 है, 1.5 लाख को एक्सीड नहीं कर रही, 1,50,000 है, तो आपके ऊपर 44 डबल ए की ऑब्लिगेशन नहीं आएगी। अगर असेसी अदर प्रोफेशन में है, मतलब स्पेसिफाइड प्रोफेशन में नहीं है, अदर प्रोफेशन में है या फिर बिजनेस में है, तो ऐसे केस में उसको डिटेल्ड बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनानी पड़ेंगी। अगर any one of the following condition satisfy हो जाती है in the last 3 previous year, any one of the following condition अगर सेटिस्फाई हो जाती है in last 3 previous year, पिछले 3 प्रीवियस ईयर में किसी भी साल, पिछले 3 प्रीवियस ईयर में किसी भी साल अगर आपके पास, अगर आपके पास इंडिविजुअल एचयूएफ के केस में इनकम 2.5 लाख से ज्यादा है।
टर्नओवर 25 लाख से ज्यादा है, इन दोनों में से कोई भी एक चीज पिछले तीन साल में किसी भी साल, इन दोनों में से कोई भी एक चीज पिछले तीन साल में किसी भी साल अगर एक्सीड हो रही है तो आपके ऊपर 44 डबल ए की तलवार आ जाएगी। अगर आप इंडिविजुअल और एचयूएफ नहीं हो तो प्रॉफिट आपका जो इनकम है आपकी बिजनेस की वो एक लाख बीस हजार से ज्यादा की है और आपका टर्नओवर दस लाख से ज्यादा का है। तो जैसे मान लो आपका करंट ईयर है तेईस चौबीस, करंट ईयर है आपका तेईस चौबीस, पिछले तीन साल बाईस तेईस, इक्कीस बाईस, बीस इक्कीस। अब समझना यहां पर, यहां पर आपका जो टर्नओवर है, टर्नओवर है वो टर्नओवर है यहां पर मान के चलते हैं पच्चीस लाख रुपए का, यहां पे टर्नओवर है छब्बीस लाख रुपए का, यहां पे टर्नओवर है चौबीस लाख रुपए का। यहां पर आपकी इनकम है दो लाख रुपए की, यहां है दो लाख दस हजार की, यहां है दो लाख बीस हजार रुपए की। तो अब जरा ध्यान से देखो, आपका पिछले तीन साल में कभी भी प्रॉफिट ढाई लाख से ज्यादा का नहीं है, लेकिन पिछले तीन साल में इक्कीस बाईस में, इक्कीस बाईस में अगर आप ध्यान से देखो तो आपका टर्नओवर पच्चीस लाख से ज्यादा है। इक्कीस बाईस में आपका टर्नओवर पच्चीस लाख से ज्यादा है। तो पिछले तीन साल में या तो टर्नओवर या तो इनकम, पिछले तीन साल में या तो टर्नओवर या तो इनकम किसी भी साल अगर लिमिट को एक्सीड कर जाएंगे तो आपको करंट ईयर में डिटेल्ड बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनानी पड़ेंगी। यहां पे सेक्शन 44 डबल ए आपके ऊपर एप्लीकेबल हो जाएगा। डिटेल्ड बुक से हमारा क्या मतलब होता है? Cash book, ledger, journal, carbon copies of the bill. अगर आपने पच्चीस रुपए से ज्यादा का पेमेंट करा है या पच्चीस रुपए से ज्यादा का पेमेंट रिसीव करा है, original bill and the receipts of the expenditure. अगर आपने 44 डबल ए में डिटेल्ड बुक्स ऑफ अकाउंट्स नहीं बनाई तो आपके ऊपर पच्चीस हजार रुपए तक की पेनल्टी लग सकती है। जो आपकी डिटेल्ड बुक्स ऑफ अकाउंट्स हैं उन्हें आपको अपने पास मेंटेन करके चलना है, संभाल के चलना है सिक्स इयर्स तक from the end of the relevant assessment year. तो अगर असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस की बुक्स ऑफ अकाउंट्स हैं, सॉरी असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस की बुक्स ऑफ अकाउंट्स है, असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस की बुक्स ऑफ अकाउंट्स है, तो चौबीस पच्चीस आपका खत्म होता है इकतीस मार्च पच्चीस को। चौबीस पच्चीस असेसमेंट ईयर की बुक्स ऑफ अकाउंट्स है तो चौबीस पच्चीस के एंड से छह साल तक, इकतीस मार्च पच्चीस से छह साल तक, यानी कि इकतीस मार्च इकतीस तक आपको ये बुक्स मेंटेन करके चलनी पड़ेंगी थर्टी फर्स्ट मार्च थर्टी वन तक।
इसके बाद अगला सेक्शन आता है सेक्शन 44 ए बी, और ये बात करता है compulsory audit of books of accounts की। ये आपके पास बात करता है compulsory audit of books of accounts की। अगर आप बिजनेस में हो तो आपको ऑडिट करवाना होता है जब आपका टर्नओवर एक करोड़ को एक्सीड करता है। एक प्रोविजो इंसर्ट करा गया है 44 ए बी ए में, यह कहता है कि अगर आपका टर्नओवर एक करोड़ से ज्यादा है लेकिन दस करोड़ को एक्सीड नहीं कर रहा, देन ऑल्सो आपको ऑडिट नहीं करवाना, प्रोवाइडेड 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 आपका जो कैश रिसीट्स है वो आपकी टोटल कैश, जो आपकी कैश रिसीट्स है वो आपकी टोटल रिसीट्स के पांच परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। आपकी कैश रिसीट्स आपके टोटल रिसीट्स के पांच परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। एंड आपकी जो कैश पेमेंट्स है, एंड जो आपकी कैश पेमेंट्स है वो आपकी टोटल पेमेंट्स के पांच परसेंट से ज्यादा की नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी कैश रिसीट टोटल रिसीट्स के पांच परसेंट से ज्यादा नहीं है और आपकी कैश पेमेंट टोटल पेमेंट्स के पांच परसेंट से ज्यादा नहीं है, तो ऐसे केस में आपको दस करोड़ रुपए तक के टर्नओवर पे ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं है। अगर आप प्रोफेशन में हो और आपकी ग्रॉस रिसीट्स पचास लाख रुपए को एक्सीड करती हैं तो आपको ऑडिट करवाना पड़ेगा, तो आपको ऑडिट करवाना पड़ेगा। इसके बाद अगर आप प्रिजम्पटिव सेक्शंस को ऑप्ट नहीं करते, प्रिजम्पटिव सेक्शंस से ऑप्ट आउट करते हो, अपना प्रॉफिट प्रिजम्पटिव इनकम से कम दिखाते हो, तो भी आपको अपनी बुक्स का ऑडिट करवाना पड़ेगा। अगर आपने बुक्स का ऑडिट नहीं करवाया तो आपके ऊपर पेनल्टी लगती है point five percent of the turnover या फिर एक लाख पचास हजार, दोनों में जो भी लोअर है, दोनों में जो भी आपके पास लोअर है, point five percent of the total sales और एक लाख पचास हजार। इसके बाद आता है आपके पास प्रिजम्पटिव टैक्सेशन। प्रिजम्पटिव टैक्सेशन कहता है कि सर आपका प्रिज्यूम्ड प्रॉफिट निकाला जाएगा, एक रेट डिसाइड किया जाएगा और उस रेट से आपका प्रॉफिट निकाला जाएगा। मतलब आपको सेक्शन थर्टी से लेकर सेक्शन फोर्टी थ्री तक जो भी बातें लिखी है इनकी कंप्लायंस करने की जरूरत नहीं है। हम जो परसेंटेज आपको बता रहे हैं, अगर आप उस परसेंटेज से अपना प्रॉफिट डिक्लेयर कर देते हैं तो हम उसी प्रॉफिट को फुल एंड फाइनल आपकी इनकम मान लेंगे। ये प्रिजम्पटिव टैक्सेशन में सबसे पहला सेक्शन आता है फोर्टी फोर एडी। ये एप्लीकेबल होता है रेसिडेंट इंडिविजुअल के ऊपर, रेसिडेंट एचयूएफ के ऊपर, रेसिडेंट फर्म के ऊपर। एलएलपी के ऊपर नहीं लगता, एलएलपी के ऊपर नहीं लगता, कंपनी के ऊपर नहीं लगता, एओपी के ऊपर नहीं लगता, बीओआई के ऊपर नहीं लगता।
एचयूएफ के ऊपर लगता है, इंडिविजुअल के ऊपर लगता है, फर्म के ऊपर लगता है, एलएलपी के ऊपर नहीं लगता। इनको रेसिडेंट होना चाहिए, इनको रेसिडेंट होना चाहिए, ठीक है। 44 एडी जो है वो आपके पास एप्लीकेबल होता है ओनली टू बिजनेस। ये बिजनेस के ऊपर एप्लीकेबल होता है, स्पेसिफाइड प्रोफेशन के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होता। Also it is not applicable for the person जो कमीशन इनकम कमाता है, ब्रोकरेज इनकम कमाता है, एजेंसी का धंधा करता है, उसके ऊपर भी नहीं लगता। स्पेसिफाइड प्रोफेशन पे नहीं लगता, जो कमीशन कमाता है उसके ऊपर नहीं लगता, जो ब्रोकरेज एजेंसी का धंधा करता है उसके ऊपर भी नहीं लगता। आपको 44 एडी का ऑप्शन तभी मिलेगा जब आपका टर्नओवर 2 करोड़ को एक्सीड नहीं करेगा। 44 एडी में आपको ऑप्शन तभी मिलेगा जब आपका टर्नओवर 2 करोड़ को एक्सीड नहीं करेगा। अगर 2 करोड़ को एक्सीड करता है तो फिर आपको प्रिजम्पटिव इनकम नहीं मिलेगी। ये 2 करोड़ की लिमिट को बढ़ाकर 3 करोड़ किया गया है, ये अमेंडमेंट है। 2 करोड़ की लिमिट को बढ़ाकर 3 करोड़ करा गया है। अगर आपकी कैश रिसीट्स, अगर आपकी cash receipts total cash receipts का, सॉरी टोटल टर्नओवर का 5% से ज्यादा का नहीं है। अगर आपकी कैश रिसीट्स आपके टर्नओवर के 5% से ज्यादा की नहीं है तो उस केस में, उस केस में आपके लिए लिमिट 3 करोड़ की हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी कैश रिसीट्स आपके टर्नओवर के 5% से ज्यादा है तो फिर आपके ऊपर 2 करोड़ वाला ही लिमिट एप्लीकेबल होगा। आपकी जो प्रिजम्पटिव इनकम होती है वो होती है 8% ऑफ द टर्नओवर. जितना भी आपका टर्नओवर है उसका 8% प्रिजम्पटिव इनकम होती है। इस इनकम में से आपको कोई फर्दर खर्चा अलाउ नहीं किया जाता सेक्शन 30 से लेकर 38 तक। 8% की जो लिमिट है इसे रिड्यूस करके 6% कर दिया जाता है अगर आपको पैसा रिटर्न फाइलिंग डेट तक मिला है एज पर स्पेसिफाइड मोड। अगर आपको अपने टर्नओवर की पेमेंट रिटर्न फाइलिंग डेट तक मिल गई है एज अ स्पेसिफाइड मोड, तो उस केस में आपका जो प्रिजम्पटिव रेट है वो आपके पास 6% हो जाता है। मान लो मेरा टर्नओवर जो है वो 1 करोड़ 75 लाख रुपए का है। इस 1 करोड़ 75 लाख में से मान के चलो मेरे पास 1 करोड़ स्पेसिफाइड मोड से आए हैं और मान के चलो मेरे पास 75 लाख कैश में आया है, तो जो पैसा मेरे पास नॉन स्पेसिफाइड मोड पे आया है उस पे मेरा 8% का प्रिजम्पटिव इनकम लगेगा। इस 1 करोड़ के स्पेसिफाइड मोड से up to return filing date मेरे पास 60 लाख आया है, 40 लाख रुपए मेरे पास आफ्टर रिटर्न फाइलिंग डेट आया है। जो पैसा टर्नओवर का रिटर्न फाइलिंग डेट के बाद आया है उस पे भी 8% ही लगेगा। जो स्पेसिफाइड मोड से आया है और रिटर्न फाइलिंग डेट तक आया है उसके ऊपर जो प्रिजम्पटिव रेट है वो 6% से लगेगा।
इसके बाद लॉ मेकर क्या कहता है, कह रहा है कि सर अगर आपके पास ब्रॉट फॉरवर्ड बिजनेस लॉस है तो आप वो इस प्रिजम्पटिव इनकम में से माइनस कर सकते हो। जो ब्रॉट फॉरवर्ड बिजनेस लॉस है वो इस प्रिजम्पटिव इनकम से माइनस कर सकते हो, लेकिन जो ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रीसिएशन है वो हम आपको अलाउ नहीं करेंगे। Brought forward depreciation presumptive income से माइनस नहीं हो सकता, लेकिन ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस है तो उसे आप सेट ऑफ करवा सकते हो प्रिजम्पटिव इनकम से। अगर आप 44 एडी ऑप्ट करते हो तो आपको डिटेल्ड बुक्स ऑफ अकाउंट्स नहीं बनानी और ना ही आपको बुक्स का ऑडिट करवाना है। लेकिन अगर आप प्रिजम्पटिव इनकम ऑप्ट नहीं करते तो आपको डिटेल्ड बुक्स भी बनानी पड़ेंगी और उनका ऑडिट भी करवाना पड़ेगा। अगर असेसी रिजेक्ट कर देता है प्रिजम्पटिव इनकम तो उसे डिटेल्ड बुक्स भी बनानी पड़ती है और ऑडिट भी करवाना पड़ता है। अगर आप प्रिजम्पटिव स्कीम ले देते हो 44 एडी वाली तो आपको अपनी tax लायबिलिटी का 100% जमा कराना होता है सिंगल इंस्टॉलमेंट में 15 मार्च तक। नॉर्मली एडवांस tax 4 इंस्टॉलमेंट पे जाता है, लेकिन अगर आपने प्रिजम्पटिव इनकम ऑप्ट कर ली है तो ये आपके पास सिंगल इंस्टॉलमेंट पे जाएगा अप टू फिफ्टींथ ऑफ मार्च तक। अगर आपने इस साल, अगर आपने इस साल लेट से 23-24 में आपने अगर 44 एडी ऑप्ट कर लिया है तो अगले 5 साल तक, अगले 5 साल तक आपको 44 एडी ऑप्ट करना पड़ेगा, आपको 44 एडी ऑप्ट करना पड़ेगा। अगले 5 साल में किसी भी साल अगर आपने 44 एडी रिजेक्ट कर दिया तो उसके अगले 5 साल तक, उसके अगले 5 साल तक आपको 44 एडी नहीं मिलेगा। तो अगर इस साल 44 एडी लिया है तो अगले 5 साल तक 44 एडी लेना पड़ेगा। अगले 5 साल में किसी भी ईयर में अगर 44 एडी आपने रिजेक्ट कर दिया तो उसके अगले 5 साल तक आपको 44 एडी नहीं मिलेगा। जैसा 44 एडी था वैसा ही 44 एडीए है। The only difference is 44 ADA specified profession पे लगता है। 44 एडी में स्पेसिफाइड प्रोफेशन को हटा दिया था, 44 एडीए के अंदर केवल स्पेसिफाइड प्रोफेशन को ही कवर किया गया है। लॉ मेकर कहता है कि अगर आप रेसिडेंट इंडिविजुअल हो या फिर पार्टनरशिप फर्म हो अदर देन एलएलपी तो आपको 44 एडीए मिल जाएगा, यानी कि 44 एडीए एचयूएफ को नहीं मिलता, कंपनी को नहीं मिलता, एओपी को नहीं मिलता, बीओआई को नहीं मिलता, एलएलपी को नहीं मिलता। 44 एडीए इन पांचों को नहीं मिलेगा, सिर्फ इंडिविजुअल और पार्टनरशिप फर्म को मिलेगा अदर देन एलएलपी। 44 एडीए आपको मिलेगा अगर आपका ग्रॉस रिसीट्स 50 लाख को एक्सीड नहीं करता। ये 50 लाख की लिमिट को बढ़ाकर 75 लाख कर दिया है अगर आपकी कैश रिसीट्स आपके टर्नओवर का 5% से ज्यादा नहीं है।
प्रिजम्पटिव इनकम आपको 50% ऑफ ग्रॉस प्रॉफिट की दिखानी पड़ेगी। इसमें से फर्दर कोई भी डिडक्शन 30 से 38 की आपको नहीं मिलेगी। बिजनेस लॉस आप एडजस्ट कर सकते हो, ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन एडजस्ट नहीं कर सकते। अगर आप 44 एडीए ऑप्ट कर लेते हो तो आपको डिटेल्ड बुक्स नहीं बनानी और ना ही ऑडिट करवाना है, लेकिन अगर आप इसे रिजेक्ट करते हो तो डिटेल्ड बुक्स भी बनेंगी और ऑडिट भी करवाना पड़ेगा। 44 एडी के जैसे ही आप अपना एडवांस टैक्स सिंगल इंस्टॉलमेंट पे जमा कर सकते हो 15 मार्च तक। 44 ADA year to year basis पे मिलता है। इस साल ऑप्ट कर लो, अगले साल छोड़ दो, उसके अगले साल ऑप्ट कर लो, उसके अगले साल छोड़ दो, कोई टेंशन नहीं है। यहां पर 5 साल वाली रिस्ट्रिक्शन एप्लीकेबल नहीं होती। अब बात करते हैं सेक्शन 44 AE की। सेक्शन 44 AE की बात करते हैं, बिजनेस ऑफ प्लाइंग, हायरिंग और लीजिंग ऑफ गुड्स। अगर आप गुड्स ट्रांसपोर्टेशन के धंधे पे हो, आपका प्लाइंग का, हायरिंग का, लीजिंग ऑफ गुड्स कैरेज का काम है, तो उस केस में आपको 44 AE में प्रिजम्पटिव स्कीम मिलती है। यहां पर कोई भी असेसी प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट कर सकता है जिसका बिजनेस है plying, hiring, leasing of goods carriage. आपके पास जो हैवी गुड्स व्हीकल है जिनका ग्रॉस वेट 12 मैट्रिक टन से ज्यादा का है, वहां पर आपकी इनकम निकल कर आती है हजार रुपए पर टन पर मंथ और पार्ट देयर ऑफ। अगर आपके पास 15 टन का हैवी गुड्स व्हीकल है जिसको आपने ओन किया है 11 या 10 महीने और एक दिन, अगर आपने 10 महीने और एक दिन ओन किया है, पार्ट ऑफ द मंथ अगर आपने ओन किया है तो उसे कंप्लीट मंथ मान लेंगे, तो आपकी इनकम 11 महीने की निकलेगी। एक हजार रुपए पर टन इनकम निकलती है, तो आपके पास तो 15 टन है, तो आपकी 15,000 रुपए की इनकम हो गई एक महीने की, तो 11 महीने की कितनी होगी? आपके पास व्हीकल ओन है तो इनकम निकलेगी, एक्चुअली में वो रन करता है कि नहीं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Income is calculated on the basis of ownership. It is irrelevant whether the assessee actually runs the vehicle or not. Ownership के बेसिस पे इनकम निकलती है, यहां पे एक्चुअली में रन करते हो कि नहीं करते हो कोई फर्क नहीं पड़ता। Other than heavy goods vehicle है तो आपकी इनकम 7500 रुपीस पर मंथ निकलती है और पार्ट देयर ऑफ। तो मान लो आपके पास 10 टन का व्हीकल है, 10 टन का मतलब ये हैवी नहीं है, इसको आपने ओन किया है 9 महीने और 5 दिन, 9 महीने 5 दिन का मतलब 10 महीने ओन किया है, हर महीने की 7500 की इनकम है, यानी कि पूरे महीने की 75,000। तो हैवी गुड्स व्हीकल में पर टन हजार रुपए की इनकम आती है, अदर देन हैवी में पूरे महीने की इनकम आती है, इसमें टन से मतलब नहीं होता।
44 ए आपको तभी मिलेगा जब आपके पास पूरे साल भर में कभी भी 10 व्हीकल से ज्यादा ना हो। 44 ए आपने ऑप्ट कर लिया तो सेक्शन 30 से लेकर 38 का कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगा, लेकिन 44 ए में जो प्रिजम्पटिव इनकम आएगी उसमें से पार्टनर की सैलरी और पार्टनर का इंटरेस्ट माइनस हो सकता है पार्टनरशिप फर्म के केस में। 44 ए ऑप्ट कर लिया तो बुक्स मेंटेन नहीं करनी, उनका ऑडिट नहीं करवाना। लेकिन अगर आप रिजेक्ट करते हो प्रिजम्पटिव इनकम को तो बुक्स भी मेंटेन करनी पड़ेंगी, ऑडिट भी करवाना पड़ेगा। यहां पर भी option year on year basis पे मिलता है। ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन एडजस्ट नहीं कर सकते, लेकिन ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस जो है वो आप यहां पर एडजस्ट कर। इसी के साथ आपका ये जो pgbp है ये कंप्लीट हो गया। लगभग लगभग 3 घंटे हमने लगाए हैं, अच्छे से डिटेल्ड में डिस्कशन किया है। उम्मीद करता हूं आपने इसको एंजॉय किया होगा। चलिए अब गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारा अगला चैप्टर जिसका नाम है income under the head capital gains. ये हमारे पास फोर्थ हेड ऑफ इनकम है, चैप्टर सुपर इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में यू कैन एक्सपेक्ट कि यहां से भी स्टैंड अलोन क्वेश्चन निकल कर आ सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं sir chargeability of capital gains की, यानी कि बेसिस ऑफ चार्ज की। आपका जो बेसिस ऑफ चार्ज है कैपिटल गेन्स का वो आपके पास कवर होता है सेक्शन नंबर 45 के अंदर। सेक्शन नंबर 45 सिंपल बात करता है, कहता है कि सर अगर आपने कैपिटल असेट को ट्रांसफर किया है, अगर आपने कैपिटल असेट को ट्रांसफर किया है तो उस केस में आपके ऊपर कैपिटल गेन इंप्लीकेशन निकल कर आएगी। दो चीजें इंपॉर्टेंट है, कैपिटल असेट होना और कैपिटल असेट का ट्रांसफर होना। अगर कैपिटल असेट है और कैपिटल असेट ट्रांसफर हुई है तो दुनिया की कोई भी ताकत राजा बेटा आपका कैपिटल गेन नहीं रोक सकती, आपके ऊपर कैपिटल गेन इंप्लीकेशंस निकल कर आएंगी। अब सवाल यह उठता है कि कैपिटल गेन इंप्लीकेशंस कब निकल कर आएंगी, जब हमको कंसिडरेशन रिसीव होगा तब, या जब हमने असेट को ट्रांसफर किया है तब। तो लॉ मेकर यहां पर क्लियर कर देता है इस बात को कि हमें कंसिडरेशन से मतलब नहीं है, जिस भी ईयर में आपने कैपिटल असेट को ट्रांसफर किया है उसी ईयर में आपके पास कैपिटल गेन इंप्लीकेशंस निकल कर आएंगी। फॉर एग्जांपल लेट से आपने थर्टी फर्स्ट मार्च 24 को, आपने थर्टी फर्स्ट मार्च 24 को आपने कैपिटल असेट को ट्रांसफर किया है, आपने थर्टी फर्स्ट मार्च 24 को कैपिटल असेट को बेटा क्या किया है, ट्रांसफर किया है, और आपको जो कंसिडरेशन है वो मान लीजिए फर्स्ट अप्रैल 24 को मिलता है।
तो आपकी असेट जो है वो ट्रांसफर हुई है 2023-24 में। कब ट्रांसफर हुई है राजा बेटा? सर ये हमारे पास ट्रांसफर हुई है 2023-24 में, और हमें कंसिडरेशन कब मिल रहा है राजा बेटा? सर हमें कंसिडरेशन मिल रहा है 24-25 में। तो हमारे ऊपर tax इंप्लीकेशन कब निकल कर आएगी? तो लॉ मेकर ने क्लियरली कह दिया कि भाई साहब आपका जो कैपिटल गेन है वो 23-24 में टैक्सेबल होगा, यानी कि ट्रांसफर ईयर में टैक्सेबल होगा। आपको कंसिडरेशन कब मिला है इससे हमें कोई मतलब नहीं है। आइए एक बार रीड कर लेते हैं। कहता है कि any profit or gain arising from the transfer of capital asset effected in the previous year shall be deemed to be the income of the previous year, shall be deemed to be the income of the previous year in which the transfer took place. जिस ईयर में आपकी कैपिटल असेट ट्रांसफर हुई है उसी ईयर में आपके ऊपर कैपिटल गेन इंप्लीकेशन निकल कर आएगी। Now it brings me to the another point कि सर आपको कैपिटल असेट से क्या समझ में आता है? Sir what do you mean by capital asset? तो कैपिटल असेट को डिफाइन किया गया है सेक्शन 2 क्लॉज 14 के अंदर। सेक्शन 2 क्लॉज 14 के अंदर कैपिटल असेट्स को डिफाइन किया है और बहुत ही सिंपल सी डेफिनेशन है। ये कहता है सर आंखें बंद करो, चलो करो आंखें बंद करो, आंखें बंद करके आप सब असेट्स को कैपिटल असेट्स डिक्लेयर कर दो। आंखें बंद करके आप सब असेट्स को कैपिटल असेट्स डिक्लेयर कर दो। Every asset is a capital asset except, exception डाले, कुछ चीजों को कैपिटल असेट की डेफिनेशन से एक्सक्लूड कर दिया। सर यहां पे कौन कौन सी असेट्स को एक्सक्लूड किया? राजा बेटा स्टॉक इन ट्रेड कभी भी कैपिटल असेट नहीं होती, स्टॉक इन ट्रेड कभी भी कैपिटल असेट नहीं होती, रूरल एग्रीकल्चरल लैंड कभी भी कैपिटल असेट नहीं होती, आपके पास गोल्ड डिपॉजिट बॉन्ड्स ये कभी भी कैपिटल असेट्स नहीं होते। इसके अलावा सुपर इंपॉर्टेंट चीज सर, पर्सनल मूवेबल इफेक्ट की जो चीजें होती हैं, जैसे सर जी घड़ी, जैसे सर जी कपड़े, राइट, सर जी कार, सर जी बाइक, सर जी हवाई जहाज, है ना सर, ये सारी चीजें आपके पास कैपिटल असेट्स नहीं होती। पर्सनल मूवेबल इफेक्ट की चीजों को कैपिटल असेट नहीं माना जाता। लेकिन छह, छह, छह पर्सनल मूवेबल असेट्स ऐसी हैं जिनको कैपिटल असेट माना गया है। छह पर्सनल मूवेबल असेट्स ऐसी हैं जिनको कैपिटल असेट्स माना गया है। इनके अंदर आती है ज्वेलरी, इनके अंदर आता है आर्कियोलॉजिकल कलेक्शन, इनके अंदर आती है drawings, paintings, sculpture, any work of art. ये छह पर्सनल मूवेबल इफेक्ट की ऐसी चीजें हैं जिनको कैपिटल असेट माना जाता है। तो अगर आप ज्वेलरी बेचोगे तो कैपिटल गेन लगेगा, आर्कियोलॉजिकल कलेक्शंस बेचोगे, ड्राइंग्स बेचोगे, पेंटिंग्स बेचोगे, स्कल्पचर बेचोगे, एनी वर्क ऑफ आर्ट बेचोगे तो बाबू यहां पर आपके पास कैपिटल गेन इंप्लीकेशन आएगी। लेकिन इन छह असेट्स को छोड़कर आपने अदर कोई पर्सनल मूवेबल असेट बेची तो आपके पास कोई भी कैपिटल गेन इंप्लीकेशन नहीं आएगी। सर ये जो वर्ड ज्वेलरी है इसमें केवल और केवल ये मत समझना कि आपके पास जो हमारी बहनें माताएं पहनती हैं वो वाली ज्वेलरी की हम बात कर रहे हैं। यहां पर कोई भी ऐसी चीज जिसके अंदर आपके पास जो क्या बोलते हैं प्रीशियस मेटल के बने हो, कोई भी ऐसी चीज, कोई भी ऐसी चीज जो प्रीशियस मेटल की बनी हुई है वो आपके पास ज्वेलरी की डेफिनेशन में आ जाएगी। तो इसके अंदर मान लो आपके पास चांदी के बर्तन है, सोने के बर्तन है, है ना, हो सकते हैं ना, तो वो आपके पास ज्वेलरी ही है और उनको अगर आप बेचोगे तो कैपिटल गेन लगेगा। आपके घर पे एक चेयर है बेटा, चेयर है आपके घर पे एक, आपके घर पे एक ऐसी चेयर है और उस चेयर पे डायमंड्स लगे हुए हैं, डायमंड स्टडेड चेयर है, तो बाबू ये भी आपके लिए फिर ज्वेलरी की डेफिनेशन में आ जाएगी, राइट। तो ज्वेलरी का मतलब सिर्फ ये मत समझ लेना कि जो आप पहनते हो सोने की चीज, डायमंड की चीज, वही ज्वेलरी है, नहीं, कोई भी ऐसी चीज जो प्रीशियस मेटल से बनी हुई है वो आपके पास यहां पर कवर कर ली जाएगी। इसके बाद दो पॉइंट्स और हैं जो इंटर लेवल पे हमारे काम के नहीं है, लेकिन क्योंकि डेफिनेशन का पार्ट है इनको हम एक बार रीड कर लेते हैं। अगर आपने यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस पॉलिसी ली है, अगर आपने यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस पॉलिसी ली है जहां पर आप एग्रीगेट प्रीमियम 2,50,000 से ज्यादा का देते हो, जहां पे आपका एग्रीगेट प्रीमियम 2,50,000 से ज्यादा का है और पॉलिसी आपके पास 1 फरवरी 2021 या उसके बाद इश्यू करी गई है, तो ऐसे यूलिप को भी आपके पास कैपिटल असेट माना गया है। ये आप सीए फाइनल में पढ़ोगे। सर फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स अगर इंडिया में सिक्योरिटीज खरीदते हैं तो उनको भी कैपिटल असेट्स की तरह ट्रीट किया जाता है। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स कौन हो सकते हैं? सर मान लो यूएसए की कोई बहुत बड़ी इंश्योरेंस कंपनी है, वो इंडिया में पैसा लगा रही है। सर यूएसए की कोई म्यूचुअल फंड वाली कंपनी है, वो इंडिया में पैसा लगा रही है। तो अगर इन्होंने इंडिया में सिक्योरिटीज को खरीदा है, चाहे वो आपके पास शेयर्स हो, डिबेंचर्स हो, बॉन्ड्स हो, कोई भी सिक्योरिटी हो, अगर फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने खरीदी है तो उसे हम कैपिटल असेट कंसीडर करके चलेंगे।
अब सर बात करते हैं कि हमारे पास कितने तरीके की कैपिटल असेट्स होती हैं। तो राजा बेटा हमारे पास दो तरीके की कैपिटल असेट होती है, एक होती है शॉर्ट टर्म और एक होती है लॉन्ग टर्म। शॉर्ट टर्म को डिफाइन किया गया है एक्ट के अंदर, तो जो असेट शॉर्ट टर्म नहीं होगी वो अपने आप क्या बन जाएगी, लॉन्ग टर्म बन जाएगी। जो असेट शॉर्ट टर्म नहीं होगी वो असेट अपने आप क्या बन जाएगी, लॉन्ग टर्म बन जाएगी। तो शॉर्ट टर्म की क्राइटेरिया क्या है? ये क्राइटेरिया डिसाइड होता है on the basis of period of holding. आपने असेट को कितने टाइम तक होल्ड किया। तो लॉ मेकर कहता है कि अगर आप उसे अप टू 36 मंथ तक होल्ड करते हो, अगर आप उसे अप टू 36 मंथ तक होल्ड करते हो तो ये आपके पास कौन सी असेट होती है सर? ये आपके पास, ये आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल असेट होती है। तो अगर आप असेट को होल्ड कर रहे हो, अगर आप असेट को होल्ड कर रहे हो लेट्स से फॉर 36 मंथ, तो ये असेट आपके लिए क्या है राजा बेटा? ये असेट आपके लिए शॉर्ट टर्म कैपिटल असेट है। और 36 मंथ से ज्यादा होल्ड कर रहे हो तो ये आपके पास कौन सी असेट है sir? Long term capital asset है। ये 36 मंथ्स का पीरियड 24 मंथ्स कंसीडर करा जाता है दो असेट्स के केस में। इन दो असेट्स के केस में 24 मंथ तक आपके पास शॉर्ट टर्म रहेगा और 24 मंथ के बाद लॉन्ग टर्म हो जाएगा। इन दो असेट्स के केस में 24 मंथ तक शॉर्ट टर्म रहेगा और 24 मंथ के बाद लॉन्ग टर्म हो जाएगा। लैंड और बिल्डिंग आपके पास 24 महीने तक शॉर्ट टर्म रहती है और 24 महीने से ज्यादा होल्ड कर ली तो लॉन्ग टर्म बन जाती है। अनलिस्टेड शेयर्स 24 महीने तक शॉर्ट टर्म रहते हैं और अगर 24 महीने से ज्यादा होल्ड कर लेते हो तो वो आपके पास क्या बन जाते हैं, लॉन्ग टर्म बन जाते हैं। तो short term up to 24 months land और बिल्डिंग और अनलिस्टेड शेयर्स। ये 24 मंथ्स का पीरियड 12 मंथ्स कर दिया जाता है in the case of following assets. Sir अगर आपके पास कोई भी शेयर्स या फिर कोई भी सिक्योरिटी अगर रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है, कोई भी शेयर कोई भी सिक्योरिटी अगर आपके पास रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है तो ये 12 महीने तक शॉर्ट टर्म रहती है, 12 महीने के बाद लॉन्ग टर्म बन जाती है। अगर आपके पास यूनिट्स पड़ी है यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया की या फिर किसी भी इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड की, अगर आपके पास किसी भी म्यूचुअल फंड में पैसा लगा है, किसी कंपनी में पैसा लगाते हो तो वहां पे शेयर मिलते हैं, लेकिन किसी म्यूचुअल फंड में पैसा लगाते हो तो वहां से यूनिट मिलते हैं। म्यूचुअल फंड अलग-अलग तरीके के होते हैं, कुछ इक्विटी ओरिएंटेड होते हैं, कुछ डेप्ट ओरिएंटेड होते हैं, कुछ लॉन्ग टर्म में पैसा लगाते हैं, लार्ज कैप पे पैसा लगाते हैं, कुछ मिडिल कैप पे पैसा लगाते हैं। तो बहुत तरीके के म्यूचुअल फंड होते हैं। यहां पे हम कौन से म्यूचुअल फंड की बात कर रहे हैं? यहां पे हम बात कर रहे हैं इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड की। इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड वो होते हैं जो 65% या उससे ज्यादा का पैसा इक्विटी में इन्वेस्ट करते हैं। तो अगर आपके पास ऐसे म्यूचुअल फंड की यूनिट्स हैं जो कि इक्विटी ओरिएंटेड है, ये 12 महीने तक शॉर्ट टर्म रहेंगी, 12 महीने के बाद लॉन्ग टर्म बन जाएंगी।
अगर आपके पास जीरो कूपन बॉन्ड्स हैं तो ये भी आपके पास 12 महीने तक शॉर्ट टर्म रहते हैं, 12 महीने के बाद लॉन्ग टर्म बन जाते हैं। जीरो कूपन बॉन्ड कौन इशू करता है सर? जीरो कूपन बॉन्ड आपके पास इशू करती है इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी। जो इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज होती हैं वो इन बॉन्ड्स को डिस्काउंट पे इशू करती हैं और इनका रिडम्पशन या तो पार पे होता है या तो प्रीमियम पे होता है। इन बॉन्ड्स पे आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता, इन बॉन्ड्स पे आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता है। इसके बाद आगे चलते हैं तो सर आपके पास 12 महीने के अंदर कौन कौन सी एसेट्स आ गई? शेयर्स और सिक्योरिटीज जो रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है, यूनिट्स ऑफ यूटीआई और equity oriented mutual fund, zero coupon bond, 12 महीने तक शॉर्ट टर्म, 12 महीने के बाद लॉन्ग टर्म। 24 महीने में लैंड और बिल्डिंग, अनलिस्टेड शेयर्स, 24 महीने तक शॉर्ट टर्म, 24 महीने के बाद लॉन्ग टर्म। इनके अलावा जो असेट्स हैं वो 36 मंथ तक शॉर्ट टर्म, 36 मंथ के बाद वो क्या बन जाती है? लॉन्ग टर्म। अब जैसे हमारे पास कैपिटल असेट्स दो तरीके की है, हमारे पास कैपिटल असेट्स दो तरीके की है, वैसे ही हमारे पास कैपिटल गेन भी दो तरीके का निकल कर आता है। कैपिटल गेन निकालने के लिए सबसे पहले पकड़ा जाता है फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन को। ये फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या होती है सर? ये आपके पास जो सेल्स कंसिडरेशन होती है, जिस वैल्यू पे आपने अपनी एसेट को सेल किया है उसको बोलते हैं फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन। तो आपके पास सबसे पहले निकल कर आती है full value of consideration. Full value of consideration में से आप माइनस कर देते हो असेट को ट्रांसफर करने के खर्चे। तो जैसे मान लो आपने असेट को ट्रांसफर करने के लिए किसी ब्रोकर की सर्विसेज ली तो आपको ब्रोकरेज पे करना पड़ेगा। मान लो आपने कोई असेट बेची और उस असेट को लेट से वो मशीन थी, आपको मशीन को डिसमेंटल करना पड़ा। डिसमेंटल करना मतलब अनअसेंबल्ड करना पड़ा, खोलना पड़ा। तो मशीन को खुलवाने के चार्जेस लग गए, इंजीनियर साहब आए थे उन्होंने मशीन को खोला, उसके लिए उन्होंने पैसा चार्ज कर लिया, तो डिसमेंटलिंग के चार्ज आपको देने पड़ गए। तो असेट को बेचने से रिलेटेड जो भी खर्चा होगा वो खर्चा आप यहां पर क्या करोगे, माइनस करोगे। तो सेल्स कंसिडरेशन में से आपने ट्रांसफर एक्सपेंसेस को माइनस कर दिया, आपके पास रिजल्ट निकल कर आ गया नेट कंसिडरेशन। इसी नेट कंसिडरेशन में से आप अपनी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या कर दोगे, माइनस कर दोगे। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन वो वैल्यू जिस वैल्यू पे आपने असेट को एक्वायर किया था, इसमें से आप माइनस करवा दोगे अपने पास कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट। सर ये कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट क्या होता है बेटा? कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर जो आपने इनकर करा है, कैपिटल एक्सपेंडिचर जो आपने इनकर करा है असेट के ऊपर, असेट को खरीदने के बाद। फॉर एग्जाम्पल मान लो मैंने एक घर खरीदा था।
उसमें केवल ग्राउंड फ्लोर कंस्ट्रक्टेड था। ये मैंने 2000 लेट से 5 में खरीदा था। फिर इसके बाद मैंने क्या किया बेटा, इसके बाद मैंने यहां पर 2015 में मैंने इसका फर्स्ट फ्लोर कंस्ट्रक्ट करवाया। तो मैंने जो ये फर्स्ट फ्लोर कंस्ट्रक्ट करवाया ना, this is what, this is cost of improvement. Cost of improvement is nothing but it is a but it is a capital expenditure which is incurred on the asset after its acquisition. After its acquisition. तो बेसिकली ये आपके पास क्या है राजा बेटा, सर ये आपके पास कैपिटल एक्सपेंडिचर है। तो आपने क्या करना है सर, आपने फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन में से ट्रांसफर एक्सपेंसेस माइनस करने हैं, नेट कंसिडरेशन आ जानी है, नेट कंसिडरेशन में से कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट को माइनस कर देना है, आपके पास गेन बिफोर एग्जेम्पशन आ जाएगा और इसी गेन में से कुछ एग्जेम्पशंस आप क्लेम कर सकते हो। एग्जेम्पशन क्लेम करने के बाद जो रिजल्ट बचेगा that result will be termed as short term capital gain. Sir आपके पास इसी तरीके से लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन निकाला जा सकता है। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की कंप्यूटेशन में और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की कंप्यूटेशन में एक छोटा सा फर्क है। जब आप शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन का कंप्यूटेशन करते हो तो आप नेट कंसिडरेशन में से कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और नेट कंसिडरेशन में से कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट को माइनस करते हो, जबकि लॉन्ग टर्म के अंदर आप नेट कंसिडरेशन में से इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और इंडेक्स कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट को माइनस करते हो। सर ये इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और इंडेक्स कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट क्या होता है बेटा? ये इन्फ्लेशन एडजस्टेड आपके पास कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट होती है। भाई सिंपल सी चीज है, मान लो आपने 2006 में कोई लैंड खरीदा था और आप इस लैंड को 2023 में सेल कर रहे हो, तो ऑब्वियस है सर 2006 में इन्फ्लेशन कम था, 2023 में इन्फ्लेशन ज्यादा है। सर जो भाव 2006 में थे वो भाव अब बहुत बढ़ चुके हैं 2023 में। तो यहां पर अगर करेक्ट प्रॉफिट निकालना है कि असेसी को करेक्ट प्रॉफिट कितना हुआ है, तो हमें इस 2006 की कॉस्ट को इंडेक्स करके इन्फ्लेशन से एडजस्ट करके 2023 में लाना पड़ेगा। और जब हम इसे इन्फ्लेट करके इन्फ्लेशन से एडजस्ट करके 2023 पे लेकर आएंगे, उसी को बोला जाएगा इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, और सेलिंग प्राइस में से इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को माइनस किया जाएगा। Similarly index cost of improvement क्या है? ये भी inflation adjusted cost of improvement है कि सर अगर आपने कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट पहले कराया था और लॉन्ग टर्म बनाने के बाद आप असेट को बेच रहे हो तो कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट में भी क्या करना पड़ता है, इंडेक्सेशन करना पड़ता है। अब ये इंडेक्सेशन कैसे किया जाता है सर? कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का मल्टीप्लाई कराते हैं inflation index of the transfer year से और इसे डिवाइड करा देते हैं inflation index of the purchase year से। ये इन्फ्लेशन इंडेक्सेस आपको क्वेश्चन में गिवन रहेंगे।
ये इन्फ्लेशन इंडेक्सेस आपको क्वेश्चन में गिवन रहेंगे। सर जो भी आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है, अगर इसको इंडेक्स करना है तो जिस ईयर में आपने असेट को ट्रांसफर किया है, जिस भी ईयर में आपने असेट को ट्रांसफर किया है उस ईयर के इन्फ्लेशन इंडेक्स से आप मल्टीप्लाई कराओगे, और जिस ईयर में आपने परचेस किया था उस ईयर के इन्फ्लेशन इंडेक्स से आप इसको डिवाइड करा दोगे। Same concept cost of improvement में लगता है। सर जो ट्रांसफर ईयर का इन्फ्लेशन इंडेक्स होता है उससे मल्टीप्लाई करवाया जाता है, और आपके पास जो इन्फ्लेशन इंडेक्स होता है इंप्रूवमेंट के ईयर का, उससे आप इसे क्या कर देते हो, डिवाइड करा देते हो। एग्जाम्पल दे देता हूं यहां पर भी। मान लो आपने दो हज़ार छह सात में, दो हज़ार छह सात में आपने असेट खरीदी थी, आपने असेट खरीदी थी, लेट सपोज कर लेते हैं पचास लाख रुपए की। दो हज़ार सत्रह अट्ठारह में आपने इसका इंप्रूवमेंट करवाया, इंप्रूवमेंट पे आपने दस लाख रुपए खर्च कर दिए। इसके बाद आपने इसे दो हज़ार तेईस चौबीस में ट्रांसफर कर दिया, तेईस चौबीस में आपने इसे ट्रांसफर कर दिया। तो सिंपल है ना, इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालना है तो पचास लाख रुपए आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है, इसका मल्टीप्लाई कराएंगे inflation index of transfer year, transfer year के इन्फ्लेशन इंडेक्स से हम इसका मल्टीप्लाई करा देंगे, और जो भी इन्फ्लेशन इंडेक्स है एक्विजिशन ईयर का उससे हम डिवाइड करा देंगे। तो तेईस चौबीस के इन्फ्लेशन इंडेक्स से मल्टीप्लाई, छह सात के इन्फ्लेशन इंडेक्स से डिवाइड। और अगर इंडेक्स कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट निकालना है तो दस लाख रुपए आपने इंप्रूवमेंट पे खर्च करे थे, इसका मल्टीप्लाई कराएंगे इन्फ्लेशन इंडेक्स ऑफ तेईस चौबीस और इसको डिवाइड करा देंगे inflation index of improvement year. Improvement year आपके पास सत्रह अठारह है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। आगे बढ़ते हैं सर। एक बात याद रखना कि आपने जो भी खर्चा किया है असेट को ट्रांसफर करने में, उसका आपको डिडक्शन मिल जाएगा। जैसे आपने ब्रोकरेज पे अगर खर्चा किया तो आपको ब्रोकरेज का डिडक्शन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपने सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन tax पे करा है, अगर आपने सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन tax पे करा है at the time of purchase as well as at the time of transfer, shares खरीदते वक्त, सिक्योरिटीज खरीदते वक्त, सिक्योरिटीज को बेचते वक्त अगर आपने एसटीटी पे करा है तो उस एसटीटी को आपको बिल्कुल वैसे ही इग्नोर करना है जैसे आपकी क्रश आपके मैसेज को इग्नोर करती है, राइट? बिल्कुल सेम डिट्टो वैसे आपको क्या कर देना है, इग्नोर, देख के अनदेखा। मतलब एसटीटी अगर आपने पे करा है परचेस के वक्त, एसटीटी अगर आपने पे करा है ट्रांसफर के वक्त, तो इन दोनों का कोई भी ट्रीटमेंट कैपिटल गेन के अंदर नहीं होगा। परचेस के वक्त आपने एसटीटी दिया है, इग्नोर मारो। सेल के वक्त आपने एसटीटी दिया है, इग्नोर मारो।
इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है, लैंड एंड बिल्डिंग जो है वो आपके पास सेपरेट असेट्स होती है। लैंड और बिल्डिंग आपके पास सेपरेट एसेट होती है। अगर आपने लैंड खरीदी है दो साल से ज्यादा पहले और आपने बिल्डिंग खरीदी है दो साल के अंदर, if the land is purchased before two years but the building has been constructed within the two years, then while calculating the capital gain we have to calculate separate capital gains. We have to calculate separate capital gain for both the assets. Land क्योंकि 24 महीने से ज्यादा होल्ड है, वहां पे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन निकलेगा। बिल्डिंग जो कि 24 महीने तक होल्ड करी गई है, वहां पर आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन निकलेगा। भाई सिंपल सा फंडा है, सिंपल सा फंडा है कि दोस्त मान लो आपने लैंड खरीदी है, आपने लैंड खरीदी है 2020-21 में, आपने उस पर बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन करवाया है 2022-23 में, और 2023-24 में आपने इसको बेच दिया है। 2023-24 में आपने लैंड और बिल्डिंग क्या कर दी है, ट्रांसफर कर दी है। ठीक है, तो अब यहां पर अगर आप लैंड की केस देखोगे तो लैंड आपके पास लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के लिए एलिजिबल है, लैंड आपके पास लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के लिए एलिजिबल है, लेकिन जो बिल्डिंग है आपके पास वो आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के लिए एलिजिबल होगी, क्योंकि बिल्डिंग का अगर आप पीरियड ऑफ होल्डिंग निकालोगे तो वो आपके पास शॉर्ट टर्म निकल कर आएगा, और अगर आप लैंड का पीरियड ऑफ होल्डिंग निकालोगे तो वो आपके पास लॉन्ग टर्म निकल कर आएगा। जब लैंड एंड बिल्डिंग ट्रांसफर होगी तो आपको सेल कंसिडरेशन में दो हिस्से दिए जाएंगे। सेल कंसिडरेशन में आपको लैंड का सेल कंसिडरेशन अलग दिया जाएगा और आपको बिल्डिंग का सेल कंसिडरेशन अलग दिया जाएगा। तो लैंड का कैपिटल गेन अलग से निकालोगे वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा, और बिल्डिंग का कैपिटल गेन आप अलग से निकालोगे वो आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होगा। अगला आता है कि सर अगर आपने असेट्स खरीदी है एक चार दो हजार एक से पहले तो क्या होगा? एक्चुअली में हमारे पास जो इंडेक्सेशन फैक्टर अवेलेबल है वो दो हज़ार एक दो से अवेलेबल है। आपके पास इंडेक्सेशन फैक्टर दो हज़ार एक दो का हंड्रेड है, एक दो से पहले का इंडेक्सेशन फैक्टर आपके पास अवेलेबल नहीं है। और अगर आप तेईस चौबीस का इंडेक्सेशन फैक्टर चेक करोगे बुक के अंदर तो ये आपको थ्री फोर्टी एट मिलेगा। तो तेईस चौबीस का इंडेक्सेशन फैक्टर थ्री फोर्टी एट है, एक दो का इंडेक्सेशन फैक्टर हंड्रेड है। अगर हमने असेट एक दो से पहले खरीदी होगी तो उसके इंडेक्सेशन में आएगी दिक्कत।
अगर आपने असेट एक दो से पहले खरीदी होगी तो उसके इंडेक्सेशन में आएगी दिक्कत। इसी दिक्कत को दूर करने के लिए आपके पास यह प्रोविजन बनाया गया। लॉ मेकर कहता है कि अगर आपने एक दो से पहले असेट खरीदी है तो हम आपको एक ऑप्शन देंगे कि वन फोर टू थाउजेंड वन को, वन फोर टू थाउजेंड वन को उस असेट का जो एफएमवी चल रहा है आप उस एफएमवी को कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बना सकते हो। एक चार दो हजार एक की जो एफएमवी चल रही है आप उस एफएमवी को अपने पास क्या बना सकते हो, उस एफएमवी को आप अपनी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बना सकते हो। ऑब्वियस है अगर एफएमवी एक चार दो हजार एक की ज्यादा होगी तो हम उस ऑप्शन को एक्सरसाइज कर लेंगे, और अगर एक चार दो हजार एक की एफएमवी हमारी एक्चुअल कॉस्ट से कम होगी तो हम इस ऑप्शन को क्या कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे। लेट से आपने ज्वेलरी खरीदी थी, आपने ज्वेलरी खरीदी थी वन फोर नाइनटीन नाइनटी नाइन में, आपने इसको खरीदा था लेट सपोज कर लीजिए चार लाख रुपए में। अब मान लीजिए मैं आपको एक चार दो हजार एक की एफएमवी दे दूं और कहूं कि वो एफएमवी पांच लाख की है, और आपको ऑप्शन दूं कि आप एक चार दो हजार एक की एफएमवी को अपनी कॉस्ट बना सकते हो, तो ऑब्वियसली आप ये ऑप्शन एक्सरसाइज कर लोगे। कॉस्ट जितनी ज्यादा होगी गेन उतना कम निकल कर आएगा। तो आपके पास ऑप्शन है, अपनी एक्चुअल कॉस्ट को कॉस्ट बना सकते हो या फिर एक चार दो हजार एक की एफएमवी को कॉस्ट बना सकते हो। तो आप यहां पर कहोगे कि सर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितनी ले लेते हैं, हम कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन पांच लाख ले लेते हैं। वहीं पे मान लो आपने असेट चार लाख की खरीदी थी, लेकिन एक चार दो हजार एक को इसकी एफएमवी ढाई लाख की हो गई, तो अब आप ये ऑप्शन को एक्सरसाइज नहीं करोगे, आप कहोगे एक चार दो हजार एक की एफएमवी हमें कंसीडर नहीं करनी, हम हमारे पास कॉस्ट कितनी लेके चलेंगे, चार लाख लेके चलेंगे। तो सिंपल सा फंडा है, जितने में असेट खरीदी है या फिर उस असेट की जो एफएमवी है, दोनों में जो भी आपके पास हायर होगा हम उस हायर को क्या बना देंगे सर, हम उस हायर को कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बना देंगे। और इनका इंडेक्सेशन शुरू होगा दो हजार एक दो से। इनका इंडेक्सेशन आप करोगे फ्रॉम ईयर 2001 2002 से। वहीं पे लॉ मेकर कहता है, वहीं पे लॉ मेकर कहता है कि अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी है, अगर आपके पास इमूवेबल असेट है और आपने वो एक चार दो हजार एक से पहले ली है, तो ऐसे केस में आपको तीन चीजें चेक करनी पड़ेंगी। आपको इसकी ओरिजिनल कॉस्ट देखनी पड़ेगी, आपको इसका 1/4/2001 का एफएमवी देखना पड़ेगा, आपको इसका एसडीवी 1/4/2001 का देखना पड़ेगा। एसडीवी आई होप आप समझते हो, it is a stamp duty value, वो वैल्यू जिस वैल्यू पे हमें स्टेट गवर्नमेंट को स्टैंप ड्यूटी देना पड़ता है on the sale purchase of land और बिल्डिंग। तो लॉ मेकर कहता है कि आपको एफएमवी एज ऑन 1/4/2001 और एसडीवी एज ऑन 1/2001, आपको इन दोनों में जो भी लोअर है उसको पकड़ना है, उस लोअर को आपको एक्चुअल कॉस्ट से कंपेयर करना है और उन दोनों में जो भी आपके पास हायर होगा आप उसी को क्या बनाओगे, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। एफएमवी 1/4/2001 या फिर एसडीवी 1/4/2001, दोनों में जो भी लोअर है उस लोअर को ओरिजिनल कॉस्ट से कंपेयर करवाना और दोनों में जो भी आपके पास हायर निकल कर आए उसी हायर को आप लोग क्या बोल देना कि ये हमारे पास कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है। अब एक बात और ध्यान रखना कि सर अगर आपने इंप्रूवमेंट करवाया है, अगर आपने इंप्रूवमेंट करवाया है बिफोर 1/4/2001, अगर आपने इंप्रूवमेंट करवाया है बिफोर 1/4/2001, राजा बेटा इसके साथ भी वैसा ही काम करना जैसा तुम्हारा क्रश तुम्हारे साथ करता है, इग्नोर, फुल टू इग्नोर, सख्त लौंडा बन जाना है यहां पे, सख्त लौंडा बन जाना है यहां पे। बेटियां कह रही है मेरी, बहनें कह रही है मेरी, सर हम क्या करेंगे? मेरी बहनों तुम लोगों को सख्त महिला बन जाना है, ठीक है, तुम लोगों को सख्त महिला बन जाना है। 1/4/2001 से पहले की अगर कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट है तो आप उसे इग्नोर कर देंगे, उसे आप बिल्कुल भी कंसीडर करके नहीं चलेंगे। तो ये बातें मैंने आप लोगों को पढ़ा दी सारी की सारी। अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं मीनिंग ऑफ ट्रांसफर की। कैपिटल असेट क्या होती है ये समझ लिया, कितने तरीके की होती है ये भी समझ लिया। अब हम बात करते हैं सर मीनिंग ऑफ ट्रांसफर की। सर किसको ट्रांसफर माना जाता है? लॉ मेकर ने कहीं पर भी वर्ड सेल यूज नहीं किया, लॉ मेकर ने चार्जिंग सेक्शन में जो वर्ड यूज किया है वो है ट्रांसफर। लॉ मेकर ने आपके पास जो वर्ड यूज किया है वो वर्ड यूज किया है ट्रांसफर। तो ट्रांसफर में क्या निकल कर आता है? ट्रांसफर को आपके पास डिफाइन किया गया है सेक्शन 2 क्लॉज 47 के अंदर। सेक्शन 2 क्लॉज 47 ट्रांसफर के मीनिंग को डिफाइन करता है। यह कहता है कि सर अगर आप असेट को सेल करते हो, आप असेट को एक्सचेंज करते हो, या फिर आप अपना टाइटल रिलिंक्विश करते हो। रिलिंक्विश करने का मतलब क्या होता है? वेव ऑफ करते हो।
रिलिंक्विश का मतलब क्या होता है कि आप अपना टाइटल क्या करते हो, वेव ऑफ करते हो। तो आप अगर असेट को बेच रहे हो तो वो ट्रांसफर माना जाएगा। आप असेट को एक्सचेंज कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको अपने एक करोड़ रुपए के रिलायंस के शेयर्स दिए और आपसे मैंने बदले में, बदले में मैंने आपसे पचास लाख रुपए ले लिए और आपका एक घर था, एक फ्लैट था, वो ले लिया। मैंने आपको क्या दिया सर? मैंने आपको अपने एक करोड़ रुपए के शेयर दिए, मैंने आपको अपने एक करोड़ रुपए के रिलायंस के शेयर्स दिए और आपसे बदले में मैंने पचास लाख रुपए ले लिए, प्लस आपका एक बढ़िया सा फ्लैट था, मैंने वो फ्लैट ले लिया। ठीक है, मैंने वो फ्लैट ले लिया। तो इसको क्या बोलेंगे? एक्सचेंज। इसको क्या बोलेंगे? एक्सचेंज। अब यहां पे दो कैपिटल गेन निकलेंगे। एक कैपिटल गेन यहां पर मेरे हाथ में निकलेगा क्योंकि मैंने आपके साथ क्या किया है सर, मैंने आपको अपने रिलायंस के शेयर ट्रांसफर करे हैं। रिलायंस के शेयर्स कैपिटल असेट है, तो मैंने अगर आपको रिलायंस के शेयर्स ट्रांसफर करे हैं तो मेरे हाथ में कैपिटल गेन निकलेगा। दूसरा कैपिटल गेन आपके हाथ में निकलेगा क्योंकि आपने अपना फ्लैट मेरे को ट्रांसफर किया है। तो इस एक्सचेंज के अंदर दो लोगों ने कैपिटल एसेट ट्रांसफर करी है, मैंने आपको रिलायंस के शेयर्स दिए हैं, आपने मुझे फ्लैट दिया है, तो हम दोनों के हाथ में कैपिटल गेन इंप्लीकेशन निकल कर आएंगी। मुझे रिलायंस के शेयर्स पे जो रिलायंस के शेयर्स का जो ट्रांसफर है उस पे कैपिटल गेन टैक्स देना पड़ेगा और आपको फ्लैट के ट्रांसफर पे क्या देना पड़ेगा, कैपिटल गेन का टैक्स देना पड़ेगा। इस तरीके का क्वेश्चन इंटर लेवल पे नहीं आता तो लोड मत लेना। आगे बढ़ते हैं। रिलिंक्विशमेंट ऑफ असेट का मतलब क्या होता है कि आप अपना टाइटल वेव ऑफ कर देते हो, आप अपनी ओनरशिप गिव अप कर देते हो। तो जब आप अपनी ओनरशिप गिव अप कर देते हो तो जिसको आप ये टाइटल दे रहे हो, जिसको भी आप ये टाइटल दे रहे हो, वो रिसिपिएंट हो गया, वो ट्रांसफर ही हो गया। आपको भले कंसिडरेशन ना मिले, इसको क्या माना जाएगा, ट्रांसफर माना जाएगा। इसके बाद लॉ मेकर कहता है कि अगर आपके राइट्स किसी कैपिटल एसेट में एक्सटिंग्विश हो रहे हैं, एक्सटिंग्विशमेंट का मतलब क्या होता है, खत्म हो जाना। रिलिंक्विशमेंट का मतलब क्या होता है कि आपने अपना टाइटल अपनी मर्जी से छोड़ दिया, वेव ऑफ कर दिया। एक्सटिंग्विशमेंट का मतलब क्या हो गया कि आपका राइट असेट पे खत्म हो गया, राइट। ये कब होता है, जैसे आपके पास प्रेफरेंस शेयर्स थे, उनका रिडम्पशन हो गया, तो जैसे ही प्रेफरेंस शेयर का रिडम्पशन हुआ, आपका जो राइट था कैपिटल असेट पे वो खत्म हो गया। डिबेंचर्स का रिडम्पशन हो गया, जीरो कूपन बॉन्ड का रिडम्पशन हो गया। All these are covered under the extinguishment of right.
इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है compulsory acquisition of asset by the government. अगर गवर्नमेंट को कोई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करनी है और उस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को करने के लिए गवर्नमेंट को आपकी इमूवेबल प्रॉपर्टी की जरूरत है, तो गवर्नमेंट आपसे वो इमूवेबल प्रॉपर्टी कंपल्सरली एक्वायर कर लेती है, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि आप उसे ट्रांसफर करना चाहते हो या नहीं करना चाहते। आपसे वो असेट कंपल्सरली एक्वायर कर ली जाती है इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि आप उस असेट को ट्रांसफर करना चाहते हो कि नहीं करना चाहते हो। फॉर एग्जाम्पल, मेरा एक फ्लैट था, let's say let's say let's say मेरे पास एक प्रॉपर्टी थी, फ्लैट छोड़ो, मेरे पास एक प्रॉपर्टी थी, एक लैंड था, और सर गवर्नमेंट ने क्या किया, सर गवर्नमेंट ने एक हाईवे प्रपोज किया और वो हाईवे जो है वो मेरे लैंड से होता हुआ गुजरता है। मेरे पास एक लैंड था यहां पर, मेरे पास इधर एक लैंड था, और गवर्नमेंट ने क्या किया सर, गवर्नमेंट ने एक हाईवे प्रपोज किया और वो हाईवे बेटा ये लैंड से होता हुआ जाएगा, ये लैंड से होता हुआ जाएगा। तो गवर्नमेंट क्या करेगी सर, गवर्नमेंट मुझसे मेरा ये लैंड कंपल्सरली एक्वायर कर लेगी। मैं बेचना चाहूं तो ठीक है, नहीं बेचना चाहूं तो ठीक है, गवर्नमेंट के पास पावर है, गवर्नमेंट उसे ले सकती है। Conversion of capital asset into stock in trade. अगर आप अपनी कैपिटल असेट को स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्ट कर देते हो, अगर आप अपनी कैपिटल असेट को स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्ट कर देते हो, इस कन्वर्जन को डीम्ड ट्रांसफर मान लिया जाता है और आपके पास कैपिटल गेन की इंप्लीकेशन निकल कर आ जाती है। फॉर एग्जाम्पल लेट से आपके पास बहुत सारे लैंड्स थे, आपके बाप दादाओं के जमाने पे आपके पास बहुत सारे लैंड्स थे। जैसे मेरे पास दूर की नानी है ना, मेरी दूर की नानी मेरे को काफी संपत्ति देकर गई है, वैसे ही आपके पास भी बाप दादाओं के जमाने से काफी सारा लैंड है आपके पास। अब आपका मन क्या किया कि अब हम एक काम करते हैं, बिल्डर बन जाते हैं, है ना, हम बिल्डर बन जाते हैं, हम हमारे इस लैंड पे फ्लैट्स बनाकर बेचेंगे। तो जैसे ही आपने उन लैंड्स पे फ्लैट का कंस्ट्रक्शन शुरू किया, मतलब आपने उन लैंड को कन्वर्ट कर दिया इनटू स्टॉक इन ट्रेड। आप फ्लैट बनाकर बेचोगे, आप रियल एस्टेट के धंधे में आ गए हो। तो जैसे ही आपने लैंड को अपने रियल एस्टेट के धंधे में कन्वर्ट किया, उसका स्टॉक बनाया, लॉ मेकर कहता है कि हम इसे ट्रांसफर मान लेंगे और आपके ऊपर कैपिटल गेन की इंप्लीकेशन लगा देंगे। सर अगर आपके पास इमूवेबल प्रॉपर्टी का आपने पोजेशन ट्रांसफर कर दिया है, अगर आपने इमूवेबल प्रॉपर्टी का पोजेशन ट्रांसफर कर दिया है for the part performance of the contract, sir part performance of the contract का मतलब क्या होता है? फॉर एग्जांपल लेट से आपका और मेरा सौदा हुआ, आप कहते हो सर जी आपका घर खरीदना है, मैंने कहा खरीद लो।
आपने पूछा कितने का है, मैंने कहा बेटा 5 करोड़ का है। आपने कहा ठीक है सर, सर ये पकड़ो 3 करोड़ रुपए। आपने मुझे 3 करोड़ रुपए एडवांस में दे दिए और मुझसे आपने 6 महीने का टाइम ले लिया। आपने कहा कि सर 2 करोड़ रुपए हम आपको 6 महीने के बाद देंगे। मैंने कहा ठीक है। आपने मुझसे कहा कि सर टाइटल जो है घर का वो 6 महीने के बाद ट्रांसफर करना। मैंने कहा ऑब्वियसली ये कोई कहने की बात है, जब तुम मुझे बाकी के 2 करोड़ रुपए दे दोगे 6 महीने के बाद तभी मैं इस घर की ओनरशिप तुमको दूंगा। आपने कहा सर एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। मैंने कहा क्या? कहता है सर ये घर को ना मुझे ना रिनोवेट करवाना है, मुझे ये घर को रिनोवेट करवाना है, आप इस घर का पोजेशन मेरे को आज दे दो तो मैं ना रिनोवेशन का काम शुरू करवाता हूं और आपके लिए 2 करोड़ का इंतजाम करना शुरू करता हूं। 6 महीने के अंदर मैं 2 करोड़ का भी इंतजाम कर लूंगा और मेरा ये घर जो है वो भी रिनोवेट हो जाएगा। सर मैं आपको 6 महीने बाद 2 करोड़ रुपए दे के टाइटल ट्रांसफर करवा लूंगा और अपनी महिला मित्र के साथ इस घर पे रहने लगूंगा। मैंने कहा ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं, ले ले पोजेशन। पोजेशन लेने से क्या हुआ, चाबी तेरे पास चली गई, घर का ओनरशिप तो मेरे पास ही है। तो लॉ मेकर कहता है कि सर अगर आपने पोजेशन दे दिया for the part performance of the contract, 5 crore की परफॉर्मेंस होनी थी लेकिन 3 करोड़ की परफॉर्मेंस हुई है, पार्ट परफॉर्मेंस के लिए अगर आपने पोजीशन ट्रांसफर कर दिया तो हम इसे ट्रांसफर मान लेंगे और कैपिटल गेन की इंप्लीकेशन आपके पास निकल कर आएंगी जब आप पोजीशन हैंडओवर करोगे तब, ना कि जब आप ओनरशिप ट्रांसफर करोगे तब। तो जैसे ही मैंने आपको पोजीशन दिया मेरे ऊपर कैपिटल गेन का इंप्लीकेशन इमीडिएटली अराइज हो जाएगा। इसी तरीके से अगला पॉइंट निकल कर आता है कि अगर आप मान लो किसी कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के मेंबर बनते हो, आप किसी कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के जब मेंबर बनते हो तो वहां पर कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी आपको रहने के लिए फ्लैट देती है। फ्लैट का जो ओनरशिप होता है वो कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के पास होता है, लेकिन फ्लैट का पोजीशन आपके पास होता है। क्योंकि आप कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के मेंबर हो तो आपको वहां पर फ्लैट को यूज करने का राइट मिल जाता है जो कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का बिलोंग है। सिमिलरली अगर आपको ये फ्लैट किसी को बेचना है तो आप फ्लैट नहीं बेच सकते क्योंकि फ्लैट तो कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के नाम पे रजिस्टर है, आप अपनी मेंबरशिप बेचते हो। तो अगर कोई भी ऐसा ट्रांजैक्शन हुआ है, कोई भी ऐसा ट्रांजैक्शन हुआ है जिसका इफेक्ट ये निकल कर आता है कि सामने वाले व्यक्ति को एंजॉयमेंट मिल जाता है ऑफ एनी इमूवेबल प्रॉपर्टी।
कोई भी ऐसा ट्रांजैक्शन जिसका इफेक्ट ऐसा हो जिससे इमूवेबल प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो रही है या फिर सामने वाला व्यक्ति इमूवेबल प्रॉपर्टी को यूज कर पा रहा है, ऐसा जनरली कब होता है? जब आप कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के मेंबर बनते हैं, राइट। तो अगर आपने मेंबरशिप बेची और मेंबरशिप बेचने से क्या हुआ कि सर आपके फ्लैट का पोजीशन चला गया, गोकुल धाम सोसाइटी में मेरे को जेठालाल का घर चाहिए, गोकुल धाम सोसाइटी में अगर मुझे जेठालाल का घर चाहिए तो जेठालाल भाई क्या करेंगे, मेरे को अपने घर की मेंबरशिप बेचेंगे, गोकुल धाम कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की मेंबरशिप बेचेंगे। जैसे ही मेरे पास मेंबरशिप आएगी तो जो फ्लैट आपके पास जेठालाल का था वो फ्लैट का पोजीशन अब मेरे पास आ जाएगा। Being a member I can use that flat, तो मुझे उसका क्या माना जाएगा, डीम्ड ओनर कंसीडर किया जाएगा। इसके बाद जब आपके जीरो कूपन बॉन्ड्स रिडीम होते हैं, इस रिडम्पशन को भी ट्रांसफर माना गया है। जीरो कूपन बॉन्ड के रिडम्पशन पे आपके हाथ पे जो भी पैसा निकल कर आएगा that will be considered as your full value of consideration, और यहां पर भी कैपिटल गेन इंप्लीकेशन जो है वो अराइज हो जाएंगी। चलिए अब हमने ये समझ लिया कि सर ट्रांसफर किसको मानते हैं। अब एक्ट के अंदर कुछ चीजें ऐसी हैं जिनको बोला गया कि सर इसको हम ट्रांसफर नहीं मानेंगे, मतलब अगर हम इसको ट्रांसफर नहीं मानेंगे तो आपके ऊपर कोई भी कैपिटल गेन की इंप्लीकेशन निकलकर नहीं आएगी। अगर हम इसे ट्रांसफर नहीं मानेंगे तो आपके ऊपर कोई भी कैपिटल गेन की इंप्लीकेशन नहीं निकल कर आएगी। यानी कि सेक्शन नंबर 47 में जो बातें लिखी हैं वहां पर कोई भी कैपिटल गेन अराइज नहीं होगा। वैसे तो यह बहुत लंबा चौड़ा सेक्शन है, लेकिन इंटर लेवल पे जितनी बातें आपके मतलब की हैं वो मैंने यहां पर रिकॉर्ड कर रखी हैं। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट निकल कर आता है, गिफ्ट, विल और इनहेरिटेंस। अगर आपने कैपिटल असेट को किसी को गिफ्ट करा है, आपने विल के थ्रू किसी को कैपिटल असेट ट्रांसफर करी है, इनहेरिटेंस के थ्रू अगर आपने किसी को कैपिटल असेट ट्रांसफर करी है, तो ट्रांसफरर के हाथ में कोई भी कैपिटल गेन इंप्लीकेशन निकलकर नहीं आती। ट्रांसफरर के हाथ में कोई भी कैपिटल गेन इंप्लीकेशन निकलकर नहीं आती। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं मिस्टर एक्स हैं, इन्होंने अपना लैंड गिफ्ट कर दिया अपने बेटे, इन्होंने लैंड गिफ्ट कर दिया अपने बेटे को, मिस्टर एक्स ने लैंड गिफ्ट कर दिया सन को। तो यहां पर कोई भी कैपिटल गेन इंप्लीकेशन, यहां पर कोई भी कैपिटल गेन इंप्लीकेशन नहीं निकल कर आएगी in hands of mister X. Mister X के हाथ में कोई भी कैपिटल गेन इंप्लीकेशन निकल कर नहीं आएगी। सर क्या सन के हाथ में गिफ्ट टैक्सेबल होगा? नहीं सर, सन के हाथ में भी ये गिफ्ट जो है वो टैक्सेबल नहीं है। क्यों टैक्सेबल नहीं है? क्योंकि आपके पास ये रिलेटिव से गिफ्ट आया है। वहीं पे अगर मैं मान लो ये कहता कि मिस्टर एक्स ने लैंड गिफ्ट कर दिया है अपने फ्रेंड को, सर लैंड अगर गिफ्ट कर दिया है अपने फ्रेंड को, मिस्टर एक्स ने अगर लैंड गिफ्ट कर दिया है अपने फ्रेंड को, तो अगेन सर मिस्टर एक्स के हाथ में कोई कैपिटल गेन इंप्लीकेशन नहीं निकलेगी क्योंकि गिफ्ट को ट्रांसफर नहीं माना गया है। फ्रेंड के हाथ में गिफ्ट आपका टैक्सेबल हो जाएगा, फ्रेंड के हाथ में आपका गिफ्ट टैक्सेबल हो जाएगा अगर इस गिफ्ट का स्टैंप ड्यूटी वैल्यू एक्सीड करता है फिफ्टी थाउजेंड को। अगर इसका स्टैंप ड्यूटी वैल्यू एक्सीड करता है फिफ्टी थाउजेंड को, तो फ्रेंड के हाथ में ये गिफ्ट जो होगा वो टैक्सेबल हो जाएगा। तो पहला पॉइंट निकल कर आ गया कि अगर आपने किसी को गिफ्ट दिया है, किसी को विल के थ्रू, किसी को इनहेरिटेंस के थ्रू अगर प्रॉपर्टी ट्रांसफर करी है, तो इसे हम कैपिटल गेन में कंसीडर नहीं करेंगे, इसे ट्रांसफर नहीं माना जाएगा। अगर आपकी एचयूएफ का पार्टीशन हो रहा है, अगर एचयूएफ का पार्टीशन हो रहा है और एचयूएफ के पार्टीशन में उसके मेंबर्स को कैपिटल असेट ट्रांसफर करी जा रही है, तो उस केस में एचयूएफ के हाथ में कोई भी tax इंप्लीकेशन निकलकर नहीं आएगी। सर अगर आप डिबेंचर्स को, बॉन्ड्स को कन्वर्ट करते हो इनटू शेयर्स, आप अगर डिबेंचर्स को, बॉन्ड्स को कन्वर्ट करते हो इनटू शेयर्स, समझना मेरी बात को, आपने अगर डिबेंचर्स को कन्वर्ट कर दिया इनटू शेयर्स, कन्वर्टिबल डिबेंचर्स होते हैं, कन्वर्टिबल डिबेंचर्स होते हैं, और आपने डिबेंचर्स को अगर कन्वर्ट कर दिया इनटू शेयर, या फिर आपने प्रेफरेंस शेयर्स को, या फिर आपने प्रेफरेंस शेयर को कन्वर्ट कर दिया इक्विटी शेयर के अंदर, तो लॉ मेकर कहता है कि हम इस कन्वर्जन को ट्रांसफर नहीं मानेंगे। जब डिबेंचर्स को शेयर्स में कन्वर्ट किया जाएगा, जब प्रेफरेंस को इक्विटी शेयर में कन्वर्ट किया जाएगा, तो हम इसे ट्रांसफर नहीं मानेंगे। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज निकल कर आती है, एक और इंपॉर्टेंट चीज निकल कर आती है कि सर आपके पास जो ये शेयर्स आपको रिसीव हो रहे हैं, ये जो शेयर्स आपको रिसीव हो रहे हैं डिबेंचर्स के कन्वर्जन पे, या फिर आपको जो इक्विटी शेयर रिसीव हो रहे हैं प्रेफरेंस के कन्वर्जन पे, इनकी जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन होगी वो क्या होगी सर? वो डिबेंचर्स की या फिर जो प्रेफरेंस की कॉस्ट थी वही इनके पास कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बन जाएगी। मतलब ये शेयर्स जो आपको कन्वर्जन में मिले हैं, इन शेयर्स की कॉस्ट क्या होगी? जो डिबेंचर्स की कॉस्ट थी। ये इक्विटी शेयर जो आपको कन्वर्जन में मिले हैं, इन इक्विटी शेयर्स की कॉस्ट क्या होगी? जो प्रेफरेंस शेयर्स की कॉस्ट थी। इवन इनका जब पीरियड ऑफ होल्डिंग निकालेंगे, पीरियड ऑफ होल्डिंग निकालेंगे जब हम शेयर्स का, तो वो कहां से निकालेंगे सर? उसमें डिबेंचर्स का और प्रेफरेंस का दोनों का पीरियड ऑफ होल्डिंग कंसीडर किया जाएगा, दोनों का पीरियड ऑफ होल्डिंग कंसीडर किया जाएगा। प्लीज जरा ध्यान से सुनना। मान लो आपने एक दस सत्रह को डिबेंचर्स खरीदे थे कंपनी में, कितने डिबेंचर्स खरीदे थे? दस हजार डिबेंचर्स खरीदे थे, और इन डिबेंचर्स को खरीदने के लिए सपोज कर लीजिए आपने पांच लाख रुपए खर्च करे थे। आपको ऑप्शन मिला, आपने एक दस दो हजार बीस को डिबेंचर्स को कन्वर्ट करवा लिया शेयर्स में, आपने डिबेंचर्स को कन्वर्ट करवा लिया शेयर्स में। कन्वर्जन में सपोज कर लेते हैं आपको चालीस हजार शेयर रिसीव हुए, कन्वर्जन में आपको चालीस हजार शेयर रिसीव हुए। आपने क्या किया सर? आपने इन शेयर्स को पंद्रह जुलाई तेईस को ट्रांसफर कर दिया, आपने पंद्रह जुलाई तेईस को ट्रांसफर कर दिया शेयर्स को एट रुपीस लेट से फिफ्टी ईच, आपने इनको बेच दिया एट रुपीस फिफ्टी ईच। अब प्लीज मेरी बात को ध्यान से सुनना, आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन तो आ जाएगा चालीस हजार शेयर्स मल्टीप्लाइड बाय फिफ्टी, ये आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी लाख रुपीस। इसमें से आपको index cost of acquisition minus करनी पड़ेगी, और यहां पर शेयर की कॉस्ट क्या मानी जाएगी सर? शेयर्स की कॉस्ट मानी जाएगी ये वाले पांच लाख रुपए। जो डिबेंचर्स की कॉस्ट थी वही शेयर्स की कॉस्ट बन जाएगी। और पीरियड ऑफ होल्डिंग आपकी कहां से कैलकुलेट करी जाएगी सर? पीरियड ऑफ होल्डिंग आपकी एक अक्टूबर सत्रह से कैलकुलेट करी जाएगी। यानी कि शेयर्स की कॉस्ट बनेगी जो डिबेंचर्स की कॉस्ट थी, और शेयर्स की पीरियड ऑफ होल्डिंग में आप डिबेंचर्स की पीरियड ऑफ होल्डिंग को भी कंसीडर करके चलेंगे। आप यहां पर शेयर्स की पीरियड ऑफ होल्डिंग 2020-21 से कैलकुलेट नहीं करेंगे, आप शेयर की पीरियड ऑफ होल्डिंग 17-18 से कैलकुलेट करेंगे। एक तरीके से यह माना जाएगा कि जो शेयर्स आपको यहां मिले हैं वो यहां नहीं मिले थे, वो शेयर्स आपको यहां मिले थे। बेसिकली ये शेयर्स क्या करने वाले हैं, डिबेंचर्स को रिप्लेस करने वाले हैं। चालीस हजार शेयर्स की कॉस्ट पांच लाख हो जाएगी, ये चालीस हजार शेयर्स की पीरियड ऑफ होल्डिंग एक अक्टूबर सत्रह से कैलकुलेट करी जाएगी।
सर आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट निकल कर आता है, अगर आपने कैपिटल असेट को ट्रांसफर किया है in a transaction of reverse mortgage. Reverse mortgage क्या होता है सर? रिवर्स मॉर्टगेज एक ऐसी स्कीम है जो गवर्नमेंट ने बनाई है और कहा है कि अगर कोई सीनियर सिटीजन है और उसके पास हाउस प्रॉपर्टी है तो वो बैंक को हाउस प्रॉपर्टी क्या कर सकता है, मॉर्टगेज कर सकता है, गिरवी रखवा सकता है। और बैंक क्या करेगा सर? बैंक इसके बदले में सीनियर सिटीजन को या तो लमसम में पेमेंट करेगा या तो पीरियोडिकल पेमेंट करेगा, या तो लमसम में पेमेंट करेगा या तो पीरियोडिकल पेमेंट करेगा। सर ये जो लमसम पेमेंट और पीरियोडिकल पेमेंट हमारे पास सीनियर सिटीजन को मिलेगी सर, ये टैक्सेबल नहीं होगी। ये जो लमसम पेमेंट मिलेगी हमारे पास या फिर पीरियोडिकल पेमेंट्स मिलेगी हमारे पास, ये टैक्सेबल नहीं होगी in the hands of senior citizen. Sir यहां पर इस सीनियर सिटीजन को यह पैसा बैंक को लौटाने की भी जरूरत नहीं है। सीनियर सिटीजन को यह पैसा बैंक को लौटाने की भी जरूरत नहीं है। जब तक सीनियर सिटीजन जिंदा है वो इस हाउस प्रॉपर्टी में रह सकता है। बेसिकली सीनियर सिटीजन को कुछ इनकम आनी शुरू हो, सीनियर सिटीजन को कुछ इनकम आनी शुरू हो, उसके लिए यह स्कीम बनाई गई है कि सीनियर सिटीजन अगर एचपी को ओन करता है तो वो क्या कर सकता है, बैंक को अपनी एचपी गिरवी रखवा सकता है। बैंक इसके बदले में इसे लमसम अमाउंट या फिर पीरियोडिकल अमाउंट्स का पेमेंट करेगा। ये जो लमसम और पीरियोडिकल अमाउंट सीनियर सिटीजन को मिल रही है ये उसके हाथ में टैक्सेबल नहीं होगी। सीनियर सिटीजन को ये अमाउंट बैंक को वापस नहीं करनी है। सीनियर सिटीजन जब तक जिंदा है वो इस हाउस प्रॉपर्टी में रह सकता है। सीनियर सिटीजन के मर जाने के बाद बैंक क्या करेगा, बैंक इस सीनियर सिटीजन के लीगल हायर को ऑप्शन देगा कि भाई साहब आपके जो बुजुर्ग हैं उन्होंने हमसे इतना लोन लिया था, ये लोन को आप रीपे कर दो, हम प्रॉपर्टी छोड़ देंगे। बैंक सीनियर सिटीजन के जो लीगल हायर है उनको ऑप्शन देगा कि ये अमाउंट जो है वो रीपे कर दे और बैंक से प्रॉपर्टी अपनी क्या कर ले, रिलीज करवा ले। अगर आपका जो लीगल हायर है वो ये ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करेगा तो बैंक इस एचपी को सेल आउट कर देगा। बैंक जब इस एचपी को सेल आउट करेगा तो लोन के पैसे को एडजस्ट करेगा और उसके बाद अगर कुछ पैसा बच जाएगा तो वो आपके पास लीगल हायर को पे करके चलेगा। तो रिवर्स मॉर्टगेज को इन डिटेल हमने क्लास में डिस्कस किया था। ओवरऑल मैंने सारी चीजें आपको बता दी कि सीनियर सिटीजन क्या करता है सर। सीनियर सिटीजन बैंक के पास अपनी प्रॉपर्टी गिरवी रखवाता है, बैंक उसके बदले में उसको लमसम पेमेंट्स करती है या फिर पीरियोडिकल पेमेंट्स करती है। ये लमसम पेमेंट और पीरियोडिकल पेमेंट जो रिसीव होती है सीनियर सिटीजन को, ये उसके हाथ में फुल्ली एग्जेम्प्ट रहती है। आपके पास बैंक को पैसा वापस लौटाने की टेंशन सीनियर सिटीजन को नहीं लेनी। सीनियर सिटीजन जब तक जिंदा है वो एचपी को यूज कर सकता है। सीनियर सिटीजन के मर जाने के बाद बैंक ये प्रॉपर्टी को बेच के पैसा रिकवर करेगा। और सर, और सर ये प्रॉपर्टी को बेचने से पहले वो लीगल हायर को ऑप्शन देगा कि भाई अपने जो लोन है उसे आप पे कर दो और प्रॉपर्टी को रिलीज करवा लो। अगर लीगल हायर ये ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करता, बैंक प्रॉपर्टी को सेल आउट करके अपने लोन के पैसे को रिकवर कर सकता है। अगला पॉइंट निकल कर आता है आपके पास deemed cost of acquisition. Deemed cost of acquisition आपसे क्या कहता है? In case the asset is acquired through a mode given in section 47, that is gift to relative और a will, then the cost of acquisition is cost to the previous owner. Previous owner is the person who acquires the asset by paying the price. Period of holding shall be computed from the date the previous owner acquires the property. Please जरा ध्यान से देखिएगा, इसको भी मैं यहां पर आपको एक्सप्लेन करता हूं। जैसे मान लीजिए, मान लीजिए मिस्टर एक्स हैं, इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक लैंड खरीदा था 1/10/2010 को 15 लाख रुपए का। इन्होंने क्या करा, इन्होंने ये लैंड गिफ्ट कर दिया अपने बेटे को। इन्होंने ये लैंड गिफ्ट कर दिया अपने बेटे को, ये लैंड गिफ्ट कर दिया अपने बेटे को, मान लेते हैं ऑन 1/10/15। 1/10/15 इन्होंने लैंड गिफ्ट कर दिया मिस्टर वाई को। सर मिस्टर वाई ने आगे ये लैंड ट्रांसफर कर दिया मिस्टर जेड को। इन्होंने ये लैंड आगे ट्रांसफर कर दिया मिस्टर जेड को, कितने रुपए में सर, मान लेते हैं 70 लाख रुपए में ट्रांसफर कर दिया मिस्टर जेड को 70 लाख रुपीस पे। कब ट्रांसफर कर दिया, मान लेते हैं ट्रांसफर कर लिया 10 जुलाई 2023 को। अब प्लीज मेरी बात को ध्यान से समझना, जब मिस्टर एक्स मिस्टर वाई को प्रॉपर्टी देंगे, जब मिस्टर एक्स मिस्टर वाई को प्रॉपर्टी देंगे तो यहां पर कोई भी कैपिटल गेन का इंप्लीकेशन नहीं निकलेगा। यहां पर कोई भी कैपिटल गेन का इंप्लीकेशन निकलकर नहीं आएगा, क्योंकि गिफ्ट जो होती है वो ट्रांसफर नहीं होती है। सर वाई के लिए, वाई के लिए जिसको ये प्रॉपर्टी गिफ्ट में मिली है, जिसको ये प्रॉपर्टी गिफ्ट में मिली है, इसके लिए इस प्रॉपर्टी का कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगा? Cost to the previous owner. Previous owner mister X थे, मिस्टर एक्स ने ये घर 15 लाख का खरीदा था, तो सर इसके लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बन जाएगा 15 लाख। मिस्टर वाई के लिए जब हम पीरियड ऑफ होल्डिंग कैलकुलेट करेंगे तो पीरियड ऑफ होल्डिंग जिस दिन इनको गिफ्ट मिला है वहां से कैलकुलेट नहीं करेंगे, प्रीवियस ओनर ने ये प्रॉपर्टी जब से खरीदी थी तब से कैलकुलेट करेंगे, यानी कि पीरियड ऑफ होल्डिंग कैलकुलेट करी जाएगी फ्रॉम फर्स्ट अक्टूबर 2010। अब एक बात और याद रखना कि अगर मान लो प्रीवियस ओनर ने कोई इंप्रूवमेंट करवाया है, अगर प्रीवियस ओनर ने कोई इंप्रूवमेंट करवाया है, अगर प्रीवियस ओनर ने कोई भी कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट करवाया है और ये इंप्रूवमेंट अगर हुआ है बिफोर वन फोर टू थाउजेंड वन, तब तो इसको इग्नोर कर देना। अगर ये इंप्रूवमेंट हुआ है बिफोर वन फोर टू थाउजेंड वन तब तो इसे इग्नोर कर देना। लेकिन अगर प्रीवियस ओनर ने कोई इंप्रूवमेंट करवाया है ऑन और आफ्टर एक चार दो हजार एक, तो उसे आप कंसीडर करेंगे। ठीक है, आप उसे भी कंसीडर करेंगे, also be considered while calculating capital gain. ठीक है जी, सिंपल सा फंडा है, क्लियर हो गया फंडा। चलिए इसके बाद आता है advance money forfeited. Advance money, अच्छा यहां पर फिर से मैं बोल दे रहा हूं, अगर मिस्टर एक्स ने कोई भी इंप्रूवमेंट करवाया होगा इस पीरियड में, मिस्टर एक्स ने कोई भी इंप्रूवमेंट कराया होगा इस पीरियड में, तो मिस्टर वाई के हाथ में जब कैपिटल गेन निकालेंगे तो हम उस इंप्रूवमेंट को भी कंसीडर करेंगे, और मिस्टर वाई ने अगर इस पीरियड में कोई इंप्रूवमेंट करवाया है तो वो भी कंसीडर होगा। तो प्रीवियस ओनर का इंप्रूवमेंट भी कंसीडर होगा, करंट ओनर का इंप्रूवमेंट भी कंसीडर होगा। अगर प्रीवियस ओनर ने इंप्रूवमेंट एक चार दो हज़ार एक से पहले कराई है तो उसे आप इंक्लूड नहीं करोगे, उसे आप इग्नोर करके चलोगे। इसके बाद आता है treatment of advance money forfeited. Treatment of advance money forfeited, अगर आप प्रॉपर्टी को सेल आउट करने के किसी के साथ एग्रीमेंट में जाते हैं, अगर प्रॉपर्टी को सेल आउट करने के लिए आप किसी के साथ एग्रीमेंट में एंटर करते हैं और आपको एडवांस रिसीव होता है, लेकिन किसी भी रीजन से वो एग्रीमेंट पूरा नहीं हो पाता और आप एडवांस को फोरफीट कर लेते हो, जब्त कर लेते हो, आपका जो बायर था वो जो भी कंडीशंस थी एग्रीमेंट की वो उनको फुलफिल नहीं करता, जिसकी वजह से उसने जो भी एडवांस दिया था आपको, आपने वो एडवांस जब्त कर लिया, इसको बोलते हैं एडवांस मनी फोरफीटेड। तो अगर आपका एडवांस मनी फोरफीट हुआ है बिफोर वन फोर टू थाउजेंड फोर्टीन, एक चार दो हजार चौदह से पहले अगर आपने एडवांस को फोरफीट करा है तो उसे आप रिड्यूस करते हैं from the original cost of acquisition before indexation. Indexation करने से पहले आपकी जो कॉस्ट है उसमें से उसे क्या कर दिया जाता है, माइनस कर दिया जाता है। तो अगर आपने एडवांस फोरफीट किया है एक चार दो हज़ार चौदह से पहले, अगर आपने एडवांस फोरफीट किया है एक चार दो हज़ार चौदह से पहले, तो उसे हम कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से माइनस करके चलते हैं। और अगर आपने एडवांस फोरफीट किया है ऑन और आफ्टर वन फोर टू थाउजेंड फोर्टीन, अगर आपने एडवांस फोरफीट किया है ऑन और आफ्टर वन फोर टू थाउजेंड फोर्टीन, तो वो आपके लिए अदर सोर्सेस की इनकम बनता है। तो एक चार चौदह से पहले का एडवांस फोरफीट हुआ तो उसका कैपिटल गेन में इंप्लीकेशन आएगा। आपकी असेट की जो भी ओरिजिनल कॉस्ट है उसमें से एडवांस मनी फोरफीटेड को माइनस करा देंगे, और अगर एक चार चौदह या उसके बाद का है तो वो अदर सोर्सेस में आपकी इनकम बन जाएगा। जनरली जब कभी भी आप लॉन्ग टर्म कैपिटल असेट बेचते हो तो वहां पे इंडेक्सेशन की फैसिलिटी होती है, लेकिन अगर आपने जीरो कूपन बॉन्ड्स बेचे हैं बारह महीने से ज्यादा होल्ड करने के बाद, आपने डिबेंचर्स और बॉन्ड्स बेचे हैं, अभी आगे चल के हम स्लम सेल पढ़ेंगे, डेप्रिशिएबल असेट आपने बेची है, या फिर कोई भी आपने ऐसा शेयर बेचा है जो कि 112 ए में कवर होता है, लिस्टेड इक्विटी शेयर्स, जिसके ऊपर एसटीटी पे कर रखा है, इन पांच केसेस में आपको इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलता। जीरो कूपन बॉन्ड के केस में, डिबेंचर्स के केस में, स्लम सेल के केस में, डेप्रिशिएबल असेट के केस में, लिस्टेड इक्विटी शेयर्स अगर आपने बेचे हैं जो कि रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है और आपने एसटीटी जिन पे पे कर रखा है जो कि बेसिकली 112 ए में कवर होते हैं, इन पांच असेट्स के केस में आपके पास कभी भी कोई भी इंडेक्सेशन फैसिलिटी अवेलेबल नहीं करवाई जाती। आगे चलते हैं और बात करते हैं capital gain in case of deemed transfer. Capital gain in case of deemed transfer. Deemed transfer का मतलब क्या हुआ कि सर ये एक्चुअली में ट्रांसफर नहीं थे, लेकिन लॉ मेकर ने इनको जबरदस्ती ट्रांसफर बना दिया है। इसके अंदर सबसे पहला पॉइंट निकल कर आता है destruction of capital asset and insurance claim received. अगर आपकी कैपिटल असेट डिस्ट्रॉय हो जाती है और आपको उसके बदले में इंश्योरेंस क्लेम मिलता है तो ऐसे केस में इसे ट्रांसफर माना जाता है और आपका कैपिटल गेन टैक्सेबल करा जाता है उस ईयर में जिस ईयर में आपके पास इंश्योरेंस क्लेम रिसीव हुआ है। फॉर एग्जाम्पल एक दस सत्रह को आपने ज्वेलरी परचेस करी थी पांच लाख रुपए की, आपके पास थर्टी फर्स्ट मार्च 23 को घर पे आग लग गई और ये ज्वेलरी डिस्ट्रॉय हो गई। घर पे आग लग गई और ये ज्वेलरी आपके पास डिस्ट्रॉयड हो गई। जिस दिन ये ज्वेलरी डिस्ट्रॉय हुई उस दिन इसकी एफएमवी मान के चलते हैं 12 लाख रुपए की थी। आपके पास 15 अप्रैल 23 को इंश्योरेंस क्लेम रिसीव होता है, इंश्योरेंस क्लेम रिसीव होता है 11,75,000 का। आपको इंश्योरेंस क्लेम रिसीव होता है 11,75,000 का। तो लॉ मेकर कहता है कि जिस दिन आपकी असेट डिस्ट्रॉय हुई है हम मान के चलेंगे कि ये उस दिन ट्रांसफर हो गई है, तो ट्रांसफर माना जाएगा, ट्रांसफर माना जाएगा 31 मार्च 23 को, यानी कि ट्रांसफर ईयर है आपके पास 2022-23, 2022-23। इंश्योरेंस क्लेम आपको रिसीव हुआ है 15 अप्रैल 23 को, यानी कि 23-24 में। तो लॉ मेकर कहता है कि यहां पर असेट को ट्रांसफर माना जाएगा जिस दिन आपकी कैपिटल असेट डिस्ट्रॉय हुई है, तो आपके ऊपर कैपिटल गेन इंप्लीकेशन अराइज हो जाएगी 2022-23 में। लेकिन आपको tax 2022-23 में देने की जरूरत नहीं है, आपको tax देने की जरूरत है जिस ईयर में आपको इंश्योरेंस क्लेम रिसीव हुआ है। तो आपकी जो कैपिटल गेन की टैक्सेबिलिटी है वो आपके पास कब निकल कर आएगी? 2023-24 में निकल कर आएगी। कैपिटल गेन की टैक्सेबिलिटी आपके पास 2023-24 में निकल कर आएगी और जितना इंश्योरेंस क्लेम आपको रिसीव हुआ है वो आपके लिए क्या बन जाएगी? Full value of consideration. जितना आपको इंश्योरेंस क्लेम मिला है वो आपके लिए बन जाएगी फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन। जिस दिन आपकी असेट डिस्ट्रॉय हुई है उस दिन की अगर एफएमवी दे रखी है तो इस एफएमवी को आपको कुछ नहीं करना, ये आपके लिए इररिलेवेंट इंफॉर्मेशन है। फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बनेगी इंश्योरेंस क्लेम रिसीव्ड। टैक्सेबिलिटी आएगी जिस ईयर में इंश्योरेंस क्लेम रिसीव हुआ है। ट्रांसफर माना जाएगा जिस दिन असेट डिस्ट्रॉय हुई है। अब हमेशा याद रखना कि अगर मुझे इस कॉस्ट को इंडेक्स करना है, अगर मुझे इस कॉस्ट को इंडेक्स करना है तो इंडेक्सेशन हमेशा ट्रांसफर ईयर तक होता है। टैक्सेबिलिटी आपके पास प्रीवियस ईयर 23-24 में आएगी। टैक्सेबिलिटी आपके पास प्रीवियस ईयर 23-24 में आएगी। आपकी असेट ट्रांसफर हुई है 2022-23 में, तो इंडेक्सेशन जब आप करोगे तो इंडेक्सेशन हमेशा अप टू ट्रांसफर ईयर होता है।
Indexation up to transfer year होता है 2022-23 तक, यानी कि कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का मल्टीप्लाई इंडेक्सेशन फैक्टर 22-23 से कराया जाएगा और इसको खरीदा गया था 17-18 में, तो इसको 17-18 के इंडेक्सेशन फैक्टर से डिवाइड करवाया जाएगा। अगला कॉन्सेप्ट आपके पास निकल कर आता है conversion of capital asset into stock in trade. Law maker कहता है कि सर अगर आपने कैपिटल असेट को कन्वर्ट कर दिया है इनटू स्टॉक इन ट्रेड, अगर आपने कैपिटल असेट को कन्वर्ट कर दिया है इन स्टॉक इन ट्रेड, तो लॉ मेकर कहता है फिर से यहां पर जैसे ही आपका स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्जन होगा हम इसे ट्रांसफर मान लेंगे। तो मान के चलो आपने 1/10/17 में ज्वेलरी परचेस करी थी लेट से 5 लाख रुपए की, आपने इसे 1 अक्टूबर 22 को कन्वर्ट कर दिया इनटू स्टॉक इन ट्रेड, आपने इसे कन्वर्ट कर दिया इनटू स्टॉक इन ट्रेड, और जब आपने इसे कन्वर्ट किया उस दिन इसकी जो एफएमवी चल रही थी वो चल रही थी मान लीजिए 12 लाख रुपए की, वो चल रही थी 12 लाख रुपए की। तो लॉ मेकर क्या बोलता है? लॉ मेकर कहता है कि सर जैसे ही आप इसे कन्वर्ट करते हो इनटू एसआईटी हम इसे ट्रांसफर मान लेंगे। तो यानी कि आपका ट्रांसफर मान लिया गया है कन्वर्जन डेट वाले दिन, यानी कि 1 अक्टूबर 22 को। बोले तो आपका ट्रांसफर हो गया है 2022-23 के अंदर, तो आपके ऊपर कैपिटल गेन का इंप्लीकेशन 2022-23 में लग जाएगा। लेकिन लॉ मेकर कहता है कि हम आपका ये कैपिटल गेन टैक्सेबल कन्वर्जन के वक्त नहीं करेंगे, क्योंकि यहां पर एक्चुअली में आपको कोई भी सेल कंसिडरेशन रिसीव नहीं हुआ है। भाई ये तो जबरदस्ती ट्रांसफर बनाया गया है, कन्वर्जन इनटू एसआईटी जबरदस्ती ट्रांसफर है। पहले भी असेट के मालिक आप थे, आज भी असेट के मालिक आप ही हो। द ओनली डिफरेंस इज पहले असेट कैपिटल असेट थी, अब आपके पास असेट स्टॉक इन ट्रेड बन गई है। तो लॉ मेकर कहता है कि हम यहां पर आपकी टैक्सेबिलिटी को थोड़ा सा डिफर करेंगे, जब आपका ये कन्वर्टेड एसआईटी एक्चुअली में बिकेगा हम तब आपके ऊपर टैक्सेबिलिटी लगाएंगे। तो मान लो आपके पास 15 अप्रैल 23 को ये आपने एसआईटी सोल्ड कर दिया फॉर रुपीस 14 लाख। तो लॉ मेकर यहां पर दो बातें करता है। लॉ मेकर कहता है, लॉ मेकर कहता है कि आपने एसआईटी बेचा है तो आपके ऊपर pgbp भी लगना चाहिए।
भाई आप अगर स्टॉक इन ट्रेड को बेच रहे हो तो बिजनेस का आपका ट्रांजैक्शन है, इसके ऊपर pgbp भी लगना चाहिए। तो यहां पर दो तरीके के tax निकलेंगे। जब आप कैपिटल असेट को कन्वर्ट करोगे इनटू एसआईटी तो आपके पास कैपिटल गेन निकलेगा, और जब ये कन्वर्टेड एसआईटी बिकेगा तो आपके ऊपर pgbp भी लगेगा। अब प्लीज मेरी बात को जरा ध्यान से समझना। अक्टूबर 17 से अक्टूबर 22 तक ये वाला जो पीरियड है, यहां आपने जो भी गेन बनाया है, यहां पर आपने जो भी प्रॉफिट बनाया है वो आपके पास कैपिटल गेन है, और कन्वर्जन के बाद आपने जो प्रॉफिट बनाया है ये आपके पास pgbp है। कन्वर्जन तक जो प्रॉफिट है, कन्वर्जन तक जो प्रॉफिट है वो कैपिटल गेन है, कन्वर्जन के बाद का जो प्रॉफिट है वो pgbp है। आपकी जो ये एफएमवी है कन्वर्जन डेट वाले दिन, आपकी जो ये एफएमवी है कन्वर्जन डेट वाले दिन, ये दो काम करेगी, ये दो काम करेगी। कैपिटल गेन के अंदर हम इसको फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मानेंगे, और इसी एफएमवी को हम pgbp के अंदर स्टॉक इन ट्रेड की कॉस्ट मानेंगे। हम इसको आपके पास cost of stock in trade मानेंगे। प्लीज मेरी बात को ध्यान से सुनो, मैं वापस से रिपीट करता हूं। आपने अक्टूबर 17 में ज्वेलरी खरीदी, अक्टूबर 22 में आपने इसे स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्ट कर दिया। जैसे ही आपने कन्वर्जन किया ये ट्रांसफर हो गया, यानी कि यहां पे कैपिटल गेन इंप्लीकेशन आ गई। लेकिन कैपिटल गेन की टैक्सेबिलिटी यहां पर नहीं होगी, टैक्सेबिलिटी को पोस्टपोन किया गया जब आप ये एसआईटी को बेचोगे। लॉ मेकर कहता है जब ये कन्वर्टेड एसआईटी एक्चुअली में बिकेगी हम तब कैपिटल गेन पे tax लेंगे। हम कैपिटल गेन यहां पे कंप्यूट तो कर लेंगे, लेकिन tax कहां पर लेंगे? जब वो एसआईटी आप एक्चुअली में क्या करोगे, सेल करोगे, राइट। अब जब ये एसआईटी बिकेगी तो आपके पास एक और इनकम निकल कर आएगी जो कि होगी pgbp इनकम। अब इसी क्वेश्चन को अगर मैं सॉल्व करूं तो मेरे पास प्रीवियस ईयर 23-24 में pgbp की इनकम निकल कर आएगी। जो मैंने एसआईटी सेल किया है, जो मैंने एसआईटी सेल किया है वो 14 लाख रुपए का सेल किया है, और जो कॉस्ट ऑफ एसआईटी है that will be FMV on the date of transfer, FMV on the date of transfer. मैंने बोला ना कि कन्वर्जन के बाद का जो प्रॉफिट है वो बिजनेस का प्रॉफिट है, कन्वर्जन की डेट पे जो एफएमवी है वो आपके पास कॉस्ट बन जाएगी अपनी एसआईटी की। ये 12 लाख रुपए कॉस्ट है, 12 लाख की चीज आपने 14 लाख में बेची, आपको 2 लाख रुपए की बिजनेस इनकम हो गई।
और प्रीवियस ईयर 23-24 में ही जब आप कैपिटल गेन निकालोगे तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन 12 लाख ली जाएगी। जो एफएमवी थी on the date of conversion वो आपके पास फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बनेगी और इसमें से इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को माइनस किया जाएगा। आपने ये ज्वेलरी 5 लाख की खरीदी थी 17-18 में, ट्रांसफर ईयर है 2022-23, ट्रांसफर ईयर है 2022-23। जब आपका ट्रांसफर होता है इंडेक्सेशन भी वहीं तक होता है। ट्रांसफर 22-23 में हुआ है, इंडेक्सेशन भी 22-23 में होगा। गेन आपका टैक्सेबल 23-24 में हो रहा है, गेन आपका टैक्सेबल 23-24 में हो रहा है, लेकिन इंडेक्सेशन हमेशा कब तक होगी? ट्रांसफर के ईयर तक ही होगी। तो 5 लाख का मल्टीप्लाई इंडेक्सेशन फैक्टर 22-23 से और इसका डिवीजन जिस ईयर में खरीदा था उस ईयर से, जो भी वैल्यू निकल कर आएगी माइनस कर दीजिएगा, that will be your capital. तो जब भी आप कैपिटल एसेट को कन्वर्ट करते हो इनटू एसआईटी तो दो गेन निकलते हैं। कन्वर्जन की डेट तक कैपिटल गेन निकलता है, कन्वर्जन की डेट के बाद बिजनेस इनकम निकलती है। कन्वर्जन की डेट के अंदर जो एफएमवी होती है वो दो रोल प्ले करती है। कैपिटल गेन के अंदर वो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बनती है, pgbp के अंदर वो स्टॉक की एसआईटी बनती है। pgbp का गेन निकालने के लिए सेल वैल्यू में से एफएमवी को माइनस करेंगे, कैपिटल गेन निकालने के लिए एफएमवी में से कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन या फिर index cost of acquisition minus करेंगे। दोनों आपके पास टैक्सेबल कब होंगे? बिजनेस इनकम और कैपिटल गेन कब टैक्सेबल होंगे? जिस ईयर में आपके पास कन्वर्टेड एसआईटी बिकेगा, यानी कि 23-24 में। 23-24 में आपके ऊपर टैक्सेबिलिटी आएगी। इसके बाद तीसरा पॉइंट आता है capital contribution by the partner. Simple है ये वाला। यहां पर कैपिटल कंट्रीब्यूशन बाय पार्टनर में बोलता है कि जिस ईयर में आपने कंट्रीब्यूशन किया है वही आपका ट्रांसफर ईयर है। जिस ईयर में आपने कंट्रीब्यूशन किया है उसी ईयर को हम ट्रांसफर ईयर मानेंगे। टैक्सेबिलिटी भी उसी ईयर में आएगी जिस ईयर में आपने कैपिटल असेट कंट्रीब्यूट करी है। भाई सिंपल सी चीज है, जब पार्टनर का एडमिशन होता है किसी भी फर्म में तो वो कैपिटल कंट्रीब्यूट करता है, या फिर जब कभी भी एडिशनल कैपिटल की जरूरत पड़ती है तो जो पार्टनर होता है वो एडिशनल कैपिटल बिजनेस में लेकर आता है। तो जो आपके पास कैपिटल कंट्रीब्यूशन है अगर वो काइंड में हो रहा है और काइंड वाली चीज कैपिटल एसेट है, फॉर एग्जांपल पार्टनर कोई मशीन लेकर आ रहा है बिजनेस में, पार्टनर कोई शेयर्स लेकर आ रहा है बिजनेस में, पार्टनर कोई लैंड और बिल्डिंग लेकर आ रहा है बिजनेस में, तो वहां पर पार्टनर असेट को ट्रांसफर करता है फर्म में।
पार्टनर ट्रांसफरर होता है, फर्म ट्रांसफरी होती है। पार्टनर के हाथ में कैपिटल गेन इंप्लीकेशन आती है। जिस ईयर में कंट्रीब्यूशन किया है वही ईयर ट्रांसफर ईयर है और वही ईयर टैक्सेबिलिटी ईयर है। जिस ईयर में कंट्रीब्यूशन किया है वही ईयर ट्रांसफर ईयर है, वही ईयर टैक्सेबिलिटी ईयर है। फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बनती है जो वैल्यू बुक्स में रिकॉर्ड करी जाती है। जो वैल्यू आपके पास बुक्स में रिकॉर्ड करी जाती है उस वैल्यू को आप क्या बोलते हो? Full value of consideration. तो मान लो एक्स का एडमिशन हो रहा है फर्म में, एक्स का एडमिशन हो रहा है फर्म में और वो अपना लैंड कंट्रीब्यूट कर रहा है एज अ कैपिटल। वो लैंड कंट्रीब्यूट कर रहा है एज अ कैपिटल। कब कर रहा है? मान लो 1 अप्रैल 2023 को कर रहा है। ऐसा हो सकता है कि इस लैंड की जो एफएमवी हो 1/4/2023 को वो 50 लाख की हो। ऐसा हो सकता है कि इसकी एफएमवी 50 लाख की हो, लेकिन फर्म ने अपनी बुक्स में जब एंट्री बनाई, फर्म ने अपनी बुक्स में जब एंट्री बनाई तो वो एंट्री बनाई कि लैंड को डेबिट किया, लैंड को डेबिट किया सपोज कर लेते हैं 48 लाख पे, और एक्स को क्रेडिट किया 48 लाख से। तो बुक्स में एंट्री कितने पे गई है सर? बुक्स में एंट्री गई है 48 लाख पे। बुक्स में एंट्री गई है 48 लाख पे। तो भले इसकी एफएमवी 50 लाख की थी, हम 50 लाख को फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन नहीं मानेंगे, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बनेगी जिस वैल्यू पे इसे बुक्स में रिकॉर्ड किया गया है, that is your 48 lakh, that is your 48 lakh. इसके बाद अगला आपके पास पॉइंट निकल कर आता है compulsory acquisition of capital asset. Compulsory acquisition of capital asset. Compulsory acquisition of capital asset, जैसा कि मैंने आपको बताया कि गवर्नमेंट के पास पावर है, अगर उसे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करना है और आपकी प्रॉपर्टी उसके बीच में आ रही है तो गवर्नमेंट आपसे आपका प्रॉपर्टी एक्वायर कर सकती है, रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि आप बेचना चाहो चाहे ना बेचना चाहो। पहली चीज फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या होगी, तो लॉ मेकर कहता है कि जितना भी कंपनसेशन गवर्नमेंट फिक्स करेगी वो आपके लिए फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन होगी। तो आपकी प्रॉपर्टी के लिए जो भी कंपनसेशन अमाउंट डिसाइड हुआ है that will be your full value of consideration. यहां पर भी टैक्सेबिलिटी जो है वो पोस्टपोन करी जाती है और उस ईयर में आप कैपिटल गेन पे करने के लिए लायबल होते हो जिस ईयर में आपको इनिशियल कंपनसेशन रिसीव होता है। तो मान लो आपका कंपलसरी एक्विजिशन 22-23 में हुआ लेकिन आपको इनिशियल कंपनसेशन 23-24 में मिला, तो आपके ऊपर कैपिटल गेन इंप्लीकेशन तो 22-23 में लग जाएगी, लेकिन टैक्सेबिलिटी आपके पास 23-24 में आएगी।
अगर आपको कंपनसेशन रिसीव होता है इंस्टॉलमेंट्स पे, then also entire capital gain on the total compensation is taxable in the previous year of the receipt of the first installment. तो अगर आपको इंस्टॉलमेंट्स में पैसा मिल रहा है, पूरा का पूरा कंपनसेशन गवर्नमेंट ने आपको एक साथ नहीं दिया, देन ऑल्सो जिस ईयर में पहला कंपनसेशन, पहली इंस्टॉलमेंट आपको मिली है, उसी ईयर में आपका एंटायर, एंटायर कंसिडरेशन पे कैपिटल गेन निकाल दिया जाएगा। जब आपको पहली इंस्टॉलमेंट मिली है उस ईयर में एंटायर कंसिडरेशन पे आपका कैपिटल गेन निकाल दिया जाएगा। ट्रांसफर कब माना जाएगा? जिस ईयर में आपकी असेट कंपल्सरली एक्वायर हुई है। इंडेक्सेशन कब तक किया जाएगा? ट्रांसफर के ईयर तक किया जाएगा। और अगर आप गवर्नमेंट के फिक्स्ड कंपनसेशन से खुश नहीं हो और आप गवर्नमेंट के अगेंस्ट पे केस कर देते हो कोर्ट में, और कोर्ट आपके फेवर में एनहेंस्ड कंपनसेशन का ऑर्डर पास कर देती है, आपका कंपनसेशन बढ़ा दिया जाता है, तो एनहेंस्ड कंपनसेशन आपका टैक्सेबल हो जाएगा जिस ईयर में आपको रिसीव होगा। और इस एनहेंस्ड कंपनसेशन में से आपको जो लिटिगेशन एक्सपेंसेस हैं उन्हें माइनस करने की परमिशन मिल जाएगी। आइए एक एग्जांपल के थ्रू मैं आपको यह समझा देता हूं। देखो, वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कंटेंट दो घंटे की जगह में ढाई घंटे में खत्म हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जो दो घंटे इन्वेस्ट करे हैं वो फ्रूटफुल तभी होंगे जब विद एग्जाम्पल्स आपको चीजें दी जाएंगी। तो मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि आपको कोई भी प्रोविजन एक्सप्लेन करूं तो वो अलोंग विद एग्जाम्पल हो, सो that आप बाद में कभी भी रिवीजन करो तो आपको हर एक चीज समझ में आए। तो फॉर एग्जाम्पल आपने एक दस सोलह को एक एचपी परचेस किया था, लेट सपोज कर लेते हैं पचास लाख रुपए का, ठीक है जी। सर आपने एक दस सोलह को एचपी परचेस किया था पचास लाख रुपए का। सर गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने आपका यह प्रॉपर्टी पच्चीस मार्च तेईस को कंपल्सरली एक्वायर कर लिया। गवर्नमेंट ने आपका ये प्रॉपर्टी कंपल्सरली एक्वायर कर लिया और गवर्नमेंट ने आपका जो कंपनसेशन है वो फिक्स किया, लेट सपोज कर लेते हैं नाइंटी फाइव लाख रुपीस का। तो आपका ट्रांसफर कब माना जाएगा सर? आपका ट्रांसफर माना जाएगा, आपका ट्रांसफर माना जाएगा पच्चीस मार्च तेईस को, यानी कि आपका ट्रांसफर कब हो गया सर? आपका ट्रांसफर हो गया दो हज़ार बाईस तेईस में। तो कैपिटल गेन इंप्लीकेशन आपके ऊपर दो हज़ार बाईस तेईस में लगा दी जाएंगी। अब गवर्नमेंट ने आपको इनिशियल कंपनसेशन दिया एक अप्रैल तेईस को, आपको इनिशियल कंपनसेशन दिया गवर्नमेंट ने आपको, लेट सपोज कर लेते हैं इस नाइंटी फाइव लाख में से फिफ्टी फाइव लाख रुपीस अप्रैल तेईस में दे दिए। तो अप्रैल तेईस में आपको इनिशियल कंपनसेशन मिला, यानी कि आपके पास टैक्सेबिलिटी जो निकल कर आएगी टैक्सेबिलिटी जो निकल कर आएगी वो 2023-24 में निकल कर आएगी। 23-24 में आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बनेगा, जितना भी कंपनसेशन आपका फिक्स हुआ था। भले आपको 55 लाख रुपीस मिले हैं, आपका कैपिटल गेन इस पूरे 95 लाख पे कैलकुलेट करा जाएगा 23-24 में। तो 23-24 में फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन 95 लाख बनेगी और इसमें से आप इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को माइनस करोगे। आपने ये घर 50 लाख का खरीदा था, 50 लाख का मल्टीप्लाई करोगे indexation factor of transfer year से। ट्रांसफर ईयर है आपके पास 22-23, 22-23 के इंडेक्सेशन फैक्टर से डिवाइड करोगे, जिस ईयर में खरीदा था 16-17 में, उस ईयर के इंडेक्सेशन फैक्टर से आप इसको डिवाइड कर दोगे। सर बैलेंस कंपनसेशन सपोज कर लो आपको मिलता है 1/4/24 को, बैलेंस कंपनसेशन आपको मिलता है 40 लाख रुपीस का। टोटल 95 लाख आने थे, 55 लाख आ चुके थे, 40 लाख आने बाकी थे। ये 40 लाख का बैलेंस कंपनसेशन आपको मिलता है 1/4/2024 को। अब जब ये बैलेंस कंपनसेशन आपको 40 लाख का मिलेगा तो यहां पर आपके पास कोई tax इंप्लीकेशन निकल कर नहीं आएगी। यहां पर आपके पास कोई भी tax इंप्लीकेशन निकल कर नहीं आएगी। क्यों निकल कर नहीं आएगी? क्योंकि जब आपको 55 लाख मिला था तब आपने ऑलरेडी 95 लाख पे गवर्नमेंट को tax दे दिया था। ये 40 लाख रुपीस इसी 95 लाख का है जिसपे आप ऑलरेडी गवर्नमेंट को tax दे चुके हो जब आपको इनिशियली 55 मिले थे। तो जब 55 मिले थे तब 95 पे tax दे दिया था, तो ये 40 उसी 95 का पार्ट है, दोबारा से टैक्सेबल नहीं होंगे। इस बीच में आपने गवर्नमेंट के ऊपर कोर्ट केस फाइल कर दिया था, मान लेते हैं आपने एक इधर डाल देते हैं ना, आपने इधर गवर्नमेंट के ऊपर केस फाइल कर दिया था, इधर आपने गवर्नमेंट पे सूट फाइल कर दिया था, लेट सपोज कर लेते हैं 1/5/23 को, और माता रानी की कृपा से आपके पास एनहेंस्ड कंपनसेशन अनाउंस करा गया 1 अप्रैल 25 को। माता रानी की कृपा से आपको एनहेंस्ड कंपनसेशन अनाउंस किया गया, गवर्नमेंट ने आपका 10 लाख रुपए का कंपनसेशन बढ़ा दिया 1/4/25 को, और आपको लिटिगेशन एक्सपेंसेस इनकर करने पड़ गए 2 लाख रुपए के। तो प्रीवियस ईयर 2025-26 में, प्रीवियस ईयर 2025-26 में जब आप आपको एनहेंस्ड कंपनसेशन मिलेगा तब वो टैक्सेबल होगा, और इसमें से आपके जो लिटिगेशन एक्सपेंसेस हैं 2 लाख के वो माइनस कर दिए जाएंगे, 8 लाख रुपीस का आपके पास लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आ जाएगा। ठीक है जी, ओके सर। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं capital gain in case of specified agreement. इसको हम ज्वाइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट भी बोलते हैं, इसको हम ज्वाइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट भी बोलते हैं। लास्ट अटेम्प्ट तक ये मॉड्यूल में एग्जिस्ट करता था, लेकिन अब इसे मॉड्यूल से हटा दिया गया है। मॉड्यूल के अंदर ये वाला टॉपिक आपके पास नहीं दे रखा। हम एक काम करेंगे, हम इस पॉइंट को पढ़ के चलेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, जहां इतनी पढ़ाई करी है थोड़ी सी और कर लेंगे, कोई आफत नहीं आ जाएगी। हम ये पॉइंट पढ़ के चलेंगे क्योंकि पहले भी इंस्टीट्यूट इस क्वेश्चन पे क्वेश्चन, इस प्रोविजन पे क्वेश्चन पूछ चुका है, राइट। तो स्पेसिफाइड एग्रीमेंट एक जॉइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट होता है। मैं पूरा का पूरा केस आपको समझा देता हूं। इसमें क्या रहता है सर, इसमें एक व्यक्ति रहता है, वो जो है वो आपके पास लैंड का, इमूवेबल प्रॉपर्टी का ओनर रहता है। तो मान लेते हैं मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स एक लैंड के ओनर है, मिस्टर एक्स जो है वो एक लैंड के ओनर है। इन्होंने क्या किया सर, इन्होंने एग्रीमेंट कर लिया, इन्होंने एक एग्रीमेंट कर लिया, लेट सपोज कर लेते हैं एक एक्स वाई जेड बिल्डर के साथ, एक एक्स वाई जेड बिल्डर के साथ। बिल्डर क्या करेगा सर, बिल्डर इस लैंड पे सपोज कर लेते हैं 50 फ्लैट्स बनाएगा। बिल्डर इस लैंड पे क्या करेगा, 50 फ्लैट्स का कंस्ट्रक्शन करेगा और इस 50 फ्लैट्स में से, इस 50 फ्लैट्स में से मान के चलते हैं 20 फ्लैट मिस्टर एक्स को दे दिए जाएंगे और 30 फ्लैट यहां पे एक्स वाई जेड बिल्डर ले लेगा। अब एक बात ध्यान रखना, यहां पे लैंड जो थी, लैंड जो थी वो मिस्टर एक्स की थी, 50 फ्लैट के कंस्ट्रक्शन पे जो खर्चा आएगा वो बिल्डर करेगा। तो इसको बोलते हैं जॉइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट। एक व्यक्ति आपके पास लैंड का ओनर है, इमूवेबल प्रॉपर्टी का ओनर है, और दूसरा व्यक्ति उस पर कंस्ट्रक्शन का खर्चा करता है। दोनों ज्वाइंटली इस प्रॉपर्टी को डेवलप करते हैं। इस प्रॉपर्टी का शेयर लैंड ओनर के पास भी चला जाता है और बिल्डर के पास भी चला जाता है। तो 50 फ्लैट्स का कंस्ट्रक्शन हुआ, 50 फ्लैट्स का कंस्ट्रक्शन में 20 फ्लैट्स मिस्टर एक्स को दिए गए, 30 फ्लैट्स जो है वो बिल्डर ने अपने पास रखे। इसके अलावा बिल्डर ने मिस्टर एक्स को कैश में आप कह लो 10 लाख रुपए और दिए। तो बेसिकली मिस्टर एक्स को अपने लैंड के बदले में, मिस्टर एक्स को अपने लैंड के बदले में 10 लाख रुपए मिले हैं प्लस 20 फ्लैट्स मिले हैं। लैंड के बदले में 10 लाख रुपए मिले हैं और 20 फ्लैट्स मिले हैं। तो इसे आप एक तरीके से एक्सचेंज का ट्रीटमेंट मान सकते हो कि आपको आपके लैंड के बदले में 10 लाख रुपए प्लस 20 फ्लैट्स मिले हैं। तो लॉ मेकर कहता है जिस ईयर में आपको, जिस डेट पे आपको कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिला है, जिस डेट पे आपको कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिला है, उस डेट की जो एसडीवी है, उस डेट की जो एसडीवी है हम वो पकड़ लेंगे, प्लस जो मनी कंसिडरेशन आपको मिला है वो पकड़ लेंगे। ये दोनों मिलाकर आपके पास क्या बन जाएंगे, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन। इस लैंड का, इस लैंड का फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या बन रहा है, इस लैंड का फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बन रहा है 10 लाख रुपीस प्लस ये 20 फ्लैट्स की एसडीवी, 10 लाख रुपीस प्लस 20 फ्लैट्स की एसडीवी आपके पास फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बन रही है। इस फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन में से जो भी इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है लैंड का वो माइनस करवा दीजिएगा, जो रिजल्ट निकल कर आएगा that will be your long term capital gain. अब यहां पर भी आपका जो कैपिटल गेन है वो टैक्सेबल होता है उस ईयर में जिस ईयर में आपको कंप्लीशन सर्टिफिकेट रिसीव होगा। मतलब आपने हो सकता है लैंड का पोजेशन, आपने हो सकता है लैंड का पोजेशन बिल्डर को दे दिया हो 1 अक्टूबर 2021 को, और आपको ये 50 फ्लैट्स का, आपको ये 50 फ्लैट्स का कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिला है 1 नवंबर 2023 को। तो यहां पे आपका लैंड, आपका लैंड ट्रांसफर माना जाएगा जब आप लैंड का पोजेशन दे देते हो बिल्डर को। जब आप लैंड का पोजेशन दे देते हो बिल्डर को, यानी कि 1/10/21 माना जाएगा कि आपकी लैंड ट्रांसफर हो गई है, यानी कि आपका जो ट्रांसफर ईयर है वो 2021-22 है। लेकिन आपके ऊपर टैक्सेबिलिटी कब आएगी सर? टैक्सेबिलिटी आएगी जब कंप्लीशन सर्टिफिकेट रिसीव होगा। ये जो फ्लैट का कंप्लीशन सर्टिफिकेट आपको जब मिलेगा तब आपके ऊपर टैक्सेबिलिटी आएगी, यानी कि 2023-24 में। तो जब हम इंडेक्सेशन करेंगे लैंड का तो वो इंडेक्सेशन ट्रांसफर ईयर तक होगा 21-22 तक, लेकिन टैक्सेबिलिटी कब आएगी? 2023-24 में। ट्रांजैक्शन क्या है? Capital gain on transfer of land और बिल्डिंग और both under the specified agreement, ये एप्लीकेबल होता है इंडिविजुअल और एचयूएफ पे। टैक्सेबिलिटी आएगी वो ईयर पे जिस ईयर में कंप्लीशन सर्टिफिकेट रिसीव हुआ है। टैक्सेबिलिटी आएगी उस ईयर में जिस ईयर में कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिला है। ट्रांसफर माना जाएगा जिस दिन आपने पोजेशन हैंडओवर कर दिया है रियल एस्टेट डेवलपर को। फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या बनती है? एसडीवी बनती है of the share in the project as on the date of receiving the completion certificate as increase by money consideration if any. तो वही चीज मैंने आपको यहां पर बताई कि आपने पोजेशन 1/10/21 को दे दिया था, आपने पोजेशन एक दस इक्कीस को दे दिया था, तो यहां पे ट्रांसफर ईयर इक्कीस बाईस हो गया, कैपिटल गेन इक्कीस बाईस में कैलकुलेट होगा, लेकिन टैक्सेबिलिटी कब आएगी? जब कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिलेगा। कंप्लीशन सर्टिफिकेट आपको कब मिला? कंप्लीशन सर्टिफिकेट आपको मिला दो हज़ार तेईस चौबीस में। तो दो हज़ार तेईस चौबीस में आपके ऊपर टैक्सेबिलिटी आएगी। फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या बनेगी सर? ये जो ट्वेंटी फ्लैट्स आपको मिले हैं इनकी जो एसडीवी है उसको पकड़ा जाएगा, प्लस इसमें टेन लाख रुपीस का जो मनी कंसिडरेशन है उसको ऐड कर दिया जाएगा। That will be your full value of consideration. और इसमें से index cost of acquisition of land को माइनस करेंगे। इंडेक्सेशन हमेशा याद रखना कब तक होगा? ट्रांसफर ईयर तक किया जाएगा। This is what joint development agreement is. इसके बाद अगला पॉइंट आपके पास निकल कर आता है full value of consideration in case of transfer of land और बिल्डिंग और बोथ। अगर आपने लैंड और बिल्डिंग ट्रांसफर करी है तो उस केस में क्या होगा बेटा? ये जो प्रोविजन है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आईसीएआई का फेवरेट फेवरेट टॉपिक है, बहुत बार एग्जाम में आता है। Full value of consideration in case of transfer of land और बिल्डिंग और बोथ। आप लोगों को मैंने क्लास में बताया था कि सर सबसे ज्यादा जो ब्लैक मनी ट्रांजैक्शंस होते हैं वो किस पे होते हैं? सर वो इमूवेबल प्रॉपर्टी के सेल परचेज पे होते हैं। इसी चीज को कम करने के लिए सेक्शन फिफ्टी सी लाया गया। गवर्नमेंट कहती है कि सर ये बताओ कि आपकी जो सेल्स कंसिडरेशन है, आपकी जो सेल कंसिडरेशन है, क्या वो क्या वो क्या वो क्या वो एसडीवी से ज्यादा है? अगर आप कहते हो कि आपका सेल कंसिडरेशन आपके एसडीवी से ज्यादा है, सेल कंसिडरेशन किसका? लैंड और बिल्डिंग का। तो लैंड और बिल्डिंग का अगर सेल कंसिडरेशन एसडीवी से ज्यादा है तो गवर्नमेंट कहती है कि फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आपकी सेल कंसिडरेशन ही बनेगी। फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आपकी सेल कंसिडरेशन ही बनेगी। लेकिन अगर आपकी सेल वैल्यू आपके एसडीवी से कम है तो गवर्नमेंट कहती है क्या ये डिफरेंस, क्या ये डिफरेंस टेन परसेंट से ज्यादा है? क्या sale value stamp duty value से दस परसेंट से ज्यादा कम है? तो गवर्नमेंट कहती है चेक करो क्या एसडीवी एक्सीड कर रही है hundred and ten percent of sale consideration को। अगर सेल कंसिडरेशन का एक सौ दस परसेंट किया जाए तो क्या वो एक सौ दस परसेंट एसडीवी से कम है? अगर आपका आंसर यस है कि सेल्स कंसिडरेशन का एक सौ दस परसेंट करने के बाद भी वो एसडीवी से कम है, तो ऐसे केस में full value of consideration SDV बनती है, और अगर नहीं है तो ऐसे केस में आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आपका जो सेल वैल्यू है उसी को बना दिया जाता है। एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लेते हैं आपकी जो एसडीवी है वो दस लाख रुपए की है।
केस नंबर ए, आपका जो सेल वैल्यू है वो मान के चलते हैं 12 लाख रुपए का है। तो अगर आपका सेल वैल्यू 12 लाख रुपए का है, अगर आपका सेल वैल्यू 12 लाख रुपए का है तो आपकी सेल वैल्यू एसडीवी से ज्यादा है, और अगर सेल वैल्यू एसडीवी से ज्यादा है तो ऐसे केस में आपका full value of consideration sale value बनेगा, यानी कि 12 लाख रुपए। केस नंबर बी, मान लीजिए आपके पास जो सेल वैल्यू है वो 9,50,000 रुपए की है, तो आपका जो सेल वैल्यू है वो आपके एसडीवी से कम है, तो ऐसे केस में हम सेल वैल्यू का 110% कर देते हैं। तो अगर आप सेल वैल्यू का 110% करोगे, 9,50,000 में 10% ऐड कर दो, आपके पास 10,45,000 आएगा। क्या आपकी एसडीवी आपके सेल्स कंसिडरेशन के 110% से ज्यादा है? क्या आपकी एसडीवी आपके सेल्स कंसिडरेशन के 110% से ज्यादा है? नहीं सर, हमारा जो 110% निकल कर आ रहा है वो 1045 आ रहा है, जबकि एसडीवी तो केवल 10 लाख की है। तो ऐसे केस में आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आपकी सेल वैल्यू ही बनती है, यानी कि 9,50,000 रुपए ही बनती है। अगर सेल वैल्यू का 110% आपके एसडीवी से कम नहीं है, सेल वैल्यू का 110% अगर आपके एसडीवी से कम नहीं है, तो उस केस में आपकी जो सेल वैल्यू होती है उसी को फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बना लिया जाता है। केस नंबर 3, अगर मान के चलिए कि आपकी जो सेल वैल्यू है वो आपके पास 9 लाख रुपए की होती, सेल वैल्यू अगर आपके पास 9 लाख रुपए की होती तो सर इस केस में भी आपकी जो सेल वैल्यू है वो आपके पास एसडीवी से कम है, तो हम सेल वैल्यू का 110% करेंगे, 9,90,000 आएगा। क्या सर हमारे पास ये जो सेल वैल्यू है क्या ये एसडीवी से कम है? हाँ सर। सर आपकी जो एसडीवी है वो 110% ऑफ सेल वैल्यू से ज्यादा है। अगर एसडीवी 110% ऑफ सेल वैल्यू से ज्यादा है, यस, तो ऐसे केस में लॉ मेकर कहता है कि full value of consideration SDV बनेगा, यानी कि 10 लाख। बेसिकली एसडीवी क्या है सर? एसडीवी गवर्नमेंट की डिक्लेयर्ड वैल्यू है इमूवेबल प्रॉपर्टी की। गवर्नमेंट कहती है कि अगर आपने एसडीवी से नीचे प्रॉपर्टी बेची है तो हम बाय डिफॉल्ट मान के चलेंगे कि आपने वहां पर कैश ट्रांजैक्शन को इन्वॉल्व किया है, आपने वो अमाउंट इन्वॉल्व करी है जो आप डिस्क्लोज करना नहीं चाहते।
आप ब्लैक में पैसा रिसीव कर रहे हो। अगर आपने एसडीवी से कम वैल्यू में बेचा है तो बेसिकली हम ये मान के चलेंगे, बाय डिफॉल्ट ये कंसीडर करके चलेंगे कि आपने इस ट्रांजैक्शन में ब्लैक मनी को इन्वॉल्व किया है और हम एसडीवी को ही फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बनाएंगे। और ऐसा तभी होगा जब आपकी एसडीवी आपके 110% ऑफ सेल वैल्यू से ज्यादा हो। तो जब भी आपके पास इमूवेबल प्रॉपर्टी का क्वेश्चन आएगा, लैंड और बिल्डिंग वाला क्वेश्चन आएगा, वहां पे हमेशा याद रखना कि सेक्शन 50 सी की इंप्लीकेशन निकल कर आएगी। सर ये एसडीवी हमें कौन से दिन की लेनी है? क्या ये एसडीवी हमें डेट ऑफ एग्रीमेंट की लेनी है या फिर हमें एसडीवी डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन की लेनी है? तो लॉ मेकर कहता है कि सर अगर आपको एग्रीमेंट के वक्त, अगर आपको एग्रीमेंट के वक्त एडवांस रिसीव हुआ है, अगर आपको एग्रीमेंट के वक्त एडवांस रिसीव हुआ है स्पेसिफाइड मोड से, मतलब अकाउंट पे ही चेक से, अकाउंट पे ही ड्राफ्ट से, electronic clearing system through bank account से, एनईएफटी से, आईएमपीएस से, यूपीआई से, अगर आपको एडवांस मिला है at the time of agreement, अगर at the time of agreement आपको एडवांस मिला है स्पेसिफाइड मोड से, तो ऐसे केस में जो एग्रीमेंट डेट की एसडीवी होती है हम उसे कंसीडर करते हैं। लेकिन अगर आपको एग्रीमेंट के वक्त या तो एडवांस नहीं मिला या तो एग्रीमेंट के वक्त एडवांस मिला लेकिन नॉन स्पेसिफाइड मोड से मिला, तो फिर एसडीवी रजिस्ट्रेशन डेट वाली कंसीडर करी जाती है। ठीक है जी। इसके बाद आपके पास कई बार ऐसा होता है कि आप कहते हो, आप कहते हो अपने असेसिंग ऑफिसर से, आप कहते हो अपने असेसिंग ऑफिसर से कि सर गवर्नमेंट ने स्टैंप ड्यूटी वैल्यू ज्यादा डिक्लेयर करी हुई है। असेसी का क्लेम है, असेसी का क्लेम है कि जो फेयर मार्केट वैल्यू है प्रॉपर्टी की वो कम है एसडीवी से, मतलब मार्केट में कोई भी ऐसा बायर नहीं है जो हमें एसडीवी पे करके राजी करे। मार्केट में कोई भी ऐसा बायर अवेलेबल नहीं है जो एसडीवी देके राजी हो। आपकी प्रॉपर्टी की जो मार्केट वैल्यू है, फेयर मार्केट वैल्यू है, वो एसडीवी से कम है। मतलब मान के चलो भाई एसडीवी है आपके पास 10 लाख रुपए की और हमने प्रॉपर्टी बेची है 9 लाख रुपए की, तो हम कह रहे हैं कि मार्केट की जो फेयर वैल्यू है वो 9 लाख रुपए की है।
मार्केट की जो फेयर वैल्यू है 9 लाख रुपए की है, हमने कोई भी चोरी नहीं करी, हमने महिला मित्र की कसम खा ली, कसम से, कसम से, महिला मित्र की कसम, हमने प्रॉपर्टी सच्ची में 9 लाख की बेची है, हमने कोई भी यहां पर कैश ट्रांजैक्शन नहीं किया, कुछ भी ब्लैक में ट्रांजैक्शन नहीं किया। हमने महिला मित्र की कसम खा ली कि भाई हम बिल्कुल झूठ नहीं बोल रहे, हमने सच्ची में 9 लाख की बेची है। मार्केट में कोई भी ऐसा बायर अवेलेबल ही नहीं है जो 9 लाख रुपए से ऊपर देकर राजी हो। तो गवर्नमेंट ने जो एसडीवी फिक्स कर रखी है उस पर तो कभी प्रॉपर्टी बिक ही नहीं पाएगी, क्योंकि ये वैल्यू ज्यादा है, sale value fair market value पे है जो कि मार्केट से कम है, एसडीवी से कम है। अगर ऐसा क्लेम असेसी करे कि एफएमवी एसडीवी से कम है, तो ऐसे केस में एओ क्या करता है सर? एओ रिफर कर देता है case to valuation officer, refer कर देता है केस टू वैल्यूएशन ऑफिसर। अगर वैल्यूएशन ऑफिसर के पास केस जाता है, वैल्यूएशन ऑफिसर के पास केस जाता है और वैल्यूएशन ऑफिसर की वैल्यू एसडीवी से ज्यादा निकल कर आ जाए, मतलब हमारी एसडीवी, हमारे पास एसडीवी 10 लाख की है और हमने जो सेल वैल्यू डिक्लेयर करी है वो 9 लाख की है। अब वैल्यूएशन ऑफिसर बाबू कहते हैं कि सर सरदार जी झूठ बोल रहे हैं, इन्होंने महिला मित्र की कसम झूठी डाली है, फेयर मार्केट वैल्यू तो 12 लाख की है, मुझे 12 लाख रुपए में आराम से कस्टमर्स मिल रहे हैं जो प्रॉपर्टी 12 लाख में खरीदना चाहते हैं। तो अगर वैल्यूएशन ऑफिसर वैल्यू लेकर आता है जो स्टैंप ड्यूटी वैल्यू से ज्यादा होती है, तो ऐसे केस में एज पर सेक्शन 50C आपका जो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन है वो आपका कंसीडर किया जाता है एसडीवी ही, दैट इज 10 लाख। लेकिन अगर वैल्यूएशन ऑफिसर कहे कि सरदार जी सच्ची बोल रहे हैं, ये अपनी महिला मित्र से बहुत प्यार करते हैं, ये सच्ची बोल रहे हैं, इन्होंने झूठी कसम नहीं खाई है सर, एक्चुअली में जो एफएमवी है वो एसडीवी से कम है, लेकिन जितनी सरदार जी वैल्यू बता रहे हैं उतनी नहीं है, उससे ज्यादा है। मतलब वैल्यूएशन ऑफिसर जो वैल्यू लेकर आया है, वैल्यूएशन ऑफिसर जो वैल्यू लेकर आया है वो एसडीवी से तो कम है, लेकिन जो सेल वैल्यू असेसी ने डिक्लेयर करी है उससे ज्यादा है। Doesn't exceed the SDV but exceed the actual sale value. जो वैल्यू वैल्यूएशन ऑफिसर लेकर आया है वो एसडीवी से ज्यादा की नहीं है, लेकिन एक्चुअल सेल वैल्यू से ज्यादा की है। तो आपके पास 9.5 लाख रुपए एसडीवी से कम है, लेकिन आपने जो वैल्यू डिक्लेयर करी थी उससे ज्यादा है। तो सेक्शन 50C कहता है कि फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बनेगा वैल्यूएशन ऑफिसर का वैल्यू, यानी कि 9.5 लाख रुपए।
लेकिन अगर वैल्यूएशन ऑफिसर जो वैल्यू लेकर आया है वो वैल्यू अगर सेल वैल्यू से भी कम है, वो वैल्यू अगर सेल वैल्यू से भी कम है, मतलब जितना वैल्यू आप लेकर आए थे उस वैल्यू से भी कम वैल्यूएशन ऑफिसर वैल्यू लेकर आया है, तो लॉ मेकर कहता है कि as per section 50 C full value of consideration बन जाएगी सेल वैल्यू, यानी कि 9 लाख रुपए। इसका मतलब सर यह निकल कर आता है कि आपके पास सबसे ऊपर स्टैंप ड्यूटी वैल्यू है, सबसे नीचे आपके पास सेल वैल्यू है। मतलब अगर वैल्यूएशन ऑफिसर के पास केस जाएगा और वैल्यूएशन ऑफिसर एसडी के एसडीवी के ऊपर की वैल्यू ले आए, वैल्यूएशन ऑफिसर की वैल्यू अगर एसडीवी से ऊपर होगी तो वो रिजेक्ट हो जाएगी, आपका full value of consideration SDV बनेगा। अगर वैल्यूएशन ऑफिसर की वैल्यू सेल वैल्यू से कम हो जाए तो अगेन वो वैल्यू रिजेक्ट हो जाएगी और फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आपकी सेल वैल्यू बनेगी। लेकिन अगर वैल्यूएशन ऑफिसर की वैल्यू एसडीवी और सेल्स कंसिडरेशन के बीच की हो तो वो वैल्यू क्या कर ली जाएगी, एक्सेप्ट कर ली जाएगी। सिंपल सा रीजन, मान लो ये 10 लाख रुपए का था, ये 9 लाख रुपए का था। जब वैल्यूएशन ऑफिसर 12 लाख रुपए की वैल्यू लाया था वो रिजेक्ट हो गई थी। जब वैल्यूएशन ऑफिसर 8.5 लाख की वैल्यू लाया था वो वैल्यू भी रिजेक्ट हो गई थी। लेकिन जब वैल्यूएशन ऑफिसर 9.5 लाख रुपए की वैल्यू लेकर आया था वो वैल्यू एक्सेप्ट कर ली गई थी, उसी को फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बना दिया गया था, उसी को फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आपके पास बना दिया गया था। ठीक है जी, राइट। चलिए अब बात करते हैं cost of self generated assets की। सर सेल्फ जनरेटेड असेट्स क्या होती हैं? आपके पास जो इनटेंजिबल असेट्स होती हैं उनको यहां पर क्या बोला जाता है सर? उनको यहां पर बोला जाता है अपने पास cost of self generated assets. जैसे आपके पास हो सकता है ब्रांड नेम, आपके पास हो सकता है ट्रेडमार्क, ठीक है, एसोसिएटेड विद बिजनेस और profession, tenancy rights, goodwill of a business और profession, right to manufacture, produce और process any article thing for a consideration, right to carry on any business और प्रोफेशन। अब प्लीज मेरी बात को समझिएगा, इन असेट्स के केस में जो सेल्फ जनरेटेड है, आपने खुद बनाई है, कहीं से खरीदी नहीं है, ठीक है, आपने ब्रांड नेम खुद बनाया, राइट, आपने टेनेंसी राइट्स लिए, आपने गुडविल क्रिएट करी बिजनेस की, राइट टू मैन्युफैक्चर, इन सब केसेस में जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन होती है और जो कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट होती है वो आपके पास नील होती है, राइट। इनका ना तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन होगा ना तो कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट होगा। लेकिन यही असेट्स अगर आपने परचेज करी है, यही असेट्स अगर आपने परचेज करी है तो जो भी पैसा आपने इसके परचेज के लिए पे करा है that will be considered as your cost of acquisition.
अभी सर आपको पता होगा कि प्रीवियस ईयर 19-20 के बाद से आपके पास गुडविल पे डेप्रिसिएशन अलाउ नहीं होता। तो अगर आपने गुडविल बिजनेस के लिए खरीदी थी और उस पर आप डेप्रिसिएशन लगा रहे थे, तो 19-20 का डेप्रिसिएशन क्लेम करने के बाद जो वैल्यू बचेगी, that value will be considered as cost of acquisition. In case of a goodwill of a business or profession on which the depreciation is claimed, cost of acquisition of such goodwill would be the amount of the purchase price as reduced by total amount of depreciation obtained by the assessee under section 32(1). कहने का मतलब कि अगर आपने गुडविल के लिए, सॉरी बिजनेस के लिए अगर आपने गुडविल खरीदा है, बिजनेस के लिए गुडविल आपने खरीदा है और उस पर आप डेप्रिसिएशन का खर्चा क्लेम कर रहे थे, तो 19-20 तक जितना भी डेप्रिसिएशन क्लेम कर चुके हो, यानी कि जो डब्ल्यूडीवी ऑफ गुडविल है उसे हम कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मान के चलेंगे। अगर आप गुडविल पे डेप्रिसिएशन क्लेम कर रहे थे 19-20 तक, तो डेप्रिसिएशन क्लेम करने के बाद की जो डब्ल्यूडीवी है उसे आपके पास फुल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन माना जाएगा। अगर आपके पास ये असेट 1/4/2001 से पहले की खरीदी हुई है तो इसकी एफएमवी को इग्नोर करा जाएगा। नॉर्मली क्या होता है कि अगर आपने असेट 1/4/2001 से पहले खरीदा होता है तो वहां पर आपको एफएमवी लेने का ऑप्शन मिलता है, लेकिन अगर आपके पास जो असेट है वो आपके पास इंटेंजिबल असेट है, टेनेंसी राइट्स है, गुडविल है, ब्रांड नेम है, ट्रेडमार्क्स है, अगर आपने ये 1/4/2001 से पहले खरीदे हैं, अगर इन्हें आपने 1/4/2001 से पहले खरीदा है तो इनका एफएमवी राजा बेटा आप क्या करके चलोगे, इनका एफएमवी राजा बेटा आप इग्नोर करके चलोगे। राइट, क्लियर है यहां तक, सॉर्टेड है यहां तक बात। चलिए अब बात कर लेते हैं बेटा हम लोग capital gain in case of slump sale. Slump sale क्या होती है सर? जब आप पूरा का पूरा यूनिट बेच देते हो लमसम वैल्यू पे without valuing each asset individually. जब आपने पूरा का पूरा यूनिट, आपने पूरा का पूरा डिपार्टमेंट बेच दिया इंडिविजुअल असेट को वैल्यू करे बिना। फॉर एग्जांपल लेट से आपकी शूज मैन्युफैक्चरिंग यूनिट थी, एक यूनिट आपके पास चेन्नई में थी और एक यूनिट आपके पास दिल्ली में थी। आपने क्या किया, आपने दिल्ली वाली यूनिट सेल कर दी, लेट सपोज कर लेते हैं एट 5 CR, आपने सेल कर दी एट 5 CR। आपकी दिल्ली वाली यूनिट्स में कुछ असेट्स रही होंगी, फैक्ट्री हो सकती है, प्लांट एंड मशीनरी होंगे, डेटर्स होंगे, आपके पास कुछ इंटेंजिबल असेट्स हो सकती हैं, कुछ करंट असेट्स हो सकती हैं, आपके पास कुछ लाइबिलिटीज होंगी। तो आपने इंडिविजुअली किसी को भी वैल्यू नहीं करा, आपने दिल्ली वाला यूनिट एक लमसम प्राइस पे बेच दिया 5 करोड़ रुपए पे, इसको बोलते हैं स्लम सेल। तो जब आप स्लम सेल करते हो तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन जो होती है उसको अपन पकड़ते हैं higher of, higher of what, आपका जो एक्चुअल सेल्स कंसिडरेशन है या फिर जो आपने असेट्स ट्रांसफर करी है उनकी एफएमवी, इन दोनों में जो भी हायर है, सेल कंसिडरेशन जो आपको रिसीव हुआ है और जो कैपिटल असेट आपने ट्रांसफर करी है उनकी जो एफएमवी है, इन दोनों में जो भी हायर है वो आपके लिए फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बन जाती है। Cost of acquisition slump sale के अंदर नेटवर्थ बनती है। नेटवर्थ आप लोग को कैलकुलेट करना आता है, नेटवर्थ आप लोगों को कैलकुलेट करना आता है। Net worth is what? Net worth is your total assets minus आपका जो टोटल डेप्ट है, माइनस जो आपका टोटल डेप्ट है। डेप्ट के अंदर क्या क्या आता है सर? टोटल डेप्ट के अंदर आपकी जो करंट डेप्ट होती है वो भी आ जाती है और जो आपकी लॉन्ग टर्म डेप्ट होती है वो भी आपके पास आ जाती है। बेसिकली जो आउटसाइडर्स को आपको पैसा देना है, बेसिकली जो आउटसाइडर्स को आपको पैसा देना है वो आपके पास टोटल डेप्ट का पार्ट बन जाता है, राइट। तो नेटवर्थ जो होती है उसे हम कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बनाते हैं। एक बात हमेशा याद रखना कि आपके पास स्लम सेल के केस में इंडेक्सेशन का कोई भी बेनिफिट अवेलेबल नहीं होता। अगर आपकी यूनिट आपने होल्ड करी है for not more than 36 month तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है, और अगर आपने उसे होल्ड किया है आफ्टर होल्ड किया है फॉर मोर देन 36 मंथ और उसके बाद आपने बेचा है तो वहां पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। तो जैसे मैंने दिल्ली वाली यूनिट का एग्जांपल लिया था, अगर दिल्ली वाली यूनिट आपने होल्ड करी है लेट से फॉर 36 मंथ तो ये आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आएगा। लेकिन अगर आपने इसे होल्ड किया है लेट से फॉर 40 मंथ्स तो आपके पास लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आएगा। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में ध्यान रखना कि कोई भी इंडेक्सेशन का बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। जब आप नेटवर्थ का कैलकुलेशन करोगे तो एक चीज हमेशा याद रखना कि अगर किसी असेट का रीवैल्यूएशन करा गया है तो उस रीवैल्यूएशन को आपको क्या करना है, इग्नोर करना है। असेसी क्या कर सकता है, किसी भी असेट की वैल्यू को इन्फ्लेट कर सकता है, रीवैल्यू करके उसकी वैल्यू को बढ़ा सकता है। तो अगर असेसी ने रीवैल्यूएशन करके किसी असेट का वैल्यू बढ़ाया है, लेट से उसने बिल्डिंग की वैल्यू को रीवैल्यू कर दिया है, बिल्डिंग की वैल्यू बुक्स में थी पहले 50 लाख रुपए और इसको रीवैल्यू करके 60 लाख बना दिया गया है, इसको रीवैल्यू करके 60 लाख बना दिया गया है। तो जब आप नेटवर्थ निकालोगे तो नेटवर्थ में 60 लाख को कंसीडर नहीं करोगे, नेटवर्थ निकालते वक्त आप 50 लाख को ही कंसीडर करोगे। तो अगर किसी भी असेट का रीवैल्यूएशन हुआ है तो रीवैल्यूएशन को आपको क्या करके चलना है, इग्नोर करके चलना है। अब अगला पॉइंट निकल कर आता है capital gain in case of depreciable asset. इसे हम लोग कवर करेंगे along with pgbp, covered along with pgbp.
इसे आपने कवर कर लेना है अलॉन्ग विद pgbp. अब बात कर लेते हैं बेटा capital gain in case of sale of shares की। अगर आप शेयर्स को ट्रांसफर करते हो तो क्या होगा? सबसे पहले हम शेयर्स के कॉस्ट ऑफ एक्विजिशंस की बात कर लेते हैं। आपके जो ओरिजिनल शेयर्स होते हैं जिनको आप खरीदते हो, उनका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होता है सर? जितना अमाउंट आपने एक्चुअली में पे करा है। लेकिन अगर आपने इन्हें एक चार दो हजार एक से पहले खरीदा है तो आपको ऑप्शन मिलता है, आप एक्चुअल कॉस्ट या फिर एफएमवी जो एक चार दो हजार एक की है, दोनों में जो हायर है उसे आप कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बना सकते हो। कई बार कंपनी आपको बोनस शेयर देती है तो बोनस शेयर की कॉस्ट क्या ली जाती है? निल ली जाती है। लेकिन अगर बोनस आपको इशू किया गया है बिफोर एक चार दो हजार एक, तो वहां पर जो एक चार दो हजार एक की एफएमवी है वो बोनस शेयर की कॉस्ट बन जाती है। तो नॉर्मली अगर आपको बोनस एक चार दो हजार एक के बाद मिलेगा तो उसकी कॉस्ट आप निल लेके चलोगे, लेकिन एक चार दो हजार एक से पहले मिलेगा तो जो एक चार दो हजार एक की एफएमवी है आप उसे पकड़ के चलोगे। कई बार कंपनी आपको राइट शेयर्स का ऑप्शन देती है। कंपनी नए शेयर होल्डर्स के पास जाने से पहले आपको ऑप्शन देती है नए शेयर्स को खरीदने का। तो राइट शेयर का राइट अगर आपने एक्सरसाइज किया, राइट शेयर को बाय करने का राइट अगर आपने एक्सरसाइज किया, तो जितना भी पैसा आपने कंपनी को पे करा है, जितना भी पैसा आपने कंपनी को पे करा है उन शेयर्स के लिए, वो आपके लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बन जाएगी। फॉर एग्जांपल, कंपनी अगर राइट शेयर लेकर आई है, लेट से मार्केट वैल्यू है पांच सौ रुपए की और वो आपको शेयर दे रही है तीन सौ पचास रुपए में। कंपनी आपको पांच सौ रुपए वाला शेयर अगर तीन सौ पचास रुपए में दे रही है और आप राइट को एक्सरसाइज करके तीन सौ पचास रुपए में शेयर को खरीदते हो तो three fifty will be the cost of acquisition. आप अपना राइट क्या कर सकते हो? रिनाउंस कर सकते हो। रिनाउंस कर सकते हो मतलब आप अपना right to exercise the right share किसी को बेच सकते हो। Right to exercise the right share आप किसी को बेच सकते हो। कंपनी ने आपको राइट शेयर खरीदने का ऑप्शन दिया, आपने कहा मुझे नहीं खरीदना, लेकिन आप अपना ये राइट अपने दोस्त को ट्रांसफर कर सकते हो। आपका दोस्त आपकी जगह पर राइट शेयर को एक्वायर कर लेगा तीन सौ पचास रुपए में। अब ऐसा हो सकता है कि जब आप राइट को रिनाउंस करो तो आप सामने वाले से कुछ पैसा चार्ज करो। फॉर एग्जाम्पल, आपने अपने दोस्त को ये राइट दे दिया कि भाई देख पांच सौ रुपए का कंपनी का शेयर है मार्केट में, कंपनी तीन सौ पचास रुपए में खरीदने का ऑप्शन दे रही है, सीधे सीधे एक सौ पचास रुपए का फायदा होने वाला है, तू इस फायदे में से फिफ्टी रुपीज मुझको दे दे।
तो आपने क्या किया, फिफ्टी रुपीज में राइट को रिनाउंस कर दिया। आपके दोस्त का भी फायदा है, आपके दोस्त को तीन सौ पचास रुपए कंपनी को देने पड़ेंगे, पचास रुपए आपको देने पड़ेंगे, आपके दोस्त के खर्च होंगे चार सौ रुपए, उसको चार सौ रुपए खर्च करके पांच सौ रुपए का शेयर मिल जाएगा, वो अभी भी फायदे में है। तो रिनाउंसी क्या करता है, आपसे राइट खरीद लेता है। तो आपने अगर राइट को रिनाउंस किया और रिनाउंस करके अगर आपको कोई पैसा मिलता है तो वो आपके लिए हमेशा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होती है। रिनाउंसी जिसने राइट खरीदा है आपसे, उसके लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगी शेयर्स के लिए, जितना पैसा उसने आपको दिया पचास रुपए प्लस जितना पैसा उसने कंपनी को दिया, सिंपल। अब इसके बाद आपके पास शेयर्स जो होते हैं, इसके बाद आपके पास जो शेयर्स होते हैं वो कितने तरीके के होते हैं? इसके बाद आपके पास जो शेयर्स होते हैं वो आपके पास, वो आपके पास, वो आपके पास दो तरीके से निकल कर आ सकते हैं। शेयर्स आपके पास दो तरीके से निकल कर आ सकते हैं। अगर मैं शेयर्स की बात करूं तो शेयर्स आपके पास दो तरीके से निकल कर आ सकते हैं। एक आपके पास ऐसे शेयर जो लिस्टेड है ऑन रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज, ऐसे इक्विटी शेयर्स जो लिस्टेड है आपके पास रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज में, प्लस आपने उन पे एसटीटी पे करा है उनके सेल के वक्त भी और उनके परचेज के वक्त भी। अगर इन शेयर्स का period of holding up to twelve months है तो ये आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है अंडर सेक्शन ट्रिपल वन ए, जिसपे आपको फिफ्टीन परसेंट से टैक्स देना पड़ेगा। और अगर इनका पीरियड ऑफ होल्डिंग एक्सीड करता है ट्वेल्व मंथ्स को, तो ये आपके पास लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है अंडर सेक्शन वन वन टू ए। ये आपके पास लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है अंडर सेक्शन वन वन टू ए। इन पे आपको टेन परसेंट से टैक्स देना पड़ता है ऑन गेन एक्सीडिंग वन लाख। जितना भी आपको गेन हुआ है उसमें से वन लाख को माइनस कर दिया जाएगा और रिमेनिंग अमाउंट पे आपको टेन परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा। ठीक है, इनकी जो कॉस्ट है वो डिटरमिन करी जाती है नॉर्मली। इनकी जो कॉस्ट होती है उसको डिटरमिन किया जाता है नॉर्मली, जैसे मैंने अभी आपको बताया।
ठीक है, ओरिजिनल शेयर्स हैं तो जितना पैसा खर्च किया, 1/4/2001 से पहले लिए हैं तो जितना पैसा खर्च किया या 1/4/2001 की एफएमवी, बोनस है तो निल, बोनस 1/4/2001 से पहले का है तो एफएमवी 1/4/2001 की। तो नॉर्मली जैसे शेयर्स की कॉस्ट को डिटरमिन किया जाता है जो अभी हमने सीखा उसी तरीके से निकल कर आ जाएगी। लेकिन जो 112 ए वाला कैपिटल गेन होता है, जो 112 ए वाला कैपिटल गेन होता है, यहां पर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालने का तरीका अलग है। यहां पे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन पकड़ी जाती है हायर ऑफ ए पॉइंट, जो भी इनकी ओरिजिनल कॉस्ट है, B point lower of 31 जनवरी 18 की जो एफएमवी है या फिर जिस प्राइस पे आप इसको बेच रहे हो। 31 जनवरी 18 की जो एफएमवी है या फिर जिस प्राइस पे आप इसको बेच रहे हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके ओरिजिनल शेयर की कॉस्ट 300 रुपए है, 31 जनवरी 18 की एफएमवी, 31 जनवरी 18 की एफएमवी मान लो आपके पास 200 रुपए की है और आप इस शेयर को बेच के चल रहे हो 500 रुपए पे, तो 200 और 500 में जो लोअर है वो पकड़ा जाएगा, 200, 200 और 300 में जो हायर है वो पकड़ा जाएगा, यानी कि आपकी कॉस्ट कितनी निकल कर आएगी 300। अगर आपकी ओरिजिनल कॉस्ट 300 रुपए की है, 31 जनवरी 18 की एफएमवी 450 रुपए की है, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन 500 रुपए की है, तो 450 और 500 विच एवर इज लोअर, 450 और 300 विच एवर इज हायर। एक बात हमेशा याद रखना कि जब आप लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन 112 ए का निकालते हो तो यहां पर कोई भी इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलता, कोई भी इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलता। 31 जनवरी 18 की जब आप एफएमवी लोगे तो क्वेश्चन हो सकता है आपको तीन प्राइजेस बताए या तीन एफएमवी बताए, वो हाईएस्ट एफएमवी बताए, वो आपको एवरेज एफएमवी बताए और वो आपको लोएस्ट एफएमवी बताए। तो हाईएस्ट, हाईएस्ट कोटेड प्राइस हो सकता है, लोवेस्ट कोटेड प्राइस हो सकता है, एवरेज कोटेड प्राइस हो सकता है, तीन प्राइस मिल सकते हैं आपको। 31 जनवरी 18 की एफएमवी में आपको तीन प्राइस मिल सकते हैं, highest quoted price, average quoted price, lowest quoted price. तो आपको कौन सा प्राइस कंसीडर करके चलना है? हाईएस्ट कोटेड प्राइस कंसीडर करके चलना है, एवरेज और लोएस्ट से आपका मतलब नहीं होना चाहिए। ठीक है जी। इसके अलावा अगर आपके पास अदर शेयर्स हैं, इसके अलावा अगर आपके पास अदर शेयर्स हैं, अदर इक्विटी शेयर्स हैं, तो वहां पर जो पीरियड ऑफ होल्डिंग होती है वो 24 महीने की देखी जाती है। पीरियड ऑफ होल्डिंग अगर अप टू 24 मंथ्स की है, यस, तो ये आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है और ये आपके पास स्लैब के हिसाब से टैक्सेबल होगा। और अगर पीरियड ऑफ होल्डिंग आपके पास 24 मंथ से ज्यादा की है तो ये आपके पास लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन 112 में जाएगा। यहां पर आपके पास फ्लैट 20% से tax लगेगा। यहां पर आपको इंडेक्सेशन फैसिलिटी अवेलेबल है। यहां पर आपके पास इंडेक्सेशन फैसिलिटी जो है वो अवेलेबल है। ठीक है जी, हाँ सर। इसी के साथ हमारे पास ये वाला टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब लास्ट टॉपिक पे हम लोग आ चुके हैं और अब हम लोग बातें करेंगे हमारे पास एग्जेम्पशंस की, एग्जेम्पशंस की। चलिए बच्चों, अब हम बात करते हैं एग्जेम्पशंस की। आपको पता है कि सर कैपिटल गेन के अंदर आप लोग के पास एग्जेम्पशंस अवेलेबल है। आपके पास एग्जेम्पशंस कैसे आती है? तो सर लॉ मेकर क्लियरली कहता है कि आपको कहीं ना कहीं पैसा क्या करना होगा, इन्वेस्ट करना होगा। हर एक सेक्शन अपने पास स्पेसिफाइड असेट की बात करेगा। तो अगर आपने कोई स्पेसिफाइड असेट ट्रांसफर करी है तो आपको इस पैसे को इन्वेस्ट करना पड़ेगा किसी स्पेसिफाइड असेट के अंदर। हर एक सेक्शन अपने आप में ये कंडीशंस को डिफाइन करता है कि कौन सी कैपिटल असेट बेचकर आप उस सेक्शन के अंदर एग्जेम्पशन ले सकते हो और कौन सी असेट खरीदने पर आपको एग्जेम्पशन मिलेगी। जैसे आपके पास सेक्शन 54 है, तो सेक्शन 54 कहता है कि अगर आपने long term residential house property बेची है, अगर आपने long term residential house property बेची है तो आप उसका एग्जेम्पशन सेक्शन 54 के अंदर क्लेम कर सकते हो। अगर आपने long term residential house property बेची है तो उसका एग्जेम्पशन आप सेक्शन 54 के अंदर क्लेम कर सकते हो। यहां पर एग्जेम्पशन किसको मिलेगी? या तो इंडिविजुअल को या तो एचयूएफ को। ये इंडिविजुअल और एचयूएफ या तो रेसिडेंट हो सकता है या तो नॉन रेसिडेंट हो सकता है। मतलब कोई भी भेदभाव नहीं है कि रेसिडेंट को देंगे नॉन रेसिडेंट को नहीं देंगे, ऐसा कोई भेदभाव नहीं है। आप इंडिविजुअल हो, एचयूएफ हो, तो आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगी प्रोवाइडेड आपने long term residential house property बेची होनी चाहिए। अब आपने जो असेट बेची है वो कौन सी होनी चाहिए? Long term residential house property. पैसा इन्वेस्ट करना पड़ेगा। कहां पर इन्वेस्ट करना पड़ेगा सर? आपको इन्वेस्टमेंट करनी है न्यू रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी में।
ये न्यू रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी कहां पर होनी चाहिए? इंडिया में होनी चाहिए। ये न्यू रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी कहां पर होनी चाहिए? इंडिया में होनी चाहिए। अगर इंडिया के बाहर रहेगी तो आपको यहां पर कोई भी एग्जेम्पशन नहीं मिल पाएगी। तो इंडिया की न्यू रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी में आपको पैसा इन्वेस्ट करना है। नॉर्मली आपको अगर एग्जेम्पशन क्लेम करनी है तो आपको एक ही घर खरीदना पड़ेगा और उसी घर की आपको एग्जेम्पशन मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल लेट से आपने एचपीए, आपने long term house property A transfer कर दी और आपने इसके बदले में दो प्रॉपर्टीज खरीद ली। आपने हाउस प्रॉपर्टी बी और हाउस प्रॉपर्टी सी खरीद ली। आपने दो प्रॉपर्टीज खरीद ली, house property B, house property C. आप किसी एनी वन को, एनी वन को, या तो हाउस प्रॉपर्टी बी को या तो हाउस प्रॉपर्टी सी को, एनी वन को यूज कर सकते हो for the purpose of exemption under section 54। आप चाहो तो हाउस प्रॉपर्टी बी को यूज कर लो, आप चाहो हाउस प्रॉपर्टी सी को यूज कर लो, आप किसी भी एक घर का एग्जेम्पशन क्लेम कर पाओगे अंडर सेक्शन 54। लेकिन लॉ मेकर कहता है, लॉ मेकर कहता है, लॉ मेकर कहता है कि अगर आपका long term capital gain up to 2 crore है, लॉ मेकर कहता है कि अगर आपका long term capital gain up to 2 crore है, 2 करोड़ से ज्यादा का नहीं है, तो आप एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए अंडर सेक्शन 54 दो हाउस प्रॉपर्टी खरीद सकते हो। यह ऑप्शन आपको सिर्फ लाइफ में एक बार मिलेगा। यह ऑप्शन आपको लाइफ टाइम में एक बार मिलेगा कि आप दो हाउस प्रॉपर्टी खरीद के एग्जेम्पशन ले सकते हो। तो अगर आपका एलटीसीजी अप टू 2 सीआर है तो एग्जेम्पशन अंडर सेक्शन 54 किसी भी दो हाउस प्रॉपर्टी की आपको मिल सकती है। ये आप अपनी लाइफ टाइम में एक बार कर सकते हो। अदरवाइज हमेशा आप केवल एक ही घर का एग्जेम्पशन क्लेम कर सकते हो अंडर सेक्शन 54। तो सर 54 ने आपसे क्या कहा? 54 ने आपसे कहा कि अगर आपने long term residential house property बेची है, आप इंडिविजुअल और एचयूएफ हो, तो आपको एग्जेम्पशन मिल सकती है अगर आप पैसा नई रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर दो। अब नया रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी या तो परचेस करवाया जा सकता है, या तो परचेस करा जा सकता है, या तो कंस्ट्रक्ट करा जा सकता है। परचेस करने का टाइम लिमिट कितना दिया है? ट्रांसफर की डेट से अगर एक साल पहले आपने कोई घर खरीदा है तो उसका आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा। ट्रांसफर की डेट से 2 साल के अंदर अगर आपने घर खरीदा है तो उसका भी आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल आपने यहां पर ट्रांसफर किया है।
तो ट्रांसफर की डेट से एक साल पहले तक, ये आपके पास मान लो वन ईयर है, तो मान लो आपने यहां पे हाउस प्रॉपर्टी ए ट्रांसफर करी है, आपने हाउस प्रॉपर्टी ए ट्रांसफर करी है और आपने इससे एक साल पहले अगर हाउस प्रॉपर्टी बी खरीदी थी तो ये एलिजिबल हो जाएगा एग्जेम्पशन के लिए, या फिर ट्रांसफर की डेट से दो साल तक, ट्रांसफर की डेट से दो साल तक आप एक नया हाउस प्रॉपर्टी खरीद लो। तो अगर आपने ट्रांसफर की डेट से एक साल पहले खरीदी है तो भी एग्जेम्पशन मिल जाएगी, ट्रांसफर की डेट के दो साल के अंदर खरीदी है तो भी आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगी। कंस्ट्रक्शन के लिए बोलता है कि आपको ट्रांसफर की डेट से तीन साल के अंदर अंदर, ट्रांसफर की डेट से तीन साल के अंदर अंदर आपको अपना घर क्या करना है, कंस्ट्रक्ट करवाना है। तो आप घर परचेज भी कर सकते हो या फिर आप घर कंस्ट्रक्ट भी करवा सकते हो। कंस्ट्रक्शन में आपको टाइम लिमिट दी गई है तीन साल की। कंस्ट्रक्शन में आपको टाइम लिमिट जो दी गई है वो दी गई है तीन साल की। क्वांटम ऑफ एग्जेम्पशन कितनी होगी, क्वांटम ऑफ एग्जेम्पशन कितनी होगी? तो सर लॉ मेकर कहता है, लॉ मेकर कहता है कि जो क्वांटम ऑफ एग्जेम्पशन होगी वो होगी जितना अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया है या फिर जितना भी आपका कैपिटल गेन है या फिर दस करोड़ रुपए, इन तीनों में जो भी आपके पास मिनिमम है, जो अमाउंट आपने इन्वेस्ट करी है, जितना आपको कैपिटल गेन हुआ है या फिर टेन करोड़, इन तीनों में जो भी आपका मिनिमम है उसका आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा, राइट। अच्छा, इसका मतलब यह हुआ कि आपको दस करोड़ रुपए से ज्यादा का एग्जेम्पशन सेक्शन 54 में नहीं मिलेगा। अगर आपका अमाउंट इन्वेस्टेड बारह करोड़ का है, आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन तेरह करोड़ का है, तो मैक्सिमम एग्जेम्पशन जो मिलेगी वो दस करोड़ की ही मिलेगी। दस करोड़ से ज्यादा की एग्जेम्पशन आप 54 के अंदर क्लेम नहीं कर सकते। जो नया घर आपने खरीदा है या जो नया घर आपने कंस्ट्रक्ट किया है, इस घर का लॉक इन पीरियड है, इस घर का लॉक इन पीरियड है तीन साल का। तीन साल तक आप इस घर को बेच नहीं सकते। अगर आपने तीन साल के अंदर इस घर को बेच दिया तो जितना कैपिटल गेन आपका पहले एग्जेम्प्ट हुआ था वो कैपिटल गेन अब आपका क्या कर दिया जाएगा, टैक्सेबल कर दिया जाएगा। सर नए घर का लॉक इन पीरियड है तीन साल का, अगर तीन साल से पहले आपने ये घर बेच दिया तो जितना कैपिटल गेन आपका एग्जेम्प्ट किया गया था वो कैपिटल गेन आपका टैक्सेबल कर दिया जाएगा। जरा ध्यान से देखिएगा, मान लेते हैं आपने एक अक्टूबर तेईस को लॉन्ग टर्म आरएचपी ट्रांसफर कर दी है।
ट्रांसफर करते वक्त आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आया है 75 लाख का। आपके पास इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन थी, मान के चलते हैं 25 लाख रुपए की। आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन निकल कर आ रहा था, मान लेते हैं 50 लाख रुपए का। आपने क्या किया बेटा, आपने 1 नवंबर 23 को एक नया आरएचपी परचेस कर लिया। आपने नया आरएचपी परचेस कर लिया 70 लाख रुपीस का, तो आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगी, आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगी अंडर सेक्शन 54, एग्जेम्पशन आ जाएगी अंडर सेक्शन 54। सर जितना आपका गेन है, गेन है आपका 50 लाख का, जितनी अमाउंट आपने इन्वेस्ट करी है 70 लाख या फिर 10 करोड़, इन तीनों में जो भी लोअर है आपको 50 लाख की एग्जेम्पशन मिल जाएगी। आपका कैपिटल गेन जो टैक्सेबल होगा दैट विल बी निल। अब ये जो नया घर है, इस घर को आपको 5 साल तक होल्ड करना है। अगर आपने ये घर 5 साल से पहले बेच दिया, सॉरी, आपको ये घर 3 साल तक होल्ड करना है। अगर 3 साल से पहले आपने ये घर बेच दिया तो जो कैपिटल गेन आपका एग्जेम्प्ट हुआ था वो इस नए घर की कॉस्ट में से रिड्यूस कर दिया जाएगा। तो आपको इस घर का लॉक इन पीरियड था 3 साल का, इस घर का लॉक इन पीरियड था 3 साल था, यानी कि 1/11/26 तक आप इस घर को नहीं बेच सकते थे। लेकिन आपने क्या किया, आपने 1/12/25 को, या थोड़ा और पहले कर लेते हैं, आपने 1 जुलाई 25 को यह घर बेच दिया, आपने ये वाला घर ट्रांसफर कर दिया, आपने न्यू आरएचपी ट्रांसफर कर दी, न्यू आरएचपी ट्रांसफर कर दी। आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन ले लेते हैं 80 लाख रुपीस का। आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, आपके नए घर की कॉस्ट 70 लाख की थी, लेकिन इस घर ने आपका जितना कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट करवाया था, इस घर ने आपका जितना कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट करवाया था वो इसमें से माइनस कर दिया जाएगा। आपका लॉक इन पीरियड था 3 साल, आपने 3 साल से पहले प्रॉपर्टी बेची, आपको उसकी सजा मिलेगी, पनिशमेंट मिलेगी। और पनिशमेंट क्या है कि नए घर की कॉस्ट को जितनी एग्जेम्पशन मिली है उस अमाउंट से रिड्यूस कर दिया जाएगा, यानी कि 80 में से 20 लाख चले जाएंगे, आपके पास 60 लाख रुपीस का शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन निकल कर आ जाएगा। इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है capital gain account scheme. Capital gain account scheme क्या है कि सर मान लीजिए आपने रिटर्न फाइलिंग डेट तक, रिटर्न फाइलिंग डेट तक आपने प्रीवियस ईयर 23-24 में कैपिटल असेट ट्रांसफर करी थी, इसकी return filing date previous year 24-25 में आएगी, या मैं कह लूं असेसमेंट ईयर 24-25 में आएगी। तो असेसमेंट ईयर 24-25 में आपका जो रिटर्न फाइलिंग डेट निकल कर आ रहा है वो निकल कर आ रहा है 31 जुलाई। अगर आपने रिटर्न फाइलिंग डेट तक, अगर आपने रिटर्न फाइलिंग डेट तक नई असेट परचेज नहीं करी, अगर आपने रिटर्न फाइलिंग डेट तक नई असेट परचेज नहीं करी और आप एग्जेम्पशन लेना चाहते हैं, तो लॉ मेकर क्या कहता है कि आपको पैसा कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में जमा करना पड़ेगा। अगर रिटर्न फाइलिंग डेट तक आपने नया घर या तो परचेज नहीं किया या फिर नया घर आपने कंस्ट्रक्ट नहीं किया, but still you want exemption under this section, then you have to deposit the amount into the capital gain account scheme. तो आपको यहां पर इस डेट तक जितना भी पैसा कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में जमा होगा वो पैसा एग्जेम्पशन के लिए कंसीडर कर लिया जाएगा। इस डेट के बाद जो पैसा कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में जमा होगा उसका आपको कोई भी एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। Secondly, capital gain account scheme में जो पैसा जमा हुआ है उससे आपको नया घर या तो परचेस करना है या तो कंस्ट्रक्ट करना है, और इसकी टाइम लिमिट है। आपको कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम को खाली करना है। सर ये रही आपकी ट्रांसफर की डेट, ये रही आपकी ट्रांसफर की डेट, ठीक है। आपके पास ट्रांसफर की डेट से तीन साल तक, ट्रांसफर की डेट से तीन साल तक आपने मान लो यहां पर कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में अमाउंट को डिपॉजिट किया है, तो आपको ये कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में जो पैसा जमा किया है इस पैसे को यूटिलाइज करना है तीन साल तक, यानी कि इस पर्टिकुलर डेट तक। इस पर्टिकुलर डेट पे अगर कुछ अनयूटिलाइज्ड पैसा पड़ा होगा कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में, इस डेट पे जब आपके तीन साल एक्सपायर हो रहे हैं, ट्रांसफर की डेट से जब तीन साल एक्सपायर हो रहे हैं, अगर इस डेट पे आपके पास कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में कुछ अनयूटिलाइज्ड पैसा पड़ा होगा, that amount shall be chargeable to tax, that amount shall be chargeable to tax. For example, transfer की डेट थी एक अक्टूबर तेईस, तीन साल पूरे होते हैं एक अक्टूबर छब्बीस। मान लो आपके पास एक अक्टूबर छब्बीस को अनयूटिलाइज्ड अमाउंट पड़ी हुई है कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में तीन लाख, तो प्रीवियस ईयर छब्बीस सत्ताईस में, प्रीवियस ईयर छब्बीस सत्ताईस में ये जो अनयूटिलाइज्ड अमाउंट है इसे टैक्सेबल कर दिया जाएगा as a long term capital gain, इसे टैक्सेबल कर दिया जाएगा as a long term capital gain. ठीक है जी।
ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है जी, क्लियर है, बात समझ में आ गई सभी बच्चों को। चलिए बच्चों अब आगे बढ़ते हैं। अभी तक हम लोग एग्जेम्पशन में सेक्शन 54 पढ़ चुके हैं, अब हम गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं सेक्शन 54 बी की। सेक्शन 54 बी कहता है कि अगर आपने अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड को ट्रांसफर किया है, अगर आपने अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड को ट्रांसफर किया है, ये अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड चाहे शॉर्ट टर्म हो चाहे ये आपके पास लॉन्ग टर्म हो, दोनों ही केसेस में आपको इसका एग्जेम्पशन मिल जाएगा। एग्जेम्पशन किसको दिया जाएगा? इंडिविजुअल और एचयूएफ को दिया जाएगा। अगेन वो रेसिडेंट हो चाहे नॉन रेसिडेंट हो। इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको पैसा लगाना पड़ेगा न्यू एग्रीकल्चरल लैंड के अंदर। ये जो नया एग्रीकल्चरल लैंड आप खरीदोगे ये अर्बन भी हो सकता है, रूरल भी हो सकता है। जो ट्रांसफर किया है वो अर्बन होना चाहिए, चाहे शॉर्ट टर्म चाहे लॉन्ग टर्म। लेकिन जो एग्रीकल्चरल लैंड एक्वायर करना है, जहां पर पैसा इन्वेस्ट करना है, वो नया एग्रीकल्चरल लैंड अर्बन या फिर रूरल कोई भी हो सकता है। तो अगर आप अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड बेच के एक अर्बन लैंड खरीद लेते हो तो आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगी। एक अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड बेच के एक रूरल एग्रीकल्चरल लैंड खरीद लेते हो तो आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगी। ये जो नया एग्रीकल्चरल लैंड आपको खरीदना है ये आपको एक्वायर करना है within two years from the date of transfer. Transfer की डेट से दो साल के अंदर अंदर आपको ये एक्वायर कर लेना है। तो सिंपल सी बात है कि बेटा अगर आज ट्रांसफर किया है एक दस दो हजार तेईस को, तो यहां से दो साल यानी कि आपके पास एक अक्टूबर पच्चीस तक, एक अक्टूबर पच्चीस तक आपको पैसा इन्वेस्ट कर देना है। सर एग्जेम्पशन कितनी मिलेगी? बेटा जितना अमाउंट तुम इन्वेस्ट करोगे या फिर जितना तुमको कैपिटल गेन हुआ है, दोनों में जो भी लोअर है उसका आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा। सर ये जो नया एग्रीकल्चरल लैंड आपने खरीदा है इसको आपको तीन साल तक होल्ड करना है, सेम है सेक्शन 54। अगर तीन साल से पहले आपने बेच दिया तो जो कैपिटल गेन आपका एग्जेम्प्ट हुआ था अर्लियर, जो कैपिटल गेन आपका एग्जेम्प्ट हुआ था अर्लियर, उसे रिड्यूस करवा दिया जाएगा आपकी कॉस्ट ऑफ असेट में से। इसके बाद अगर आपने रिटर्न फाइलिंग डेट तक पैसा इन्वेस्ट नहीं किया, अगर आपने रिटर्न फाइलिंग डेट तक पैसा इन्वेस्ट नहीं किया तो बाबू उस केस में क्या होगा, उस केस में आपको रिटर्न फाइलिंग डेट तक पैसा कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में जमा करना पड़ेगा टू अवेल द एग्जेम्पशन. अगर आपने रिटर्न फाइलिंग डेट तक नया एग्रीकल्चरल लैंड नहीं खरीदा तो कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में जितना भी पैसा रिटर्न फाइलिंग डेट तक जाएगा, जितना भी पैसा रिटर्न फाइलिंग डेट तक जाएगा उतना पैसा एलिजिबल हो जाएगा एग्जेम्पशन के लिए। जो पैसा आपने कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में जमा किया है उसे आपको ट्रांसफर की डेट से दो साल के अंदर अंदर यूज करना है।
मान लो आपने अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड ट्रांसफर करी थी, आपने अर्बन एग्रीकल्चरल लैंड ट्रांसफर करी थी 1 अक्टूबर 23 को, तो आपको 2 साल का टाइम दिया गया है नया एग्रीकल्चरल लैंड खरीदने के लिए, यानी कि आपको टाइम दिया गया है 1 अक्टूबर 25 तक। आपको टाइम दिया गया है 1 अक्टूबर 25 तक। आपको 1 अक्टूबर 25 तक नया एग्रीकल्चरल लैंड खरीदना है, नया एग्रीकल्चरल लैंड खरीदना है। तो मान लेते हैं यहां पे रिटर्न फाइलिंग डेट थी आपकी 31 जुलाई 24 तक आपने कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में पैसा जमा कर दिया। जितना भी पैसा रिटर्न फाइलिंग तक जमा होगा वही एलिजिबल होगा, रिटर्न फाइलिंग के बाद जो जमा होगा वो एलिजिबल नहीं होगा। ये जो पैसा आपने यहां पर जमा किया है इस पैसे को आपको यूटिलाइज करना है अप टू 1 अक्टूबर 2025। इस पैसे को आपको यूटिलाइज करना है, इस पैसे को आपको यूटिलाइज करना है अप टू 1 अक्टूबर 2025। अगर 1 अक्टूबर 2025 को यहां पर कुछ अनयूटिलाइज्ड अमाउंट रह गई तो वो आपके पास क्या कर दी जाएगी, टैक्सेबल कर दी जाएगी, राइट। इसमें से एग्जाम में क्वेश्चन आने के चांसेस ना के बराबर होते हैं। मेन आपके पास सेक्शन नंबर 54 है, मेन आपके पास सेक्शन नंबर 54 है, मेन आपके पास सेक्शन 54 EC है और मेन आपके पास सेक्शन 54 F है, राइट। ये तीन सेक्शन आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 54D में भी एग्जाम में कुछ नहीं आएगा, जस्ट एक नॉलेज पर्पस के लिए रीड कर लेते हैं। सेक्शन 54D कहता है कि अगर आपने कोई भी लैंड एंड बिल्डिंग ट्रांसफर करी है जो कि एक इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग का पार्ट है, सेक्शन 54D कहता है कि अगर आपने कोई लैंड एंड बिल्डिंग ट्रांसफर करी है जो कि आपके पास एक इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग का पार्ट है, तो बाबू उस केस में आपको एग्जेम्पशन मिलेगी, प्रोवाइडेड ये लैंड एंड बिल्डिंग क्या होनी चाहिए, कंपल्सरली एक्वायर्ड होनी चाहिए। तो अगर गवर्नमेंट ने आपका लैंड एंड बिल्डिंग जो कि किसी इंडस्ट्री का पार्ट था, किसी फैक्ट्री का पार्ट था, अगर गवर्नमेंट ने कंपल्सरली एक्वायर कर लिया तो आप इसका एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए सेक्शन 54D के पास आ सकते हैं। यहां पर एग्जेम्पशन किसी भी असेसी को मिल जाती है, any assessee can claim exemption under this particular section. Investment आपको एक नए लैंड और बिल्डिंग में करना पड़ेगा, वो नया लैंड और बिल्डिंग आपका इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग का पार्ट होना चाहिए। इन्वेस्टमेंट आपको विद इन 3 इयर्स करनी है और ये 3 ईयर ट्रांसफर की डेट से नहीं होगा, from the receipt of compensation होगा, क्योंकि कंपल्सरली एक्विजिशन हुआ है तो कंपल्सरी एक्विजिशन में जब आपके हाथ में पैसा आएगा वहां से 3 साल काउंट करे जाएंगे।
यहां पर भी आपको जो एग्जेम्पशन मिलेगी वो मिलेगी लोअर ऑफ अमाउंट इन्वेस्टेड और the capital gain, lower of amount invested और द कैपिटल गेन। यहां पर भी लॉक इन पीरियड सेम है, सेक्शन 54 है, यानी कि 3 साल तक आपको होल्ड करना है। सर रिटर्न फाइलिंग डेट तक अगर आपने पैसा इन्वेस्ट नहीं किया नए लैंड और बिल्डिंग में, तो आपको एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए पैसा कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम के अंदर क्या करके चलना पड़ेगा, डिपॉजिट करके चलना पड़ेगा। एक बात समझना, यहां पर जो लैंड है आपके पास सेक्शन 54 डी में, लैंड आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन भी निकल सकता है और आपके पास लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन भी निकल सकता है। लेकिन जो बिल्डिंग होगी आपके पास, क्योंकि बिल्डिंग एक डेप्रिशिएबल असेट है, तो बिल्डिंग पे आपके पास हमेशा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन ही निकलेगा। तो लैंड पे जब लैंड कंपल्सरली एक्वायर होगी तो उस पे शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म दोनों निकल सकते हैं। पीरियड ऑफ होल्डिंग चेक कर लेना 24 महीने वाली। लेकिन बिल्डिंग क्योंकि एक डेप्रिशिएबल एसेट है, ये इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग का पार्ट है, तो बिल्डिंग पे डेप्रिसिएशन मिलता होगा। तो यहां पर आपके पास हमेशा क्या निकलेगा, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन निकलेगा अंडर सेक्शन 50। ठीक है, ये वाला पॉइंट हम लोगों ने pgbp में पढ़ा है, short term capital gain under section 50 depreciable asset वाला, when the entire block of asset is sold. ठीक है जी, बाकी इसमें कुछ खास नहीं है। आ जाइए सेक्शन 54 ईसी की बात कर लेते हैं। सेक्शन 54 ईसी इंपॉर्टेंट है। सेक्शन 54 ईसी कहता है कि अगर आपने लॉन्ग टर्म लैंड और बिल्डिंग बेची है, लॉन्ग टर्म लैंड और बिल्डिंग बेची है, तो सेक्शन 54 ईसी में आपको एग्जेम्पशन मिल सकती है। यहां पे कोई भी असेसी, चाहे इंडिविजुअल हो, एचयूएफ हो, एओपी हो, बीओआई हो, कंपनी हो, कोई भी हो, वो यहां पर क्या कर सकता है, यहां पर वो आपके पास एग्जेम्पशन क्लेम कर सकता है। इन्वेस्टमेंट आपको स्पेसिफाइड बॉन्ड में करना है। चार तरीके के बॉन्ड्स स्पेसिफाई करे गए हैं। एक आपके पास एनएचएआई का बॉन्ड है, एक आपके पास आरईसीएल का बॉन्ड है, एक आपके पास पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड का बॉन्ड है और एक आपके पास Indian railways finance corporation limited का बॉन्ड है। इन चार बॉन्ड्स में आप पैसा क्या कर सकते हो, इन्वेस्ट कर सकते हो एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए। तो अगर आपने कोई लॉन्ग टर्म लैंड और बिल्डिंग बेची है तो एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए आप सेक्शन 54 ईसी पे आ सकते हो। 54 ईसी में आपको पैसा इन्वेस्ट करना होता है चार बॉन्ड में, National Highway Authority of India, Rural Electrification Corporation Limited, Power Finance Corporation Limited, Indian Railways Finance Corporation Limited. इन चार बॉन्ड्स के अलावा कहीं और पैसा इन्वेस्ट करोगे एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। इन चार बॉन्ड्स में जब पैसा इन्वेस्ट करोगे तभी आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। इन्वेस्टमेंट आपको कब तक करनी है सर? विद इन 6 मंथ्स करनी है। इन्वेस्टमेंट आपको कब करनी है सर? विद इन 6 मंथ आपको इन्वेस्टमेंट करके चलना है, within 6 month from the transfer date. अगर 6 महीने के बाद पैसा इन्वेस्ट होगा तो उसका एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा।
सर एग्जेम्पशन यहां पर कितनी मिलती है? जितना अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया है, जितना आपका कैपिटल गेन है, सब्जेक्ट टू मैक्सिमम 50 लैक्स, यानी कि आपके पास सेक्शन 54 ईसी के अंदर मैक्सिमम एग्जेम्पशन 50 लाख की होगी। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो आपके पास अमाउंट इन्वेस्टेड है 75 लाख, आपका कैपिटल गेन था मान लीजिए 85 लाख, तो आपको मैक्सिमम एग्जेम्पशन सेक्शन 54 ईसी में जो मिलेगी that will be equivalent to 50 lakhs. इसके बाद यहां पर कोई भी capital gain account scheme available नहीं है, इस बात को याद रखिएगा। सेक्शन 54 ईसी में कोई भी कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम नहीं है। 54 ईसी में जो आपने ये बॉन्ड्स खरीदे हैं, 54 ईसी में आपने जो ये बॉन्ड्स खरीदे हैं, इन बॉन्ड्स को आपको 5 साल तक अपने पास होल्ड करना होता है। 5 साल से पहले आप इनको ट्रांसफर नहीं कर सकते और ना ही आप इन्हें कन्वर्ट कर सकते हो इनटू मनी। ना तो आप इसे बेच सकते हो, ना तो आप इसे मनी में कन्वर्ट कर सकते हो। मनी में कन्वर्ट करने का मतलब कि इनको मॉर्टगेज करके आप इसके अगेंस्ट लोन भी नहीं ले सकते। आप बॉन्ड को मॉर्टगेज करके उनके अगेंस्ट लोन भी नहीं ले सकते। तो आपको 5 साल तक इन्हें होल्ड करना है। 5 साल तक ना तो बेच सकते हो, ना तो मनी में कन्वर्ट कर सकते हो। अगर आपने 5 साल से पहले इनको बेच दिया या फिर इनको मनी में कन्वर्ट कर दिया, तो जिस भी ईयर में आपने इनको बेचा होगा उस ईयर में इन्होंने जितनी आपको एग्जेम्पशन दिलवाई थी वो टैक्सेबल हो जाएगी। आपका एलटीसीजी जो एग्जेम्प्ट हुआ था पहले वो आपके पास टैक्सेबल हो जाएगा। जरा ध्यान से देखिए, लेट सपोज कर लेते हैं, लेट सपोज कर लेते हैं हमने 1 अक्टूबर 23 को एक लॉन्ग टर्म लैंड को ट्रांसफर कर दिया, एक लॉन्ग टर्म लैंड को ट्रांसफर कर दिया। फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन थी 55 लाख की, इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन थी 15 लाख रुपीस की। आपके पास लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आ रहा था 40 लाख का। आपने क्या किया, 1 दिसंबर 23 को आपने एनएचएआई के बॉन्ड ले लिए 35 लाख रुपीस के, तो आपको सेक्शन 54 ईसी में एग्जेम्पशन मिल गई, आपको 35 लाख की एग्जेम्पशन मिल गई। आपका एलटीसीजी जो टैक्सेबल निकल कर आया वो 5 लाख निकल कर आ गया। ये जो बॉन्ड थे इनको 5 साल तक होल्ड करना था, इन बॉन्ड्स को 5 साल तक होल्ड करना था, यानी कि 1/12/28 तक होल्ड करना था।
एक बारह अट्ठाईस तक होल्ड करना था, लेकिन आपने क्या किया, इसे बीच में ही बेच दिया। आपने यहां पर इनको क्या कर दिया राजा बेटा, ट्रांसफर कर दिया। आपने इनको इधर क्या कर दिया राजा बेटा, आपने इनको इधर ट्रांसफर कर दिया, इन बॉन्ड्स को आपने ट्रांसफर कर दिया। तो लॉ मेकर कहता है, लॉ मेकर कहता है, ये तारीख डाल देते हैं यहां पे एक अक्टूबर छब्बीस को। तो लॉ मेकर कहता है कि प्रीवियस ईयर छब्बीस सत्ताईस में जब आपने इन बॉन्ड्स को ट्रांसफर किया तो इन बॉन्ड्स ने आपको जितना एग्जेम्पशन दिलवाया था वो एग्जेम्पशन टैक्सेबल हो जाएगा, यानी कि आपके पास एलटीसीजी टैक्सेबल निकल कर आ जाएगा 35 लाख का। तो जितना आपको एग्जेम्पशन मिला था ये एग्जेम्पशन आपका एक तरीके से विड्रॉ हो गया और ये आपका कैपिटल गेन क्या हो गया, टैक्सेबल हो गया। अभी तक क्या हो रहा था, अभी तक क्या हो रहा था सेक्शन 54 में, 54 बी में, 54 डी में, अगर आप तीन साल से पहले असेट को ट्रांसफर कर रहे थे तो नए असेट की कॉस्ट को रिड्यूस किया जा रहा था। जितना आपको एग्जेम्पशन मिला था उस एग्जेम्पशन को रिड्यूस कर रहे थे कॉस्ट में से। लेकिन यहां पर क्या बोलता है कि जितनी आपको एग्जेम्पशन दी थी हम उस एग्जेम्पशन को टैक्सेबल कर देंगे, हम बॉन्ड्स की कॉस्ट को रिड्यूस नहीं करेंगे। हमने आपको जितनी भी एग्जेम्पशन दी थी हम उस एग्जेम्पशन को क्या कर देंगे, टैक्सेबल कर देंगे। ठीक है जी। अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं सेक्शन 54 एफ की। सेक्शन 54 एफ की, सेक्शन 54 एफ आपसे कहता है कि अगर आपने कोई भी लॉन्ग टर्म कैपिटल असेट बेची है, कोई भी, वर्ड क्या यूज किया हुआ है, एनी, आपने कोई भी लॉन्ग टर्म कैपिटल असेट बेची है एक्सेप्ट रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी, आपने लॉन्ग टर्म ज्वेलरी बेची है, लॉन्ग टर्म शेयर्स बेचे हैं, लॉन्ग टर्म लैंड बेचा है, लॉन्ग टर्म ऑफिस बेचा है, लॉन्ग टर्म शॉप बेची है, लॉन्ग टर्म फैक्ट्री बेची है, मतलब other than residential house property, other than residential house property अगर आपने कोई और प्रॉपर्टी बेची है जो कि लॉन्ग टर्म है, उसका एग्जेम्पशन आप सेक्शन 54 एफ में क्लेम कर सकते हो। 54 एफ में एग्जेम्पशन मिलेगा इंडिविजुअल और एचयूएफ को, चाहे वो रेसिडेंट हो चाहे वो नॉन रेसिडेंट हो। इन्वेस्टमेंट आपको कहां करना है, एक नए आरएचपी में। आप नया आरएचपी परचेस कर सकते हो या फिर आप नया आरएचपी कंस्ट्रक्ट करवा सकते हो। और जो टाइम लिमिट है वो सेम है जो सेक्शन 54 में दिया हुआ था। परचेस के लिए अगर बात करें तो परचेस के लिए वन ईयर बिफोर और two year after the date of transfer, और कंस्ट्रक्शन की बात करें तो three year within the date of transfer, right. अच्छा, तो यहां पर आपको एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए पैसा इन्वेस्ट करना है नए आरएचपी के अंदर। नया आरएचपी या तो परचेज या तो आपको कंस्ट्रक्ट करके चलना पड़ेगा।
अब यहां पर एग्जेम्पशन मिलने का तरीका बिल्कुल अलग है। लॉ मेकर कहता है कि यहां पर हम आपको एग्जेम्पशन देंगे proportionate to the amount invested, proportionate to the amount invested. जितना आपने अमाउंट इन्वेस्ट किया है उसके प्रपोर्शन में आपको एग्जेम्पशन मिलेगी। मतलब मान लो आपके पास फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन, मान लो आपके पास full value of consideration 75 lakh rupees का आ रहा है, आपके ट्रांसफर एक्सपेंसेस 1 लाख रुपए के हैं, आपका नेट कंसिडरेशन 74 लाख रुपीस का आ रहा है, आपका index cost of acquisition suppose कर लेते हैं 25 लाख रुपीस का है, 74 में से 25 चला गया, आपके पास बचा 49 लाख। अब आप चाहते हो कि आपका ये 49 लाख रुपीस पूरा का पूरा एग्जेम्प्ट हो जाए, आप चाहते हो कि सेक्शन 54F में आपका ये पूरा का पूरा एग्जेम्प्ट हो जाए 49 लाख रुपीस, तो आपको क्या करना पड़ेगा, एंटायर नेट कंसिडरेशन इन्वेस्ट करना पड़ेगा। एंटायर नेट कंसिडरेशन, अगर आप पूरा का पूरा 74 लाख रुपीस इन्वेस्ट कर देते हो तो आपके ये 49 लाख रुपीस एग्जेम्प्ट हो जाएंगे। लेकिन अगर आपने इन्वेस्टमेंट 74 लाख रुपीस से कम करी तो आपको प्रपोर्शनेट एग्जेम्पशन मिलेगी। तो सपोज करो आपने अमाउंट इन्वेस्ट किया इन न्यू आरएचपी 50 लाख रुपए का, आपने 50 लाख रुपए का नया आरएचपी खरीदा, तो सेक्शन 54F कहता है कि जितना भी कैपिटल गेन हुआ है इसको प्रपोर्शनेट कर दो। 74 लाख रुपीस के नेट कंसिडरेशन पे 49 लाख का गेन है और आपने 50 लाख रुपीस इन्वेस्ट करे हैं, तो आपकी एग्जेम्पशन कितनी होगी, 49 डिवाइड बाय 74 इंटू 50, आपको एग्जेम्पशन मिलेगी 33.11 लाख की। आपको एग्जेम्पशन मिलेगी 33.11 लाख की, यानी कि 49 में से 33.11 आपके पास क्या कर दिए जाएंगे माइनस, यानी कि 15.89 लाख, 15.89 लाख आपके पास क्या निकल कर आएगा, आपके पास एलटीसीजी टैक्सेबल निकल कर आ जाएगा। लेकिन अगर आपकी अमाउंट इन्वेस्टेड मान लो 90 लाख की होती, अमाउंट इन्वेस्टेड अगर आपकी 90 लाख की होती, तो ऐसे केस में इसका प्रपोर्शन अगर निकालेंगे 49 इंटू 90 डिवाइड बाय 74, ये प्रपोर्शन आपके पास आ रहा है 59.59 लाख।
अब एक बात बताओ, क्या आपकी एग्जेम्पशन आपकी इनकम से ज्यादा हो सकती है? अगर आपने 74 लाख रुपीस से ज्यादा की इन्वेस्टमेंट कर दी तो सर क्या आपकी एग्जेम्पशन आपके गेन से ज्यादा हो सकती है? नहीं। अगर आपने 74 लाख से ज्यादा की इन्वेस्टमेंट कर दी तो मैक्सिमम एग्जेम्पशन जो आपको मिलेगी वो गेन के बराबर की मिलेगी, यानी कि निल आपका tax निकल कर आएगा। तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखो तो क्या लिखा हुआ है, यहां पर लिखा हुआ है LTCG into amount invested divide by net consideration, या फिर एलटीसीजी, इन दोनों में जो भी आपका लोअर है, इन दोनों में जो भी आपका लोअर है उसी का आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। जितना आपका गेन है या फिर जितनी आपकी प्रोपोर्शनेट एग्जेम्पशन है, इन दोनों में जो भी लोअर है उसी का आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। सेकेंडली, अगर आपने 10 करोड़ रुपए से ज्यादा का पैसा इन्वेस्ट कर दिया है किसी नए घर में, अगर आपने 10 करोड़ से ज्यादा का पैसा इन्वेस्ट कर दिया है किसी नए घर में, तो मैक्सिमम आपका 10 करोड़ रुपए ही कंसीडर करा जाएगा for the purpose of exemption. 10 crore से ज्यादा का अमाउंट अगर इन्वेस्टेड है तो इस फॉर्मूले के अंदर मैक्सिमम 10 करोड़ को ही कंसीडर करा जाएगा। इसके बाद लॉ मेकर कहता है कि अगर आपको सेक्शन 54F में एग्जेम्पशन चाहिए, आपको सेक्शन 54F में एग्जेम्पशन चाहिए, तो लेट से आपने एक अक्टूबर, एक अक्टूबर 23 को लेट से आपने लॉन्ग टर्म ज्वेलरी बेची, आपने लॉन्ग टर्म ज्वेलरी बेची 1 अक्टूबर 23 को, तो अगर आप सेक्शन 54F में एग्जेम्पशन लेना चाहते हो तो 1 अक्टूबर 23 को आपके पास एक रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। जब आपने लॉन्ग टर्म ज्वेलरी ट्रांसफर करी तो उस वक्त आपके पास एक रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी से ज्यादा की ओनरशिप नहीं होनी चाहिए। आपने एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए 1 दिसंबर 23 को नया आरएचपी खरीद लिया, 1 दिसंबर 23 को आपने नया आरएचपी खरीद लिया एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए अंडर सेक्शन 54F। लॉ मेकर कहता है कि सर अब आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपके पास दो घर हो गए हैं। जब आपने लॉन्ग टर्म ज्वेलरी बेची थी तब ऑलरेडी आपके पास एक घर था और आपने 54F में एग्जेम्पशन करने के लिए एक घर और खरीद लिया है, तो अब यहां से 2 साल तक आप और कोई घर नहीं खरीद सकते यहां से तीन साल तक आप और कोई घर कंस्ट्रक्ट नहीं करवा सकते। सेक्शन 54 एफ के अलावा आपने और कोई घर ना तो खरीदना है और ना तो और कोई घर आपने कंस्ट्रक्ट कराना है। Should not purchase any other house within two years और construct within three years after the date of transfer of the original. यहां पर भी आपके पास तीन साल की रिस्ट्रिक्शन है। जो नया घर आपने खरीदा है, जो नया घर आपने खरीदा है, इस घर को आप तीन साल तक नहीं बेच सकते। अगर तीन साल से पहले आपने इस घर को बेच दिया तो जितना आपका कैपिटल गेन पहले एग्जेम्प्ट हुआ था वो अब आपका क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। सेम है सेक्शन 54 EC कि जो आपने बॉन्ड्स खरीदे हैं आप उन्हें पांच साल तक होल्ड करेंगे, पांच साल से पहले ना तो बेच सकते हैं ना तो मनी में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर कर दिया तो जो गेन आपका एग्जेम्प्ट हुआ था वो टैक्सेबल हो जाएगा। सेम वही चीज यहां पर है कि तीन साल तक आप घर नहीं बेच सकते। 54 एफ वाला, 54 एफ वाला जो घर आपने खरीदा है एग्जेम्पशन के लिए, इसका लॉक इन पीरियड है तीन साल का। तीन साल से पहले अगर आपने ये वाला घर बेच दिया या ट्रांसफर कर दिया तो लॉ मेकर कहता है, लॉ मेकर कहता है कि जो कैपिटल गेन आपका एग्जेम्प्ट किया था वो आपका अब टैक्सेबल हो जाएगा। सर यहां पर भी capital gain account scheme available है। बोले तो रिटर्न फाइलिंग डेट तक अगर आप लोगों ने पैसा इन्वेस्ट नहीं किया है स्पेसिफाइड असेट के अंदर और एग्जेम्पशन क्लेम करना चाहते हैं तो आपको पैसा कहां इन्वेस्ट करके चलना पड़ेगा, कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में। जितना पैसा रिटर्न फाइलिंग डेट तक कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में जमा हो गया उतने अमाउंट को एग्जेम्पशन पर्पस के लिए कंसीडर कर लिया जाएगा। जो सर तीन साल के एक्सपायरी में अनयूटिलाइज्ड अमाउंट बचेगी, अगर कोई बचेगी तो वो आपकी टैक्सेबल कर दी जाएगी, राइट। और इसी के साथ हमारे पास कैपिटल गेन के सारे के सारे प्रोविजंस बेटा हो जाते हैं समाप्त।